चलो आइधिंग अभी हम पर्फेक्टली अभी हम लाइव हैं और इना विडियो वगेरा सब कुछ पर्फेक्ट है तो फटावर्ट से मुझे बिता दीजिए और कि सब कुछ पर्फेक्ट है या नहीं है ताकि हम आज का सेशन स्टार्ट करें और आज के जोड़दर सेशन समोलिंडर्ट हम प्राइस săret करने की को सिस करें चितना रगे हम को सिस करेंगे उपिक्ट है और मुझे लगता है एक्सपेक्टिड झो है तो नहीं करने को करने 25 मार्क और इसी जादा पूछ सकते हैं थार्ण सरे कर लें चोड़े चोड़े सारे इंडेस हम कवर अप कर लेंगे तो यहां पर मेरे इसाफ से सब कुछ परफेक्ट है एक बार मुझे बता दीजे आप सभी को हर हर महादिब और भोले बाबा का नाम लेकि अभी हम करूंगा और ये क्रक्स नोट सेन बहुत काम आएगा आपके एक्जाम में कवर को रहे हैं कुछ इंडेस दो पेजी ले रहे तो कुछ पे इंडेस एक पेजबार ले रहे और इसके अंदर खासित क्या मैंने कुछ इंडेस में मैं क्या क्या कोbonustion तो सारे करनिया चाहिए पॉ से आपको ध्यान में रहेगा तो यह PDF आप क्या करोगे एक्जाम के टाइम में आप है ना यह PDF को रेफर कर लिजेगा तो आपको काफी मदद मिलेगे इसे काफी benefit मिलेगा आपको इस PDF से यह बहुत सब्सक्राइब कर सकते हैं तो चलिए अभी हम स्टार्ट कर सकते हैं आज का सेशन और आज का सेशन अभी हम स्टार्ट करेंगे जहां पर सबसे पहले मैं आपको इंडेस वन आपको कराऊंगा मैं तो बताव सबकों तयार हो ना और एक बात ध्यान से सुन लो अभी मेरे साथ बने रहा ना आप में से बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं बताए एक दो गंटा लाइफ देखते हैं फिर सोस्ते बात मैं recording देख लेंगे तो वह मत कीज़े उससे आपका time waste होगा क्योंकि आप एक ही बार में पूरा का पूरा खतम किजे मेरे साथ दीचे पार्टिसिपीट कीजे जहां पर जरूत हो ध्यान देखिए एक ही आपको पूरा का पूरा खतम करना है चलिए तो अभी हम बिना किसी देर कि अभी हम फटा-फट स्टार्ट करतें इंडेस वन तो बेसिकली च्छिन का नेटवर्ट 250 कोड़िया उससे जाद सभी घुकार कर ते हैं उनमे सभी के सभी इंडेस को फोलो करते हैं और प्रैशल स्टिखमेंच को प्रेजिचन करोगे तो इसके तो फाइद है एक तो दूसरी companies के साथ company को compare किया जा सकेगा जैसे मालिजे के एटेल की company एक reliance के company है तो दोनों company को comparison करने में अच्छा रहेगा अगर दोनों में uniform accounting policies रहेगा तो और दूसरी बात मालिजे पिछले साल हमने क्या performance किया इस साल हमने क्या performance किया तो पिछले साल से comparison कर सकते कि इस साल हमारा performance अच्छा हुआ या बुरा हुआ है तो यह सब चीजों में मदद करते हैं अगर हमारा financial statements का basis और presentation है वो consistent रहे और वो as per index रहे तो यह हमारे यहां पर फाइद है तो basically index one के अंदर हम पढ़ने क्या भाले presentation of financial statements presentation of financial statements में पांच चीज़ें आती है जैसे कि balance हम बनाते है financial statements का components होता है balance दूसरा होता है statement of profit and loss तीसरा होता हमारा cash flow statement चोथा होता है statement of changes in equity और पांच हुआ आखिर में notes होते हैं तो यहां पर basically दो चीज़े एक तो balance और एक profit and loss उसके अंदर भी अगर आप देखो गे balance जो है balance के अंदर हम assets तीन items रहते है balance के अंदर assets रहते है liabilities रहते है एकुटी रहते हैं तो हमने यह difference तो हमने समझी ले कि equity और liability का क्या फरक है मैंने financial instrument का revision station लिया था थि यहां पर आयद्यवाद होते है तो इहां पर assets के अंदर क्या करना होता है कि non current कब कब होगा करेंड कब होगा liability के अंदर भी हमें classification करना होता है non current का और current का और equity में तो चले prediction अजाता है the non controlling interest आजाता है उसी related question भी यह में line में discuss कर लेंगे पर पहले मैं चाहता हूँ कि हम पहले concepts को go through कर ले तो यहां पर पहले मैं आपके साथ बात करूँगा statement of profitable loss की मैं main notes में जा रहा हूँ मेरे index one का जो main notes है जो relevant चीज़े वही मैं अभी आपको फटाफट से revise करूँगा जो exam के लिए बिल्कुल भी relevant नहीं है वो मैं अभी ignore करूँगा मैं तो यह बात का दिहान रखेगा तो यहां पर statement of profitable loss हमारा कैसा बनेगा एक बार वो तो idea देना जरूर है तो अब दिखें statement of profitable loss के अंदर भी दो item होते एक तो penal के items होते statement of profitable loss जो items penal में जाएंगे वह बाला items होते हैं और उसकी बात नीचे हम दिखाते है अदर comprehensive income के item यह अदर comprehensive income में क्या आते है जो unrealist profit वागिन हमने पढ़ाता ना revolution surplus re measurement gain और loss on defined benefit plan translation difference index 19 वाला तो यह कुछ कुछ है जो differences से यह सारे आते थे hedge accounting का net investment का gain cash flow का आपका reserve का gain आपका आ जाता है जो आप cash flow hedge accounting करते हो furnish instruments में अभी हमने cash flow hedge किया था तो वहाँ पर भी आप दिखना है जो difference जा रहे तो वह हमने OCAE में डाला था तो वो सारे other comprehensive income आप देखिए वो नीचे जाएंगे कैसे यहाँ पर देखो नीचे other comprehensive income में आप so कर देखो तो basically statement of profit and loss कैसे बनेगा पहली बात तो आपको current year का तो data देना पड़ेगा current year का data के साथ साथ आपको preceding year at least one preceding year का comparities भी आपको so करना पड़ता है ताकि आप पिछले साल से compare कर सको तो यहाँ पर basically क्या आता है revenue आता है revenue मतलब ordinary course of activities में जो आप revenue generate करोगे वो revenue आएगा इसके लाव माली जब बाकी other investment वगेरा से अपने कमाया different interest वगेरा का कमाई किया आपने या फिर कोई assets वगेरा को बेच के आपने कुछ पैसा कमाया जो की ordinary course में नहीं होता है वो सारे other income में आ जाते है expense के अंदर सारे expense हम नहीं दिखा दो उसके अंदर heads बना होगे जैसे raw material आपने कितना consumption किया आपने stock interest कितना purchase किया जो changes होता है inventory के finish goods वगेरा में ये तो आएंगे ये तो आपके cost of goods sold के बराबर होगी आपका फिर employee benefit expense के सारे खर्चे यहां पर एक head के अंदर चले जाएंगे सारे के सारे employee benefit expense के जो भी खर्चे आप post employment benefit के दो है ना या फिर आप short term employee benefit के दो termination benefit के दो जो भी हम employee को benefit दे रहें दा form of gratitude वगेरा इन सब चीज़ों का भी provision जो बनाते वो सभी चीज़े employee benefit expense के अंदर चला ज जाएगा इसके अलावा depreciation और amortization हमने देखा था property plan and equipment investment property यह सब चीजों में depreciation करते हैं इंटेंजीबल एसेट में करते हैं वह यहां पर आ जाएगा फिर finance cost जो भी interest के खर्चे finance cost आपके preferences भी अगर classify as liability तो उसका भी finance cost इसके अंदर आ जाएगा है ना debentures वगेरा loan वगेरा का जो भी interest cost है वह भी इसके अंदर आ जाएगा कितने अबाद deferred payment करते हैं तो उससे related finance cost भी आपका इसके अंदर आ जाएगा provision for decommissioning liability बनाते तो उससे related जो finance cost आते हैं वह सबी खर्चा यहां पर आ जाएगा फिर अगर मान लीचे आपने किसी भी non current assets क इंपार किया as per index 36 index 105 के असाब से वह impairment इधर आ जाएगा और other expenses में आपको बता दो एक single item अप other expense का दिखाऊगे detail में नहीं दिखाऊगे इसके लिए मैंने एक नीचे PDF रखा फटा फट्स आपको गो तुरू कर रहा हूंगा मैं आप देख लो यहां पर फटा फट्स आपको का खर्चा, advertisement का खर्चा, auditor को fees वगेरा दिया, traveling का खर्चा, यह सारे donation वगेरा का खर्चा, यह सारा notes through accounts में other expenses दिखाते हैं और other expense का जो total होता है न वो total हमारा कहा जाता है, statement of penal के अंदर चला जाते हैं, तो यह सारा खर्चा करने के बाद हमारा आता है profit before tax, अब उस profit before tax में हम current tax minus करेंगे, एक defer tax plus minus करेंगे, defer tax asset या defer tax liability जो हम industrial में पढ़ते थे, वो plus minus करने के बाद फिर हमारा था profit और लॉस for the period, और इसी profit और लॉस for the period से basically हम निकालते है, earning per se, basic earning per se कह दो या diluted earning per se कह दो, पर यहाँ पर आपका यह profit और लॉस जो रहेगा net profit यह आपका retain earning में भी जा पर यहाँ पर आपके कहानी खतम नहीं होती है, इसके बाद other comprehensive income भी आप बनाते हो, other comprehensive income के अंदर क्या क्या आता है, वो भी मैं फटा फट से आपको बताने के कोसिस करता हूँ, यह देखे, other comprehensive income के अंदर, OCI के अंदर जो जो item जाते है, वो होगे revolution surplus, इंडेस 16 वाला या आपने equity instrument को हमने पढ़ा, अगर मैंने investment किया equity instrument में, तो मैं उसको कहाँ दिखाता हूँ, मैं FBT पर accounting करता हूँ, पर मैं चाहूँ तो irrevocable choice लेके, FBTO से accounting भी कर सकता हूँ, जहाँ पर irrevocable choice होगा और वो reclassifiable नहीं होता आपका, है न, वो आपका irrevocable choice आप ले सकते हो, तो उस से related भी आपका gain या loss आता है, तो अब OCI में दिखाते हो, इसके अलावा, आपने मालीचे कोई debt instrument में investment किया है, उसे भी तो हम FBT OCI में measure कर सकते हैं, क्योंकि debt instrument का investment जो financial asset है, यह financial instrument में हमने पढ़ा है, जहाँ पर हम क्या करते है, amortized cost method, FBT पे लिए FBTO से accounting करते हैं, तो अग translation difference भी कहा जाएगा, OCI में जाएगा, फिर cash flow hedge या net investment का hedging जो करते हैं, उससे related आपका gain या loss जो आता है, वो भी आपका OCI में जाता है, बट यहाँ पर एक फरक है, कुछ-कुछ ऐसे OCI के item रहते हैं, जो reclassify नहीं होते हैं, जैसे revolution surplus सीधा retain earning में जाते हैं, remeasurement gain या loss भी सी सीधा retain earning में जाते हैं, और इसके अलावा investment in equity instrument भी आपका non reclassifiable होता है, वो भी सीधा आपका कहा जाएगा, equity retain earning के अंदर ही जाएगा, बट अगर आप देखो के debt instrument हमने पढ़ा था financial instrument में, वो reclassify होते हैं, तो वो items reclassified to penal में चला जाएगा, translation of foreign operation का भी gain या loss, जब हम dispose कर दे थे foreign operation को, तब वो कहां जाता, penal में reclassify हो जाता है, इसके अलावा cash flow hedge का भी मैंने question करा है तापको financial instrument के अंदर, उसका marathon revision वीडियो है, वहाँ पर मैंने क्या किया था, पहले OCI में डाला, फिर OCI से revenue में transfer कर दिया, revenue में transfer करने का मतलब penal में जाना, तो ये सारे कुछ reclassify होते ह ये मैंने इसलिए बता दिया, क्योंकि इससे related भी question है, और वो question अब आप अराम से कर पाऊगे, इसके बाद अब वो question आप अराम से संभालोगे, tension की कोई बात नहीं, तो अब main मुदा basically मैंने statement of penal आपको बता दिया, अब मुझे आपको एक बार balance rate को go through कराना, कि balance rate हमारा कैस रहता है, assets के अंदर हम non current assets दिखाते हैं, फिर non current assets के नीचे हम current assets दिखाते हैं, यह non current assets को अलग से classify किया जाता है, current assets को अलग से classify किया जाता है, और इसके अंदर भी financial assets के जो भी item है, जो non current financial assets है, वो non current assets में जाएंगे, जो current financial assets है, वो current assets में जाएंगे, बट कब पता चलेग कि non current या current assets हैं वो just हम अभी बात कर लेंगे equity के बारे में बात कर लेता हूँ share, capital, other equity दिखाऊगे N.C.I.O का तो N.C.I separate line item में दिखाऊगे फिर आप दिखाऊगे non current liability और आप दिखाऊगे current liability तो ये non current assets और current assets कभ हमें पता चलेगा कि non current assets है कभ हमें फटाफट से revise करेंगे, तो इसके अंदर अब आप देखिए, अब हम discuss करते हैं वही, non current assets, current assets का distinction, यहनी difference, यहनी current assets का माना जाएगा, कब entity, किसी भी item को current assets classify करेगा, ध्यान से सुनो मेरी बात, simple simple तो क्या है, अगर मान लिचे, reporting period end से, within 12 months, अगर वो आपका realize हो जाएगा, तो current assets, क्या बोला मैंने, reporting period end से, अगर वो within 12 months realize हो जाएगा, तो वो क्या है current assets है, अगर मैंने held for trading किया, कोई assets जो trading purpose के लिए held किया, जैसे मान लिचे मैं investment किया, debt instrument, यह equity instrument में, है ना, और वो trading purpose के लिए, मैंने investment कर रहा हुआ है, यहनी कोई भी investments, कोई भी assets आपका held for trading है, तो trading purpose मैंने, short term purpose, हम उसे भी क्या मानेंगे, current assets मानेंगे, इसके लाबा सारे cash and cash equivalent, क्योंकि cash and cash equivalent liquid assets रहते हैं, और वो usually 3 months के अंदर realized वाली रहते हैं, जो आपने cash flow statement में आप पढ़ोगे, index 7 में अपने पढ़ा होगा, कि 3 months के अंदर जो भी realized होते हैं, वो cash equivalent में आ जाते हैं, तो cash and cash equivalent भी क्या रहेंगे, current assets रहेंगे, अभी तक मैंने 3 simple simple बात बताया है, पहला मैंने बताया है कि आपको 12 months के अंदर realize हो जाएगा, जो कहां से reporting period end से, यह नि 31st March, reporting date, date बोल दो आप, वहां से within 12 months realize हो जाएगा, trading purpose अगर है आपका, और cash and cash equivalent, चो था एक important है, normal operating cycle के अंदर भी अगर यह realize हो जाए, अगर यह within normal operating cycle के अंदर अगर यह realize हो जाए, तो उसे भी हम मानते है current assets, और मैं आपको बता दू, normal operating cycle 12 months से भी ज़्यादा हो सकते है, normal operating cycle कैसे calculate करते है, यह मैं आपको सिखा देता हूँ, यह कहता है कि जब आप मानलीचे raw material खरीदने से लेके, उसको processing क मुझे मेरा raw material में खरीदता हूँ, raw material खरीदने के बाद वो holding period पे रहता है 5 मेने के लिए, 5 months के बाद ही मैं क्या करता हूँ, उसे usually, normal आपका time लगता है, 5 months तर पढ़ा रहता है, क्योंकि और भी तो inventory हो का, जिसे हम processing में लगाते है, तो 5 months raw material holding period है, उसके बाद वो processing होता है, processing में माली जे 3 months लग जाता है, तो 8 months लग जाता है, उसे finished goods बनने में, 5 months raw material hold पे रहता है, 3 months आपका processing होता है, 8 months लग जाता है, उसे क्या, complete होने में, finished goods complete होने में, उसकी बाद finished goods आपका go down में पढ़ा रहता है, मालो 4 मेने के लिए पढ़ा रहता है, या 5 मेने लिए, 5 months के ल तो यानि ultimately मेरा कितना लग जा रहा है 19 months मेरा लग जा रहा है कहां से raw material खरीदने से लेके उसको processing करने के बाद बेचने से लेके collection करने तक का मेरा time जो यानि collection तक जाओ गया अगर मेरा 19 months लगता है तो normal operating cycle 19 months होगा और ऐसे situation में क्या हो गया ऐसे situation में कोई भी अगर आपका trade receibles trade payables, inventories वगेरा अगर मालो 17 months के अंदर भी realize हो रहा है तो उसे हम current मालेंगे अगर यानि कहने का मतलब पहले तो normal operating cycle calculate कर लिया normal operating cycle calculate करने के बाद अगर कोई भी trade receibles, trade payables, inventories वगेरा ये सब within normal operating cycle अगर आपका realize हो रहा है तो उसे हम क्या मालेंगे current assets मालेंगे तो I think ये पूरा एकदम अच्छे से हमारा clear हो गया, इसके अलावा बाकी सभी चीजे क्या होगी, non current assets होगी, तो अब जब मैंने आपको ये समझा दिया, non current assets और current assets का मैंने आपको difference समझा दिया, तो अब मैं आपको बता देता हूँ कि ultimately क्या current assets होगा, क्या non current assets होगा, देखिए, inventories हो गया, trade receibles हो गया, cash and cash equivalent हो गया, bank balances हो गया, ये तो usually क्या होगा, current asset होगा, हाँ, अगर investment अपका health for trading है, या within 12 months अगर अपका investment realize हो जाएगा, या फिर investment आपका मान लीजे, cash and cash equivalent के बराबर है, तो जो investment अपका usually health for trading है, या फिर वो 12 months के अंदर realize हो जाएगा, तो वो भी current asset बन जाएगा और एक बात मैं आपको बताना चाता हूँ, defer tax asset के लिए, ध्यान रहे, defer tax asset हमेशा non current होगा, कभी भी current नहीं होगा, ये हमने समझ लिया, फिर property planned and equipment, capital working progress, investment property, ये सारे usually long term assets रहते हैं, तो ये सारे non current assets के अंदर जाते हैं, जैसे intangible assets हो गया, ये सारे long term assets हो गया, ये non current assets के अं financial assets non current assets में भी जाएगा, financial assets current assets में भी जाएगा, मानलीजे वो financial assets है, जिसके अंदर trade receibles आपका मानलीचे normal operating cycle से भी ज्यादा समय लेगा payment आपको मिलने में, यानि वो beyond normal operating cycle अगर आपको पैसा मिलेगा, तो ऐसा situation में वो non current assets बन जाएगा, ऐसा situation में क्या बन जाएगा, वो non current assets यह हमने समझा, investments, loans वगेरा भी अगर मानलीचे आपका, beyond 12 months चला गया, तो वो non current assets बन जाएगा, तो यह सारा चीज हमने देखा, non current और current assets हमने एकदम अच्छे से समझ लिया, अब मैं आपको बता देता हूं, फटाफट से क्या, non current liability और current liability के बारे में हम discuss कर लेते हैं, फट बता दो कि यह आपको एकदम अच्छे से समझ में आया की नहीं आया, है ना, यह आप समझ लो, हम GFRS नहीं पढ़ रहे हैं, सुभम जी तो आप यह मतलब GFRS की बात मत करो भी अब, हम इंडस पढ़ रहे हो, यहाँ पर default assets जो वो net basis में हम दिखाएंगे, यहनि DTA और DTL का सिंपल चीजी है, बस वहाँ पर current assets था तो realization की बात कर रहेते हैं, यहाँ पर current liability तो हम settlement की बात करेंगे, तो जैसे कि मान लिजे अगर 12 months के अंदर हमारी को liability settle होगे, तो वो क्या कहलाएगे, current liability कहलाएगे, विदर normal operating cycle अगर हमारी liability settle होगे, तो वो क्या कहलाएगे, current अगर मान लिजे को liability हमने hold किया है, for the purpose of trading, trading purpose के लिए, तो वो भी क्या कहलाएगा, current liability कहलाएगा, और इसके अलावा एक और point है, जैसे मान लिजे, for example, मैंने किसे से loan लिया, और वो loan जो payable on demand है, एक बात सोचो, वो loan जो payable on demand है, तो वो तो कभी भी पैसा मांगेगा, तो लोग ने सकता, तो कुछ-कुछ ऐसे loan रहते है, जो भले मान लिजे, मैं 4-5 साल तक क्या पता देनी नहीं वाला, पर जैसे पांस वाली party मेरे से पैसा मांगेगी, तो मुझे देना पड़ेगा, मैं 12 months तक defer नहीं कर सकता, तो वो सारी item, वो सारी liability, जिस पे आपके बास अध तो रुख जाओ, एक सेगंड रुखो, लाइट में कुछ प्राब्लम है, ठीक है, तो current liability फटा बड़ से revise करो, इस ते question बन सकता, एक्जाम में, normal operating cycle के अंदर अगर आप liability settle कर देते हूं, trading purpose अगर आपका है, 12 months के अंदर अगर liability settle करने वालो, सभी current liability है, और जहां पर आपकी पैसा मांगा, तो आपको 12 months के अंदर पैसा देना पढ़ सकता है, तो वो भी आपके लिए क्या होगी, current liability होगी, इसके अलावा बाकी सारी liability को हम क्या मालेंगे, non current मालेंगे, तो अब यहां पर इसके लिए भी मैं जाता हूं, किसमे, balance sheet के अंदर जाता हूं, देखो, तो balance sheet में क्या दिखाएंगे, मालेंगे कोई borrowing से, trade payable से, जो within 12 months आपको settle करना है, या फिर मालेंगे वो trading purpose है, तो वो सभी आपके current liability में चले जाएंगे, provisions वगेरा भी अगर आपके within 12 months settle होने, या trading purpose तो usually provision में नहीं होता है, तो यह सभी भी अगर 12 months के अंदर settle होने है, तो आपके current liability कहलाएंगे, और अगर मालेंगे 12 months के अंदर settle नहीं होने, और नहीं है trading purpose है आपका, और नहीं ऐसा कुछ है कि मैं 12 months से ज्यादा अराम से defer कर सकता हूं, यह 12 months तक मेरा कोई obligation नहीं है, तो वो सभी non current liability में चला जाएगा, ध्यान रे, DTA, DTL हमेशा net basis में non current ही मानेंगे, तो इसी के साथ मैंने balance it का आपको एक idea तो दे दिया कि किस प्रकार से हमारा balance it बनेगा, statement of P&L का भी मैंने आपको idea दे दिया, index 7 में cash flow statement आप अलग से पढ़ी लोगे, statement of changes in equity अभी फिलाल बताने की कोई जरत नहीं है, वो भी आप console edition में आप सीखते हों कि कैसे statement of changes in equity बनते ह other relevant points किया, जो इससे related मुझे पढ़ाना है, वो मैं आपको एक काम करता हूं, crux note से भी बता सकते हूं, चलो ठीक है, crux note से नहीं बतातो, इससे से बतातो, last मैं आप crux note से revise कर लीजेगा, अभी एक सबसे important जीच, सबसे important इस index 1 के अंदर एक ही topic अभी बचता है, breach of contract, सुनो मे timely आपको documents वगेरा send करने पड़ेंगे, बहुत सारे अपने मेरे पर restrictions लगा गए रखा हूँ, और कहा है कि अगर मालीचे मेरा जो contract के terms and condition है, अगर मैं उसको breach करूँगा न, तो वो जो loan, भले वो 10 years का loan है, long term loan है और मैं उससे क्या दिखा रहो, non current liability दिखा रहो, क्योंकि वो long term loan है, क्या है long term loan के वज़े से मैं non current liability दिखा रहो, बट मैंने कोई contract का conditions को breach कर दिया, जिसके वज़े से वो loan बन गया है, payable on demand, मालो 20th March को वो loan बन गया, क्या payable on demand, अगर वो loan बन गया, payable on demand, तो आप बताए, मैं अब क्या उससे non current liability दिखा सकता हूँ, अब मुझे उससे दिखाना पड़ेगा current liability, तो 31st March को मैं क्या करूँगा, उससे current liability दिखाऊँगा, लेकिन मेरी बात सुनो, अगर मान लीजे, जो lender है, यह जो bank है, उसने मुझे बक्च दिया, उसने मुझे बोला कि जा अपनी जिन्दगी जीले, मैं तेरा loan, payable on demand नहीं करने वाला, मैं तेर गया lender, और उसने बोला, तुने भली गलती की है, तुने भली contract को breach किया, पर मैं तुझे माफ करता हूँ, तुझे अपनी जिन्दगी जीले, तुझे देने की जरतने, यह loan, payable on demand नहीं होगा, अगर यह बात lender मुझे बोल दे, कबसे, 31st March से पहले भी, और या फिर, approval of financial statement से पहले, यहीं मान लो, 31st March के बाद हम financial statements prepare करके BOD approve करते, मान लीजे 15th July को board members approve करते, तो 15 July को approval से पहले, अगर lender मान जाता है न, तो ऐसे situation में हम क्या करेंगे, हम उसे non current liability दिखा सकते, कोई tension वाली बात नहीं है, और यह कि एक प्रकार का carve out है, क्योंकि IFRS में ऐसा नहीं चलते, IFRS में कहते हैं कि 31st March से पहले ही lender अगर माना, तब तो अच्छी बात है, लेकिन 31st March के बाद, but before approval of financial statement माना, तो IFRS इसे consider नहीं करता है, यानि IFRS की nature में last date के है 31st March, पर हमारे index में last date है, before approval of financial statements, अगर lender मान गया, तो फिर ऐसे situation में आपको current liability नहीं दिखाना, अब non current liability दिखा सक और basically यहाँ पर हम क्या करते हैं, इंडस 10 लगाते हैं, जिसमें adjusting events होएं, events after the reporting period में, जो adjusting event है, हम adjusting event मानते वे से adjust करते हैं, तो इसमें इंडस 10 का भी role आ जाते हैं, और अभी मैंने बता दिया, तो मैं इंडस 10 में आपको बताऊंगा नहीं, तो अब एक और बात में आपको मुझे माफ कर दिया, कोई बात नहीं, इस बार मुझे माफ नहीं करो, इस बार मालीजे, आपने मुझे grace period दे दिया, कि जो भी मैंने condition तोड़ी है, जो भी मैंने contract का breach के उसको मैं rectify कर दो, उसको मैं ठीक कर दो, अगर वो grace आपने मुझे 31st मार्ट से पहले दे दिया, और 12 month से ज़्यादा का grace period दे दिया, reporting period end से, तब तो मैं उसे non current liability दिखा सकता हूँ, लेकिन अगर ये grace period अब 31st मार्ट के बाद दोगे ना, तब मैं नहीं दिखा सकता, मतले यहाँ पर कोई carve out होगे रहा नहीं है, यहाँ पर कोई आपका approval of answer statements come date नहीं देखेंगे, यहाँ पर त जिन्दे की, वहाँ तो approval of answer statements तक भी अगर मिल जाए, तो भी हम non current दिखा सकते हैं, बट grace period की बाद आएगी, तो 31st मार्च ही आपका आखरी date है, उससे पहले लेंडर को grace period देना पड़ेगा, और वो grace period भी 12 months का कम से कम होना चीए, तुकि 12 months से ज़्यादा होने पर ही तो non current liability otherwise तो non current liability होई नहीं सकता, तो I think ये point आपको एकदम अच्छे से clear हो चुका है, दोनों का difference में एकदम अच्छे से बता दिया हो, और मैंने crux notes में भी यी चीज लिखा हुआ एकदम अच्छे से, और बाकिया बोलो के sir, जो loan repayable on demand है, वो तो current होगे, जो essay loan है, जो 12 months के अंदर चुकाने, वो भी क्या होगे, वो भी आपके current होगे, obviously बात है, इसमें कोई tension वाली बात ही नहीं है, अब इसके अलावा एक और point मुझे पढ़ाना है, refinance और roll over वाला, refinance और roll over वाला, यानि कहने का मतलब क्या है, कि माल नीचे for example, 31st March से पहले, माल लो 20th March ये आज का date, और 20 मार्च को मेरा एक loan है, जो मुझे 3 months के अंदर चुकाना है, 20th March को ऐसा हो गए, तो मैंने क्या क्या, 31st March से पहले ही, bank से agreement करवा के refinance करवा लिया, अब refinance करवाने के अब 12 months का time period, at least मेरे पासे loan चुकाने का, और वो मैंने कब कर लिया, 31st March से पहले refinance या roll over करवा लिया, तो मैं उसे क्या मालूँगा, non current मालूँगा, लेकिन अगर मालीजे ऐसा कोई agreement किया नहीं मैंने, बट मुझे लगता है कि मेरे पास potential है, कि मैं आगे जाओंगा bank को agreement कराओंगा, तो bank agreement कर जाएगा, वो मना नहीं करेगा, समझे रो, जैसे 20th March को 3 months pending है, मैंने क्या सोचा, 31st March को agreement नहीं करवाया, मैंने सोचा, मैं 10th April तक जाऊंगा, bank को मना लूँगा, और bank मान जाएगा, मुझे लगता है, potential MRA पर bank मान जाएगा, वो सब नहीं चलेगा, यानि 31st March से पहले, entity ने agreement करवा लेना चाहिए, entity का अगर agreement करवा लिया है, refinance का, और वो 12 months से जादा, तक भी रहती है, कि मैं जब चाहूं refinance करवा सकता हूं, तो ऐसे situation में जब already bank ने मुझे माननी जो option दे के रखा हूँ है, कि मैं जब चाहूं refinance करवा सकता हूं, और 31st March को मैंने करवाया नहीं है, बट मेरे पास right तो है refinance करवाने का, और मैं expect भी कर रहा हूं कि मैं expiry से पहले, मैं क्या करूँगा, refinance करवा लूँगा, तो ऐसे situation में भी हम non current मालेंगे, क्योंकि मेरे पास right है, refinance करवाने का, और मैं expect भी करूँ कि मैं refinance करूँगा, तो यहाँ पर agreement की जरुद ही नहीं है, क्योंकि मेरे पास अधिकार है, उसने मुझे अधिकार दे रखा हुआ है, तो ऐसे situation में भी हो क्या मालिया जाएगा, non current मालिया जाएगा, तो बताओ यह refinance वाला पार्ट आपको एकदम अच्छे से समझ में आया की नहीं आया, यानि आप एक चीज़ बस notice करना, सिर्फ और सिर्फ एक जगा में approval of finances statements तक का date तक का wait करते, कहां पर, जहां पर मैंने contract का breach क cut it, बाकी सारे मामले, refinance के मामले हो गए, grace period का मामला हो गया है, rectification करने का, उन सभी मामले में हम क्या करते हैं, उन सभी मामले में हम 31st March को ही check करेंगा, अगर 31st March से पहले lender मान गया है, तभी होगा, otherwise नहीं होगा, तो आप बताइए, अच्छे से समझ में आया की नहीं आया, एक बच्चा बोले, sir, OCI वाला पार्ट बता तो दिया, OCI वाले में unrealized profit बता तो दिया, बाकी एक question करना खुद से हो जाएगा, अच्छे से तो समझा है, ऐसा तो नहीं समझा है नहीं, तो बताओ, नहीं, अहाँ, एक और सवाल, एक बच्चे का अच्छा सवाल है, अगर मा कैसे non current मानेंगे, तो same bank, same lender, जिससे हमने loan ले रखा, उसी से refinance कराने पर, वो non current हो सकता है, तो एक बार मुझे बता दीजे, इतना मैंने समझा है, exam oriented ही में आपको फटा-फटी revise करूँगा, इतना मैंने समझा है, आपको समझ में आया क्या है, तो अभी मैं एक दो question आपको क्लासिफई होंगे, जैसे revolution surplus हो गया, re-measurment gain or loss, index 19 के अंदर, है न, plan assets में और PVDBO में जो re-measurment gain or loss आता है, investment in equity instrument, FBT OCI ये वाला, है न, और PL में reclassify कौन सा हो, the debt instrument का investment, जैसे हम FBT OCI में reclassify करते हैं, foreign operation का translation, cash flow, hedge cap, जो changes रहते हैं, ये सारे OCI, सारे है OCI, नीचे वाले reclass होंगे, PNL में, उपर वाले सिधा return earning में जाएंगे, current assets, non current assets, breach, refinance वगेर, ये सब तो मैंने समझा दिया, अब मैं additional points कुछ कुछ समझाओंगा आपको, जो की हमारी इसके questions है, तो questions पढ़ने का भी समय नहीं है, है न, तो हम क्या करेंगे, उसी question, अगर ये point पढ़ लोगे, ये वो question अब आपको उपर उपर से go through करने से हो जाएगा, तो आप देखिए, कुछ-कुछ मैं point आपको बता दो, जैसे मान लिजए, for example, मैं management हूँ, मैं entity मैं management हूँ, मैंने क्या किया, सभी index को comply करके, अपने हिसाफ से financial statements prepare कर लिया, और मुझे genuine लग रहा है, मेरे पास genuine reason है कि मैं मानता हूँ कि मैंने index के हिसाब से comply किया है, तो अगर मेरे पास, अगर management के बास bonafide reason, मतलब genuine reason है, to believe that it has complied with all index, हम अपने notes to accounts में unreserved and explicit statement दे सकते हैं, of compliance with index, मतलब हम अपने notes to accounts में unreserved statement दे सकते हैं, explicit statement दे सकते हैं, जहाँ पर कोई reservation नहीं है, कि हमने सभी index का comply किया, भले auditor हमारी बात को ना माने, भले auditor कहें कि नहीं, उसमें qualification है, कुछ problem है, वो auditor का look out है, auditor उसमें adverse opinion दे, disclaimer of opinion दे, qualified opinion दे, वो उनका look out है, अगर management को लगता है, उसने सभी index को comply किया है, भले management से कहीं पर भूल वोई हो, management के पास हक है, कि वो एक statement दे सकते हैं, जहाँ पर वो लि और इससे related a question है, तो ये question इसी point से cover हो जाएगा, इसके लावा एक और बात, मान लीजे, मुझे कहीं से commission मिला है, 10,000 रुपीस मुझे commission मिला है, ठीक है, और मैंने भी किसी agent से काम करा है, उसे मुझे commission देना है, 4,000 रुपीस, तो दोनों अलग-अलग transaction है, तो जो मुझे commission मि में हमने ये पढ़ा था, वहाँ पर principal और agent था, वहाँ पर भी agent का जितना commission होता था, वो पूरा का पूरा revenue दिखाता था, मैं जो agent से मुझे commission मिलेगा, gross revenue दिखाऊंगा, जो commission मुझे देना है, वो मैं खर्चा दिखा दूँगा, और मैं offset नहीं करूँगा, इसका भी question है, ज अच्छा कोशिन है, जो अभी मैं आपको फटाफट करवा देता हूँ, देखे, electricity deposit को current बोलोगे की non current बोलोगे, ऐसे तो आप बोलोगे सर्ट, electricity का जो हमने deposit की है, जैसे हम connection कटवा देंगे, हमें पैसा मिल जाएग, agree करता हूँ मैं आपकी बात पर, पर हम थोड़े ना connection आने वाले, क्योंकि हमानते, going concern हमारा धंदा, और हमारा धंदा चलते रहेगा, और हम electricity का connection नहीं कटाने वाले, तो यह आपका क्या होना चीए, यह deposit हमें आने वाले 12 months में realize नहीं होने वाला, substance देखो न, realize नहीं होगा, आप इसे क्या मानो, non current मानो, substance देखने आपको, है न, यह चीछ चेक करोगे, तो expected है कि, कि realize होगा, 12 months में नहीं होगा, तो आप इसे क्या मानोगे, non current मानोगे, फिर earnest money deposit या tender deposit, जब भी हम कोई contract वगेरा के लिए apply करते हैं, tender वगेरा मारते हैं, तो हमें bidding करने से पहले हमें कुछ deposit करना होते हैं, और अगर हम bid जीच जाते हैं, त यह depend करेगा, कि अब bid जीतने वाले हो, कि bid हारने वाले हो, और ultimately आपको management को check करना पड़ेगा, कि क्या वो expected है management, कि वो realize कर लेगा within 12 months, अगर management expect कर रहा है, कि वो पैसे को realize कर लेगा within 12 months, तब तो वो current दिखाएगा, otherwise non current दिखाएगा, बात खतम, फिर GST deposit के मामले में विमान यह GST ने notice दे दिया, और मैंने under protest, payment under protest मैंने payment कर दिया, तो बाकी मैं अपने वकील से बात करूँगा, और वकील वगेरा से सलाव वगेरा लेने के बाद, अगर मुझे लगेगा, कि यह मुझे 12 months के अंदर पैसा मिल सकता है, तब तो मैं इसे क्या मानूँगा, current मानूँग रियलाइस कर लेगा, expected है, तब तो वो से current asset मानेगा, अगर लगता है कि 12 months में रियलाइस नहीं होगा, तो उसे वो non current assets मानेगा, अब एक और point भी बहुत important मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे मैंने आपको क्या कहाता है, balance जवाब बनाओगे, तो current year का बनाओगे, और preceding year का चाहते है, चैसे बहें बना सकता हूँ, जी हां आपको बनाओड है, आप autograph और लेटीज देखा ओओ, तो पोशइन ही आता है कि सर अगर हम आनलेज़े, statement of penal में, current year एक साल दिखाते हैं और preceding year तीन साल का comparative दिखाते हैं तो क्या ऐसा situation में balance sheet में भी हमें preceding तीन साल का दिखाना पड़ेगा ना ऐसा कोई नहीं है अब balance sheet में comparative एक साल का डालो अब statement of penal में comparative तीन साल का डालो कोई problem नहीं आप कर सकते हैं अराम से को दिक्कत वाली बात नहीं है आपर है ना तो इससे related एक दो question है तो ये point भी मैंने आपको यहाँ पर clear करवा दिया इसके लावर offsetting के अगर हम बात करेंगे कि क्या हम offsetting कर सकते हैं उससे related भी एक दो question है तो देखो offsetting का अगर मैं मामला बोले तो कुछ-कुछ जगा में offsetting possible है जैसे माल लिजाए for example मैंने अपने subsidiary के बहाफ में कुछ खर्चा किया और subsidiary से मुझे reimbursement में मिल गया मैंने खर्चा अपनी ली नहीं किया सबसीटरी ने बोला एक बार तु खर्चा कर देने मैं तुझे reimburse कर दूँ है तो मैंने subsidiary के भीहाफ में खर्चा किया और subsidiary ने मुझे पैसे दी दिये तो बताओ खर्चा अलग और income अलग दिखाना sensible नहीं है यहाँ पर तो just मैंने उसक करके अलग अलग दिखाओगी तो statement of penal का तो कचरा हो जाएगा आपका तो आप क्या करो सेम क्ला जो property planning equipment एक category होगी है ना इस category के अंदर आप देखलो overall आपका net पे यह नहीं क्या loss है आप इसे offset करके net basis ने आप दिखा सकते हो आप अराम से दिखा सकते हो और एक और मामला आत payable को offset कर दू तो उसके लिए हम देखेंगे कि क्या हमारे पास legally enforceable right है कि हम एक दूसरे को offset कर सकते हैं और दूसरा हमारे intention भी एक क्या offset करने की क्योंकि ऐसा तो नहीं होगा कि मैं आपको पहले पैसे चुका दूँगा और मेरा payable खड़ा रहेगा और बाद मैं मुझे payable दो payment अलग से लूँगा मैं आपसे और आपको payment अलग से करूँगा मैं तो ऐसा situation में हम offset नहीं करेंगे यहां पर हम क्या देखेंगे substance देखेंगे तो इसी के साथ जो relevant important question है वो मैंने आपको करवा दिया अब एक question है जो exam में पूछा जा सकते हैं तो वो question मैं चाहता हूँ आपक यह question करा हूँ आपको कि आप चाहते हो कि मैं directly next chapter में चला जाओ बाकी question देखो अब मैं आपको एक और चीज़ बता देता हूँ इसके अंदर LDR क्या क्या है ऐसे तो LDR की कोई जहरत नहीं पड़ेगी क्यों क्योंकि मैंने आपको already सारे जो भी क्रक से वो बता दिया पर फिर फिर भी LDR के अंदर ये question number 2 थोड़ा सा अच्छा question नहीं बोलूगा मैं थोड़ा सा घटिया सा question है आने का chance कम ही है पर फिर भी एक बार आप इसे go through कर लीजेगा कितने बार क्योंकि ICA की आदत है घटिया सा question भी पूछते है तो इसे अब जस एक बार go through जरूर से कर लीजे खायते है ना वो refinance वाला उसी का question है आप एक बार कर लीजेगा रीफाइनेंस वाला question है कर लीजेगा इलाशियेशन 14 भी आपका जो breach of contract था ना वो वाला question है तो ये भी आप LDR में ले लो नोट करते जो मेरे साथ साथ ये कर लो आप इसके अलावा इलावा इलाशियेशन 16 आप बोलोगे तो मैं आपको यहाँ पर करवा देता हूं बूलो करवा दू बोलो करवा दू कोश्यन की ना करहा हूं आप बोलो के करवा दू तो करवा दूगए तो मैं तो में next chapter में जाऊंगा क्योंकि मेरे target ही ही की एक chapter को मैं जादा से जादा 45 to 50 minutes दोंगा ताकि सारे chapter हमारे cover हो जादा से जादा उससे जादा नहीं LDR मतलब last day revision last day में आपको ये एक बार just go through करना है उसका मतलब ये होता है LDR का मतलब ठीक है thought कर देए तो ये question मैं फटा फट आपको go through कराता हूँ देखिए इसके अंदर assets दिये हुए है liability दिया हुआ equity दिया हुआ हमें क्या बोला पते हैं आप balance it बनाओ schedule 3 के हिसाब से आप non current assets current assets classify करो equity and liability के अंदर equity अलग से दिखाओ non current liability और current liability अलग से दिखो ये आपको इस तरीके से classification करना है व्लाइबिलिटि नहीं होती है और इसीलिए आपको धिया रखना है जो भी financial asset की category में आते है उसको हम financial asset head के अंदर दिखाते है जो financial liability की category के अंदर आते है उसको financial liability के head के अंदर हम दिखाते हैं तो ये धियान रखना तो अभी मैं आपको एक बार आप मेरे साथ साथ याद कर लो मैं आपको बता दे तो किस प्रकार आपका balance sheet बनेगा balance sheet में asset side में पहले दिखाओगे non current assets non current assets के अंदर common क्या-क्या item से जो आते है property planned and equipment, intangible assets, investment property, capital working progress इसके लावा financial assets के अंदर borrowing हो गया, trade receibles हो गया है ना और आपका कुछ investments हो गया, जो long term वाले, non current financial assets में आ जाएंगे, तो ये सभी क्या आ जाएंगे, non current के अंदर आ गए, फिर current assets के अंदर क्या आते है, current assets के अंदर सबसे पहले दिहान रखना, inventory आते है, ये format आपको दिहान रख लेना है, current assets में सबसे पहले inventory आएगा, inventory के बाद नीचे आएगा financial asset, financial asset के अंदर जितने भी financial item है, वो सारे financial item को आप डाल दोगे, financial item सारे हमने डाल दी हाँ पर, अब उसके बाद नीचे हम क्या करेंगे, other current assets दिखा देंगे, other current assets जो भी आपके जो financial asset दी, other current assets जैसे prepaid expense वगी रहो गया, ये सब जो other current assets वो वहाँ पर हम दिखा देंगे, तो assets का part मैंने समझा दें non current और current वाला, अब मैं आपको बदा देता हूँ equity and liability, equity में क्या एगा, share capital आएगा, फिर other equity के अंदर ही retain, earning, revolution, surplus, सब कुछ आजाते हैं, फिर other equity के नीचे आता है, non controlling interest, NCI आता है, उसकी बात सुरू होता है, non current liability, तो non current liability में वो सारे liabilities, जो long term की nature, जो 12 months से ज़्यादा वाले हैं, है ना, वो सारे आजाएंगे non current liability में, अगर को trade payable भी जो non current वो आजाएगा, borrowings आजाएगा आपका, financial liabilities आजाएंगे, है ना, जो non current वाले हैं, non current की बाद फिर नीचे हम दिखाएंगे current liability, current liability में भी वोई, borrowings, financial liability, है ना, loan वगिरा, जो आपके 12 months की category वाले, जो current की category वाले, वो नीचे आजाएंगे, तो यह मैंने आपको idea दे दिया, अब मैं सबसे पहले क्या करूँगा, जब exam में question आएगा ना, तो सबसे पहले हम सबके side में हम लेख लेंगे, छोटा छोटा, तो देखो cash हमारा क्या होगी, asset side है, तो यह तो current asset होगा, यह non current asset होगा, तो देखो cash, cash, equivalent, current assets होगा, और cash and cash, equivalent को हम एक साथ इकटा दिखाते हैं, वो भी current assets के अंदर किस में दिखाएंगे, financial asset के अंदर दिखाएंगे, क्योंकि cash and cash, equivalent, financial asset का हिस्सा ही होता है, वो financial item ही होता है, फिर non controlling interest का share of profit दिया हुआ, 160, 150, मैंने काटा, क्यों बता हैं, क्योंकि non controlling interest का, जो भी share of profit है, वो NCI में जाएगा, और ये NCI में already मानेंगे adjusted, तो आप बोलो कि सर, ये दिया क्यों है फिर, यहां पर क्यों दिया, क्योंकि profit थी, ये minus करना बाकिया, अब देखो, नीचे लिखा हुआ, profit for the year, तो ये तो अभी तक, cumulative profit for the year, current year का, कितना profit कमा, ये बता रहा है, तो आपको क्या धियान अखना है, profit for the year से, जो NCI का share है, वो निकालोगे न, क्योंकि profit for the year से, NCI का share निकालके, NCI में डालोगे, और remaining profit, जो वो किसका है, parent का है, वो जाएगा, retain earning के अंदर, वो जाएगा, other equity के अंदर, तो इसलिए, मैंने क्या क्या, NCI मैंने, minus करके, हटा के, non controlling में डाल दिया, non controlling में डाला नहीं है, ये already adjusted मानेंगे, already डाला हुए, लेकिन अगर यहाँ पर other equity लिखा हुआ रहता, जैसे profit for the year, यहाँ पर other equity लिखा हुआ रहा था, तो मानतें यह भी adjusted है, लेकिन यह तो profit for the year लिखा हुआ है, मतलब मानेंगे, इसमें adjusted नहीं है, तो हमने इसमें क्या क्या adjust कर दिया, ये 160 और 150 हमने इसमें से minus कर दिया, फिर इसके अलावा different declare, तो different declare करते किसे, profit के पैसे से तो different declare करोगे, तो profit से minus होगा आपका, तो दिखे, जो different declare हुआ है 90 और 70, ये अपके profit से minus हो जाएगा, तो ये minus होने पर आपका ultimately, जो आपका routine ending का balance होगा, वो उपर वाले में जूर जाएगा, उपर वाले में जूर के हम other equity में दिखा देंगे, current assets के अंदर, inventory भी कहा जाएगा, current assets के अंदर जाएगा, inventory जो है, ये दोनों inventory है, तो ये दोनों inventory को एकटा दिखा दो, दोनों inventory, 1580, 1780, ये दोनों inventory को हम क्या करेंगे, एक साथ दिखा देंगे current assets के अंदर, फिर इसके बाद क्या आ गया, investment property, property, planning and equipment, तो ये तो non-current assets हमें पता ही है, तो कितना simple में बनेगा, देखो, assets में पहले ही बना दे तो, non-current assets लिखूँँगा, उसमें PPE लिखूँँगा, value डाल दूँगा, investment property लिखूँँगा, value डाल दूँगा, लेकिन मुद्धा क्या बता है, PPE यहां पर cost में दिया हुआ है, तो हम क्या करेंगे, depreciation नीचे जो दिया हुआ, accumulated, वो minus कर देंगे, इसमें से दिखो, मैंने minus कर दिया, तो PPE मैं net पे दिखा दूँगा, minus करके, net PPE, है ना, investment property दिखा दूँगा, फिर current assets का head खूलेगा, current assets में सबसे बहले, ये inventory दिखाऊँगा, 1680, 780 का, फिर financial asset का head खूलूँगा, financial asset के head के अंदर, trade and other receivals दिखा दूँगा, cash and cash equivalent दिखा दूँगा, बात खत्म, ये दोनों तो मैंने SAB काट दिया, बस बन गया मेरा, तो मेरा asset side बन गया, अब मेरा नीचे बचता है, कि ये वाले से मेरा क्या बच्चेगा, share capital और other equity बच्चेगा, तो इस्ते में क्या करूँगा, share capital और other equity दिखाऊँगा, share capital में क्या आएगा, share capital का balance हीरा दिया हुगा, other equity में क्या डालेंगे, पुराना retain earning, जिसमे profit for the year को जोड़ देंगे, minus क्या हुआ ही, है ना, इसमे non controlling interest और different minus करके जो आएगा, वो हम जोड़ देंगे, ये एक साथ other equity दिखाँगे, फिर नीचे NCI दिखाँगे, NCI दिखाने के बाद बचता है, non current liability और current liability बचता है, तो देखो long term debt यहाँ पर लिखा हुआ है, जिसमें बोला, इतने ही का long term debt, तो हम क्या समझेंगे, non current liability है, लेकिन बोल दिया समें से, 500 crore every year due होता है हमारा, तो अगर 500 crore every year हमारा due होता है, तो हम क्या बोलेंगे, double 300, यहनि 3300 में से तो 500 आपका current है, term debt में भी इन्होंने क्या क्या है, non current liability में, financial liability के अंदर, इन्होंने 2800 और यह non current में दिखाया, बाद में इन्होंने current liability के अंदर दिखा दिया, यह वाला, 5 minute, 5 minute का दिखा दिया, और ध्यान रहे यह borrowing है, तो एक के लिए financial liability, दूसरे के लिए financial asset होता है, तो financial item हो गया हमारा, फिर interest accrued है, और यह less than 12 months में, तो यह भी financial liability के category में आएगा, लेकिन current liability के अंदर, क्यूंकि less than 12 months है न, और share capital other equity तो बताई दिया, NCA बता दिया, accumulated appreciation कट चुका, provision for doubtful debt भी कट रहे, provision for doubtful debt को आप क्या करोगे, trade and other receibles से minus कर दोगे, क्योंकि trade and other receibles से provision minus करके, हम net पे दिखाते हैं, यह हमने कर दिया, बात खतम, इसके लावा trade payable, accrued expense को एक साथ दिखाऊगे, trade and other payable, current liability के अंदर financial liability, यह financial item है आपका, warranty provision, provision कभी भी financial liability नहीं होता है, तो यह आपका financial liability के नीचे, other short term provision या long term provision करके आप दिखाऊगे, तो warranty provision तो less than 12 months से current liability होगा, लेकिन environmental restoration provision 3-4 साल के बाद लगेगा, तो यह non current में चला जाएगा, फिर provision for accrued leave यह भी 12 months के अंदर है, तो current liability होगा, different payable भी usually 15 days के अंदर ही दिना होता साहिए, तो यह भी current liability होगा, तो इस प्रकार आप क्या करोगे, अराम से अब आप एक बार देखेगा, आप से यह बन जाएगा, और मैं चाहता हूँ, यह question आप जरूर से practice कीजेगा, समय की पावन दिये, तो हम फटा-फटी करेंगे, इस से जादा समय अब हो, अब हम नहीं दे सकते, मैंने I think बहुत अच्छा कासा समय दिया है, और आप बताओ, इतना समझ में आया, और एक बार go through करोगे ना बब, अब भी confidence नहीं आएगा, बाद में इसी एक बार आज ये practice कर लिजेगा रात को, एक बार इस question को solve कर लिजेगा, 100% confidence आ जाएगा, तो इसी के साथ मेरे ख्याल से, हमने index 1 पूरा का पूरा खतम कर लिए, अब index 1 के जो भी question है, ये question को भी आप mark कर लो, TYK का question number 4 mark कर लिजे, TYK का question number 4 mark कर लिजे आप, LDR में डाल दीजे, LDR में नहीं डालना, अभी करके छोड़ दीना, इसके अलावा, TYK के question 6, ये आप index 8 के बाद करना, index 8 के बाद समझ में अच्छे से आएगा, question 8 आप LDR में mark कर लो, TYK के question 8, पस question 9 वगेरे, सब तो मैंने करवाई दिये, already notes में मैंने करवा दिये, तो इसी के साथ मैंने फटाफ़ट में agree करता हूँ, मैंने फटाफ़ट 40 minutes के अंदर, नहीं 50 minutes, 35 minutes, sorry, sorry, 11, 35 से 45 minutes, मैंने 45 minutes में आपको index 1 पूरा का पूरा revise करा है, आप मुझे एक बार बता दो, index 1 पूरा का पूरा समझ में आया की नहीं आया, अगर समझ में है तो मैं next index, index 10 में पहुचूँँगा, मैं थोड़ा speed बोल रहा हूँ, और मुझे बता दो, सब कुछ सही है न, speed वगेरा सब कुछ सही है न, अराम से बोलू थोड़ा, अरजी ये सारे chapter मिला के, expected रहेगा 35 marks के आसपस, और भी छोटे छोटे जो index है, हम मिला के, हम ऐसा नहीं बोल सकते कि, इस particular index से इतना marks का आएगा, ऐसा नहीं बोल सकते हैं, detail detail set of ब्रीज बता दो देखो, हमारे कितने सारे detail भी बन जाते, कितने सारे detail भी बन जाते, तो उन सब को set off करते न, ये तो industrial में सिखो गया, हम detail हमारा है 1200 का, detail हमारा 800 का है, तो net पे हम दिखा देते, detail 400 का, बात का तम net पे हम दिखा देंगे, refinancing वाला बात मैंने बताई दिया, अगर 31 स्मार्ट से पहले refinancing agreement कर लोगे, तब तो वो non current हो जाएगा, और अगर मानीज़े आपके पास right है, तो तब भी हो जाएगा आपका, लेकिन आप सुझे पोटेंशियल है, right वगेरा नहीं, मैं करवा लूँगा बाद में, तो वो नहीं माना जाएगा, और ये 31 स्मार्ट से पहले refinance हो जाना चाहिए, भोलो अभी तक perfect है, तो आगे बढ़े, भोलो फटा फट से बताओ यार, बहुत सारे chapter करने है, पताओ perfect है या नहीं है, और फटा फट से like भी ठोको, अगर समझ मैं है तो like ठोक ना, जरूर से please, ठीक है, like के पैसे नहीं लगते हैं, और उसे ही है, yes courses करेंगे, 2 और 41 भी cover कर लें, पहले जितना target है वो तो कर ले, Q जी क्या सवाल पूछेरो, कब तक class रहेगी, रात के 3 बज़े तक रहेगी जाओ, रात के 3 बज़े तक पढ़ाऊंगा, पढ़ेंगे जब तक खतम नहीं होता है, मुझे भी नहीं पता, 5-6 तो बज़ेंगे कम से कम, तो बोलो, अब आज़े हम यहाँ पर next इंडेस 10 में आज़ें, यस परफेक्ट, सही जा रहा है ने, इगबार मुझे बता दो, जो पुझेगा class कितनी बज़े होगी, रात के 3 बज़े तक होगी, ठीक है, चलो, तो अभी हम start करेंगे next इंडेस, इंडेस 10 events after the reporting period, यह standard बहुत ही छोटा standard है, और फटाफट हो जाएगा, ठीक है, चली, फटाफट से अभी हम करते हैं, हाई, SFM की बात मत करो, अब मैं एक चैट देखूंगा ही नहीं, मतलब नहीं, मैं समझ गया, आप लोगा चैट लेके कोई फाइदा नहीं है, ध्यान देना आप लोग सभी, जो सिद्धत से पढ़ रहे हैं, उनको यह पढ़ाऊंगा मैं, अननेसेसरी SFM की बात कर रहे हैं, इंडेस 10 events after the reporting period, हम समझते हैं, इसमें क्या होते हैं, जैसे मान लीजे, 31st March के बाद, यह जो events है, लेकिन approval of financial statements हैं, पहले के, यहनि 31st March के बाद, approval मान लो 15th July को होते हैं, financial statements का, तो 31st March से लेके, 15th July तक, यह बीच का जो time period है, वो fall करता, events after the reporting period, तो यह जो events after the reporting period है, यह तो 31st March के बाद वाले event हो गए, तो क्या यह event का adjustment, हमें 31st March वाले financial statements में, करना चाहिए, यहां पर तो आपको 31st March वाले financial statements को rectify करना होगा, alter करना होगा, और आपको ठीक करके adjust करना होगा, और कुछ कुछ ऐसे ऐसे आइटम से, जहां पर standard कहते हैं कि नहीं, आप 31st March वाले financial statements को छेठचाड मत कीजे, बस आप notes to accounts में disclosure कर दीजे, यह वाली बात है, तो अब मैं आपको example समझाता हूँ, जैसे मान लो for example, आप merit data हो, आप से मुझे 10,000 रुपीज मिलना है, लेकिन 20th March को आपके factory में आग लग गई, और आपका बहरी भर कब नुकसान हुए, 20th March को, लेकिन अभी तक आप bankrupt घोसित नहीं हुए, 20th March को वहाँ पर आग लगी, कुछी भी डड़ लगा है, पैसे मिलेंगे नहीं, मिलेंगे 10,000 रुपीज, तो मैंने क्या क्या, 2,000 रुपीज का provision बना दिया, जो 10,000 रिसीबल सा, उसमें से 2,000 रुपीज का, मैंने provision बना दिया, 31st March को, अब 31st March के बाद, मान लो 10th of April को, अभी तक financial statements तो मेरा अपरूव वो नहीं है, मान लो 10th of April को, आप bankrupt घोसित हो गए, तो event कब हुआ, ये bankruptcy का event कब हुआ, ये तो 31st March के बाद हुआ है, और अब मुझे पता चलिया, मुझे एक रुपए भी नहीं मिल ले, लेकिन मैंने तो 31st March में, सिर्फ 2,000 रुपीज का provision बनाया था, 10,000 में से, still 8,000 रुपीज का, वाँपर trade receibles मेरा दिख रहे है, तो 10th of April को, आप bankrupt घोसित हुए, तो events ओवा, वो after the reporting period है, लेकिन बात बताओ, इस से related जो condition थी, वो condition के 31st March को exist नहीं करती थी, भले ही event बाद में हुआ है, पर इसकी condition तो 31st March को exist करती थी, कैसे, क्योंकि 31st March से पहले ही, वो उसके महाँ पर आग लगी थी, तो देखा जा तो वो 31st March से पहले ही bankrupt था, क्या है कि उसके factory में आग लगी थी 31st March से पहले, तो standard कहता है कि अभी तक तो financial statements approved 1 ही है, आप एक काम करो 31st March का financial statements को alter करके, जो अपने 2,000 का provision बना है, आप उसे 10,000 का पूरा का पूरा provision बना के, trade disciples को zero कर दो, और statement of penal में, पूरा का पूरा 10,000 penal में charge करो, उसके बाद अपने financial statements को ready करो, हम sign मार देंगे, तो यह हो गया हमारा क्या, adjusting event कहते हम इसे, adjusting event मतलब हमने क्या क्या, adjust कर दिया हमने इसको, लेकिन अब भी एक और कहानी सुना तो, माल लो मुझे आप से 10,000 रुपीस मिलना है, और सब कुछ ठीक्ठाग चल रहे, 31st March तक भी सब कुछ ठीक्ठाग चला, उसके बाद 5th of April को आपकी factory में आग लगे, 5th of April को आपकी factory में आग लगे, 20th April को आप bankrupt भी घोसित हो गये, तो यहाँ पर मैं बोलूँगा, events तो after the reporting period है, लेकिन क्या इसके condition 31st March को exist करती थी नहीं, इसके condition भी 31st March के बाद की है, exist नहीं करती थी 31st March को, तो हम बोलेंगे यह adjusting event नहीं है, क्योंकि 31st March को इसके condition exist नहीं करती थी, 31st March के बाद ही उसके factory में आग लगी है, जिसके वज़े से वो bankrupt हुआ है, तो यहां पर हम इसे non-adjusting event मानेंगे, और हम क्या करेंगे, इसका सिर्फ disclosure कर देंगे notes to accounts में, हम इसमें financial statements का provision नहीं बनाएंगे, हम alteration ही करेंगे, सिर्फ notes to accounts में हम क्या करेंगे, disclosure कर देंगे, तो वहीं बात करता है, यह adjusting event और non-adjusting event, adjusting event में वो events आते, जो evidence देते हैं कि condition at the end of reporting period, 31st March को exist करता था, उसका अगर evidence आपके बस, तब आप adjust करोगे, लेकिन अगर माननेजिए वो later on हुआ है, condition later on arise हुई है, तब आप adjust नहीं करोगे, आप तब सिर्फ disclose करोगे, क्या disclose करोगे, event, जैसे हम बोल देंगे, कि 2nd of April को आग लगी है, nature of the event disclose कर देंगे, और इससे हमारा कितना नुकसान हुआ, वो हम disclose कर देंगे, तो financial statements में तो क्या effect जाएगा नहीं, notes तो accounts में बस इसकाम क्या करेंगे, adjust कर देंगे, बस बात खतम, तो यह हमारा adjusting event, non-adjusting event, ध्यान रहे, adjusting event adjust होगा, उसका provision बनेगा, और non-adjusting event का सिर्फ disclosure होते हैं, अब कुछ-कुछ ऐसे adjusting event है, जिसमें आपको दिमाग नहीं लगाना, जिसमें standard बोलता है, अब अपना दिमाग मत लगाओ, हम इसे मानते हैं, adjusting event आपको भी मानना पड़ेगा, दिमाग लगा सकते हैं, अच्छी बात है, otherwise यहाँ पर आपको मानना ही पड़ेगा, कि condition exist करती थी 31st March को, और आपको इसे adjust करना होगा, जिसमें मान लिजए, for example, आप customer हो, आपने मेरे पर case कर दिया, 20 लाग रुपीज का, आप मेरे customer हो, मैंने बोला, यह बेकार का बात कर रहा है, कोई फाल्तू की बात कर रहा है, कोई मुझे ने लगता, probability के outflow resources होगा, और मेरे वकिल ने भी बोला, probability नहीं outflow resources होगा, तो मैंने 31st March को को कोई provision नहीं, लेकिन 20 अपरील को, approval of answer statement से पहले, 20 अपरील कोई court ने decision दे दिया, कि भाई मुझे 20 लाग रुपीज भरने पड़ेंगे, या मालनों मुझे 15 लाग रुपीज भरने पड़ेंगे, तो हम मानेंगे कि जो court का decision आया न, जो court का decision कब है 20 अपरील को, पर customer ने मेरे पर case कब ठोक दिया था, 31st मार्च से पहले, तो हम यह मानेंगे कि अगर यही decision court 31st मार्च को सुनाता, तब तो हम adjust करते हैं न, तो इसलिए court का decision जो भी आएगा, approval of answer statement से पहले, वो हम मानेंगे 31st मार्च का वही decision है, और हमेशा adjust करेंगे, यहनि court का जो भी decision होगा, court कोई भी चीज में decision, जाए वो favorable हो आपके लिए, चाए वो unfavorable आपको लिए, आप क्या करोगे 31st मार्च को उसको adjust कर, अगर ऐसा situation हुआ, कि customer ने मेरे पर case ही 31st मार्च के बाद किया है, और उसका decision भी लगा लग, मानने जिए साथो साथ court ने सुना दिया, अब उसको adjust नहीं करेंगे, क्योंकि case ही 31st मार्च के बाद का file क्या होगा, अग customer ने case वे ले file कर दिया, 31st मार्च से पहले case customer ने file कर दिया, उसका decision court ने मेरे against में सुनाया है, तो मैं मानूँगा 31st मार्च को वे decision था और मैं उसे adjust करूँगा, तो court cases के मामले में धियान रखना usually adjust ही होता आपका, इसके अलाबा bankruptcy वाला मैंने आपको समझा दिया, point एकदम अच्छे से example के साथ अभी बताया थे ना, फिर आगे inventories की बात करता हूँ मैं, देखो हम inventories को 31st मार्च को कैसे measure करते है, cost या फिर NRV whichever is lower में measure करते है, मान लीजे मेरा cost था 10,000 और मैंने NRV estimate किया 12,000 का, और मैंने 31st मार्च को cost lower किया cost है, मैंने 10,000 में measure कर दिया, अब 31st मार्च की बाद, वही inventory मैंने बेचा है 5,000 रुपीज में, approval of answer statement से पहले 31st मार्च के बाद, जो inventory में 10,000 में दिखाया था अपने books में, मैंने उसे 5,000 रुपीज में बेचा है, तो standard बोलता कहीं न कहीं घपला है, आपका पहले से NRV कम था, आपने जान मुझके गलत NRV दिखाया था, तो हम standard कहता हम यह मानेंगे, कि अगर 31st मार्च के बाद, जो inventory आपने बेचा है, जिस price में आपने बेचा है, हम उसी को 31st मार्च की NRV मानेंगे, वही selling price, मालनो 15th अपरेल को मैंने 5,000 रुपीज में बेचा है, समझ में, यानि inventory इसका जो selling price है, वो evidence देगा, कि वही NRV था reporting period end में, चलिए यह हमने समझ दिया, अब क्या होता है, जिसने मालनो for example, मैंने आपसे asset purchase किया, मैंने आपसे asset purchase किया, 20th मार्च को, पर उसका amount अभी तर finalize नहीं हुआ, आपने भी finalize नहीं किया, मैंने भी finalize नहीं किया, उसका amount finalize हुआ, 31st मार्च के बाद, मालो 10th of April को, उसका amount finalize हुआ, तो ऐसे situation में, 31st मार्च को माल लिए, हमने estimation basis में, हमने recognize कर दिया, लेकिन amount finalize हुआ, 10th of April को, तो हम बोलेंगे ठीक है, asset तो पहले से खरीदा हुआ था, कहीना कि मन में, तो हम सबको पता ही था, कि क्या billing होने वाला है, तो जो 10th April को bill होगा, final amount, वही final amount, हम 31st मार्च का मानेंगे, और उस दिन हम उसे adjust करेंगे, या asset खरीदा, या बीचा, अगर उसकी cost रेटरमाइन हो रही है, 31st मार्च के बाद, but before approval of asset statements, पर asset का खरीदना बिचना, 31st मार्च से पहले हो गिये, तो asset situation में, वह adjusting event होगा, मुसे adjust कर देंगे, I think यह आपको समझ में है, फिर आप देखना, जैसे हम employee वगेरा को, या directors वगेरा को बोलते हैं, कि हमारी जो company का profit होगा, उस पर हम आपको share देंगे, bonus वगेरा देंगे, तो usually क्या होता है, 31st मार्च के बाद, पूरा profit का calculation होता है, उसकी बाद पता चलता है, finally कि कितना bonus दिया जाएगा, कितना नहीं दिया जाएगा, वो finalize बाद में होता है, तो हम क्या करते हैं, एक बाद provisional basis में, 31st मार्च को तो हमने कोई provision बना दिया, bonus इतना देना है, पर 20th April को confirm finalize हो गया, कि इतना bonus employee को देना है, तो आप बते ही कि हम इस उस अच्जस्ट नहीं कर देना चीए, क्योंकि 31st मार्च को भी वो exist करते ही था, हमने हिसाब कितब करने में delay किया, हमारे हिसाब कितब करने में delay हुआ, जिसके चलते 20th April को final amount पता चला, अगर ये final amount 31st मार्च को पता चल जाता, तब तो अब दिखाते हैं तो इसे भी आप क्या करोगे, अब इसे और इसके लावा fraud या error, fraud या error बाद में पता चला हमें, 31st मार्च की बाद पता चला, तो अगर सोचो fraud या error 31st मार्च को पता चल जाता, तब तो आप adjust करते हैं, यहनि कहने का मतलब fraud और error की condition तो 31st मार्च को exist करती थी, हमें नहीं पता था, हमें बाद में पता चला, तो अगर approval of answer statement से पहले हमें पता चल गिया, तो हम क्या करेंगे, हम उससे adjust कर देंगे, मतलब वो fraud 31st मार्च से पहले का होना ची, लेकिन हमें approval से पहले पता चल तो हम उससे भी क्या करेंगे, adjust कर देंगे, तो मैंने 5 पॉइंट आपको मिली बता है, एक तो court case का मामला बता है, मैंने 5 से 6 पॉइंट बता है, court case मैंने आपको समझा दिया, bank craft से पहले समझा दिया, जो sale of inventory होगा, उसी को NRV मानलिंग, end of reporting grade में, हमने asset बेचा या asset खरीदा, पर cost is determined हुए 31st March के बाद, तो अगर approval से पहले cost determined होगी, तो उसी को हम 31st March का cost मानते वे adjust करेंगे, और इसके लवा bonus profit sharing में भी, 31st March के बाद determined हुआ है, है ना, तो ठीक है, हम उसे 31st March का consider करके adjust कर लेंगे, frauds and errors के मामले भी, अगर fraud या error 31st March से पहले का है, हम ही बाद में पता चला, तो अगर approval से पहले पता चल गया, तो हम क्या करेंगे, उसे भी adjust कर देंगे, तो बताओ, ये समझ में आया की नहीं आया भी तक, long term loan arrangement में आपको नहीं पढ़ाऊंगा, क्योंकि index 1 में मैंने आपको पढ़ा दिया था, जो carve out था ना, वह ये ये, कि approval of assets statement से पहले, अगर lender मांज है, और lender ने हमें छोड़ दिया है, तो demand नहीं करेगा payment का, तो मुसे adjusting event मांते हैं, adjust करते हैं, ये carve out है, ये मैंने आपको पढ़ा दिया था, अब इसके अंदर different जो है, ये मुझे अच्छे से आपको पढ़ाना है, ये पढ़ने के बाद, जब आप crux notes पढ़ोगे न, आपको बहुत simple लगे, बहुत ही आसान लगे आपको, different देखे, हमने already पढ़ा हुआ है, कि पहले पुराने AS में proposed different को consider किया जाता था, बट अब proposed different को consider नहीं किया जाता, usually 31st March के बाद ही different declare होता है, और जब तक different declare नहीं होता है, तब तक right नहीं रहता है, सेरोल्डर के बास, right to different नहीं रहता है, तो अगर different 31st March के बाद declare हुआ है, तब वो कभी भी adjust नहीं होगा, आप उसका disclosure कर सकते हो, वो तो जिस period में declare होगा, उसी period में आप उसका खर्चा बुक करो, तो different अगर declare हुआ 31st March के बाद, अपरिल या मी में, तो वो हम next financial year में दिखाएंगे, adjust नहीं करेंगे, अब अगर मैं बात करू, अगर मैं बात करूँ, preference shareholder से related different की, तो मैं क्या करूँगा, तो प्रेफरेंस shareholder, liability भी classify हो सकता, equity भी classify हो, अगर preference shareholder, liability classify हो है, तो ऐसे situation में, जो भी different होता हुआ, उसे interest मानते हैं, finance cost मानते हैं, अगर preference liability classify हो तो, और वो finance cost जो, वो time basis में रिकनाई हो, तो वहाँ पर मान लीजे, अगर यह आपका पिछले साल से related है, तो तो time period basis होगा, तो जिस time period का हम dividend दे रहे हैं, और वो dividend real में है नी, वो तो real में finance cost है, इंडेस केस आपसे, तो जिस period का देर है, उस period में time basis में रिकनाई होगा, लेकिन अगर हम preference dividend दे रहे हैं, preference shareholder को जो की classify हो ऐस equity, तो जब आपका equity shareholder को आप dividend दे रहो, या preference shareholder जो की classify हो ऐस equity, उनको dividend दे रहो, तो जिस period में दोगे, उसी period में दिखाया जाएगा, लेकिन preference है, अगर liability classify होआ, तो ऐसस situation में वो interest expense माना जाता है, और वो time basis में रिकनाई हो, तो जिस time period का देर है, उसी time period में रिकनाई होगा, actual basis के हिसाब से, इसे related question है, वो question आप जरूर से कर लीजेगा, जरूर से वो question आप कर लीजेगा, अब इसके बाद मैं आपको बताऊंगा, गोईंग कंसर्ण एक छोटा सा टॉपिक, गोईंग कंसर्ण क्या कहता है, मेरी बाद यह सुख, कोईंग हम जब भी अपना financial statements present या prepare करते हैं, हम मान के चलते हैं, हमारा धन्दा गोईंग कंसर्ण है, वो आगे लंबे समय तक चलेगा, और इसी वज़े से हम realization basis में asset, realization basis में balance इट वगेरा prepare नहीं करते हैं, realization basis में financial statement prepare नहीं करते हैं, हम accrual basis में financial statements prepare करते हैं, बट अगर आपका going concern affect हो जाए, जिसने मान लिजे management अब सोच रहे हैं कि वो liquidate करेगी, approval of financial statement से पहले ही, management का intention के बिसे liquidate किया जाएगा, या management अपने trading activities को seize कर रही है, या फिर management के बास को दूसरा रास्ता है ही नहीं, उसे discontinue करना पड़ेगा, business को seize करना पड़ेगा, क्योंकि उसके operating results या financial position deteriorate हो रहे हैं, इन्ही पेनल की हालत बूरी है, assets की भी हालत बूरी है, आगे going concern अपने धंदे को नहीं चला पाएगा, तो ऐसा situation में going concern affect हो रहे है, और उसे अपने notes to accounts में disclose करना पड़ेगा, कि हमारा going concern affect हो रहे है, और हम going concern के साब से आगे हम expect नहीं कर रहे हैं, और दूसरी चीज़, उसका financial statements भी फिर, accrual basis में नहीं बनेगा, realization basis में, तो वही चीज़ मैंने आपको समझा दिया, आप देखिए एक last line मेंने, क्या लिखा, the carrying amount of assets and carrying amount of liabilities will be much different if the entities has plans to go for liquidation, क्योंकि going concern नहीं रहेगा, तो मैं realization basis में assets and liabilities को sow करेंगे, हम फिर index के basis में सो नहीं करेंगे, accrual basis में सो नहीं करेंगे, तो बस इतना ही था index 10 में, और index 10 में जो जो necessary points थे, वो सारे तो मैंने आपको यहाँ पर करवाई दिये, अब बस मैं आपको एक काम करना चाहता हूँ, मैं आपको फिर भी कुछ-कुछ questions अगर मुझे लगेंगे, अच्छा इसमें extra points मैंने रखे थे, क्रक्स के अंदर, वो पढ़ा देता हूँ, मुझे आदे मैंने बनाया था, क्रक्स के अंदर extra points बनाया था मैंने, यह सी देखो additional points मैंने बनाया था, जो quotient कही है, तो जैसे मैंने आपको बताए दिया था, अगर बाद में भी receive होगा, हम 31st March के मानते वए adjust करेंगे, इसके लावा earthquake वाला point भी मैंने आपको समझा दिया, आग लगी उसको earthquake की जरह समझ लो, जैसे मैंने आपको bankrupt वाले example लिया था ना, वही ही है, तो यह समझाने की जरहत नहीं है, एक इससे related question है, point number 3 को tick दे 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 न, point number 4 को tick दे दे न, ये दो point मुझे आपको बताना है, मान लिजे मैंने कोई contract लिया है, माइनिंग करने का, और उससे related मुझे आप revenue दोगे 1000 कुरूड रुपेस, ये मैंने 31st March से पहले contract लिया था, पर 31st March के बाद, यहाँ पर मैंने mining का contract लिया था हूँ, मुझे बहुत बड़ा rocky surface मिला, rocky surface मतलब वो rock है, मतलब बहुत बड़ा पहार मिला मुझे, और उससे तोड़ने में band बजने वाली है, और अब हमें realize हुआ, कि जितना हमें revenue मिलेगा, उससे ज़्यादा तो हमारा खड़ जाए, तो आप बताईए, यह rocky surface हमें 31st मार्च के बाद पता चला, बड़ यह exist तो पहले से करता था, जब हमने 20th मार्च को मान ली जाए, अगर मैंने contract लिये, 31st मार्च से पहले 20th मार्च को मैंने contract लिये, तो 20th मार्च को भी वो rock exist करता था हमाँ पर, हमें पता नहीं था, हमें पता चला next year पर, approval of finances statement से पहले लेकिन हमें पता चल गया next year, अपरेल में पता चल गया, तो आप बताईए, condition तो exist करती थी, क्या हमें adjust करना चाहिए, यस, इससे related जो भी आपका नुकसान हो रहा है, जो भी आपकी problems है, आप उसको adjust करोगे 31st March में, इसके related question है, इसलिए में एक line लेकिए आपको बता दिया, फिर एक ओर duty drawback का भी question, ये duty drawback का question आपको यहां भी मिलेगा, index 8 में भी मिलेगा, यहां पर क्या लिखा हुआ है, कि मतलब जो हमारा import duty वगेरा लगता है, वो हमें अगर export करेंगे, तो import duty में refund मिल जाएगा, उसके लिए सरकार ने का कि 15 days के अंदर हमें क्या करना पड़ेगा, application देना पड़ेगा, तब ही हमें वो refund मिलेगा, और मान लिजे 31st March के बाद, मुझे यानि within 15th April तक मुझे application देना है, मैंने पता है क्या क्या 15th April तक application ही नहीं दिया, तो आप बता, अगर मैं within 15 days, अगर मैं application ही नहीं दूँगा, तो मैं क्या eligible हूँ, duty drop it के लिए नहीं, मैं eligible नहीं हूँ, उसके बाद तो अगर department ने दिया, तो ठीक है, नहीं दिया तो मैं कुछ नहीं उखाड सकता, तो वहाँ पर वैसे situation में, मान लो for example, बाद में later on, अगर department हमें पैसा दे देता है, import का, जो भी duty है, वो different कर देता है, तो हम उसे क्या adjust करेंगे, मैं बोलूँगा नहीं करेंगे, क्योंकि आपने उसे related condition को fulfill नहीं की दे, अब जो आपको मिल रहा है, वो आपका नसीव है, तो जिस period में मिलेगा, हम उसी period में उसको recognize, हाँ अगर मैंने filing time से कर दिया हो था, तब तो मैं उसे adjust कर देता, तब तो मैं कहता condition तो पहले से exist कर देती थी, मैंने पहले कुछ-कुछ export वगेरा किये थे, तब हमको मुझे ये duty drop एक मिल रहा है, तो मैं adjust करता, बट अभी जो आपको duty drop एक मिल रहा है, वो export की वज़े से नहीं मिल रहा है, क्योंकि आपने तो उसकी condition fulfill नहीं की न, आपने तो application time से नहीं भरा, तो यहाँ पर अगर जो मिल रहा है, वो मिल रहा है आपका नसीब से मिल रहा है, तो जिस period में मिल रहा है, उस period में दिखाएंगे, और यह एक प्रकार का contingent asset था दिखा जाएंगे, और जो हमें मिल रहा है, तो हम contingent asset को तभी recognize करते हैं, जब वो virtually certain होते हैं, ज्यां रहे, liability तब recognize होती है, contingent liability तब recognize होती है, जब 50% से ज़्यादा probability कि हमारा outflow होगा, लेकिन contingent asset तब recognize होता है, जब हमारा 95% से ज़्यादा probability है, कि हमें मिलेगा, तब हम recognize करते हैं, तो इसलिए duty drawback के मामले में, अगर बाद में आपको मिल भी जाएगा, तो आपको नसीब से मिल है, जिस period में मिलेगा, उसी period में दिखाएंगे, और ये पिछले साल में non-adjusting भी रहेगा, आप disclose कर सकते हो, लेकिन आप adjust नहीं कर सकते हैं, बागी मैंने contingent assets के लिए बोली दिए, आप recognize तभी करोगे, जब virtually certain होगा, that is 95% से ज़्यादा probability है, कि आपको मिलेगा, तब भी आप contingent assets को recognize करते हो, otherwise आप हमेज़ साथ सिर्फ और सिर्फ disclose करते हो, और कुछ भी नहीं करते हैं, तो बताएं यहां तक अगर आपको index 10 क्या easy लगा, index 10 बहुत ही छुटा था, बहुत ही easy लगा होगा, आप मुझे बता दीचे, फटाफट से समझ में आया क्या, किसी का कोई doubt तो नहीं है, यह मेरे ख्याल से, मैं तब ते एक बार index 10 में देख लेता हूँ, कोई question है क्या mark करवाने का, साथ की साथ मार करवा देता हूँ, तो बड़ी है एक घंटा की अंदर, हमने दो index खतम किया, तो कोई खराब नहीं है, अच्छा गासा हो जाना चाहिए हमारा आज, आपस बने रो, अच्छा गासा cover करेंगे, एब आप मुझे वटा वट से बता दीजे, सब कुछ समझ में आ रहे की नहीं आ रहे है, नहीं वो भगवान वाली चीज नहीं है, सब कुछ condition, situation बोल रहे हैं न, मालो अर्थक्वेक आ गया, तो अर्थक्वेक थोड़े ना पहले से पताता हूँ, पहले से थोड़ना अर्थक्वेक एग्जिस्ट करता तो, वो तो बाद में आये न, इंडस 10, यस इंडस 10 में मुझे नहीं लगता अब अराम से सारी कुशन कर पाऊगे अब, कितने सारी कुशन की तो पॉइंट मैंने बताई दिये, तो बाराम से होगा आपका, जो जो नेसेसरी इंपॉइंट कुशन लगेंगे, मैं साथ की साथ करा दूँगा, टैंसन की कोई बात नहीं है, पर लगनी भी तुचिए नहीं कि वैसे कुशन है, जो अपसे नहीं होगा, तो करवा भी दूँगा, इसमें मैंने पॉइंट्स बताई दिये, जो जो relevant पॉइंट्स है न, वो मैंने वहाँ पर लिखवा के बताई दिया था, तो मुझे नहीं लगता, बस ही question number 10 TYK का, आप important mark कर लिए, simple सा question लगेगा आपके, बाकि जो जो important questions थे, इसके मुझे जो लगे, उसका मैंने points आपको लिखवा के करवाई दिया था, crux notes पे, उसका points यह सारा मैंने लिखवाई दिया था, तो अब इसकी बाद क्या आप तयार हो, इंडेस 34 हम करें पहले, मैं सोच रहा हूँ, कि इंडेस 37 पहले कराँ, इंडेस 37 पहले कराँ, करना है कहीं पर स्पीड स्लो करना है, कुछ करना तो मुझे बता दो, मैं स्पीड स्लो कर दूँगा फिर, जो तो नहीं करना है, इंडेस 37 में कुछ कुछ कोशिंस भी अच्छे अच्छे जो मैं आपको करवाऊंगा, ठीक है, तो इंडेस 37 चलिये, हम फटा फट से रिवाइज करते हैं अबे, और तब तक अगर आपको मज़ा आरहा, समझ में आरहा तो लाइस जरूर से किज़ेगा, मज़ा नहीं आरहा तो लाइक मत किए, तो कोई बात नहीं, तो index 37 बात करता है provisions, contingent, liabilities and contingent asset की ये पढ़ाने से पहले हम आपको बताते हैं तो हम provision में और liability में क्या फरक होते हैं देखिए provisions वो होते हैं जहाँ पर estimation का काम है माल लिजे मैंने आपसे goods खरीदा है 20,000 रुपीज का तो मुझे आपको actual में 20,000 देना है ये आपका financial instrument में जाएगा index 37 में वहीं चीज़े आती है जहाँ पर estimation है कहाँ पर जैसे माल लो for example मैंने आपको goods sell किया है और warranty दी है तो मुझे नहीं पता future में मेरा warranty का कितना खर्चा लगेगा मैं estimate करूँगा माल लिजे मैंने को property, plant and equipment install किया है जिसको future में मुझे dismantle करना पड़ेगा decommission करना पड़ेगा remove करना पड़ेगा मुझे नहीं पता मेरा future में कितना पैसा लगेगा मैं estimation करूँगा provision बनाऊँगा माल लिजे for example आपने मेरे पे case कर दिया आपको मैंने कुछ sports and services provide कि अपने मेरे पे case कर दिया मुझे नहीं पता actual में मेरा कितना पैसा लगेगा मैं क्या करूँगा provision बनाऊँगा तो मतलब provision वहाँ बनता है जहां पर आपका uncertain रहता है amount amount uncertain रहता है और timing भी uncertain रहता है मतलब पता नहीं कि कब पैसा देना है कितना पैसा देना है मतलब यहां पर basic के लिए हमें usually या तो यह पता नहीं रहता कि कब पैसा देना है और या तो यह पता नहीं रहता कि कितना पैसा देना है तो हम estimation करते हैं उसे हम कहते है प्रोवीजन और आपको एक बात बता दो liability हम तब ही books में recognize करते हैं जब हमारे पास कोई दूसरा चारा नहीं रहता है हमें आरा obligation रहता हमें पैसा देनी मतलब हमारे पास कोई दूसरा alternative ही नहीं हमें settlement करने पड़ेगा आपको पैसा देनी जैसे मान लीज़ा for example मैंने क्या सोचा पता है मेरी बाइक है एक बात मेरे पास motorcycle बाइक है उसमें हमें पता insurance कराना mandatory होते हैं और pollution certificate लेना भी mandatory होते हैं तो मैंने क्या कि 31st March के end में मुझे पता चला आने वाले 5-10 दिनों में अभी तक expire नहीं हुए मुझे पता चला कि आने वाले 15-10 दिनों में मुझे न क्या करना है उसको renew कराना pollution का खट्चा मेरा लगेगा उसमें renew कराने का insurance का भी मेरा खट्चा लगेगा तो बताई कैस का मैं provision बनाऊ की ना बनाऊ तो मैं बोलूँगा इसका मैं provision तब ही बनाऊंगा जब मेरा ऐसा obligation है कि उसको मुझे settle करना पड़ेगा मेरे पास कोई दूसरा alternative नहीं पर यहांपर तु मेरे पास alternative है मैं चाहूं तो insurance ना करूं मैं चाहूं तो pollution certificate ना लो मैं क्या करूँगा अपनी बाइक को बेच दों गा या बाइक को चलाओंगा ही नहीं में तो जहां पर मेरे पास दूसरा alternative है वहाँ पर उसका प्रोविजन नहीं बनते हैं जिसने महा लगे जिए मेरे पास है ना SIP है SIP हैं और उस SIP में हमें ओवरॉल कराना होता है यह legal requirement हैं में ओवराॉलिंग कराना होता है हर साल हमें ओवराॉलिंग कराना होते है तो क्या मैं इसका प्रोविजन बना? ओवराउलिंग का, नहीं, क्यों नहीं बनाऊंगा, क्योंकि अगर मैं ओवराउलिंग नहीं करूंगा, नहीं करूंगा, सरकार मुझे क्या करेगे, मुझे सरकार कुछ नहीं कर सकते, मैं बोलूगा, मैं सिप्स को चलाऊंगा, सरकार बोली कि तुने ओवराउलिंग नहीं करा करा मैं बुलूँगा नहीं करूँगा मैं सरकार बुली तब तू अगर रस्ते में चलाएगा नद्यों में चलाएगा हम तुझे पकड़ लेंगे ठीके मैं नहीं चलाओंगा मेरे पास दूसरा मैं चाहूं तो उस सिप्स को ना चलाओं या मैं सिप्स को बेच ही दूँगा ऐसा सिच्विशन चाहां पर मेरे पास कोई अल्टनिटिव नहीं है वहाँ परम प्रोविजन बना जैसे फॉर एक्जामपल मैंने आपको गुड्स बेच दिया अब अगर आप वारिंटी के साथ अगर मैंने आपको गुड्स बेचा है और आप बाद में क्लेम करोगे मुझे देने ही पड़ेगा मैं ऐसा नहीं बोल सकता कि मैंने दुकान बंद कर दिया अब मैं नहीं करूँ आपने मेरे पास केस कर दिया और अगर मैं केस हाट जाओंगा तो मुझे आपको पैसा देने पड़ेगा मैं deny नहीं कर सकता तो वह सब जगा में जहां पर मैं deny नहीं कर सकता महाँ पर प्रोवीजन बनता है कितने मैं proposedstrukturing करते हैं structuring का मतलब मेरा मान लिजे 4-5 अलग-अलग unit है तो मैंने एक unit एक factory को बंद कर दिया तो उस factory को बंद करने पर जो मैंने already contract ले रखे हुए वो contract को cancel करने पर मेरा penalty लगेगा क्या उस penalty को मैं avoid कर सकता हूँ नहीं कर सकता मुझे देना ही पड़ेगा उसे avoid करने का कोई उपाई नहीं क्योंकि मैंने unit बंद कर दिया अब मैं वो contract फुल्फिल नहीं करूंगा मेरा penalty लगेगा मुझे देना ही पड़ेगा जो employee है जो आहत हुए उन employee को मुझे termination benefit देना ही पड़ेगा तो I think यह चीज आपको एकदम अच्छे से clear हुआ अब मैं आपको बता देता हूं contingent liability का बंद और provision का बंद है तो मैं आपको crux notes पे ले जाता हूं ज़्यादा बढ़िया रहेगा crux notes से ज़्यादा अच्छे से पढ़ा पाऊंगा मैं आपको और आपको भी revision करने में आसानी होगे तो दीखे provision हम तभी बनाते हैं जब हमारा present obligation present obligation और possible obligation का फरक क्या मैं आपको बता देता हूं जैसे मान लिजए for example मान लिजए for example किसी community ने किसी community ने क्या किया मेरे खिलाफ case कर दिया कि मेरी company ने उनकी नदियों को पानी को दूसित किया water को contaminate किया ऐसा मेरे खिलाफ उन्होंने case कर दिया बट मुझे लगता कि मैंने सारे laws and regulation वगेरा fulfill किये है लेकिन department ने मुझे notice भी भीज़ दिया है उन्होंने मुझे notice compensation का नहीं भीजा department ने मुझे notice ये भीज़ा है कि वो investigation करेंगे और investigation करने पर पता चलेगा कौन सही है कौन गलत है तो मैंने अपने lawyer से बात की मैंने अपने legal advice ली तो legal advisor ने भी ये कहा कि अभी तक तो नहीं लग रहा कि हमने कोई गलती की पूरा investigation complete होगा उसके बात पता चलेगा कि मैंने गलती की भी है ने की तो आप बते क्या भी मेरे उपर present obligation है नहीं just because community ने मेरे खिलाब case कर दिया इसका मतलब यह नहीं कि मेरे उपर present obligation है अगर मुझे लगता मैं दूद का दूला हुआ हूँ तो मैं ठीक है मैं बोलूँगा present obligation नहीं है मैं इसे क्या कहूँगा बता possible obligation यह मेरा क्या possible obligation है और जब तक present obligation नहीं होता तब तक हम provision नहीं मनाते हैं हाँ investigation complete होने के बाद उन्होंने बोल दिया कि आब आपको भरना ही पड़ेगा अब मुझे पैसा भरने पड़ेगा उन्होंने बोल दिया आप भड़ी है 20 लाग रुपिस मैं वापस से इसको हाई कोट में लेके जाओ सुप्रीम कोट में लेके जाओ बात की बात है बट मेरे उपर तो notice आगया ना कि मुझे 20 लाग रुपिस भरना पड़ेगा तो अब वो मेरे लिए प्रेजन अब उब्लिगेशन स्टार्ट करना इस नोट प्रेजन अब ब्लिगेशन मुझे बोल दिया अब अब कन्फर्म हो गया कि मैं मैं गलत हूँ तब वो present obligation आएगा और present obligation होने पर provision बन सकता है सिर्फ present obligation से provision नहीं बनता है और भी कुछ-कुछ देखना होता है लेकिन possible obligation में provision नहीं बनेगा तो कब-कब provision बनेगा आपका उसके लिए तीन condition satisfy होनी पड़ेगी एक तो present obligation और दूसरा मेरा वकील साम मुझे बोल रहा है कि अब तो जैसे investigation complete हुई और मेरे पे मुझे बोल दिया गया कि 20 लाग रुपीज देना पड़ेगा तो यह मेरा present obligation पर मेरा वकील मुझे बोल रहा है assurance दे रहा है कि टेंसर ना लो यह बेकार officer है हम आगी उपर जाएंगे appellate authority के पास जाएंगे यह high court के पास जाएंगे हम अराम से जीच जाएंगे 50% से कम probability कि हमारा कुछ पैसा लगेगा यह नि probability नहीं कि outlaw of resources होगा भली यह present obligation आ गया है बट probability नहीं कि outlaw of resources होगा तो हम तब भी हम provision नहीं बनाएंगे यह नि provision बनाने के लिए तो present obligation होना पड़ेगा दूसरा probability होना पड़ेगा कि outlaw of resource होगा यह नि 50% से ज़्यादा chance होना पड़ेगा कि outlaw of resources होगा और तीसरा हम amount of obligation को मैं measure कर पा रहे reliably जैसे माल लो for example investigation complete होने के बाद मेरे पर 20 लाग रुपीस का fine आया मेरे वकील साब ने बोला कि probability तो है पैसा भरना पड़ेगा तो मैंने वकील साब से बोला ना amount लगता है भरना पड़ेगा मेरा वकील साब बोल रहा कुछ नहीं कह सकते हैं हम कोई amount को reliably measure नहीं कर पा रहे हैं तो अगर मैं amount को reliably measure नहीं कर पा रहा तो मैं provision गलत amount से तो नहीं बना सकता है जैनुइन होना चाहिए प्रोविजन जो है तो इसलिए standard कहता है कि प्रोविजन तब बनेगा जब तीन condition satisfy होगी एक तो possible obligation नहीं होना चाहिए present obligation होना चाहिए और दूसरा आपका probability होना चाहिए यनि 50% से ज्यादा chance होना चाहिए कि आपका outflow resource होगा और तीसरा amount of obligation measure होना चा प्रेसे कोई भी एक condition fail हो गई तब उसे हम contingent liability ही मानेगे यनि contingent liability मैं पता क्या-क्या आ जाते है Possible obligation आ जाते है Possipal obligation मतलब contingent liability मालनो Prezent obligation है victim probability नहीं क्या outflow resources होगा तो भी contingent liability, माल लो present obligation है, probability भी एक आउट लो रिसोर्स होगा, लेकिन हम amount है measure नहीं कर पा रहे, obligation amount measure नहीं कर पा रहे, तब भी contingent liability होगा, तो अब मुझे बताए कि आपको ये बात एकदम अच्छे से clear हुई, मैं आपको क्या समझाना चाता था, कि provision तब बनेगा जब तीन ची contingent liability मैंने आपको समझा दिया, अगर 50% से जादा chance नहीं है, 50% से कम chance है, probability of outdoor resource होगा, less than 50% chance है, तब भी contingent liability हो, possible obligation, present obligation, but less than 50% chance of probability of outdoor resources, या फिर amount measure नहीं कर पा रहे, ये सब ही मामलों में contingent liability हो, contingent liability को हम recognize नहीं करते, contingent liability होने पर सिर्फ और सिर्फ नोट्स तो एकांट में डि provision तो हम PLL में charge करते हैं, लेकिन contingent liability हम disclose करते हैं, नोट्स तो एकांट्स में, contingent asset का क्या, यह को contingent asset भी usually disclose ही होता, बट कुछ-कुछ मामले में आपका contingent asset recognize होता है, पता है कब recognize होता है, contingent asset मतलब मुझे कुछ realize होगा, assets का realization होगा, पैसा का realization होगा, अगर 95% से जादा chance है, 95% से ज्यादा probability है कि realization होगा, तब ही हम contingent asset को recognize करते हैं, अदर्वाइस नहीं करते हैं, यह वर्चुली 13 होना पड़ेगा, वर्चुली 17 का मतलब ही होता है, 95% से ज्यादा probability, तो आपने दिखा, liability recognize करने के लिए 50% से ज्यादा probability होने पर liability recognize हो जाते हैं, लेकिन asset recognize करने के लिए 95 25% से ज्यादा probability, वर्चुली 17 होना पड़ेगा, तब ही हम contingent asset को क्या करते हैं, recognize करते हैं, तो आप बताइए अब यह तीन चीज़ अगर आपने समझ लियाने एकदम अच्छे से, तो आपको कोई परिसानी नहीं आएगी, provision, contingent liability, contingent asset आपने अच्छे से समझ लिया, आपको future expenditure को मैं avoid कर सकता हूँ, तो ऐसा situation में क्या provision बनेगा, नहीं बनेगा, जैसे मैंने कहा, ship overrolling का खर्चा, है न, मैं क्या उसे future में avoid कर सकता हूँ, जी हा, future में avoid कर सकता हूँ, कैसे, मैं ships को चलाओंगा या बेज दूँगा, या पड़ा रहने दूँगा, तो वहाँ पर मेरा provision नहीं बनेगा, लेकिन माल लो for example, मैंने, मैंने overrolling नहीं कर रहा है, deadline पार हो गया, और मैं ships को चला रहा हूँ, है न, समुद्र में भी चला रहा हूँ, रास्ते भी चला रहा हूँ, तो क्या हो, मैंने क्या rules and regulation को violate किया, yes, मैंने violate किया, तो क्या, अब मुझे provision बनाना पड़ लगेगा, है न, तो वो fines and penalties का provision जरूर बनेगा, वो कब बनेगा, जब मैंने कानून तोड़ दिया हूँ, तो कानून तोड़ने के बाद भी हम overhauling का provision नहीं बनाएंगे, हम fines and penalties का provision बनाएंगे, यह आपको exam के लिए ध्यान में रखना है, अब देखिए measurement of provision, पहतर रहेगा कि मैं crux note से आपको बढ़ा दू, main note से भी मैं आपको बढ़ा सकता था, पर मुझे लगता है, crux note से पढ़ा दू, उतना ही आपके लिए sufficient रहेगा, तो measurement of provision, provision ही हम recognize करते हैं, अपने financial statements में, provision amount ही हम liability book करते हैं, उतनी का penal में charge करते हैं, तो provision हम कैसे measure करें, तो provision measure करेगा management, अ बनाने का method दो प्रकार का है, एक तो expected value method है, और दूसरा most likely amount है, तो अभी के लिए धिहान में रख लो, ज्यादा main notes पे जाने की जरतनी, crux से समझ में आ जाएगा, expected value method पता है कब लगाते हैं, जब large number of population होते हैं, जैसने मान लीजे मैंने आप हजारों बच्चों को मैंने classes बेची है, और मैंने आपको warranty दिये कि कल को class वगेरा नहीं चलेगी तो refund हो जाएगा, यहाँ पर large population है, यहाँ पर मैं देखूँगा कि मुझे लगता है कि 20% बच्चे को कोई problem नहीं आईगी, उसका provision नहीं बनाऊँगा, मुझे लगता 50% बच्चे को मुझे 5 इनिट provision बना दूँगा, मुझे लगता है बाकी 30% बच्चे को मुझे 200 payment देना पड़ेगा, तो उस हिसाब से expected value method में मैं क्या करूँगा, provision बनाऊँगा, यहाँ अलग अलग amounts में probability weight लगा देते, एक question है, मैं last में question discussion में, यह question आपको discuss करा दूँगा, expected value method का मतलब यह होता, probability weight लग 200 रुपीज देने का, और 50% chance है, 100 रुपीज देने का, इन सभी में मैं weight लगा दूँगा, 20, 30, 50% का, और expected value जो आएगा, मेरा, वही मेरा provision बनेगा, लेकिन, इकोर method है, most likely amount, जहाँ पर large population ही रहत है, जहाँ पर single item रहत है, मालिक जह एक single person है, उसने मेरे उपर case किये, आप single person हो, जिसने मेरे उपर case किये, large population ही आपर, अब आपने मेरे पर case किये, और मेरा वकील बोल रहा है कि 20 रुपीस मेरा लग सकते, 60% chance है कि मेरा 20 रुपीस लगेगा, तो आप बते ही, मुझे 20 रुपीस करना चाहिए कि पूरा 20 रुप करना चाहिए, पूरा 20 रुपीस करना चा लिए अमाउंट वाला मैथद हम लगाते हैं, हम पूरा का पूरा 20 रुपीस लग का प्रोवीजन बनाते हैं, तो जो भी single cases रहते हैं, यह सब जगा में हम पूरा का पूरा प्रोवीजन बनाते हैं, वहाँ पर हम probability weight लगाते हैं, यानि expected value method लगाते हैं, अब जैसे देखो, फ्यूचर में होंगे, वह सब तो मैंने estimate किया, कि उनमें risk नहीं है, किस risk है, तो मानलो मैंने estimate किया कि future में 5 years की बाद मेरा 20 रुपीस का खर्चा पड़ेगा, उसकी present value जो है, वह है मानलो 10 रुपीस, तो मैं 10 रुपीस का provision बनाऊंगा, बट मुझे लग रहे हैं, जो मैंने 10 लग का provision बनाए न, मैं 10 लग का provision नहीं बनाऊंगा, उसमें 5% का risk adjustment कर दूँगा, 10 लग की जगा 10 लग 50,000 का provision बनाऊंगा, तो exam में कभी-कभी question आ सकता आपको, जहाँ पर आपको risk adjustment का rate दिया हुआ रहेगा, तो जितना risk adjustment का rate दिया हुआ रहेगा, आप उस risk को adjust करके increased provision आ जाद अगरम करें, तो दीखें जहाँ पर time value of money material नहीं है, जहाँ पर मेरा obligation है payment करने का within 12 months, यहनि 12 months के अंदर मुझे पैसा भरना पड़ेगा, तो ऐसा situation में time value of money material नहीं है, क्योंकि जो within 12 months होते हैं उसमें usually present value नहीं करते हैं, present value, time value of money में present value में pull नहीं करते हैं, पर जहाँ time value of money material नहीं है, जहाँ पर एक साल की बाद payment करना है, दो साल की बाद payment करना है, वहाँ पर time value of money काफी matter करता है, और वहाँ पर हमारा जो भी outflow होगा future में, हम उसे present value में pull करते हैं, using discount rate and that is pre-text discount rate, ध्यान रगना, exam में आपको ऐसा हो सकता है कि post-text discount rate भी दीदे और pre-text discount rate भी द assets या liability net पर नहीं दिखाते हैं, after tax नहीं दिखाते हैं, तो gross amount ही पूरा का पूरा दिखाते हैं, तो discount rate भी तो पूरा का पूरा pre-text ही लेना चाहिए, वही वाला logic यहाँ पर है, और इसके अलावा future events की अगर हम बात करें, तो दीकिए हम सोच रहें कि हमारा मान लिचे मैंने water कौन ताम में इनिट किया है, गंदगी फैलाई है मैंने, अब 5 साल की बाद मुझे उस गंदगी को साफ करना पड़ेगा, तो आज की हिसाफ से जो technology उस हिसाफ से मैं provision बनाऊँगा, अब मैं सोच रहा हूँ, future event को consider कर रहा हूँ, तो सब मैं consider नहीं कर सका, अगर उस पर evidence आ जाएगे, जैसे आपका खर्चा कम पड़ेगा, तो अलग बात है, otherwise आप इग्नूर करोगे, एक्जाम के लिए relevant नहीं है, तो एक्जाम के लिए relevant है, measurement और provision में, एक तो time value of money, एक साल से ज्यादा delay है आपका payment, तो present value में liability दिखाओगे, risk कुछ है तो risk का adjustment करोगे, और best estimate में आप provision बनाओगे, जहाबट दो method, अगर large population होगे तो expected value method और अगर single item होता तो usually most likely amount, यह जो most likely है, आपका लगेगा या नहीं लगेगा, लगेगा तो पूरा का पूरा provision बनाओ, नहीं लगेगा तो मत बनाओ, बस बात खतम यहाँ पर, अब क्या यह बताओ, एक बार मैंने provision बना दिया, क्योंकि हमेसा वोई provision रहेगा, कि मुझे हर सल review करना चाहिए, यह को estimation जहाँ पर भी हो, वहाँ पर review होगा, आपने के depreciation वगेरा, useful life, salvage, value, index section में हमें पढ़ा था, वो सब हम estimate करते थे, और बाद में वो review हो के change भी हो जाता था, जैसे starting में मैंने FLM method लगाया, बाद में change हो के diminishing हो सकते है, starting में मैंने estimate के useful है 5 years से बाद में वो change हो के 7 years हो जाएगा, जहाँ पर estimate है, वहाँ पर review होगा, तो यहाँ पर भी जिसे provision मैंने पहले बनाया, अब year end, every reporting period end में, मैं क्या करूँगा, provision को review करूँगा, और अगर मुझे लगेगा कि change हो रहे है, त पहले 50% से ज़्यादा probability थी कि out of resource होगा, तो मैंने provision बनाया था, अब मुझे लगता है 50% से ज़्यादा probability नहीं है, तो मैं provision को reverse कर दूँगा, पहले penal में charge के था, penal में credit करके provision को reverse कर दूँगा, बात खतम, है ना, और future operating losses का provision कभी भी नहीं बनेगा, यह आप exam के लिए ध्या आने का तो कोई sense नहीं है, क्योंकि present obligation तो आपका ही नहीं, तो possible obligation है, present obligation तो ही नहीं, इसलिए ध्यान रखना future operating losses का कभी भी provision नहीं बनेगा, permit ही नहीं करता हूं, कभी भी इसका provision हमारा नहीं बनने वाला, अब मुझे एक topic आपको समझाना है, honoris contract वाला, यह बड़ी काम कीज जान से सुना, honoris contract के बारे में, बहुत important है, exam के list का question भी बन सकता, honoris contract के बारे में, मैंने क्या क्या पता है, आप से एक building मैंने 10 years के लिए lease पे लिया है, और यह non-cancellable lease है, मुझे 10 years तक आपका building का lease rental मुझे आपको दे नहीं पड़े, अब क्या हूँ, after 2 years, मैंने क्या क्या नया building lease पे लिया, क्योंकि जो पुराना building मेरा था, मुझे लगता है, उसमें मेरा कोई धन्ता अच्छे से हो नहीं रहे, तो मैंने नया building lease पे लिया, तो जो पुरानी building है, उसका क्या, क्या अब वो पुरानी building मुझे future economic benefit देगी, नहीं देगी, और मैंने तो उसका ROU asset बना तो जो भी मुझे future में पैसा देना पड़ेगा, वो मेरा wastage of money है, और इसको हम बोलेंगे कि यह honoris contract हो गया, क्योंकि future में पैसा तो लगेगा, पर future में कोई benefit नहीं मिलेगा, तो यह मेरे लिए honoris contract हो गया, तो जो भी मेरा future में पैसा लगेगा, उसका present value, मालो उसका present value आ रह वो फिर 20 दिन बनेगा, 5 लाग रुपीज, liability मैं दिखाऊंगा, 5 लाग रुपीज, अब ऐसा हो सकता है मालो, कि मालो मैंने आपसे बात कर लिया, आप landlord हो, मैंने आपसे बात किया, मैंने बोला कि देखो, ऐसे future में 8 साल तक मुझे आपको rental देने पड़ेंगे, कुछ negotiation वग ग्रुपीज मैं settlement कर सकता हूं, तो मैं तो settlement ही करूँगा ना 3 लाग वाला, और इसलिए standard कहता है कि honoris contract जहां पर होगा, हमापर lower amount लोगे आप, lower amount required to fulfill the obligation, या फिर penalty, तो दोनों मैंसे जो भी आपका lower होगा, यह मैंने लिखा देखिए, कि honoris contract के मामले में, cost for fulfilling the contract, या फिर penalty cost whichever is lower, तो जो भी आपका lower amount आपका लगेगा, honoris contract को settle करने का, उतने का आप क्या करोगे, provision बनाओगे, इससे related भी एक दो question है, आपसे अराम से बनेगा, जो मैंने आपको समझा है, उससे अराम से question बनेगे आपके, tension की कोई बात ही नहीं है, अब इसकी अलावा, तुनों मेरे कभी-कभी acquisition होता है, इंडस 103 में अभी आपने बढ़ा है, माली जी मैंने कोई business acquire किया, अब business acquire किया, तो उससे related कुछ-कुछ cases भी मेरे उपर आगे obligation, तो मालो मेरे उपर 10 लाग रुपीज का obligation है, तो 10 लाग रुपीज का मुझे provision बनाना पड़ रहे है, लेकिन मुझे दू और जो 5 लाग रुपीज का मुझे reimbursement मिलेगा, वो मेरे लिए asset है, क्या मैं इसको net off करके दिखा सकता हूँ, मैं बोलूगा नहीं दिखा सकता है, पता है क्यों, क्योंकि अगर पास वाला party मुझे reimburse नहीं भी करेगा, तो मुझे तो उसको 10 लाग रुपीज देना ही पड़े तो इससे related मैंने main notes हुए है न, वो main notes पे लेके चलता हूँ, मैंने वहाँ पर बनाया था, एक example मैंने दिखाया था, आपको यह main notes भी मैंने दिया, आप चाहो तो बाद में read कर सकता है, तरवाश जरत नहीं मैंने crux notes से पढ़ा दिया आपको, यह दिखें, reimbursement का मामला, provision मु मुझे मिलेगा, तो penal में charge कितना होगा, balance amount, 1,50,000 मेरा क्या होगा, penal में charge हो जाएगा, लेकिन reimbursement asset अलग से दिखाऊंगा, provision अलग से दिखाऊंगा, दोनों को net नहीं कर, तो I think यह आपको एकदाम अच्छी से समझ में आ गया, अगर आपको यह समझ में आ गया, तो बस अब में भी दिखिए, example मैंने बनाया था, कि fulfill करने का cost लगेगा, contract का 50,000 रुपीज, पर अगर मैं चाहूं तो penalties देके 35,000 में छुटकार रहा पास सकता हूं, तो दुनों का lower 35,000 का मैं provision बनाऊंगा, तो यह सारे अराम से आपको होंगे, है ना, कोई दिक्कत नहीं, सब कुछ मै मैंने समझाई दिये, अब restructuring भी जो है, मैं सोच रहा हूं, आपको cracks note से ही पढ़ा दो, restructuring बस मेरा बचा हुआ है, और फिर देखे नीचे, दो-तिन additional points है, वो मैं आपको इंडेस 67 का करूंगा, और दो-तिन question भी जो है, वो भी आपको करवा दूँगा, मैं, तो एक बर पूरी कर सकते हो की नहीं कर सकते है, मिरे लिए भगवान ही हो अभी आप, एक्षा है पूरी कर दोगे आप, है ना, तो हम मुझे बताईए अभी हाँ पर, restructuring अब हम समझते है, restructuring बहुत simple सी बात है, मैं एकदम logical ही आपको समझात हो, ताकि आपके दिमाग में feedback जाने, restruct दो प्रकार से होती, कितने बार हमारे पर legal obligation आता, restructuring करने का, कितने बार हमारे पास constructive obligation आता, restructuring करने का, usually constructive obligation ही arise होता, और question भी उसके ही बनेंगे आपके exam में, तो restructuring कब करते हैं, जैसे मालो for example, मैं अपने business को expand करना चाहता हूँ, या फिर मैं अपने business को छोटा करना चाह condition में क्या करते हैं, कभी कभी किसी particular unit को continue कर देते हैं, मालो मेरे 5 अलग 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 जगापी unit है, महारास्टरा में है, मुंबई में है, मुंबई में है, कॉलकाता में है, चन्नही में है, मेरा, है ना, अलग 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 जगापे मेरा unit है, तो मैंने क्या सोचा, कि जो चन् को बंद नहीं करूँसा स्कॉप बदल दोगा by उसका सकॉप बदल के दुगा फोटा करने का मैनर को चेंज घुसका हम ने सोचा कि अब हम क्या करेंगे पूराने renovate कर देंगे business तो उसको बोलते restructuring can buff को बदल देना चैनल का थृप को में बदल देना या business करने का तरीका को बदल देना जिसी हम कहते कर राइस करेंगे तो लगेगे हम उसे रोक नहीं सकते अपर इसके लिए situation में क्या होगा पता है मुझे सबसे पहले क्या करना चाहिए मुझे सभी लोगों को जो जो उससे affected होंगे क्या मुझे उनको बताना नहीं चाहिए क्या सिर्फ मैं अपने मन में सुचू कि मैं चैन्ने की यूनिट को बंद करूँ और मैं मालू भी बंद होग या नहीं अगर मेरे दिमाग में ख्याल आ रहे कि मैं चैन्ने की यूनिट को बंद करना चाहता हूं तो जो चैन्ने की यूनिट से रिलेटेड जो जो लोग है जो affected वहां के employees affected होंगे जिनका मैंने contract लेके रखा हुआ जो चन्ने में जिसका काम चल रहा है जिनका मैंने contract लेके रखा हुआ वो लोग affected होंगे predators वगेरा इन लोग affected होंगे तो जो भी लोग उससे affected होंगे मुझे क्या करना ची उनके साथ communicate करके उनकी आखों में valid expectation create करना ची कि हाँ अब तो ये unit बंद हो तो constructive obligation बता कब आते है जब मालिजे मैंने सोचा है और मैंने action भी ले लिया मैंने लोगों को जो भी उससे affected होने वाले लोगे उन सभी को मैंने announcement करके formal announcement करके मैंने उन सभी को बता दिया कि भाई देखो हम इस unit को बंद करना चाहिए और हमने साथ में यह भी बता है कि इसको unit को बंद करने पर हम किसको क्या-क्या compensation देंगे employees को हम क्या compensation देंगे जो हमारा contract फुल्फिल नहीं होगा उससे related हमारा क्या-क्या compensation लगेगा वो सभी चीज़े हम खुल के बात कर रहें तो ऐसा situation में महना जाएगा restructure है अब एक बात बताओं अब हमने unit बंद करने का announcement कर दिया अब तो वो unit बंद हो गई है ना अब तो हम वापस से थोड़ी अपनी बातों पर तो कायम रहेंगे unit बंद करने का announcement कर दिया मतलब वो unit बंद होगा आपका तो अब employee को हमें compensation जो देना पड़ेगा avoid कर सकते नहीं कर सकते यह सभी unavoidable cost है और यह cost अभी आपका पैसा लगा नहीं फ्यूचर में लगेगा जब पूरा सब कुछ execute होगा सब कुछ बेकेगा तब लगेगा बट यह ऐसे खर्चे जो unavoidable जो लगेंगे लगेंगे जो आज की डेट में present obligation है आपका और जिसमें outflow of resource होगा और आपके पास कोई दूसरा alternative नहीं तो क्या आपको इसकी liability बनाने चाहिए या सबको इसकी liability और इसलिए restructuring cost का खर्च हम क्या करते हैं कितना हमारा unavoidable cost है उतना unavoidable cost हम क्या करते हैं हम उसका provision बनाते हैं और इसलिए लिखा हुए यहाँ पर देखें restructuring provision include करता है only direct expenditure necessarily entailed by restructuring यानि वो direct expenditure जो restructuring के वज़े से लग रहे हैं अगर हम यूनिट को नहीं बन करते तो वो खर्चे नहीं लगते हैं वो खर्चे लगी इसलिए रहे हैं क्योंकि हम restructuring कर रहे हैं और यह आपके ongoing activity से इनका कोई लिना देना मलब restructuring करने की वज़े स जो हमारे खर्चे लग रहे हैं वो ही restructuring provision है और इसको direct expenditure बोलते हैं पाकी marketing का खर्चा staff को retraining करना ने तरीके से धंदा करो उसका retraining देना या staff को relocate करना नया system investment करना इसका restructuring से कोई लेना देना नहीं है यह तो आप अपने मन से खर्चा करो इन सबको तब avoid भी कर सकतो marketing मत क करो नया system में investment मत करो यह सबको तब avoid कर सकते हो लेकिन employee को termination benefit avoid नहीं कर सकते हैं contract fulfill नहीं के उसकी penalty avoid नहीं कर सकते हैं तो उन सबका provision बनेगा और ध्यान रहे provision जब बनाओगे कब बनाओगे constructive application जब arise होगा तभी provision बनेगा और constructive obligation तभी arise होगा जब entity ने detailed formal plan बनाया है और वो announce क करके जो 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 लोग affected होंगे उन सब की आखों में valid expectation create कर दिया कि अब restructuring होगा तभी आप provision बनाओगे यानि हमें announcement करना पड़ेगा तो those who are affected ताकि उनकी आखों में valid expectation create हो जाए तभी उसे related जो जो हमारा unavoidable cost है unavoidable cost of obligation है उतने काम क्या करेंगे provision बनाएंगे तो ब बहुत easy लगेगा उसमें हलाकि दो point है दोनों एक साथ इंडेस 10 भी उसके अंदर included है तो वह बहुत अच्छा question exam में पूछा जा सकता है मैं बता दूंगा वह भी आपको अब additional points पहले मैं आपको बता देता हूं पहला वाला नहीं बताओंगा आप खुद read कर लेना यह overall वा क्या होगा तो हम इसे possible obligation मानेंगे यह दोनों point मैंने example के साथ करवा दिया था अब point number 3 बस मुझे आपको बताना है simple सी बात यहां पर है कि मान लिजी मेरा obligation है कि मुझे c-bed यानि जो समुद्र की नीचे जो है न जगा वहाँ पर मैंने कोई pipeline वगेरा बैठा है और मुझे 2 सा साल की बढ़ 10 लाक रुपीस मेरा खर्चा लगेगा तो आज थोड़े न 10 लाक का प्रोविजन बनाऊंगा तो present value आज कितने का दिखाऊंगो मैं 10 लाक को present value मैं pull किया 5% से 2 years back कितने का मेरा प्रोविजन बनेगा कि इतने का प्रोविजन बनेगा अब इतने का asset को capitalize कर देना प्रोविजन बना दोगे अगर वो प्रोविजन में चार्ज होगा तो प्रोविजन आपने इतने का बनाया अब हर साल क्या होगा इसी प्रोविजन में इंट्रेस चड़ेगा तो interest expense to provision आपका हर साल जो अपने present value में discounting कि आप unwinding करोगे ना तो first year और second year में क्या होगा इंट्रेस चड़ेगा और finally secondary के बाद यह 10 लाक हो जाएगा और 10 लाक हमारा खर्चा हो जाएगा पेमेंट करोगे कम जादा हुआ तो उस साला में adjust कर देंगे पीनल में तो इसी के साथ मैंने इंट्रेस 37 आपको concept तो समझा दिया हमें आपको question करूँगा पर उससे पहले मैं चाहता हूँ कि क्या इंट्रेस 37 अब आपको simple लगा की नहीं लगा चलो बहुत बहुत सुक्रिया 1000 likes पार होगे 1038 likes हो चुका है तो चलिए अब भी हम क्या करते हैं अभी हम क्या करते हैं अभी हम स्पीड सही है न हमारी समझ में आया कि निया इंड्रेस 37 मुझे इक बार बता दो 713 में जाते हैं बतो इंड्रेस 37 मैं आपको समझाने में काम्याब हुआ कि नहीं हुआ समझ में आया ना पूरा चीज़े कोशिन देखता हूं कौन सा कौन सा बता नहीं इससे अब आप अराम से कर लोगी ओवरॉल वाला मैंने एक्जामपल समझा दिया था यह फायदा है एक्जामपल में मैंने डिसकस करवा दिया तो कोई दिक्कत नहीं है यह एक सिंपल सा इलस्टेशन फोरे मैं फटा-फट आ मैं भी एक आजंट हूं और दूसरा की आज़न उसको मुझे कमीशन देना होते है इसको मैं दो प्रकार के कमीशन दे ऐक तो मैंने ऊसओ को बोले कि तुझे मैं 5% commission दूँगा और दूसरा मैंने उसको बोले कि मैं उसे additional commission भी दूँगा अगर मुझे सरकार से या department से export incentive मिलेगा तो आप बताओ मैंने उसको क्या बोला है दो चीजे बोली एक तो 5% commission दूँगा fixed है तो 5% commission जो मैंने कहा कि मैं उसको दूँगा sales में जितना मेरा sales होगा उसका मैं commission दूँगा मैंने उसको बोला है तो माल लेजिए मैंने during the year 10 lakh रुपीज का sales किये और मैंने कहा sales का 5% उसे मैं commission दूँगा तो 10 lakh का 5% केतना हुआ 50,000 रुपीज का तो मुझे commission का provision बनाने ही पड़ेगा क्योंकि वो तो मुझे देने ही पड़ेगा मैरा sales हो गया sales होना मतलब past event है और sales होते ही उसको commission मिलेगा तो 10 lakh का 5% 50,000 का मैं provision आज बना दूँगा क्योंकि मैंने sales कर दिये मैंने उसको एक और बात बोला कि अगर मुझे department से incentive मिलेगा तो मैं उस पे भी 2% commission दूँगा जितना incentive मिलेगा अभी तक incentive मिला नहीं है तो जब तक incentive मिला नहीं तब तक मेरे पर obligation भी नहीं है कि अभी तक virtually certain ही नहीं है कि मुझे department पैसा देगी अभी तक confirm नहीं हुगा जब confirm होगा कि department पैसा देगी जिस period में confirm होगा department पैसा देगी उस period में वर्चुलिде सेट इन होगा उसी पिरेड में मैं ऐसेट को recognize करूँगा मैं अपना duty का asset को recognize करूँगा जो भी मुझे मिलेगा incentive को मैं ऐसे asset recognize करूँगा receival दिखाऊँगा तो जिस period में receival दिखाऊँगा उसी period में मैं उसका provision बनाऊँगा तो यह question यही बोलना चाहता है कि जो additional export incentive का जो हम commission देंगे क्या उसका provision बनाए हम कहेंगे नहीं बनाएंगे जब आपको बाद में मिलने का confirmation होगा तब उसका provision बनाऊगे फिलाल उसका कोई obligation आपके उपर है नहीं फिर यह expected value method के question है हमने customer को warranty दिया है ठीक है six months का warranty दिया है और यहाँ पर क्या बोला गया है कि अगर major defect हुआ repair cost आपका 4 million का लगेगा और entity का past experience कहता है कि 75% of the goods में कोई defect नहीं होगा यह बरू जाओ हाँ यह देखो अगर minor defect हुआ तो question है क्या बोले अगर minor defect हुआ तो 1 million का खर्चा लगेगा major defect हुआ तो 4 million का खर्चा लगेगा question नहीं बोला कि 75% तो चांसे कुछ भी नहीं होगा तो 75% का provision यह बनेगा बनेगा 20% चांसे की minor defect होगा तो 20% of 1 million ले लेंगे minor defect तो 1 million यह है और 5% चांसे की major defect होगा major defect होने पर 4 million का खर्चा होगा आपका 75% में तो जीरू है तो आप देखो कितना provision बनाओगे 1 million का 20% 0.2 million 4 million का 5% 0.2 million यानि 0.4 million होगा यानि 4 lakh रुपीस का provision बनेगा कितना simple सा question है कुछ नहीं जितना probability वो लगा देंगे यह हो गया expected value method क्यों लगा रहे है क्योंकि large population होता है वारेंटियम कई सारे लोगों को देते कई सारे कस्टमर को दे रहे है लार्ट population है वहाँ पर और इसलिए expected value method यहाँ पर लगाया गया यह question तो कुछ ही नहीं है बोला कि 30 lakh रुपीस आपका बोला कि 50 lakh रुपीस आपका dismantling का खर्चा future में लगेगा जिसकी present value 30 lakh रुपीस है तो 30 lakh का provision बनाएंगे लेकिन risk factor भी 5% का है तो मैंने कहा था ना risk factor को मैं adjustment करते हैं तो वह हो रहे हैं अपर 30 lakh का present value provision है उसमें 5% risk adjustment कर देंगे तो 31 lakh 50,000 कम provision बनाएंगे मैंने risk adjustment concept में आपको बताया था यापर यह वाला question तो मैंने आपको करवाया था कि 10 lakh रुपीस आपका स्टी बेड को restore करने का खर्चा 2 साल के बात लगेगा तो उसकी present value में provision बनाओगे और हर सल interest expenses दिखाओगे 2 साल हो तक बस simple सी बात है यह भी मैंने आपको करवा दिया था liability अलग से दिखाओगे reimbursement asset अलग से separately recognize करो यह concept मैंने आपको एकड़म अच्छे से समझा दिया था यह question भी एकड़म simple है यह question भी आपको करवाने की जरत नहीं है आपका tax litigation pending है और आपके माल निचे कोई liability का demand है आपका estimation की इतना पैसा आपका future में लगेगा कब दो साल के बाद लगेगा तो दो साल के बाद इतना पैसा लगेगा मैंने measurement of provision में कहा था कि present value में provision बनाते हैं तो हम इतने का प्रोविजन नहीं बनाएंगे इसका present value में provision बनाएंगे और धर सल interest expense चड़ाएंगे future operating losses बताया ना मैंने future operating losses का कभी भी provision नहीं बनाया जाएगा क्यों क्योंकि यहां पर हमारा present obligation और यहां पर future में operating नहीं करेंगे future में operate नहीं करेंगे तो future में खर्चें नहीं होगा हमारा तो उसे related question है honoris contract भी मैंने आपको करवाया था यहां पर देखो honoris contract का मैं आपको बजा देता हूँ मैंने non-cancelable contract लिया है कि मैं 10,000 units खरीदूंगा 50 rupees करके और 5 lakh rupees मैं दूँँगा अगर मैं चाहूँ तो 60,000 rupees देखे exit कर सकता हूँ मुझे purchase नहीं करने से भी चलेगा अब मैंने क्या identify किया है कि मैं चाहूँ तो अब problem क्या हुआ थे हैं पर वो नहीं लिखा हुआ येस X metal limited ने discontinue कर दिया manufacturing दिया product अब उसी raw material की जरत नहीं है मुझे raw material की जरत नहीं पर मैंने तो contract कर रखा वर 10,000 units 50 rupees में लेने का यह नहीं फाइब लियाक रूपीस में मुझे लेने ही पड़ेगा आपर तो मेरे पास ओपा ही नहीं मुझे लेने ही पड़ेगा अगर मैं नहीं लिया तो मुझे 60,000 rupees भरने पड़ेंगे penalty अब मैंने क्या सोचा कि मैं 45 rupees में market में बेच सकता हूं मैं एक और काम कर सकता हूं 10,000 units 50 rupees में खरीद के 45 में market में बेच दूँगा तो मेरा 5 rupees का नुकसान होगा per unit 5 into 10,000 कितना 50,000 का नुकसान होगा तो मैं इसको penalty क्यों दू 60,000 का इसको penalty 60,000 देने से अच्छा 5 lakh rupees में खरीद के 4,50,000 में बेच दूँगा तो मेरा lower amount ही मुझे लेना होता हूं ओनरेस contract में तो 50,000 ही मेरा lower amount ही उसका provision बनेगा और ये honoris contract कैसे हुआ क्योंकि हमने contract कर लिया purchase करने का पर अब हम धंदा ही बंद कर रहे वो manufacturing ही बंद कर र restructuring देखो वही question यहाँ पर जो मैंने आपको concept समझाया था कि आप अपने operation को बंद करना चातो एक state में आपने detail formal plan बना दिया shutdown करने का और ये आपने सबको number of employees जिसको जिसको compensate किया जाएगा उन सभी को आपने बता दिया customer, supplier, worker सबको आपने communicate कर दिया है ना तो अगर सबने आपको communicate कर दिया तो उनकी आँखों में valid expectation अपने create कर दिया है तो ये constructive obligation आगया आपका तो मैंने कहा थे constructive obligation कब आएगा मैं फटा वट बता रहो हूँ ठीके थोड़ा सा समय की पाबंदी इसलिए constructive obligation कब आएगा जब मैंने detail formal plan बनाया और मैंने जो जो affected होंगे उन सबको बता दिया उनकी आँखों में valid expectation create हो गया तब constructive obligation आएगा और constructive obligation आने पर हम रिस्ट्रॉक्चरिंग का provision बनाते है तो यहां पर क्या हमें बनाना चाहिए रिस्ट्रॉक्चरिंग का provision यह हमें रिस्ट्रॉक्चरिंग का provision बनाना चाहिए इससे related question है अच्छा वाला वो पहले करवा बहुत ही अच्छा question यह वाला देखो question number four यह बहुत ही अच्छा question है एक you limited है जिसकी बहुत सारी subsidiaries है और इसकी financial statements approve कब होती है 15th May 2002 को इसकी financial statements approve होती है exam के लिए दिहान से सुननों very very important है very very important है for exam भी यह दिहान से सुनना है वहाँ इंपोर्टन ही है यह वाला question जो है देखिए जी limited हो लिए और 31st January 2002 को यानि 31st March से पहले ही Board of Directors ने decide क्या कि वो discontinue करेंगे 30th April से discontinue करने में टाइम लगेगा बट अभी 31st March से पहले ही इन्होंने decide कर लिया इन्होंने public announcement भी कर दिया पब्लिक announcement कर दिया मतलब valid expectation create कर दिया कब 15th April को यहने 31st March से पहले ही मेरा constructive obligation तो आ गिया क्योंकि मैंने detail formal plan बनाया और मैंने जो जो लोग affected होंगे उनको मैंने क्या कर दिया उनकी आखों में valid expectation create कर दिया कब 15th April को यहां पर अब दिको public announcement करने के बाद हमने estimate किया कि जो termination payment देना पड़ेगा employee को 540 लाग देना पड़ेगा तो क्या यह 540 लाग unavoidable यस यह 540 लाग का मुझे provision बनाना पड़ेगा फिर आगे employee को relocation करने का मेरा खर्चा लेगा 60 लाग यह तो मेरा related to restructuring नहीं है मैं नहीं करूंगा relocate employee को तो मेरा खर्चा नहीं लगेगा मैं चाहूं तो इसको avoid कर सकतो मैं employee को relocating नहीं करूंगा मैं बोलूंगा जाओ ताम ही छोड़ तो relocating नहीं करेंगे अब employees को relocate यह सब खर्चा हमारा PNL में जाएगा वो भी जब खर्चा लगेगा तब और मैंने लिखा भी था restructuring के अंदर देख लो relocating continuing staff को relocate करना retrain करना marketing करना यह सब restructuring provision में नहीं आते हैं तो ध्यान रहे relocation करने का खर्चा यह आपका जिस period में खर्चा होगा उसी period में आपका य 540 लाग रुपेस ही हमारा क्या बनेगा restructuring provision का हिस्सा बनेगा next line मैं आपको नहीं बढ़ाता हूँ मैं आपको एक और ची बताता हूँ operating lease पे भी मैंने कोई property ली थी अब वो मेरा lease कोई काम का नहीं रहा क्योंकि मैं तो discontinue कर रहा हूं धंदे को और इसका भी मेरा present value आ रहा मुझे provision बना तो मैंने 970 लाग का provision बना दिया पट पता क्या हुआ approval of finances statement से पहले ही आपने termination का actual payment किया 520 लाग का actual termination का payment के आपने 520 लाग का 15 में को और आपने या पर इसको भी actual में 410 लाग का ही payment किया lender को भी जो property से lease पे लिया था वो भी का 15 में से पहले और आपका 15 में को financial statements approve हो रहे हैं तो हम बोलेंगे यह इंडस 10 लग जाए इंडस 10 क्या कहता है कि अगर condition exist करता था 31 मार्ट से पहले उसका evidence से तो adjusting event मानों हम बोलेंगे yes condition exist करता था क्या से हमने तो 31 मार्ट से पहले ही public announcement कर दिया था और उस time में तो हमने उस time के साब से हमने provision estimate किया था अब ह हमें actual amount पता चल जा रहा है condition तो पहले से exist करती थी तो हम इसको क्या करेंगे adjusting event मानते वे हम 540 लाग को alter करके 520 लाग का provision दिखाएंगे 31 मार्च में 430 लाग को alter करके 410 लाग का provision बनाएंगे 31 मार्च में यानि 930 लाग का provision बनेगा यानि इंडस 10 लग गया है आपर इंडस 10 क हम provision बनाएंगे 31 मार्च को क्यों क्यों कि approval of answer statement वाले दिन को भी पहली मानों उससे पहले आपका क्या हो गया payment हो गया और आपको actual amount पता चल गया और condition 31 मार्च से पहले exist करती थी तो हम इसे adjusting event माने तो यहाँ पर ध्यान रहे दो standard लग रहे हैं आप इंडस 37 प्लस इंडस 10 यह अगर यह question समझ में आ गिया, question number 5 यह इंडस 10 में भी मैंने करवाया था, duty drawback वाला notes में लिखवाया था, honors contract अब अराम से कर लोगे, को tension वाली बात नहीं है, यह question मेरी को limited वाले question जो हम आपको फटाफट से करवाऊंगा, बाकी उपर मुझी नहीं लगता, कोई question मुझे करान लग है, यहाँ पर मैं बता दू, question number 1 में गरबड है, problem है, मेरी इसाब से, कैसे problem है, मैं बता दिता हूं, यह question भी, यहाँ पर क्या हुआ, हमारे खिलाफ demand है, 1 crore रुपीज का, और question हमें कह रहा है कि पहले दो बार court में ऐसा demand गया, एक बार entity जीता, और एक बार appellate authority जीता तो दोनों एक एक बार जीते हैं आपर, लेकिन legal council ने, जो legal advisor है, उसने हमें बोला कि 50% chance, 50% से ज़्यादा chance से जीतने का, तो अगर 50% से ज़्यादा chance से हमारा जीतने का, मतलब outlaw resources की probability 50% से कम है, provision नहीं बननी चाए, contingent liability बनना चाहिए, पर इन्होंने solution में क्या-क्या पते ह इन्होंने provision बनाया और इन्होंने लिखा है, उल्टा उल्टा लिखा है उन्होंने, तो ये question को अब रटा मार लेना, अगर same question है तो रटा मार लेना, ये question में problem है, speed में करौँगा, देखो पाई नहीं अभी, अभी time की कमी है, तो मैं speed में करौँगा, मेरे एक हैल से आप मे का obligation है कि उसे restore करके दिना होगा, environmental damage इसने कुछ किया है, जिसे इसे restore करके दिना होगा, first phase में इसका 2 million का खर्चा लगेगा, ठीक है, और फिर लिखा हुआ है, to remove the contaminated soil, और second phase इसका 3 साल के बाद होगा, from the end of the first phase, यनि first phase का खर्चा करने के बाद, फिर 3 years के बाद, इसका further खर् presentation लगाना पड़ेगा, यनि पहले तो soil को साफ करोगे, soil को साफ करने का एक साल का time period लगेगा, उसके बाद, तीन साल के बाद, आप plantation वगेरा, इस सब का खर्चा करोगे, 3.5 million, तो आप सोचो यहाँ पर, पहले 2 million का खर्चा होगा, फिर 3.5 million का खर्चा होगा, after 3 years, Merico ने cost of capital 10% estimate किया है, और tax rate 30% का, Merico Limited ने कोई provision नहीं बनाया, first phase आपका, कब complete होगा, 31st March 2003 को, और अभी हमें 31st March 2002 को यह provision बनाने बोल रहे हैं, तो दीकि हमारा खर्चा तो future में होगा, जिसे हम रूप नहीं सकते हैं, हमने जो damage किया, उसका हमें restore करके देना पड़ेगा, त अब एक साल के बाद 31st March 2003 को मारे 2 million का खर्चा होगा, यहनि 20 लाग रुपेस का खर्चा होगा, कब होगा, एक साल के बाद, उसके बाद further 3 years के बाद और भी तो खर्चा होगा 3.5 million का, कि हम बर लिखावा 3 years के बाद comments होगा, first phase खतम होगा, एक साल के बाद, वहां से 3 years, यहन next वाला कब होगा, fourth year end में, तो हमारा 20 लाग रुपेस खर्चा होगा, first year में, और 35 लाग आपका खर्चा होगा, fourth year end में, तो अब अब बताव, discounting करोगे, तो 20 लाग को 1 साल बैक पूल करोगे, और 35 लाग को 4 years बैक पूल करोगे, तो यह आपका 4 times हो रहा आपका, discounting, यह one time discount counting, और उस हिसाब से आपने present value निकाल लिया, तो बस आपको यह धियान में, रखना है, कि एक 20 लाग रुपेस खर्चा first year में होगा, एक साल present value बैक पूल करोगे, और 35 लाग रुपेस 4 times बैक पूल करोगे present value में, और pre-text तो हमें पता ही, discount rate लेंगे, चलो, तो यह question भी मैंने आपको करवा दिया, फटा फट से, इसी के साथ मैंने इंडस 37 की भी जो जो important question है, वो मैंने करवा कि इंडस 37 भी आपको खतम करवा दिया, तो मेरे ख्याल से हमने 2 घंटे में, हमने 3 चैप्टर खतम किया, इंडस 1, इंडस 10, इंडस 37 न, 3 चैप्टर हमने खतम किया, 2 घंट क्योंकि इंडस 34, सिंपल से चैप्टर, बताइए, अभी तक मजा है कि नहीं है, यह स्टाइंग वेलू, वन येर से ज्यादा, तेका, इवन जी, बागी सब कह रहे है, 113 कर रहा हूं, कोई कह रहे है, 34 कर रहा हूं, 34 करा दूं क्या, फिर 113 करा देता हूं, अलग अलग बोल रहे है, कोई 34 कर रहा है, कोई 13 कर रहा है, 33 बस एक अच्छी बात बोल रहे है, वो कह रहे है, जो आपको, बहुत अच्छी है, कि बार पहले बता दो, मज़ा आया की नहीं आया, मैं बहुत रिवीजन जैसा लग रहे है न, और कोई सूच रहे एकदम, डिटील तो डिटील नहीं पॉसिबल है, अराम से पढ़ाना भी पॉसिबल नहीं, एक्जाम काफी पास है, तो मैं फास्ट ही आपको रिवाइस करा होँगा, जलिए, अभी हम रिवाइस करते हैं, फटा फट से आजो, इंडस 34, अभी हम रिवाइस करते हैं, इंटेरिम फानीशल रिपोर्टिंग, बहुत है सिंपल स्टेंडर्ड है, और इसकी दो-तीन कोशिन भी है, दो-चार कोशिन भी मैं आपको डिसकस करा दूँगा, अराम से फटा-फट खतम हो जाएगा, आदा घंटा में खतम हो जाएगा, पूरा का पूरा, चलो, तो ये चैप्टर भी आपको बहुत सिंपल लगेगा, 113 भी गैरेंटी देता हूं, बहुत सिंपल लगेगा, बहुत सिंपल स्टेंडर्ड है, इंडस 34 भी काफि सिंपल है इंटरीम फानिशल रिपोर्टिंग, ये स्टेंडर्ड उनको ही लगाना पड़ते हैं, जो इंटरीम रिपोर्ट बनाते हैं, जैसे क्वार्टर्ली रिपोर्ट कितने बार देते हैं, चुला ही अगर सप्टेंबर का क्वार्टर्ली रिपोर्ट बना रहें, बैंग मांग र कि जब आप इंटरीम फानीशल रिपूर्ट बनाओ तो अब चाहो तो complete सेट फानीशल चीटमेंट भी बना सकतो एस पर इंडेस्ट वन जो हमने पढ़ा है इंडेस्ट वन में जो हमने बालेंसेट का फॉर्मेट दिखाता ना ही पहल कि साथ चाहते हैं चाहता है पुराना नहीं फुर से बना नहीं है इससोट प्लिटा बनाली है तो ऐसाठी फूर का मध्यव कर Aa 197 पर बनाओ यहां पर नोट्स के अंदर हम सभी नोट्स नहीं डालते हैं और जो आपकी सिगनिफिकन्ट इन्फॉर्मीशन है वही सिर्फ हम डालते है नोट्स में तो हमने अल्रेडी रिसेंड एन्वल फानिशल स्टेटमेंट में जो जो इन्फॉर्मेशन हमने नोट्स एकाउंट में दिया था उसको रिपीट करने की आवज सकता नहीं कि क्या मतलब इंटरीम रिपोर्ट है हम बोलेंगे आपको अगर इतनी जानकरी चीए आप रिसेंट एन्वल फानिशल स्टेटमेंट को री लेकिन अगर आप कंडेंस फानिशल स्टेटमेंट बनाओगे तो आपको सिर्फ हैडिंग और सब टोटल देना पड़ेगा आपको डिटील फानिशल स्टेटमेंट का मतलब क्या जैसे हम बैलंसिट में देखते हैं नॉन करेंट एसेट हमारा हैडिंग होगे उसके अंदर स अपको और डिटेटेल में अंदर जाने की जरत महीं है जब अपने अपने रखा था और सब और कुछ भी दिखाना नहीं है इसके लावा कोई भी additional line items जो है और वो अगर आप omit करोगे तो उसे financial statements mislead हो सकता है ऐसा situation में बोरा वो additional line items आप दिखाईए तो कोई ऐसा item है जिसको ignore करना सही नहीं वो to and fair picture नहीं देगा तो उसको ignore मत करो उसको आप so करोगे और basic and diluted EPS तो आपको so करना है पड़ेगा उस particular period जैसे annual report बनाते तो annual का basic EPS और diluted EPS हम बताते हैं यहाँ पर हम क्या बना रहे जिस period का बना रहे उस period का basic EPS और diluted EPS दिखाएंगे और notes to accounts में हम वही events और transaction का explanation देंगे जो significant है जो significant है और annual reporting period में जो information नहीं दी गई है उसके बात की कुछ घटना घटी हुई है जो significant है events and transaction उसी का explanation आपको देना है यहनि unnecessarily repeat मत करो duplicate information प्रोवाइड मत करो जो आपने recently आपने annual financial statement में प्रोवाइड किया तो जो extra information significant information है जो बाद में घटना घटी है events and transaction आप उसको disclose करो यहाँ पर कुछ को significant events or transaction का जिकर किया गया है जिसको जैस्ट आप दिमाग में अभी रख लो बाद में आपको revise नहीं करना जैसे आपने inventory cost और NRV बीचे वर इस lower में measure करते हैं मान लीजे आपने write down किया inventory को यहीं आपकी value गिरी है यहीं impairment हुआ inventory का या फिर reversal of impairment हुआ है ना ऐसा हुआ या फिर को financial asset property plant in equipment intangible assets का impairment loss आपने book किया या आपने reversal किया impairment loss का ठीक है cost of restructuring जो हम लोग provision बनाते है ना restructuring का उसका अपने provision को reversal किया नहीं पहले provision बनाया तब आप reversal कर रहो प्रॉपर्टी प्लांडें equipment को अपने नया पीपी यानि capital investment है बड़ा investment है कि significant मानी जाते है पीपी खरीदना या बीचना तो प्रॉपर्टी प्लांडें रिकुमेंट खरीदना या बीचना या खरीदने का commitment देती देना यह सब capital investment है अगर इस प्रकार के कोई transaction हुआ है तो loser करो कोई prior period error किया था आपने इंडेस 8 में पढ़ाऊंगा मैं कोई गल्ती की थी आपने omission किया था को एंट्री वगेरा का उसको आपने correction किया है या को related party transaction किया है आप इन सब का information provide करो contingent liabilities या contingent asset में कोई change हुआ है माने जे contingent liabilities या प्रोविजन बन गिया है ऐसा कोई change हुआ है या फिर classification हुआ financial asset का याद है financial asset में हम classification करते थे ACM से FBTPL ACM से FBTOCI तो वह ऐसा कुछ classification हुआ है आपने कोई loan में default किया है या आपने को loan agreement breach हमने अब भी पढ़ा था breach of loan agreement तो आपने कोई contract को breach किया है तो वो सब बड़ी-बड़ी significant events है तो इन सब को भी आप क्या करोगे disclose करोगे लिटिकेशन को settlement अगर आपने किया है आपका financial asset या financial liability है business या economic environment में change होने के वज़े से उसकी fair value effect हुई है भले आपने ACM method में क्यों नहीं दिखाय हो लेकिन अगर उसकी fair value effect हुई है तो आपको इन सब चीजों का disclose कर रहा चाहिए यह standard यह कहना चाहिए एक्जाम के लिए इतना relevant नहीं जैस रीड करके रख लिया तो दिमाग में कहीं कोना में रहेगा कोशन बनातो हालेकि इससे कोशन बनने का chance जीरो तो यह important अभी important क्या है कि अब इंटरीम फानसर स्टीट्मेंट कौन सा पीरिट का बनाएंग इसके लि मालो for example second quarter का second quarter जुलाई से लेके September का आप इंटरीम रिपोर्ट रिपार करो जुलाई अगस सटेंबर अप्रेल में जुन first quarter होता है second quarter जुलाई to September का मैं रिपोर्ट बना तो मुझे balance इट कैसा देना है balance इट कभी भी period का नहीं होता है किसी particular date का हो तो balance इट क्या होगा जो आ comparative में हमें दिखाने चाहिए 30 September 2001 क्यों दिखा है हम period की बात नहीं कर रहे हैं आपर यहां पर कोई particular date है आप 30 September 2001 का सड़ा हुआ balance इट दिखाओगे इस से अच्छा जो आपका 31st March है recent वाला उसका दिखा हुआ तो इसलिए balance इट में ध्यान रखना एक तो आप क्या करोगे period complete हुआ है 31st March उस दिन का आप balance इट बना के दिखाओगे profit और loss में आप बोल सकते हूँ कि हाँ पर हम period का देते किसी particular period का देते तो एक तो आपका वह आ जाएगा July to September जो आपका second quarter है तो second quarter July to September इस period का और comparatives में भी पिछले साल का July to September और एक दोगी year to date यह इस साल का जो financial year का सुरुआत हुआ है वहाँ से लेकर तो financial year का सुरुआत कब वह अपरील अपरील से लेकर September तल year to date हो गया आपका यह दो गये current year का और पिछले साल का भी तो आपका statement of final में चार जाएगा आपका एक तो आपका जो reporting period आपका हो गया current year और previous year का और दूसरा year to date भी current year और previous year का ज changes in equity reporting period का नई देना है July का September का जहरत नहीं आप year to date दो गया अपरेल से September 2002 अपरेल से September 2001 यहाँ पर भी अपरेल से September 2000 तो अपरेल से September 2001 तो यहां में रहेगा statement of cash flow में इन दोनों में सिर्फ year to date देना है current year और previous year का बस बात खत्व मैंने क्रक्स में भी अच्छे से लिखा हुगा अब क्रक्स से बात में revise कर लिजेगा क्रक्स नोट से और एक बात में बोलना जाता हूं जैसे मान लिजे फूर एक्जांपल हमारा अगस सब्टेंबर अक्टूबर में अगस सब्टेंबर अक्टूबर नहीं अक्टूबर नॉंबर डिसंबर में हमारा business highly seasonal उस वक्त हम बहुत पैसा कमाते और बहुत खर्चा कर जुलाइग सब्टेंबर में हमारा जन्दा highly seasonal नहीं है तो हमने क्या सोचा जुलाइग सब्टेंबर का कुछ खर्चा जो है न वहां डेफर करके अक्टूबर नॉंबर डिसंबर में दिखाना चाहते कि तब हमारा आज का revenue को डेफर भी नहीं कर सकते आज का revenue या आज का cost को में future में डेफर नहीं कर सकता और future का revenue या future का cost को में आज anticipate नहीं कर जो जिस period में वो उसी period में रहेगा उससे पहले या उससे बाद में हम नहीं दिखा सकते और दूसरी चीज accounting policies के मामले में यह ध्यान रख लो कि आपका जो most recent जो annual financial statement बना था उस financial statements में जो आपने accounting policies फोलो किया था माल लीजे most recent financial statements में आपने accounting policy जो फोलो किया था इन केस तो पीपी अपने revolution model लगाया था तो अभी भी revolution model लगो इन्वेंटरी में आपने लिफो मेथद लगाया था लिफो तो है नी फीफो या वेटे डवरेज मेथ अपने लगाना पड़ेगा यहीं जो आपने annual financial statement में जो आपने annual financial statement में accounting policies फोलो किया था वही आपको अभ कर सकते जो जिस पीरेट में है आप उसी पीरेट में ही आप दिखाऊगे वह revenue की बात कर लो या फिर आप cost की बात कर लो यह चीज बस आपको ध्यान में रखना है इसके अलावा आप मुझे आपको income tax के बारे में एक दो बात बताना है फिर हम कोशिन दो चार कोशिन जो हमारा टेक्स नहीं लगेगा फाइब लाग से टैन लाग तक हमारा 5% टेक्स लगेगा तैन लाग से 20 लाग तक हमारे मालों 20% टेक्स लगेगा तो यहां पर हम क्या करते हैं हम टेक्स वगेरा के मामले में average टेक्स निकालते हैं पूरे particular financial और वह average टेक्स आपकी जो quarter की profit हु एरन करेगा एज quarter में तो expected amount की 60,000 रुपीज वो total कमाएगा पूरे साल भर में 20% टेक्स लगेगा 20,000 रुपीज में 20,000 से 50,000 रुपीज में 25% का टेक्स लगेगा और 50,000 की ऊपर 30% का टेक्स लगेगा तो हम देखना चाहते हैं on and average हम टेक्स कितना देंगे टोटल तो पागे का 30,000 जो है 20 से 50,000 में 25% यानि 75 विनिट देंगे और 50,000 से 60,000 तक क्योंकि expected तो 60,000 कमाएगे तो remaining 10,000 में 30% का टेक्स लगे तो हमें देखा कि टेक्स हम इतना देंगे पूरे साल भर में 60,000 कमाएगे और पूरे साल भर में हमारा टेक्स expected इतना जाएगा उस इसाब आप से हमारा टेक्स रेट आ रहा है 24.17 परसंट ही तो यह 24.17 परसंट ही आप 1st quarter, 2nd quarter, 3rd quarter, 4th quarter, every year आप यह टेक्स रेट का इस्तमाल करोगे यह आपको टेक्स के मामले में क्या करना है वेटेड अवरेज एनुवल टेक्स रेट आपको निकाना है और वही टेक्स रेट आ इससे रेलेटेड कोशिन एक है आपका वो में कोशिन वहाँ पर कराता हूँ चलो ठीके में एक बार आपको लेए चलता हूँ कोशिन बेंग में लेए चलता हूँ मैं simple simple question फटाफट करा दूँगा मैं 2-4 अच्छे-च्छे कोशिन जो है वो फटाफट करा यह देखिए यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर क्या बोला कि company ने रिपोर्ट किया कि 60,000 वो profit कमाएगा हर quarter में 15,000 का profit कमाएगा इन्होंने बोला कि 20,000 20% first 20,000 रुपे इसमें 20% लगेगा और further 40,000 में 40% tax लगेगा जिसे इन्होंने average tax निकाल लिया 20% का और यह कैसे निकाल लिया इन्होंने profit नहीं बताया लॉस बताया 15,000 का लॉस होगा मतलब इन्होंने क्या बोला वापस से repeat कर दे रहा हूँ पहला quarter first quarter में तो 60,000 का profit होगा बाकी 3 quarter में 15,000 का नुकसान होगा तो net पे कितना कमाओगे net पे तो 15,000 कमाओगे total पूरे साल भर में और first 20,000 में 20% का tax लगेगा मतलब आपका यह 20% के slab में आ रहा पूरा का पूरा तो हम मानेंगे कि average tax rate हमारे 20% ही है तो यह 20% हमने tax rate निकाल हमने बोला कि पूरे साल भर में 15,000 कमाएंगे और पूरे 15,000 में साल भर में 20% tax ही लगे हमारे तो average tax rate हमारे 20% ही है क्योंकि हम 40% के slab में तो आएंगी नहीं तो 20% हमारे average tax rate अब first quarter में हमने कमाया है कितना 60,000 कमाया है तो 60,000 के profit में 20% 12,000 का tax expense दिखाएंगे second quarter में loss होगा त यह सारे tax credit होगे तो आप देखो first quarter में tax expense 12,000 आया बाकी 3 quarter में tax credit आएगा 9,000 का तो net का tax expense 3,000 था होची नहीं हुआ और net पे तो कमाई भी 15,000 था होची नहीं हुआ उसका 20% 3,000 था होची नहीं होगा बस बात कहता है तो आपको यह धियान में रखना है कि annual average tax rate आपको निकाल 900 लाग each quarter में कमाऊगे तो पूरे साल वर में 3600 लाग कमाऊगे तो आपको तो 600 लाग का tax benefit मिल जाएगा loss set off करने का तो कहने का मतलब 3000 लाग ही तो आपका देखा जाए तो आपका total 3000 लाग पे आपका tax लगेगा कितना 3000 लाग पे आपका tax लगेगा इन्होंने बोला कि 40% हमार तो 40% पूरा 3600 में करके पता करलो आप यहां पर और उससे आपका average आजाएगा 33.33% आप देख लेना average आजाएगा आप ऐसा भी कर सकतो 3600 में से हम 3000 लाग में tax देंगे इन्टू 40% करो यह नहीं 40% इन्टू 5-6 करो आपका आजाएगा 33.33% आपका average tax rate बन रहा है on an average आपका tax rate बन रहा है मतलब कहने का मतलब आपकी कमाई मतलब मैं आपको यह समझाना चाहरा हूँ आपका tax कितना लगे आपकी कमाई तो पूरे साल वर में 3600 लैक हो रही है पर आपका tax जो लगे है न वो 30 लाग पर 40% लगेगा यहीं 1200 लाग का आपका tax लगेगा तो tax rate क् 1200 लाग आपका tax लगेगा पर आपकी कमाई तो 3600 लाग हो रही है तो इन 200 कर तो 33.33% आएगा आपका और यह annual average tax rate होगा आपका इस प्रकार आप annual average tax rate आप अराम से निकाल कि आपको हर साल उसको डालना है आपर यह वाला कोशिन आप अराम से निकाल कर लोगे इस कोशिन में क 16 क्रोड का आपका expenditure है आप 3rd quarter में defer करना चाते हो वो सब नहीं चलेगा जिस quarter का खर्चा है उसी quarter में आपको खर्चा दिखाना पड़ेगा आप इधर उधर defer नहीं कर सकते हैं यह आपको समझना है यह वाला कोशिन में आपको करा हूँगा पर इससे पहले मैं आपको एक administration का खर्चा आपका 5,000,000,000 incur हुआ है आप इससे 3rd quarter में defer करना चाते हो नहीं कर सकते हैं जिस quarter का खर्चा है उसी quarter में आपको दिखाना पड़ेगा आप इधर उधर defer नहीं कर सकते हैं तो उस हिसाब से आपको adjustment करना आपका यह question भी अराम से बन जाएगा तो tension वाली बात नह कर लिए यह question exam में पूछा जा सकते हैं यह question तब अब राम से कर लोगे question number 2 आप देखें question number 2 में इनोंने क्या बोला कि हमारे gross annual income 33 lakh रुपी है जिसमें से इनोंने बोला कि capital gain भी हमारा 8 lakh रुपी का arise हो रहा है आप यह समझ लो income tax का अलग हिसाब होगा capital gain का अलग हिसाब होग income tax का weighted average tax rate निकालोगे और उसमें capital gain को mix नहीं कर सकते क्योंकि capital gain जिस period में arise होगा उसी period में हम दिखाए इनों उसका खर्चा है ना तो capital gain को merge मत करना तो देखा है जदो हम कहा सकते कि total 33 lakh का income है जिसमें साब का capital gain का 8 lakh का income है यानि आपको इस 8 lakh को अलग करना होगा तो यहाँ फ़चो पर आप देखी क्या लिखा हुआ है quarter 1 में 7 lakh कमाया quarter 2 में 8 lakh कमाया quarter 3 में 12 lakh है जिसमें से 8 lakh का capital gain है यहाँ पर हमें यह पता चल चुक से 25 lakh की कमाई हमारी income other than capital gain को छोड़ दे तो 25 लाग की हमारे कमाई है अब वो जो 25 लाग की कमाई है उसमें इनोंने क्या बोला कि first 5 लाग मैं 30% tax लगेगा remaining 20 लाग मैं 40% tax लगेगा क्योंकि other than capital gain हमने 25 लाग कमाया है उसमें से first 5 लाग में 30% देंगे तो remaining 20 lakh में 40% तो weighted average क्या होगा capital gain को भूल जाओ तो मैंने weighted average बहुत simple निकाला मैंने का कि 25 lakh में से 5 lakh में 30% दूँगा और 25 lakh में 20 lakh का में 40% tax दूँगा तो इसने मैंने क्या-क्या 38% directly निकाल लिया आप जाओ तो other way में value से भी कर सकतो 5 lakh का 13% आप कर लेना 1 lakh 50,000 आएगा 20 lakh का 40% आप कर देना 8 lakh आएगा तो 9 lakh 50,000 divided by 25 lakh करोगे तो भी आपका answer है 38% तो भी आपका answer आएगा यह वाल तो 38% हम ही क्या करो नहीं इंकम पे tax लगाना है तो first year 7 lakh का 38% कितना होगा हम वो दिखा देंगे तो 7 lakh का 38% हमारा first quarter में tax आएगा second quarter में 8 lakh का 38% third quarter में ध्यान रहे 4 lakh का 38% लेना 12 lakh का मत लेना क्योंकि इस में से 8 lakh capital गेन है 4 lakh का 38% fourth quarter में 6 lakh का 38% और third quarter में एक और हम लेंगे 8 lakh का कितना 12% जो capital गेन लगेगा तो आप देखे third quarter में आपड़ दू आया एक तो 4 lakh का 38% और दूसरा capital गेन जो 8 lakh है उसका 12% हमने किया इस questions हमने बस इतना ही सीखा है कि capital गेन को mix नहीं करेंगे income से जो हमार other income है उसको capital गेन से mix मत करना capital गेन income का हिसाब अलग करोगे और other income को अलग से हिसाब करोगे दूनों का merge नहीं करोगे बस question number two में यह आपको समझना है तो एक बार मुझे हरी जंटी दे दो कि question number two आपको एकदम अच्छे से clear हुआ की नहीं हुआ एकदम अच्छे से clear हो गया होगा अब मुझे दो question और आपको यहाँ पर करवाना है उसमें से सबसे पहले मैं आपको करवाना चाता हूँ question number six यह theoretical question है पर यह अच्छा question है question number six मैं आपको करवाना चाता हूँ जिसे मान लिजए for example मैं employer हूँ मुझे अपने employee के कुछ-कुछ contribution करने होते जैसे provident fund का contribution होता है और भी आपका gratitude अगेरा का contribution होता है वैसे insurance funds भी होते है government approved insurance scheme भी होती है वहाँ पर भी हमें कई बार contribution करना होते है insurance schemes में भी हमें contribution करना होते है तो वहाँ पर क्या होता है पता है जैसे मान लो मुझे पता चला कि first quarter में तो मैंने 50 थाउचिन का contribution किये क्योंकि starting में employee की जो earning होती है उस पे हम एक particular tax rate से contribute कर देते है पट employee की overall कमाई में capping लगी हुए जैसे कहा गया कि first 10 lakh rupees में contribution करना है उसके बाद आगी contribution करने के जरत नहीं है तो हमने क्या किया हमने उस हिसाफ से starting में तो हमने contribution कर दिया मालो 10% के इसाफ से हमने क्या गिया 5 lakh rupees का 10% 50 था हुचिन यहां contribute कर दिया next year 6 lakh का 10% हमने यहां contribute कर दिया फिर आगे कुछ capping लग गया जिसके वज़े से मैं पता आगे जाके हमें contribution जादा नहीं करने तो यहाँ पर भी जैसे income tax में कोई भी employer हम contribution कर रहे हमारे employee के लिए कोई भी प्रकार का contribution कर रहे है तो वहाँ पर भी हम पूरा साल भर का average लेंग क्योंकि employee तो साल भर बराबर की service दे रहा हमें first quarter second quarter हमापर तो even नहीं रहती employee के service तो वहाँ पर हम यह देखते कि overall हमारा पूरे साल भर में कितना खर्चा लगेगा उस लिताफसे में एक percentage निकाल लेते हैं और वही percentage हम क्या करते हैं हम लगाते हैं तो आप देखी इस question में क्या लिखवा point number one में it makes employer contribution एक question important है आपको जरूर से देखके जाने एक्जाम में ऐसे question पूछे जाते हैं it makes employer contribution to government sponsor insurance funds debtor access on an annual basis annual basis में assessment होते है quarter one और quarter two में large amount of payment हो रहे है लेकिन quarter three में minor payment ही हो रहे है और क्यों minor payment हो रहा quarter three में क्योंकि certain maximum level तक ही हम contribution करते हैं उसके बाद हमें contribution करने की जरत नहीं करती है तो यहां पर हमें क्या करना चाहिए तो यहां पर हम भले quarter one quarter two में ज्यादा payment कर रहे है पर quarter one quarter two में उतना खर्चा नहीं दिखाएंगे जितना पेमिंट करेंगे फिर तो contribution का खर्चा दिखाओ गया यह आपको यहां पर समझना है फिर दूसरे वाला point तो एकदम सिंपल सा है यहां पर दूसरे वाले point में क्या लिखा हुआ है कि हमने intend किया कि major repair और renovation का खर्चा करेंगे तो यहां पर क्या हमें इस repair and renovation का खर्चा का provision बनाना चाहिए कि अपने interim report पर है तो मुझे बताइए हमने जस्ट अभी इंडस 37 पढ़ा है हम तो इसे एवोड कर सकते repairs and renovation का खर्चा को हम चाहें तो avoid कर सकते हम नहीं कराएंगे तो यहां पर तो हमारा obligation तो है नहीं तो इसलिए इसका provision नहीं बनेगा लेकिन अगर मालने चाहिए आपका practice है कि आपको हर साल bonus देना होता है पिछले 10 सालों से bonus दे रहो तो पिछले 10 सालों से bonus दे रहो तो आपका constructive obligation आ गया क्योंकि आपने valid expectation create कर दिया है employee की आँखों में आप पिछले 10 सालों से bonus दे रहो तो आपको bonus का provision तो accrual basis में क्या करना पड़ेगा बनाना पड़ेगा आपको है ना बनाना पड़ेगा question number six ये पाइचांस अगर missing है तो आप देख ले ना नया add-on वाओ का question मेरे मेरे आपको नोट में मिल जाए जो मैंने नोट तैर किया ने टेलिग्रम में उस नोट में मिल जाएगा ये वाला question कर ले ना जरूर से है ना तो समझ में आए ना आपको तो bonus के case में constructive application आ जा रहा है क्योंकि हम पांस प्रैक्टिस हम देते आ रहे में देने ही पड़ेगा हम नहीं देंगे तो हमारा गला दबा देंगे लेकिन हम रेपैर से मुझे बता दो अब अगर ये भी मैंने करवा दिया तो मुझे बस आपको एक बात बताना है बस एक ही बात बताना मुझे आपको एक ही question में point बताना मुझे आपको वो point कौन से question में है वो में देख लेता हूँ yes आप देखो हमारा accounting year मान लो January to December है लेकिन income tax purpose के लिए उनका accounting year April to March है और सरकार 25% tax ले लिए 31st मार्च 2019 तक और 31st मार्च 2020 में सरकार ले लिए 30% tax यहीं आप बताओ अगर मैं 2019-20 की बात करूँ तो 2019-20 का जो मेरा first quarter होगा वो सरकार की सबसे 2019 में fall करेगा और second quarter जो मेरा होगा वो सरकार की नेजर में 2020 में fall करेगा क्योंकि हमारा financial year January to December है सरकार का financial year April to March है तो यह हमारा पहला January February मार्च उनका previous year मारा जाएगा और सरकार यहाँ पर 25% tax लेती है और next financial year में सरकार 30% tax ले रही है तो यहाँ पर आप वेटेड अवरेज मत कर देना क्योंकि यह दोनों अलग अलग financial year है यह कोई slab नहीं हमने वेटेड अवरेज कब किया estimated effective tax rate है और यह दोनों अलग-अलग financial year है तो यहाँ पर दो अलग-अलग साल के tax को कभी average नहीं कर सकते हैं तो हमारा accounting यहाँ पर different है तो ठीक है हम क्या करेंगे पहला quarter में अब देखो हम 25% ही charge करेंगे कि हमारा जो first quarter है वो सरकार के लिए previous financial year में आते है उस पर हम 25% लगाएं question बस आप ध्यान में रखेगा यह question exam में पूछा जा सकता है तो आप क्या confusion करोगे slab को आप अलग-अलग financial year का tax से confuse मत करेंगे जहाँ पर भी slab रहता है वहाँ पर हम average tax rate निकालते है और जहाँ पर अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अ- tax rate धि-consider करेंगा यह जो सरकार की निजर में उसका वेट-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अ-अ-ध हिसम्पल है यह कोशिन भी बहुत सिंपल है कि नोट्स में था क्या है नोट्स में है ने रखा था नोट्स में कि जर्णल एंट्री के साथ समझा दूंगा ना ज्यादा क्लिर हो जाएगा य손 के नोट्स में था कुशें के लिए वर्याट इंपोर्टटंड बहुत्री नोर्मल एकस्पेक्टेट्टी автом क्ली वी इंवेंट्रि में पढ़ा था कि जो भी फिक्स पॉड्डीक्षें ओवरेड होता है उसको नॉर्मल कैपसेटी से डिवाईड करते हैं गर actual production उससे कम हुआ तो तो normal capacity से हम divide करते है और जितना भी आपका shortfall हुआ है वो penal में जाए तो यहाँ पर आप देखो actual production तो हमारा 1900 हुआ है लेकि normal capacity 2000 तो बताओ 2000 से divide होगा कि 1900 से 2000 से divide होगा it is considered that there are no quarterly seasonal variation normal expected production for each quarter 5 minute empty है और fixed production 25 minute है वो ही वो तो पूरे साल भर का एक quarter का कितना होगा 25 minute होगा ये भी 2000 साल भर का तो एक quarter का कितना होगा 5 minute empty होगा तो आपका per unit कितना है 25 minute अब एक quarter में 25 minute unit एक quarter में 25 minute खर्चा करोगे 5 minute unit आप बनाओगे तो per unit आपका खर्चा कितना है 50 rupees आया क्या yes पर यूनिट आपका 5 रुपीज आया, 50 रुपीज नहीं, 5 रुपीज आया पर यूनिट आपका 5 रुपीज आया, अब एक बात सुनो मेरी First quarter में अगर मैं 400 unit बनाऊंगा पर पैसे तो मेरे 25 विनिट ओवरेट के खट्चे लेगे तो मेरे बैंक से तो पैसा जाएगा कितना, बैंक से तो मेरा 25 विनिट पैसा हर साल जाएगा, हर quarter में हर quarter में देख लो, हर quarter में बैंक से मेरा पैसा 25 विनिट ही जाएगा हर quarter में fixed production ओवरेट का पैसा मैंने 25 विनिट या 10,000 लेकिन first quarter में मैं inventory का capitalist केतना करूंगा 400 unit मना into 5 करके तो 400 into 5 2000 में inventory दिखाऊऊँगा बाकी का बचा हुआ पीनल में दिखाऊऊँगा यह abnormal loss है यह मैं पीनल में दिखाऊऊँगा तो मैंने पीनल में दिखा दिया तो अब second quarter की बात करें तो second quarter में देखो आपने make up कर दिया यानि first quarter का जो आपका shortfall था वो second quarter में अपने make up कर दिया ऐसे भी पूरा साल भर का हिसाब होते है हम तो quarterly reporting कर रहे तो क्या हो ऐसे तो साल भर का हिसाब होते है तो second quarter में अपने make up कर दिया हम क्या करेंगे second quarter में हम देतो रहे 25 रुपीज पर inventory में हम क्या करेंगे 600 unit का हम क्या करेंगे 5 रुपीज करके 3000 दिखा देंगे या फिर आप year to date भी बोल सकते हो year to date 1000 unit है 1000 unit into 5000 होता है उसमें से पिछला quarter का 2000 minus करके 3000 बोल दो या सीधा बोल दो 600 unit into 5 करके तो आपका जो पूराना penal में charge हो न वो recover हो गया दिखा जाता हो गया क्योंकि पिछले quarter में आपने 100 unit कम बनाया इस quarter में आपने बना दी 100 unit तो यह पीनल आपका इस बार credit हो जाएगा तो यहां तक आपका हिसाब पूरा मिल गए कितना आपका रिवर्स हो गया फिर third quarter में आपने फाइव इनिट यूनिट बनाया तो ठीक है फाइव इनिट यूनिट का ही आप capitalize कर दोगे inventory 25 इनिट उतना ही बैंक से गए आपका बात खत्म हाँ फूर्थ quarter में आपने 100 का shortfall किया और वही ultimately shortfall है तो fourth quarter में क्या करोगे inventory तो टूथ हाउच इनिका दिखाओगे bank से पैसे गए इतने final में चार्ज होगा फाइव इनिट तो मैंने आपको जर्नल एंट्री के point of view से मैंने आपको करवा दिया फटा फट से revise आपको क्या करना एक्जाम में आईसे का question bank देख लीजेगा आप चाहो तो जर्नल एंट्री लिख सकते हो पर मुझे डर है कि कहीं जर्नल एंट्री से आपको marks ना दे साइद ऐसा हो सकते है तो आप देखो यहां पर इन्होंने solution जो present किया है वो इन्होंने tabular form में presentation किया उन्होंने भी लिखा है कि खर्चा हम capitalize करेंगे और पीनल आपका reverse हो जाएगा तो वही इन्होंने statement वाइस लिखा और मैंने journal entry बना कि थोड़ा easy करने का process क्या बस इतना सा पर रखें तो आप बताइए यह question अब आप आराम से कर लोगे क्या बताओ तो यहां पर आप यह समझो first year में आपका पीनल में गया debit हुआ 5 minute का second quarter में आपका penal reverse हो गया क्योंकि make-up कर दिया आपने third quarter में आपका no कुछ भी नहीं हुआ क्योंकि make-up या भी तक आपका fourth quarter में penal में गया आपका कितना 500 और यह गया क्यों तो थाओ जिनकी जगा 19 minute बना है यहनि 100 unit का shortfall into 55 unit और बाकी inventory में तो जितना बनाओगे उतना capitalize होते जाएगा तो आप बताई अब तो आपको clear होगे एकदम अच्छे सी वाला question अगर यह वाला question भी clear हो गया तो इसी के साथ हमने क्या क्या हमने चौथा इंडस इंडस 34 भी हम जबी को डाउड है तो पूछ लो और अगर समझ में आया है तो फिर आप एक काम करो लाइक कर दो जिसको जिसको समझ में उलाइक किजाए मतलब यह आज जो लाइक है आपका कि लाइक आज मेरे लिए फी है समझ लो गुरू दक्षिन है अगर आपको समझ में आ रहा था बस यहीं छोटी से और कुछ भी नहीं चाहिए लिग दूंगा थोड़ा टाइम इभी तो एक बचे बचेए ये कोर न्ज करता है कि आप मी करूरध जी कहरे कि सारे कॉशेन आपके कवरद हैं किया टॉप टूंंड्रेढ कोशेन में यह सारे प्राऊ कवरद है टॉप 200 कि अंदर क्राई कवरड है लेकिन बाकिये सारे भी बाइचांस पूछ ले तो मैं क्या कर सकते हूँ पर मैंने अपने इसाब से बनाया सबी चीजों को एनलाइज करके मैंने टॉप 200 बनाया और वो मेरे इसाब से सही है बताओ तो अभी हम क्या इंडेस 113 में जा सकते हैं यस पांच मिट का ब्रेक मांगोगे तो दूँगा उससे जादा नहीं दूँगा 113 कर लेंगे तो सोचो हमारे 5 इंडेस खतम हो जाएंगे फिर 113 करने के बाद इसके भी पांच मिट का ब्रेक की जादा गुजारिस मत करो अब पांच मिट का ब्रेक लेना ले लो ठीक है मैं भी पांच मिट यहीं बैठा हूं पांच मिट का ब्रेक कि अब तक किसी का कोई सवाल है तो मुझे पूछ सकते मोहिच जी कह रहे सर प्लीज रिपेट कर दो मोहिच जी रिपेट करने का समय नहीं है कि रिपेट करने का टाइम है कि क्लास में बोलते तो फिर भी पांच बार रिपेट कर देता अभी कैसे करो अब खुद बताओ कि पढ़ाना कुछ पढ़ाना है अभी कैसे करूँ आप खुछ सोचे समय नहीं नगर रिपीट करने का पिर भी मुझे लग रहा है मैं पढ़ा रहा हूं जितना हो सके मैं आपको समझा के पढ़ा रहा हूं सब कुछ करा रहा हूं और मैं काम करूंगा यह सभी इंडेस जो है ना आज यह सेशन खतम होने के बाद मैं इसका ओडियो क्लिप बना दूँगा और फटाफट exam oriented और सभी आपके साथ कर दूगा अलग से कर दूगा बता हम क्या चाहते हो अब क्या करेंगे उपर-उपर से जो फ्लेन करूंगा मैं उसमें भी प्लान करेंगे मैंसा को आज successful हो झांगे एक अज अच्छे से successfully हम complete कर लिए जो हमारा आज का target है उसके बाद हम हम जरूर करें ठीक है तो हम आप बोलो कि last में करना है तो पास्ट में हम कर लेंगे अगर एंड में जान रही मेरे अंदर करवा दो जान नहीं रही तो कल सुबह में खुद से बना लूँगा या आप लोग को साथ लाइव तो नहीं लूँगा कल सुबह में खुद से बना कि आपको प्रोवाइड गा दो अगर जान में जान रही तो जरूर से करवाँगा इस इचका में वादा कर दो अब अभी तक मुझे बताओ चार इंडेस हमने खतम किया मज़ा आया है ना कि समझ मैंना चार इंडेस जो हमने किया अच्छे से 1 किया 10 किया 34 किया और 37 किया कि यह 108 कि करवाँगा क्यों ने करवाँगा आगे और भी तो क्या कि अंडेस सभी करवाँगा अब तो टाइम मिलेगा तो इंडेस 16 38 40 भी कर लेंगे मिलेगा तो किस करते हैं आज पूरा आज पूरा करते अच्छे से मज़ा आ रहा है ना सबको यह समझा आया सभी चल रहा है ना सब कुछ 10 आज नहीं होगा 10 अगर मैंने ऐसे तो डिटेल वीडियो डाला हुआ है वीडियो मैं बाद में ले लूँगा और बाद में मैं प्लैन कर रहा हूं कि इंडेस 19 12 यह सब जो नहीं यह सब वी एक बार सोच रहां में लेने का उसके साथ ले लूँगा अभी तो नहीं लूँगा आज तो नहीं लूँगा बंचिरो पॉटीवन जरू कोसिस करूँगा आज ही उठालो यह पानी पिते रहना पड़े को कोई आई नहीं राज तो आई नहीं रहे पानी पिलाने के लिए चलो कोई नहीं तो अभी हम स्टार्ट करते है ब्रेक खतम हमारा है ना इंडेस 193 चलो भी हम स्टार्ट करते हैं इंडेस 193 हमें सिखाएगा जैसे कि प्रॉपर्टी प्लान इन इक्विप्मेंट इंटेंजिबल एसेट्स को रिवालुईशन मॉडल फूलू करते हैं तो हमें फैर विलू उसका डिटर्माइन करना होता है रिवालुईशन मॉडल के बाद या फिर इन्वेस्मेंट प्रॉपर्ट जगा में हमें एसेट्स का या लाइबिलिटी का या इक्विटी का भी वेर विलूची होता है जैसे पर्चेस कंसीडरेशन जब हम देता है बिजनस को हम एक्वायर करते हैं बिजनस को एक्वायर करते हैं जो मैं आपको PC दोंगा पर्चेस कंसीडरेशन उसमें अगर मैं आ मार्केट बेस मेजरिमेंट होगा एंटिटी स्पेसिफिक मेजरिमेंट हो जो ऐन ऐर वी होटा है नो यह ते हैं कि वार्केट के मेरे पास कोई यह तै मैं देखूंगा कि उसको अगर मैं बेच दू तो मुजह कौँचे शवर्तां पर से भंजकर şuыт है जो unrelated parties जो मेरा related party नहीं है जो knowledgeable है prudent के साथ वो market participants orderly transaction में मतलब कितने बार देखते हैं stress में sale हो जाता है हमारी हालत बूरिया मैंने भी देखा इधर भी होता है कुछ-कुछ गरीब लोग है उनको इलाज कराने के लिए पैसे ची होते हैं तो अब क्या करते बहुत बड़े बड़े businessmen इन लोग क्या करते उनको दबोच लेते उनके मोके का फायदा उठा दे बोते तेरी जमीने ना बेज दे मुझे और वो क्या करते stress में सस्तित हमें बेज देते stress में आके तो वो सब चीज़ नहीं चलेगा यानि कोई stress sale नहीं होना चाहिए, आपका market participants जो होंगे orderly transaction होना चाहिए, मलब ना आपके उपर कोई दबाओ है, ना मेरे उपर कोई दबाओ है, बिना किसी दबाओ के जो आपका transaction होगा, अगर मैं अपनी building आपको बिना किसी दबाओ के बेचू, और मैं उसको बेच रहा इस मिलेगा, that will be the farewell, इन्हीं fair value माना चाहते है कि exit price, इन्हीं जो मेरे asset है, उस asset को मैं बेच दू, exit price मुझे क्या मिलेगा, तो fair value के लिए आपको क्या क्या दिमाग में धिहन में रखना है, fair value वो price है, जो मुझे asset को बेचने पर मिलेगा, orderly transaction में, मतलब बिना किसी दबाओ क है, है ना, और किसको बेचने पर market participants, market participants में कोन आएंगे, जो knowledgeable है, prudent है, unrelated party है, उनको बेचने पर मुझे क्या पैसा मिलेगा, that will be the fair value, और in case of liability, liability का भी fair value निकलता, yes, आलो मेरे पर obligation है, कि मुझे obligation है मेरे उपर, कि मुझे कुछ, मैंने कोई water contaminate किया, मेरे उपर obligation है, कि जो उसको क्या करना पड़ेगा, ठीक करके देना पड़ेगा, तो मैं देखूंगा कि ये जो obligation मेरे उपर है, मुझे restore करके देना पड़ेगा, जो मैंने गंद फैलाया है, किस obligation को मैं किसी को बेच दू, मतलब मैं किसी, मैं अपने दोस्त को बोला हूँ, कि भाई मेरे, ये म मैं तो कितने पैसे देना है, मैं आपको पैसे दे दूँगा, आप खुदी restore कर वा लेना, तो हम ये देखेंगे कि in case of asset, हमें कितना पैसा मिलेगा, एसेट को बेचने पर, in case of liability, liability से छुटकारा पाने के लिए, हमें कितना पैसा देना पड़ेगा, orderly transaction में between market participants at the measuremented under current market condition, व ये exit price होगा, orderly transaction होना चाहिए, between market participants under current market conditions के साफ से market participants में at the measurement date, तो ये फैर विलो बस आपकी दिमाग में रहेगा, इतना काफी और कुछ नहीं है, तो ये हमने समझा, अब asset या liability की specific फैर विलो होगर हम निकालेंगे, तो किन-किन बातों का ध्यान रखेंगे, तो मेरी बात और एक building गाउ में, same to same, वही building, same कारीगर ने building बनाया, बताए ये दोनों building के fair value same होगी, location भी माइने रखते हैं, तो जब कभी भी हम building का fair value determine करते हैं, तो उसका location माइने रखते हैं, वो front side में, road side में हैं, कि वो गली के अंदर है, उनकी value अलग होगी, तो जब आप किसी भी asset का fair value determine करोगे, तो उसका location भी matter करेगा, in case of non financial asset, जैसे building वगेरा, ताथ साथ उसकी condition भी माइने रखेगे, एक building जो पुरानी है, एक building जो नहीं है, दोनों की fair value अलग-अलग होगी, तो आप समझो, जब आप fair value measurement करोगे, किसी भी asset का, या liability का, तो उसका location भी माइने रखेगा उसका condition भी माइने रखेगा, location के इसाफ से fair value vary करेगा, condition के इसाफ से भी fair value vary करेगा, और दूसरा, एक ओर चीज, restrictions भी बहुत माइने रखेगा, जैसे मान लीजिए for example, मेरी जो, मेरा जो land है, वो land एकदम prime location है, एकदम prime location में मेरा land है, लेकिन सरकार ने उस land में restrictions लगा के खरी देंगे, तो वो अगर ये दिमाग में रखके खरी देंगे कि commercial building बन सकती, तब तो वो साथ हमें ज़्यादा पैसा दे देंगे, पर उनको लगए कि निया commercial building बनाए नहीं सकते, क्योंकि सरकार ने इस पे नियम लगा के रखा कि commercial building बनाए नहीं, तो asset situation में उसकी value कम दे तो इसलिए restrictions भी बहुत माईनी रखेगा, पर कभी कभी क्या होते हैं, जो restrictions होती हैं, वो entity specific restrictions होती है, इसका मतलब क्या मैं आपको समझा रहा हूँ, जैसे माल लीजे मैं जो business, मैं जिस line of business पे मैं हूँ, मेरा business ऐसा है, वो थोड़ा सा मतलब foundation related business है मेरा, मतलब मैं कुछ भल commercial building बनाना allowed नहीं है, उसका कारण क्या है, मेरा business, मेरा जो operation, मेरी जो activity है, उसकी वज़े से मुझे allowed नहीं है, लेकिन वो land अगर मैं किसी को बेज दू, और वो बंदा उसमें commercial building बना सकता है, तो फिलाल के लिए, मेरे पास जो land है, मेरे पास land है, उस land में में commercial building नहीं बना सक पताろう तो बताइए, जब हम fair value determine करें, तो उसको commercial complex, commercial building के point of view से fair value determine करें कि हम non commercial के point of view से determine, हम commercial के point of view से determine कर सकते हैं, क्योंकि हम तो exit price देख रहे हैं, हम तो market participants का point of view देखेंगे, हम ये कहेंगे कि market participants जो हमने पैसा देगा, वो तो commercial building बनागी सकते हैं, रोख तो हमारी ऊपर ह उसके ओपर थोड़े नहीं, तो इसी वज़े से entity specific restrictions को नहीं consider किया जाते है, है न, जो आपका asset specific restriction है, उसको तो consider किया जाएगा, पर entity specific restrictions को consider नहीं किया जाएगा, तो उससे related example भी देखें आपर, एक entity जिसका land है, और उस पे restriction है कि वो commercial house नहीं बना सकता, because उसका business objective ऐसा है, जिसकी वज़े से वो बना नहीं सकता, लेकिन ये जो building, ये जो land है, इसमें बहार की लोग building वगेरा बना सकते हैं, मतलब कोई restriction ये बायर पर, बायर जाये तो उसमें commercial house बना सकते हैं, तो किया ये entity specific restriction को consider किया जाएगा, fair value determine करते से में, नहीं किया जाएगा नहीं किया जाएगा, यानि कहने का मतलब सिर्फ asset specific restriction ही consider होगा, अब एक बात बताओ, एक car का example लेता हो, एक car AC है, जिस car का, अगर वो commercial license होगा उसमें, अगर उस car पे commercial license होगा, तो उसकी value जादा होगी, उस पर भाड़ा वगेरा पर लगा सकते हैं, commercial purpose के लिए यूज कर सकत होगी है, वही car अगर domestic purpose के लिए यूज होगी, तो उस बलू कम, अब मानलो एक car है, मानलो swift desire एक car है, तो swift desire जो car है, वो commercial purpose के लिए यूज होती है, लेकिन कुछ-कुछ cars ऐसे भी होती है, जो company manufacture करती है, जो commercial purpose के लिए यूज ही नहीं कर सकते हैं, तो अब बताइए, अब को commercial purpose के लिए उसे यूज ही नहीं किया जा सकते हैं, तो अब बताइए, वो जो उस पर restriction है, वो entity specific restriction है, कि वो car किसी के पास भी जाएगी, वो commercial purpose के लिए उसे यूज ही नहीं कर सकता, वो कोई भी नहीं कर सकता, वो asset specific restriction है, अब को third party भी अगर खरीदेगा उस car को, तो भी उसको commercial purpose के लिए यूज नहीं कर सकता, क्योंकि वो car ही इस प्रकार किये, कि कोई भी उसे commercial purpose के लिए उस नहीं कर सकता, तो जब car की fair value determine होगी न, तो उसमें commercial purpose वाला जो matter है, उसको consider करना पड़ेगा, उस पे जो restriction है, उस restriction को consider करते हैं, वो asset specific restriction है, और मेरा कहने का अतात पर यह बस consider करोगे, लेकिं entity specific restriction को आप consider नहीं करो, कि entity specific restriction जो जो related to entity है, market participants का उससे को लेना देना नहीं है, और market participants हम देखेंगे की वो कितना में fair value देंगे, तो जब market participants, जब हमें कितना fair value देंगे, यह determine करने के लिए हम सिर्फ ओर सिर्व irrit fuzzy प्रचि हैंगे, हम entity specific restriction को consider नहीं करेंगे, बस मुझे इतना ही आपको यहाँ पर समझाना है इसके लावा unit of account का इसमें कोई काम नहीं है जैसे आप देखो हमने इंडेस 66 पढ़ा है कितने बार हम individual assets का fair value determine करते हैं इंपार्मेंट करने के लिए वहाँ पर भी तो fair value other index है वही बताएगा आपको है ना तो वह unit of account की बात कर रहा है अब सबसे most important चीज principal market and most advantages market जिसके basis में fair value determine करेंगे जैसे माल लीज़े for example मेरे पास reliance के कुछ shares है अब वो reliance के जो मेरे पास shares है ना उसकी मैं fair value andatermine करना जाए तो मैंने क्या सोच है reliance की sales to Bombay Stock Exchange में भी listed है national Stock Exchange में लिस्टेड है और Bombay Stock Exchange में रneg और national stock exchange में Reliance की sales का fair value अलग आ रहे तो मैं क्या करूँ मैं क्या कुण से लू Bombay Stock Exchange वाला लू हूं कि आपका national放 लू तो यहाँ पर standard कहता है कि आप देखो principal market कौन कि Bombay Stock Exchange आपका Principal Market है कि National Stock Exchange आपका Principal Market है वो आपको कैसे पता चलेगा उसके लिए आप देखो कि Highest Volume of Transition कहा हो रहा है यहाँ पर Usually Highest Volume of Transition होता है वहाँ ज्यादा Liquid Market है वहाँ पर आप Future में आप जब भी चाओ आसानी से रातो रात बेच सकते हो कि वहाँ Highest Volume of Transition हो वह Principal Market है जहां पर जादा लोग आकर Trading करते हैं जादा लोग अक्टिविटिस करते हैं उसी को Principal Market कहा जाते है जिसे हमारी इहाँ पर एक फैंसी बजार है वहाँ पर जादे दर सबजियों का फ्रूटस वगेरा मार्केट होते हैं वहाँ पर हम चाहे तो fruits को बेच भी सकते खरीद भी सकते मनें ऐसा मार्केट है तो वह प्रिंसिपल मार्केट हमें ढूंड है तो हमने पता कि national stock exchange में highest volume और ट्रांजिक्शन होता है रिलाइंस का सैड्स का as compared to Bombay stock exchange तो हम national stock exchange को हम क्या करेंगे principal market मानेंगे और हम national stock exchange का प्रिंसिपल मार्केट है तो यहाँ पर आप क्या करोगे most advantageous market का मतलब ऐसा situation में आपको standard कहता है कि जबकि दोनों ही आपके principal market तो आपने पता किया नहीं है तो दोनों मार्केट में से जहाँ आपको ज़्यादा मिले उसका फैर विलो फाइदा मिले मतलब जहाँ पर net प्रिंसिपल मार्केट मार्केट मानेंगे और भले उसकी फिर फैर विलो कम भी हों में वही लेना पड़े लेकिन अगर प्रिंसिपल मार्केट अपसेंट है ना तब यह most advantages मार्केट में जाओगे और most advantages मार्केट मान लीचे अपका बहुत सारा होगा मान लीचे national stock exchange है Bombay stock exchange है मान लो एक और है दिल्ली stock exchange मान लो तीन अलग अलग मार्केट है और तीनों में से कोई principal मार्केट नहीं क्योंकि तीनों में बराबर की level of activity होती कोई भी principal मार्क हाँ पर मिलेगा 520 हाँ पर मिलेगा transportation cost माल लो ऐसे तो लगता नहीं के assets में पर बाकिर अधर asset में तो transition cost लग सकते हैं तो transportation cost माल लीचे यहाँ पर 20 rupees लग रहे हैं यहाँ थट्यर्य रूपिस लग रहे यहाँ ठीफफैव रूपिस लग यहाँ वे पता है selling cost लगता हमारा तो selling cost हमारा इधर इतना इतना लग रहे है तो हमने पता किया कि हमारा सबसे ज़्यादा amount realize होगा market A में अब देखो 470 हमारा amount realize हो रहा है तो हम बोलेंगे most advantages market हमारे लिए market A है और इसी कहीं हम fair value लेंगे इन दोनों का हम fair value नहीं लेंगे बट एक बात मुझे बताओ क्या market A का fair value 470 ना जी ना market A का तो मैंने net amount realize कितना होगा बोली है क्योंकि हाँ बट देखो selling cost भी मैंने minus किया selling cost आपका fair value का बाट नहीं होता हो तो जब हम fair value minus cost to sell लेते तब ये वाला हम value को minus करते है ऐसे तो cost to sell तो अलग ही है तो fair value में selling cost कभी भी नहीं आएगा आपको ध्यान रखना fair value क्या होगा sale process minus transportation cost यह आपको दो काम करना है पहले तो आपको ये देखना है कि कौन सा आपका most advantages ये देखने के लिए आप sale process में से transportation cost भी minus करोगे और selling cost भी minus करोगे दोनों minus करो उसके बाद आप पता करोगे कि जहां आपका maximum benefit है वो आपका most advantages तो ये वाला आपका most advantages अब यहाँ पर आपको पता चल चुका है market A मेरा most advantages इसका fair value में क्या लोगा sale minus transportation cost कितना आ रहे है 480 तो 480 मेरा क्या होगा fair value होगा तो धियान रखिए fair value मेरा 480 होगा fair value minus cost to sell मेरा 470 है fair value तो मेरा 480 होगा यहाँ पर मैं fair value जब लोगा तो मैं क्या करूँगा यनि most advantages determine करने के लिए selling cost minus करके पता करूँगा फिर fair value लेने के लिए sale proceeds में से सिर्फ transportation cost में क्या करूँगा माइनस करूँगा इनि फैर विलू determine करते से मैं transaction cost को माइनस मत करना यह आपको दिहान में रखना है तो आपको यह समझ में आ गया अब non financial asset का fair value निकालने के लिए हम क्या rules है non financial asset का fair value निकालने का तो standard कहता है कि highest and best use इसका मतलब क्या है मालो फोर एक्जामपल मुंबई की एकदम post area में एकदम prime location में मेरे पास land है और पत्या मैं उस land में prime location में मैं farming का काम कर रहो है क्या वो उसका highest and best use है तो जब मैं उस land का fair value determine करो तो मैं क्या उस land में जो current use जो हो रहा है उसके basis में उसकी fair value लूँगा नहीं मैं देखूंगा कि जो market participants है जो लोग इस land को खरीदेंगे वो उसका क्या highest and best use कर सकते तो हमने देखा कि जो लोग अगर खरीदेंगे तो यह तो prime location में वो commercial building बनाएंगे उस हिसाब से commercial building बनाने के हिसाब से जो उसकी fair value आगी वो fair value हम लेंगे भले हम उसमें farming का गाम कर रहे है बट fair value हम कौन सा लेंगे हम exit price लेते हैं मतलब market participants जो है वो लोग हमें कितना पैसा दे देंगे जो knowledgeable unrelated parties है समझदार लोग वो लोग हमें इसका कितना price दे सकते हैं तो वो लोग तो जब price देंगे तो वो लोग तो उसमें building की निकाहों से देखेंगे और उस हिसाब से वो हमें fair value देंगे तो हमें क्या करना highest and best उसको ध्यान में रखना हुए और highest and best उसमें क्या आता है उसकी location महाइने रखेगी उसकी size महाइने रखेगी क्योंकि मानलोग मेरे prime location में मेरे पास जमीन तो है पर छोटा सा जमीन का टुकर है जिसमें building तो छोड़ो एक bathroom बनेगा तो वहाँ पर तो commercial complex थोड़े ना बन सकते हैं तो उसकी size भी बहुत matter करेगे यनि size location वगेरा को ध्यान में रखते हुए हम देखेंगे कि जो भी लोग है knowledgeable parties है वो हमें उसका कितना fair value देंगे और वो लोग उतना ही fair value देंगे अपने हिसाब से highest and best उसको ध्यान में रखते हैं कि वो उसका best किया उससे output निकाल सकते हैं उस हिसाब से वो क्या करेंगे हमें पैसा देंगे अब legal restrictions वगेरा भी माईने रखी गए अपर अब अलग-अलग area में अलग-अलग सरकार का legal restriction है तो जो knowledgeable parties है market participants है वो legal restrictions को भी consider करेंगे और वो future में कितना income generate करेंगे उन सब चीजों को ध्यान में रखते वे तो हमें पैसा देंगे तो हमें वही देखना है कि जो third party है मतलब हम क्या कर रहे हूँ वो माईनी नहीं रखता जो third parties है जो market participants है वो हमें कितना पैसा देंगे उस basis में हम क्या करेंगे हम उसकी fair value determine करेंगे तो यह theory के लिए बन सकता है एक theory के case study आ सकता है आपके हैं पर जहां पर आपको धिहान में रखना है कि highest and best use और इसके अलावा इसके अंदर highest and best use must be physically possible legally permissable financially feasible यह आपको थोड़ा सा धिहान में रखना है जहां पर physically में आएगा location size of the property legally में आएगा को restrictions वगिर है कि asset की use में और financially feasible में आएगा कि हमें क्या returns देगा यह future यह होना चीए इसके अलावा highest and best use के अलावा एक होट कीज़े valuation premise valuation premise क्या कहता है हम कितने बार individual asset को fair value determine और कितने बार पूरा cash generating unit का fair value तो दोनों का fair value अलग अलग आदे आप देखना एक building है उसके अंदर business सहीत अगर हम उसे बेचे तो क्या पता हमें ज़्यादा पैसा यहनि building के साथ साथ जो office का furniture वगेरा बना हुआ है सब कुछ बना हुआ है ऐसे CGU अगर हम बेचे तो क्या पता उसकी fair value अलग होगी और individual asset को बेचे तो क्या पता है उसकी fair value अलग होगी तो आपको वो तो चेक करना पड़ेगा कि आपको fair value किसका निकान ले CGU का fair value निकान ले कि individual asset का fair value निकान ले उस हिसाब से आप उसका valuation करोगे और दोनों का valuation अलग-अलग होगा है ना तो यहाँ पर उस हिसाब से आप क्या करोगे यह नि दो चीज़े आपको ध्यान में रखने एक तो highest and best use और दूसरा valuation premise का मतलब यह कि आप fair value measurement standalone basis में करोगे कि group of assets का fair value measurement करोगे तो याद रहेगा यह highest and best use और valuation premise यह आपको एकदम अच्छे से ध्यान में रहेगा यह मैं last में पढ़ाऊंगा यह वाला एक topic है यह बाद में पढ़ाऊंगा अब मैं बताऊंगा financial asset एक बात बताऊ non financial asset में तो मैंने का highest and best use आप ध्यान में रखते हैं पर financial asset में highest and best use कहा से आएगा यहाँ पर तो highest and best use होई नहीं सकता financial asset में फोड़ी ना कोई building है यह तो sales वगे रहे adventures वगे रहे यह सब होगे तो यह सब मैं highest and best use होई नहीं सकता इसलिए मैंने लिखके काटा है कि होई नहीं सकता यह हमने समझा valuation premise यहाँ पर होगा अब देखो अगर मैं थोड़ी बहुत sales बेचूँगा तो उसका मुझे पैसा कुछ अलग मिलेगा अगर मैं controlling stake बेचूँग यह 10-20% बेचूँगा ज़्यादा sales बेचूँगा तो उसका value मुझे अलग मिलेगा जैसे कि मानलो आप 50% sales hold करते हो मैंने आपको खा कि मैं आपको 5% sales बेचूँगा तो आप इतना interested नहीं होगे आप इतना मुझे पैसा नहीं दोगे क्या पता तो यहाँ पर आपको समझना होगा जब financial asset का फैर विलू निकाला जाता है तो थोड़े बहुत sales होंगे तो उसकी fair value कुछ अलग आएगी लेकिन combination group of sales होंगे तो उसकी fair value अलग आएगी तो यहाँ पर भी valuation premise role play करते है कि आप single sales का valuation करना चाहरे होगी group of sales का valuation तो नों का valuation अलग-अलग होगा और इसके अलावा देखिए जब आपका single मैं लग थोड़ी बहुत sales होंगे तो आपर non controlling stake का जो है उसका भी कुछ premium हो सकते है तो non controlling stake का भी adjustment होता है और कुछ liquidity adjustment भी होता है liquidity adjustment मैं आपको समझा रहा हूँ मालिजे ऐसा sales का आप fair value निकालना जाए जो sales कहीं पर listed नहीं है जो actively trade नहीं हो रहे तो वैसे sales जल्दी से बिखेंगे नहीं रातो रात नहीं बिखने वाले तो वैसे sales की value जो होगी वो थोड़ी कम होगी as compared to वैसे sales जो listed है national stock exchange वगेरा में जिसको हम रातो रात बीच सकते तो बताओ reliance का sales का भी fair value मालिव 50 रुपीज निकला और एक normal sales हो उसका fair value 50 रुपीज निकला लेकिन normal sales में एक problem क्या है liquidity problem है क्योंकि वो sales listed नहीं है तो उसमे liquidity discount का adjustment करेंगे हम उसे 50 रुपीज नहीं मानेंगे 48-47 मानेंगे हम liquidity discount का adjustment और इसके अलवा non controlling stake discount भी क्या होता है मालिजे थोड़े बहुत sales है तो थोड़े बहुत sales है तो इतनी ज़्यादा attractive नहीं होगे as compared to बहुत सारे sales हो बहुत सारे sales होने पर हमें control premium मिलते हैं पर थोड़े बहुत sales होने पर हमें control premium नहीं मिलेगा वो इतनी ज़्यादा attractive नहीं होते और non controlling हमारे पास stake है मत थोड़े बहुत सेयर से minority stake है तो non controlling stake होने पर उसका भी discount का adjustment तो इस पर related भी question है मैं आपको करवा दूँँगा tension की कोई बात नहीं है मैं पहले चाहता हूँ कि पूरा concept एक बार आपको revise करा दूँ उसके बाद मैं आपको करवा दूँगा question और एक आपका क्या होगा liquidity discount adjustment होगा ये दो इससे related question भी TY के question 3 मैं आपको वो करवा दूँगा tension की कोई बात नहीं है तो मैंने financial asset का मैंने आपको fair value करवा दिया अब मैं आपको fair value hierarchy बताना चाहता हूँ ये सबसे important है इसमें देखो तीन प्रकार से fair value determine होते एक hotel level 1 एक hotel level 2 एक hotel level 3 आप एक बात बताओ fair value जो है नवो estimation है fair value क्या आप genuine बोल सकतो नहीं genuine हो भी सकते नहीं भी हो सकते इन्हें fair value करने की बहुत सारे methods होते कुछ methods आपको genuine लगेंगे कुछ methods आपको genuine नहीं लगेंगे तो एक बात बताओ कि आमें यूजर को बताना नहीं चाहिए कि जो fair value निकाला वो कितना genuine है बताना चाहिए मैं और इसलिए standard कहता है कि आप बताओ कि जो अपने fair value measurement की है वो level 1 का है कि level 2 का है कि level 3 का level 1 का जो fair value है उसे बहुत ज़्यादा genuine माना जाए लेवल 2 का fair value को genuine माना जाए बट कम genuine माना जाता है as compared to level 1 और level 3 वाले fair value को घटिया मानतो है अब मैं आपको समझा रहा हूँ level 1 में कौन से matter में level 1 माना जाएगा माल लिजए for example मेरे पास reliance के sets है और reliance के sets actively trade हो रहे है national stock exchange में और उसका quoted price मुझे मिला है कि 25 विनेट रुपीस reliance के sets चल रहे पसे एकदम genuine नहीं है यह जो 25 विनेट मैंने fair value निकाला national stock exchange से quoted price निकाला है और reliance का sets का मैं valuation करना चाहरा हूँ तो मुझे identical item जो identical sets है उस और वो active market में actively trade हो रहा है मुझे उसका quoted price मिल गया और मुझे कोई भी adjustment नहीं करना आज रात को close हुआ है और आज 31st मार्च मैंने सीधा वहां से fair value निकाल लिया इसने ज्यादा genuine कुछ हो सकता है कि नहीं हो सकता तो यह पूरा most genuine है और इसको level 1 input माना जाए यह अगर मैं सीधा national stock exchange से Reliance का ही stairs का fair value वहां से उठा के बता हूं कि यह Reliance के stairs के fair value उसे most genuine माना जाएगा और वो level 1 input में आएगा level 1 input की category मारे लेकिन सुन लो मेरी बात अगर उसे के अंदर आपने कोई भी adjustment कर दिया जैसने मान लो for example एक example भी है इसका मैं आपको बताना चाहरा हूं मान लीजे क्या कोई drug वगेरा पर research कर रहे मैं Reliance की company है Reliance की company drug वगेरा पर कुछ research कर रही है अब हमें पता साड़े तीन बजे तो stock exchange बंद हो जाते है बंद हो जाते है अब क्या हूँआ साड़े तीन बजे के बाद साम को 5 बजे वो drug पर जो research कर रही थी Reliance की company उसका trial हुआ तो और वो failure पड़ेगा next day जब भी Reliance का share खुलेगा आप तो next day मालो 31st March है अब साड़े चार बजे तो मुझे पता नहीं चलेगा उसका fair value क्या है लेकिन साड़े तीन बजे उसकी fair value थी मालो 25 minute क्या मुझे वो लेना चाहिए कि उसमें कुछ adjustment करना चाहिए मुझे उसमें adjustment करना पड़े ये एक दिन का wait करेंगे और जो fair value होगी 31st March को fair value मानेंगे हमें तो ये आपकी most genuine नहीं या fair value नहीं क्योंकि साड़े चार बजे stock exchange बन पड़ाता और उस time क्या हम है 31st March का में actual में क्या fair value पता नहीं चला तो यहाँ पर हम कुछ adjustment कर रहें और adjustment करते वो pure नहीं रहा purity नहीं रह है ना और उसमें हम क्या कहेंगे उससे फिर हम level 1 नहीं कह सके लेवल टू कहेंगे मतलब जहाँ पर भी purity थोड़ी सी कम होई वो level 2 में चला तो आप यह समझ लो अगर थोड़ा भी कोई adjustment कर दिया हमने fair value में level 2 में चला जाएगा मान लीजे आपका active market में reliance के assets trade हो रहे हैं उ या liability जो भी है और विद्दा बिना किसी adjustment के तब level 1 माना जाएगा अगर adjustment कर दिया level 2 में चला जाएगा अगर similar assets and liabilities कमने fair value लो लिए तो भी वो चला जाएगा level 2 में इन लेवल 1 के लिए active होना पड़ेगा identical होना पड़ेगा बिना किसी adjustment के होना पड़ेगा तब level 1 में जाए हैं अब ऐसा भी तो हो सकता है कि quoted price हमें में मिली नेहीं रहे न इसमिलर का मिल रहे न identical का मिलर था क्यों मिल रहे क्योंकि हमारे पास कोwn fewst conceptual asset को है और वह building के ट्रेड ही नहीं हो रही है तो building का क्या कोई quoted price मिलेगा नहीं मिलेगा बिल्डिंग का quoted price नहीं मिलेगा तो भूल जो building के मामले में level one तो होई नहीं सकता तो building के मामले में हम क्या करेंगे पते हैं हम other observable inputs का करेंगे हम ये देखेंगे कि हमारे आसपास में कोई दूसरी building भी कि ये क्या हमारे आसपास में दूसरी बिल्डिंग क्या price में भी क्या तो similar building जो हमारे आस-पास में भिकरी हुई है उस building का fair value के साथ हम कुछ adjustment करके हमारा fair value determined करेंगे तो यहां पर बते ही हमने market का data लेवल वन में नहीं आएगा यह लेवल टो में आप या करते हैं लेवल वन तो बहुत ही प्रीवर मार्केट हो गया या सिमिलर एसेट्स और इसके लावा को सिरोब्ल इनी अज़र अधर मार्केट अश्तौमाल करें वह ल बसुप में आिंटर्नलर बे ट्रियं आप प्रइग करो आपने घर में बैटे ओंव बैटे हो इंटर्णलड लीजिटी आप डिसकाउंट not करूंड इंचर्णली डेट करो इंटरणली करकास्ट करो कि फ्यूचर के इतना कैस्पलोव चला-बस फ्लें कीच एक सब्सक्राइब यह सभी इंटर्नली जनरेटेड डेटा होते हैं और यह सभी लेवल थी में आते हैं या बॉंड्स वगेरा का फैर विलू हमने सफ में पढ़ा था हम डिविन डिस्काउंट मोडल से भी निकाल सकते हैं हम अनिंग अनिंघ मैंठ निकाल सक्ते हैं हम वाल्तर से भी निकाल सकते हैं हैं लेक Talking들 का इस्तेमाल थी हो लेकिन अगर मालिजे इंदस्री का P.E. ratio का इस्तेमाल करो आपकी जो current earning है current earning में आपने इंदस्री का P.E. ratio लगा है तो earning तो current वाली forecast तो कुछ किया नहीं है आज की earning ले रहे हैं जो हमने कमाया है और उसमें इंदस्री का P.E. ratio लगा रहे हैं तब ये level 2 में फिर भी आ जाएगा या भी enterprise value निकालते हैं EBITDA multiple से EBITDA multiple भी हम इंदस्री का लेते हैं और उसमें हम current EBITDA को multiply करते हैं तो ध्यान रहे earning capitalization अलग होता है EBITDA multiple या P.E. ratio को फिर भी level 2 के category में आप डाल सकते हो बट जो future के cash flow forecast कर रहो हो या future की earning को forecast करके अगर आपने market data का इस्तमाल नहीं किया तो आपको बताना पड़ेगा अपने users को कि अपने level 3 input का इस्तमाल किया यूजर भी समझ जाएंगे कि ये फैर विल उतनी genuine नहीं लेवल 3 है तो level 1, level 2 फिर भी थोड़ी genuine level 1 तो most genuine तो आप level 1 में लिख दीजे ओपर most genuine level 2 में लिख दीजे genuine level 3 में लिख दीजे घटिया फैर विल ज्यादा बैतर रहेगा तो level 1, level 2, level 3 inputs आपको समझ में आगे ये फैर वेलू हैरर की है तो अब इससे related जो भी question होंगे मेरे ख्याल से अब अराम से कर लोगे tension की कोई बात नहीं अब एक बात बताओ मैंने आपको सिखाया था कि जो फैर विलूम लेते वो exit price लेते की entry price लेते entry price कभी नहीं लेते फैर विलूम लेंगे exit price जैसे मान लिजे फोर इक्जांपल जस्ट मैंने अब यापसे sales खरीद है 5 इनिट रुपीस just अभी मैंने आपसे 5 इनिट रुपीस में sales खरीद है तो क्या मैं फैर विलू 5 इनिट मानूँगा नहीं मैं दिखूँगा कि अगर इस sales को मैं आज बेचने को जाओं तो मुझे कितना पैसा मिले वो उसकी फैर विलूम लेते ना कि मैंने आपसे कितने में खरीद है पट यूजवली बहुत सारे मामले में जिसमें मैंने खरीदा उसी में तो मैं बेचूँगा तो standard भी यह मानता है कि यूजवली बहुत सारे मामले में मिनी cases में आपका entry price को या फैर विलू मान सकते हो क्योंकि entry price और exit price दोनों का दोनों क्या होगा सेम ही होगा आपका entry और exit price दोनों का दोनों हमारा सीम ही हो गई हो आप मान सकते हैं बट सोचो अगर मान लिजे मैंने खरीदा जो है financial जो मैंने assets खरीदा है मान लिजे inactive market से खरीदा है घटिया market से खरीदा वो आपका principal market या most advantages market नहीं है या फिर मैंने किसी related party से अगर वो खरीदा है financial assets तो बताओ वो सारे entry price हम consider करेंगे नहीं करेंगे क्योंकि हम तो fair value निकालते किसे principal market से या फिर most advantages market से निकालते और हमने कहा था कि fair value वो होना चाहिए जो unrelated parties knowledgeable parties वाला होना चाह है तो related parties are transaction वाला fair value को हम कभी भी नहीं मान सकते कि वो exit price होगा हमारा और अगर मान लीजे हमने किसी को दबाओ में डाल के हमने assets खरीदे कोई दबाओ में था stress में था या आपका other than principal या most advantages market में आपका होगा यह main team important है में यहाँ पर आप entry price को exit price नहीं मान सकते कि आपको ध्यान में रखें तो आपकब entry price को exit price नहीं मानोगे जब आपका trust skill में खरीदा गया हो कुछ related party transaction हुआ हो या फिर इसके अलावा आपका principal या most advantages market से हटके और दूसरे market या यह चीज आपको clear हुआ या नहीं हुआ अब बस मुझे बताना है valuation करने की technique तो valuation करने की technique दो प्रकार क्यों होती है market approach, income approach, market approach में क्या ज़्यादा बता है, quoted price for identical, quoted price for similar assets and liabilities, other observable inputs, market data, market approach में आ जाते, income approach यह level 3 के category के usually, जब free cash flow, earning capitalization method, यह सब चीजों का इस्तमाल करते हैं, व उच्छा जाएगा कभी valuation technique बताओ, तुम बता देंगे market approach, income approach, market approach usually level 1, level 2 में आते हैं, और income approach level 3, इसका question कभी नहीं आएगा, इसका question कभी नहीं आएगा, बस आपको इध्यान में रखना है, यह market approach में level 1, level 2 है, और income approach में level 3, और एक और approach है, cost approach है नहीं, replacement cost approach, जैसे हम करते हैं आईफोन हमारे पास है, हम इसको replace करके दूसरा आईफोन ले लेंगे, तो हमारे कितना पैसा old लगेगा, तो उस जिता आप से हम देख लेंगे कि इसकी replacement value में क्या मिलेगे, उसकी fair value है, जैसे मैंने अपनी आईफोन है, मैंने उसका देखा, 60 थाओजन रुपीस, यह replacement value मिल आपको मैं, फिर दो-चार अच्छे-च्छे कोशिन है, वो आपको करवा दूँगा, फटाफ़र से, टेंसर ना लो, बिल्कुल अराम से करवा दूँगा, क्रक्स नोट्स भी पर जाता हूँ मैं आपको, क्रक्स नोट्स पे हम आते हैं, वन वन तरी कहां गिया, यह देखे करते हैं, प्रिंसिपल मार्केट को फर्स प्राइटी दिया जाता है, सेकंड प्राइटी, मोस्ट एडवांटीजिस मार्केट को, फैर वेलु रूरू रूस नोट्वान इंपूर्ट में हमने क्या बोला, एक्टिव मार्केट का, वो भी ऐडेंटिकल एसेट होना ची, उसक लेवल टू में क्या है, इन एक्टिव मार्केट का कोटेट प्राइस ले लो, या विर सिमिलर एसेट का कोटेट प्राइस ले लिया, मतलब सेम एसेट का नहीं मिला, सिमिलर एसेट का कोटेट प्राइस ले लिया आपने, एक्टिव मार्केट हो या इन एक्टिव मार्केट क्योंकि आप अगर identical asset का quoted price लोगे वो भी active market का तब level 1 में जाएगा बाकि सभी quoted price आपके level 2 में चले जाएगे या other observable input यानि market data market observable मनला market data ये भी आपके level 2 में level 3 में क्या जाथा घटिया अनौब्जर्वेबल इंपोर्स यानि internal information valuation टेक्निक मैंने देखे market approach income approach replacement cost approach मैंने लिखा ये अपको बताया था डिलेटेट पार्टिस के सब ट्रांजिक्शन स्ट्रेश सेल या लिक्विडिशन सेल आपका प्रिंसिपल या most advantageous market से different market में अपने ट्रांजिक्शन किया तो वह सब आप नहीं instrument का कैसे fair value determine होगा exam में इसका आग्या तो कैसे करो गया तो यहां पर अब देखें ऐसा हो सकता है कि जो हमारे पास liability जो मैंने liability issue की है या मैंने जो equity instrument की issue की है वो कोई party held करता हो को दूसरा entity held करता हो को दूसरा person held करता हो यानि दूसरे के लिए वो asset है जैसे मैंने इकुटी instrument issue की है तो मेरे लिए वो equity है आपके लिए तो asset है मैंने debt instrument issue की है तो मेरे लिए liability है आपके लिए क्या asset है यह हो सकते है यां पर तो यहां पर हम क्या करेंगी जब fire value determine करेंगी तो आपके point officer determined करेंग οι कि आपने जो hold के है न आपके point officer लेकिन मालो for example मैंने कोई ऐसा लाइबिलिटी या एकुटी मैंने किसु कर रहा हूँ जो किसे नहीं नहीं किया बहुत सर यसे लाइबिलिटी प्रोविजन वगेरा होती है जो मेरे लिए तो लाइबिलिटी है पर किसी और के लिए वह एसे नहीं है तो वहां पर हम क्या हम देखेंगे दूसरे भी तो ऐसे लोग होंगे market participants जो हमारे जैसे लाइबिलिटी वगेरा को hold करते हैं तो उनके point of view से valuation होगा यह इतना important नहीं है पर फिवे मैंने just एक बार go through करवा दिया तो यहां पर हम cases का fair value determine करेंगे तोनों मामलों में direct quoted price बस priority रहेगा level 1 आपका अग अगर यह भी नहीं तो other observable inputs का इस्तमाल कर लीजें यह level 2 में जाता है अगर यह भी नहीं तो un-observable inputs का इस्तमाल कर लीजें जैसे income approach वगेरा लगा दिया तो इस प्रेकार से इसकी evaluation होगे बागी अब इसको ignore कर सकते हो जाहो तो अब मुझे आपको कराना है कुछ-कुछ पर आम से बनेगा आपका जितना आपने सीखा है ना कुशिन सारे बनेगे आपके मैं इस बात की guarantee दे सकता हूँ पस एक दो enterprise value का मुझे बताना पड़ेगा आपको अधर इस बागी सारे कुशिन आपके बनेगे तो एक बार मुझे बता दीजे समझ में आया क्या इंडेस 113 एक को मैंने जितना हो सके summary इस form में आपको समझा दिये इपर बतादो समझ में आ गया क्या लेवल 1, लेवल 2, लेवल 3 अच्छे समझ में आ गया तो भी बहुत है इपर मुझे बतादो फटावट से जादा कुछ नहीं आपको थोड़ा बहुत ही याद रखना है लेवल 1, यह principal market, यह और most advantages market धियान में रखना काम का है, non financial assets में highest and best use valuation promise धियान में रखोगे आप, और यह financial assets के मामले में आपको एक तो liquidity discount, non controlling discount को धियान में रखना है, fair value hierarchy बहुत important कि आपको धियान में रखना है, यह रखोगे, यह काम का नहीं इतना जरुद नहीं है, यह आपको थो अराम सी ध्यान में रखा, hierarchy तो एकदम अच्छे से clear हो गया, valuation technique जरूरी नहीं हो, यह भी एकदम अच्छे से clear हो गया आपका, तो just reading करोगे, crux note से reading करोगे, तो बन जाएगा ना, बो एकदम फटा-फट से मुझे, अगर बन जाएगा तो मैं question में आता हूँ, मैंने जो कट अच्छा जाएगा आपका, और अब मैं स्योर हूँ, अब खुद से भी question करोगे, तो आप कर पाओगे, कितना मुझे वरोस है, बताओ फटा-फट से, सब को समझ में आया है न, चलो, अभी हम फटा-फट से ये भी खतम करने के गगार पे आ गया, 113 भी फटा-फट खतम हो जाएगा, ये तो question अराम से कर लोगे, देखो यहाँ पर market A, market B दिया हुआ है, देखो फटा-फट बता रहा हूँ को यहाँ पर, किस से अच्छा है, ये वाला question से अच्छा मैं RTP, MTP का question है, वो बताता हूँ आप लोग, ये करवा दिता हूँ, RTP MTP section में question है, past paper में भी पूछा गया ये question, मुंबई market एक दिया हुआ है, और एक कॉलकता market दिया हुआ है, और हमें क्या बोला गया, अगर मुंबई market प्रिंसिपल market है, तो क्या fair value होगा, तो मुंबई market अगर आपका principal market होगा, तो हम बोलेंगे, इसका sale process 29, 290 है, transaction cost हमारा कित कितना होगा, 250, गलत बोला, transaction cost minus नहीं होता है, transportation cost minus होता है, मेरे से गलती होगी, माफी चाता हूँ मैं, हर बड़ी में गलती बोल दिया मैंने, sale process 290 है, उसमें से transportation cost to 30 रुपीस minus होगा हमारा, तो fair value कितना आएगा, 260 आएगा हमारा, तो पहले वाले का तो answer आ गया, 260 होगा, है न, Mumbai market अगर आपका होगा principal market तो आपका, 260 तो है न, यहाँ पर गलत लिख दिया मैंने, 260 होगा हमारा, अगर आपका Mumbai market principal market है तो fair value 260 होगा, लेकिन पूछा आग यह बोला कि fair value बताओ, अगर कोई भी market principal market नहीं है, अगर दोनों में से कोई भी market principal market नहीं तो fair value क्या होगा, त most advantages में पहले हम transportation और transition को दोनों को minus करके हमने देखा, इधर 220 इधर 230 है, तो यह कॉल करता market हमारे लिए most advantages है, और इसका fair value क्या होगा, sale proceeds minus transportation cost, इने 250 फिर fair value होगा, यह वाला लेंगे, समझ मैं है, यानि पहले net realizable amount निकाल लो, उससे देख लो कौन सा most advantages है, फिर उसका fair value minus transportation cost ल रहे है, if the net realization after expense is more in export market, मालो 280 रुपीस मिलेगा export market में, but government ने सिर्फ 15% का ही capping दिया है, मालो 15% ही अब export कर सकते हो, तो क्या मतलब लेने का, हाँ अगर माल लेंगे हम पूरा का पूरा export कर सकते, तो हम इसको माल लेंगे सबसे advantages market है न, और हम इसको ही, इसका ही fair value में लेते, पर यहां पर तो सिर्फ 15% ही हम production को export कर सकते है, बाकी 85% तो आपको इंडिया में करना पड़ेगा, तो इस वज़े से जबकि capping है, इस वज़े से हम इस market को consider नहीं करेंगे, तो यह तो मैंने आपको ऐसे भी समझाया था, अब यह question number 7 मुझे आपको कराना है, question number 7 बहुत ही important and exam perspective में ऐसा question पूछा जा सकते है, माल लीजे मुझे decommissioning liability का मेरा obligation है, मुझे 10 years के बाद decommissioning का खर्चा अगरना है, उसका मैं provision बनाना चाता हूँ, मैं जाना चाता हूँ कि future में मेरा क्या खर्चा लागा, उसका president वेलूपा मैं provision बनाऊँ, यहां पर हमें बोला कि labor का खर class flow into probability करके हमने पता किया कि on an average हमारा labor का खर्चा 131.25 लगेगा, probability लगा कि हमने पता किया, फिर हमने बोलो over rate का खर्चा भी हमारा लगेगा, जो labor का खर्चा उसका 80% over rate का खर्चा लगेगा, तो 131.25 का 80% मैंने बोल दिया, over rate का खर्चा लगेगा, तो मेरा labor और over rate मिला कि अगर मैं देखो तो मेरा कितना आ रहा है 236.25 आ रहा है कि मैंने आपर लिख दिया 236.25 यह मैंने लिख दिया यहां तक मेरा खर्चा है फिर मैंने बोला कि किसे से काम कराऊंगा मैं तो वो सिर्फ अपना labor का और overhead का खर्चा थोड़े न लेगा किसी को contract दूँगा मैं मालो यह obligation जो मेरा है dismantling का तो वो 20% margin भी लेगा तो यह 236.25 में 20% margin भी लेगा तो कितना लेगा 236.25 का 20% margin लेगा वो तो 47.25 वो margin का खर्चा भी लेगा मेरे से यह मैंने add कर देना है आपर तो कितना आएगा अभी तक तस 236.25 283.5 आ रहा है मैं अभी तक इतना खर्चा होगा हमारा और इसकी अलावा क्या बोला यह खर्चा आज नहीं होगा यह खर्चा पता inflation पहले ले रहा हूं यह खर्चा आज नहीं होगा यह खर्चा तो 10 years के बाद होगा और हर साल inflation 4% का ओर है बतलब यह value हमने निकाला current value के साथ से तो 283.5 तो आज की date के साथ से और 10 साल के बाद खर्चा करना है और 10 साल में तो inflation हर साल 4% से बढ़ेगा तो मुझे इस पर करना है into 1.04 to the power 10 इन्ही 4% increment करना 10 times तो inflation के बाद की value आ जाएगी और inflation की बाद की value मैंने निकाल रखी वे मैं फिर से नहीं निकालूँगा यहाँ पर आप देख ले ना 419.64 आएगा आपका यह आगे और फिर आपका एक और ची बोला कि जो हमने यह prediction किया ना cash flows वगिरा का यह prediction क्या पता सही नहीं भी होंगे इंडे सेटीसें में भी बताया था मैंने अगर prediction सही नहीं होगे तो provision में आप क्या करते हो risk adjustment भी करते हो तो आपको जो risk लग रहा है उसका risk adjustment भी आ 5% का करना चाते हो तो इसमें हम क्या करेंगे 5% का one time risk adjustment करेंगे दस बार नहीं करना है यह तो risk adjustment total value में 5% का होगा inflation 10 साल का हर साल का inflation 4% भी आ होगा है तो 4% आपका हर साल का तो हमने 10 बार किया premium तो एक बार ही चड़ाएंगे तो 419.64 इंटू 1.04 कर देंगे 463.4 36.42 आ रहा है तो गलती किया 419.64 इंटू 1.05 440.62 ना 440.64 तो यह खर्चा मर आज लगेगा कि 10 साल के बाद लगेगा तो 10 साल के बाद लगेगा हम provision जब बनाते हैं वो present value में बनाते हैं ना future value थोड़े ना यह तो future में estimated इतना खर्चा लगेगा मतला हमने यह निकाला on an estimated हमारा future में कितना खर्चा लगेगा एकदम simple exam के लिए अभी समझ लो याद कर लो labor का खर्चा probability लगा के निकाल लिया उसमें overhead खर्चा 80% जोड दिया profit 20% margin जोड दिया फिर exam में inflation पहले जोड देना फिर premium जोड देना अधरिस पहले भी premium जोडोगे फिर inflation जोडोगे तो भी same अंसर आएगा मैंना दोनों में same ansar आएगा मैंने पहले inflation जोड दिया फिर premium जोड दिया ये जोडने पर मेरा इतना expected cost आएगा बट मैं present value में provision बनाता हूँ क्योंकि ये तो 10 साल के बाद होगा time value मनी present value में provision बनाऊँगा उसके लिए discount rate में दिया हुए risk free rate 5% और आपका risk जो है 3% का risk adjustment होग बेक present value में खीचेंगे 194.88 जो है कितने कम provision बनाएगा अब देख सकते तो अब exam में question आएगा तो 8 number का कम से कम आएगा और मेरे ख्यासे आप अराम से कर लोगे 8 number आपका secure करवा दिया मैंने अगर ये question आया तो बता फटा फट करा इसी जादा इसी जादा slow तो नहीं हो सकता अब ये question जो है ये कुछ-कुछ question मुझे आपको बताने है तो मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ एक ये वाला question number 3 आपको याद है मैंने कहा तो liquidity discount adjustment वाली बात की थी न मैंने तो आप देखो यहाँ पर हमने 5 percent equity sales खरीदा है 10 क्रूड रुपीस में 2012 में अब 2003 में इसका valuation करना जाते है क्योंकि हमारा financial asset है और मालों हम FBT पे लिए FBT OCI accounting कर रहे है जिसके चलते हम इसे fair value निकालना हमें इस 5 percent equity sales का तो हम कैसे fair value निकाले तो हमने observable input को base में लिया हमने कहा कि similar type का transaction हुए है यानि XYZ का हमन 20 percent sales खरीदा था PQR ने क्या किया था 20 percent sales खरीदा था 60 क्रूड रुपेस में और यह sales अब खरीदा था उसने तब valuation कैसे हुआ था बता मल्टीपल से value आ था और EBITDA मल्टीपल 8 है EBITDA मल्टीपल क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ EV by EBITDA यह कुछ नहीं यह P ratio जैसे समाल यहाँ पर आप समयलो P ratio से relate करना आपको ज्यादा easy लगेगा यहाँ पर EBITDA मल्टीपलर दिया हुआ कितने का 8 और इन्होंने बता दिया EBITDA 40 का है तो अब समझो EV by EBITDA कैसे याद रहेगा P ratio से याद करना P ratio price price मतला market price और enterprise value भी एक प्रकार का market price ही होते है तो enterprise value divided by EBITDA equal 8 दिय आपको उधर लेगे हम numerator में लेगे हम तो आपका enterprise value आ रहा है 320 का हमने enterprise value निकाला 320 तो 320 के valuation हो रही है आज के हिसाफ से है ना हमारे पास तो 5% share सी है तो 320 का 5% हम मानेंगे हमारी share के value होगे कितनी होगे 16 होगे लेकिन जबकि हमारे पास सर्फ 5% share से तो non controlling streak का discount हमें लगाना प discount बोल रहे 5% non controlling streak discount बोल रहे तो दुनों मिला के 10% हो गया तो इसमें से 10% हम माइनस करेंगे तो 16 यह दिखाएंगे 16-10% कितना आएगा 14.4 आएगा 14.4 करोड का valuation होगे तो आपको एक कुशन एक्जाम में एकदम simple रखना है EV by EBITDA दिया हुआ 8 का EBITDA वी दिया हुआ इससे enterprise value निकाल लिया उसका 5% मेरा सेर से 16 निकाले उसमें liquidity और non controlling streak discount को माइनस किया मेरा अपना सेर का value आ गया मैं इसी fair value में measure कर दूँगा बस बात खतम बताओ यह समझ में आया अगर समझ में 113 तो प्लीस like करो अगर समझ में आया तो अभी तक अब एक दो कोशन और बताने है जल तो पढ़ाने का समय नहीं है अभी फिलान में आपको बता देता हूं enterprise value की जरत नहीं मैं आपको एक बात बता देता हूं market capitalization जो होता है आप अभी के लिए याद रख लो आप कैसे निकालोगे value of firm होगा value of firm में हमें पतर debt or equity तो value of the firm में हम क्या करते हैं plus करते तो जो भी surplus cash वगेरा हमारे पास है surplus cash and asset जो भी हमारे प्लस हो प्लस कर देंगे और minus debt obligation कि अभी समझ में नहीं आएगा question करोगे तो समझ में आएगा question क्यों कि लिमिटेड जो है उसने project किया free cash flow आने वाले 5 सालों का आने वाले 5 सालों में ये free cash flows generate होगा और last में terminal value भी इतनी मिलेगी और लेकिन सबका present value हमारा आ गया मानलो क्या करोगे discount rate दिया हुए 11% 11% से discount किया तो मेरा present value आ गया इतने का ये अब खुद निकाले न में निकालूँगा ये आ गया मेरा अब मैं क्या करूँगा अब यहां पर question हमें क्या बोला कि surplus cash भी हमारे पास इतना पड़ा हुए तो आप देखो जो future में cash कमाएंगे उसका present value और आज का cash दूनों मिला कि तो आज का market value होगा तो मैं क्या करूँगा future cash close जो है उसका present value ले लिया और उसमें मैंने आज का surplus cash को plus कर दिया 106.4 यानि present value आया 310.76 ये present value है future cash flow के उसमें आज का cash flow मैंने plus कर दिया आज का cash flow मैंने plus कर दिया minus कर दूँगा debt obligation क्योंकि ये firm के cash flows है ये pt limited equity का cash flows नहीं लिखाओ पूरा का पूरा pt limited इसके अंदर debt भी तो होगे जिसे हमने sfm में पढ़ा हुआ है ये पूरा firm का cash flow है तो इसमें debt minus कर दूँगा तो equity के value आ जाएगी तो debt यहां पर कितना दिया हुआ है 1465 माइनस 1465 कर देंगे तब equity की value आएगी जिसे market capitalization कहते हैं तो आपको ध्यान में रखना है ऐसे ऐसे तो मैंने लिखा हुआ है present value of future cash flows प्लस surplus cash और asset जो भी है ये आपका पूरा full value बताएगा उसमें से debt minus कर दो तो equity का value आ जाएगा तो equity का value यहां पर कितना आया 1746. इसको number of set से divide कर दो number of set से divide कर दिया तुमारे एक share का value आगे तेम ऐसी आपको यह वाला question करना है question number 5 question number 5 में क्या भूला कि दो approach से valuation determine हुआ है आज का present value दो approach से determine हुआ है लेकिन अब यह क्या करना चाहती है entity दोनों को equal weight देना चाहती है तो हम भी क्या करेंगे इन दोनों का average ले लेंगे तो हमने क्या किया जो आपकी आज की value है दो अलग-अलग approach से जो valuation निकाला गया है उसकी कि हमने average value ले लिया दोनों का average कर दिया अब इसमें क्या होगा surplus cash and cash equivalent surplus assets and liabilities plus हो जाएगा मैंने कहा न जो भी surplus cash and asset है वह प्लस कर दोगे और debt को minus कर दोगे तो आपका market capitalization आएगा divide by number of shares कर दोगे बस बात तो उपर वाले में क्या था present value future cash लो plus current का surplus cash and asset minus debt application नीचे इन्होंने valuation दो अलग-अलग method से बताया उससे हमने average present value निकाल लिया उसमें surplus cash and asset plus किया debt obligation minus किया divide by number of shares कर दिया बस बात खतम इस प्रकार आपका ये वाला भी solution हो गया बात की question अब आपके अराम से हो जाएंगे question number six आप एक बार जरूर से go through कर लीजएगा तो मैंने concept समझा है ना अब उ अराम से कर लोगे मैंने RTP वाला question कराई दिया तो कोई दिक्कत नहीं इसमें बस देखो principle market की जब value दी हुई है तो दूसरा कुछ देखना ही नहीं नहीं प्रिंसिपल मार्केट से उपर कुछ होता ही नहीं यह वाला question आप self अराम से कर पाऊगे discounting करना है बस और कुछ नही तो आप यह एक बार go through कर लिजएगा एक बार आप खुद से कर लिजएगा है न तो दो question मैंने खुद से करने को दिया बस आपको किसी के साथ मैंने 113 भी जितना जल्दी हो सके मैं 113 कराया थोरा time लिया मैंने मैं agree करता हूं 113 में हमने एक घंटा ले लिया पर चलो कोई ब दमी नहीं है जो मैंने question कर रहा है यहाँ पर आपको दिख रहा था ने income approach वगेरा से आप बताओ कैस लो वगेरा को present value में खीचके evaluation कर रहे है आप खुद अब बता सकते हो सरी लेवल 3 है एकदम घटिया लेवल 3 वाला fair value निकाल रहो एकदम घटिया वाला अब आप बता सकत तो क्योंकि आपने इतना कुछ सीख लिए है तो मेरे क्याल से 113 का कोशिंग कुछ आएगा exam में तो bonus देखे जाएगा को tension वाली बात ही नहीं है like बहुत कम कर रहो आप लोग क्या दिख करते हैं सिर्फ 1265 likes हुए है अभी तक ऐसा क्यों मूचे तो लगाता fair blue करते करते हमार क्या पता इतना खुस हो जाओगे कि आप इना 1500 पार कर दोगे इतनी कंजूसिक क्यों like करने में कितने सारे बच्चे देख रहे लाइब अभी आप बताओ अभी आपको मजा आया की नहीं है बताओ कितना स्टेंडेट कर लिए हमने अभी तक कितना स्टेंडेट कर लिए हमन पांच इंडेस कतम कर दिया मजा आ गया तब तो यह लगा चार हुआ पांच हो गया हमारा तो साड़े तीन घंटे में पांच इंडेस कभी हुए है अपसे और ऐसा भी नहीं कि हमने उड़ा उड़ा के किया ऐसा है कि मैंने बताओ थोड़ा स्पीड कराया क्रक्स वगेरा बता कि कराया उड़ा-ऊड़ा के कराय कया ऐसा है तो नहीं है उड़ा-ऊड़ा के कराता है तो 10 भी करा देता मुझे तो नहीं लगत्या है रख़ग कोशन important है वो भी नीच ठोड़े वो भी सारे ठोड़े हम इने backwards बहुत क्या है doğruks notes वगडिये इससा बना ली कुछ कुछ बॉक्स में मैंने उडा के कराया कि बिना उडायक एवा मुझे लिगता है तब मुझे पता चलेगा एक लिए तो एक ही होता है यह बात भी है सच बताना मैं खराब नहीं पाऊंगा मैं उससे क्या आगे और सही करने की कोशिस करूँगा मतलब अगर ऐसा कुछ है तो उडा उ बिना उडाये से समझा के कर रहाया सर पुछ नहीं उडायों उडाये दर अच्चा बिना उडाया बैस्टлуч को Olis और पथा घुंढा जो एकडम भी जानते गिनको एकडम पढ़ा ही नहीं कुछ हो फली है बिना उडाया सकता है अगरस scholar को दो पोल रहे बीना उड़ाहे करा है तो लोब बहुत खुत ही हowी तो आप बता ही अभी हमें किया करना चाद इसाद करना चाहिज अभी हमें 2 काम करना चाहिए लाइक कर देना चाहिए और एक ब्रेक ले लने खीड हेना लंज ब्रेक हच्छी ना साढ़ हम ठखकास तरीक से क्या क्या बच्चा है अरढ सो जाया तेंसन को से क्युक्त क्या बात नहीं है मुझे तो टैंसम नहीं यह आ呢 इंडस से तुनिटी पॉर मज़ा में करते हैं उन्डेस 24 तो पढ़ाखी वह मज़ाएगा इdeal स्थूरे कराऊंगा इंडят कराऊंगा और क्या था तो बहुत फटाफट हो जाएगा तो पहले काम करूंगा इंडस वन जिरुट उठाऊंगा एट कराना है और 24 इंडस वन जिरुट कराऊंगा फिर एट कराऊंगा फिर एक इंडस तब फिर उसके बाद 1638 40 भी कराऊंगा इंडस क्या नाम इस पता दूना आप पोटीवन लास्ट में पहले पहले टार्गेट में था 24 हा पहले हम करेंगे में प्रक लेंगे की啊 कि बम्जीरों एट कर लेंगे 10 behavior लिए पिरन कर लेंगे हैं पिर एड कर लेंगे फिर उसके बाद 1638 40 कर तरव बचा विकरा दूं चांञे मेरा टास्क लफ्तिनाई अपको आउट्पुट नहीं मिलेगा मेरे हिसाप सीट मैं करादूंगा बूलूगा आपको ओटूर्बट्स नहीं मिलेगा हैसा कर सकते लास्ट में एक दू एंडेस में आपको go through कराके बता दूँगा अगर time कम रहा तो हमारे ठीक है 41 लास्ट मेंबर go through करने की कोसिस करेंगे देसब जी कह रहा है सौर्टम मेमोरिल हो सच में ऐसा हो रहा है बुल जाता हूं आज कल में नाम भूल जाता हूं कितने बार तो सच बता रहा हूं कितना कुछ दिमाग में रहता है न कि भूल जाता हूं तो चले ब्रेक लेते हैं अभी 2 बच के 15 मिनिट हो चुका है हम ब्रेक कितना ले लंज ब्रेक तो कम से कम 45 मिनिट का लेना पड़ेगा तीन बचे मिलते हैं, बोलो जी, 21 अभी नहीं कराँगा, small index में नहीं आता है, 21 तो 21 नहीं कराँगा, 7 वी small index में नहीं आता है, एक दिन और मेरा तुन ले लेंगे, बोलो 15 तरीको लोगी तो, बोलो 15 तरीको फिर ले लेंगे, तयार हो तो, उस दिन 12, 19 वगेरे सब करा देंग बागी मैंने plan किया है, 25 को, क्योंकि 6 दिन देना चाहिए मेरे साथ से FR को, तो मैंने 25 को plan किया है, 25 नहीं, 26 को, 25 या 26 को, हम एक काम करेंगे, सारे big index जो है, 5 बड़े index, financial instruments, 115, 116, 103, 110, ये 5 बड़े index हम कोसिस करेंगे, 7-8 घंटे में revise करा दें, आपके क्या एक्छा मुझे बता दो, कराना चाहिए मुझे, ये 5 बड़े index, 25 या 26 को मैं रातों चाहिए, आप लोग को बता दो, 25 या 26, 26 को ले लेंगे, ये दिन रहेगा न, 26, 31 का मेन है, 26, 26, 28, 29, 30, 31, 31 का मेन है, तो 26 को हम लोग क्या करेंगे, 5 बड़े index लेते हैं, financial instruments पहले करेंगे, फिर 115 करेंग अगर आप बोलोगे तो रखूँगा ने तो नहीं रखूँगा, रखना चाहते हैं, ये रखते हैं, और उससे पहले 15, 16 तरिक को नहीं रखते हैं, उसके बाद ही next, उस टैम में कर लेंगे, mid-size index भी next है, 26, 27 को रख लेंगे, yes, 26 को मैं रातों सोचरों में, 5 बड़े index हैंगे, उससे पहले 15, 16 तरिक तक चाहते हो क्यां, या फिर कल सिर्फ 19 और 12 करा दूँगा, साम को बोले, तो तीन गंटे में, 3-4 गंटे में, इंडेस, 19, इंडेस, 12 निप्ता दूँगा, कल ने तो पड़सो, निप्ता दूँगा, आप बोलोगे नहीं, और भी index इंक्लू 13, 12, 33, यह सब करवा दूँगा, लाइक करो तब, अगर करवान है तो 1500 बार करो भी लाइक, तब करवाँगा, एना give and take policy, बार्टर सिस्टम, मैं आपको करवाँगा, रिवीजन, आप मुझे दोगे लाइक, इसने भी लाइक नहीं क्यों लाइक करे, लाइक नहीं करोगे, पाप लगे है वदार हो, अगर benefit मिल रहे दो, तो आप बोले हैं, लाइक के लिए कितना लालची हो गया है, अच्छा लगता है ना, लाइक होता है, खुसी मिलती है, लाइव की टाइम में लाइक होता है, तो खुसी मिलती है, बागी तो इतना कोई फरक नहीं पर, लाइक ह लंज ब्रेक ना, आप लोग भी लंज कर लो जाके, ठीक है, कोई लेट नहीं होगा, पुझा जी, आप लोग खुद पढ़ना है तो पढ़लो, मुझे तो थोड़ा सांती चाहिए ना, तालिस मिलिट मुझ को बंद रखूंगा, जाके अभी कुछ नहीं कोलूंगा, एक सब्द नहीं कहूंगा, चुप चाप जाके एकदम लंज करूं तीन बचके पांच मिट सही है, चलो, मिलते हैं फिर न, तीन बचके पांच मिट में मिलते हैं, आ जाना टाइम से, सब को या जाना, कोई भी सो मद जाना, तो गे तो दिक्कत हो जाएगी, पढ़ाही करनी ही हमें है न, तो सब के सब आ जाना झाल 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 outra झाल याज झाल झाल को झाल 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 चलिए तो आई थिंग अभी हम स्टार्ट कर सकते हैं आई ना कोपाइल फून चार्ज में लगा देता हूं ते यारो आपसे भी इस बच्चे तो लंज करके सो गए होंगे ना चलिए तो अभी हम स्टार्ट करते हैं फर्दर इंडेस डिसकस करना वन बई वन लंज ब्रेक खतम हमारा तो अभी मैं सोच रहा हूं सबसे पहले ना कि मैं सोच रहा हूं आप लोगों को इंडेस वंचिरूइट करवाता हूं कि कोटा इंडेस से तो जल्दी हो जाए गाई कि कि अच्छा सोके ओड़ वे गए क्या बात क्या बात छलो करते हैं इंड हैं कि आप рाट करते हैं इंडेस वन जिरूइट का क्रण वोपरेटिंग सेग्में इंड करक्स में इंडेस का नाम नी लिख रहाए और आपको पता हो गया है ना अभी आप रिवीजन फेस में तो आपको पता होगा है ना तो इतनी भी वेज़ती ना करो चलो तो अभी हम इंडस वंजिरोट स्टार्ट कर सकते हैं इंडस वंजिरोट ऑपरेटिंग सेग्मेंट का मीन नोट भी में एक बार निकाल लेता हूं कहीं कहीं पर वहां पर म आपको बता दूगा तो आपका दिमाग में क्लैरिटी रहेगा खुल के क्लैरिटी आएगा उसके लिए मैं क्या करूrou अपको रीपोर्ट दिखा दूं ठ्राइडेटेंग की जो रिपोट हैं वह किस प्रकाल बेजन करते हैं इसled आपने लिमिटेड कंपनी का नाम तो सुन और इन्होंने पते हैं यह financial statements तो बनाते हैं notes to accounts में यह segment wise भी information provide करते हैं यह बता दे देखो yarn का कितना revenue हुआ yarn से कितना operating profit आया है ना यह segment wise बता देखे कि yarn जो है हमारा एक अलग business segment है जिससे assets जिसमें कितना allocated है जिसकी liabilities कितनी है टावल जो इनका अलग business activities है टावल से इन्होंने कितना revenue generate किया तो आप बताइए अगर कोई भी company उनके अलग-अलग business segment से जैसे yarn, towel, bedset, paper and chemical तो इतने में एक अंदाजा लगा पारे है कि देखो इनका yarn का business में 15239 CR का CR या million जो भी है उसका इनका धंद है millions का है, इतना millions का मुझे क्या दिख रहा है कि इनका towel का business सबसे बड़ा है और इनका bedset में ज़्यादा कुछ खास नहीं है ठीक है, ज़्यादा कुछ खास नहीं सबसे ज़्यादा इसमें इनका business है तो इस प्रकार operating segments हमें यही कहता है कि अगर आप एक entity हो और आप multiple business segments में involved हो तो आपको क्या करना चाहिए जो आपकी major segments है आप उसकी segment wise reporting करो segment wise revenue और expenses का data दो ताकि users को clear picture मिलेगा कि कौन सी business activities में आप धूम बचा रहे हो और कौन सी business activities में आपका सही नहीं हो रहे जैसे मैं अब आपको मैं पढ़ाऊंगा यहाँ पर operating segments में आप एक बात बताई मालीजे आपने मेरी company में पैसा लगा है अब मेरी company में मैं क्या क्या बढ़ाता हूँ financial reporting बढ़ाता हूँ SFM बढ़ाता हूँ advanced financial management बोल लो auditing बढ़ाता हूँ मालीजे इसके लावा direct text बढ़ाता हूँ indirect text बढ़ाता हूँ सभी इससे हमारे revenue आ रहे है अब नहीं चाहोगे कि मैं आपको ये बताऊं information दू कि financial reporting से हमने कितनी sales की है SFM से हमने कितनी sales की है auditing से हमने कितनी sales की है हमें बताना चाहिए obviously बात हमें बताना चाहिए अब ये standard हमें क्या कहता है जरूरी नहीं है कि अगर मालनीचे हमारी company 6 अलग-अलग subjects पढ़ाती है तो 6 के 6 subjects को regularly review करें ऐसा जरूरी नहीं है जिसे मालों for example हमारी companies क्या करती है financial reporting को regularly review करती है और देखते हैं कि financial reporting में कितना sales हो रहा है उसमें कितना resource allocate करना चाहिए जरूरी उसमें कितना खर्चा करना चाहिए हलाकि हम करती है यह सब कुछ भी पर advertisement में कितना खर्चा करना चाहिए marketing वगेरा कितना करना चाहिए और उसे regularly उसका performance को assessment करते है कि उसे हम कितना sales कर पारे कितना profit generate कर पारे financial reporting से SFM से और इन सब का discreet information भी हमारे पास है कि financial reporting में हमने कितना assets वगेरा allocate कर रखा हुआ है उसमें कितना revenue है कितना information है ऐसे करके separate separate information तो आप बती अब जानना नहीं चाहोगे financial reporting से कितना SFM से कितना तो हम क्या करते हैं मेरी company में मैं क्या करते हो मालो मैं मालो chief operating decision maker मैं ही decide करता हूँ कि कौन से segment में यनि कौन से subject में मुझे कितना resource allocate करना चाहे और मैं उसका regularly review करके performance को भी assessment करते हूँ तो पता मैं क्या करते हूँ मैं पूरे साल भर में financial reporting को regularly review करते हूँ पूरे साल भर में SFM को regularly review करते हूँ पूरे साल भर में मालो मैं direct text को भी regularly review करते हूँ पर पूरे साल भर में audit को review नहीं करता मैं पूरे साल भर में log को review नहीं करता मैं मालीजे costing को भी पूरे साल भर में review नहीं करता मतलब मेरे लिए important segments कौन से financial reporting, SFM, IDT मालो ये DT मालो DT मेरे लिए important segments है तो standard यह कहना चाता है कि पूरे साल वर में अगर आपने financial reporting को separately review किया है उसका performance को assessment किया है है ना और SFM को भी performance को regularly review करके performance assessment किया है और DT में भी ऐसा किया है तो आप एक काम करो जब यह 3 को CODM regularly review कर रहा है resource allocate कर रहा है और performance उसका assessment करता है तो year end में यह 3 को अलग-अलग operating segments मानो और इन 3 को separately बताओ अब users को बताओ यहनि users को वही information तो जो management पूरे साल भर जो करती है ना कि पहले AS के जमाने में risk and reward पोटनों वे उसे segments बनाया जाता था पर अब ऐसा नहीं जो auditing है जो law है identity उसको तो review नहीं करते है उसे others में डाल देंगे तो यहाँ पर भी इन्होंने भी others में डाला है कि हमें देख लेता हूँ कुछ अगर इनका others है तो यह भी others में डालते है अच्छे इनका में नहीं दूसरा आपको company मिलेगा Reliance का अगर report दिखाता है न तो बाकी जो भी बाकी जो बच्चे कुछ है जिनको regularly review नहीं करते है उन सभी segments को others में डाल देते है तो इस प्रकार क्या किया जाता है operating segments को identify किया जाता है और फिर उसको segment वाइस reporting किया जाता है तो अब आपको समझ में आएगा कि Indus 108 क्या कहना जाता है सबसे पहले तो मैं आपको Indus 108 में ये पढ़ाना चाहूँगा कि operating segments क्या चीज़ है आप ये समझो फिर मैं core principle भी आपको बताऊँगा operating segments ये कहता है कि आप देखो कि company कितने अलग-अलग business activities में involved है जिसे हमने देखा कि Trident की company यान, towel, bedsheets अलग-अलग business activities में involved है और अगर हम अपनी बात करें तो हम financial reporting हमारा अलग business activities है SFM हमारा अलग business activities है अलग-अलग business activities में involved है अगर हम कोई-कोई बड़ी-बड़ी organization की बात करें मानलो an academy की बात कर लेते है तो an academy आप देखोगे वो CA का उनका सेक्टर है business activities CA का सेक्टर अलग हो गया उनका UPC का सेक्टर अलग हो गया medical line का सेक्टर अलग हो गया engineering line का सेक्टर अलग हो गया तो वो क्या करेंगे अलग-अलग सेक्टर वाइस वो reporting कर देंगे वो बोलेंगे CA का segment में इतना कमाया है ना और आपका engineering के segment में इतना पैसा कमाया है ना और अलग-अलग यानि जिस प्रकार वो regularly review करते उसी प्रकार वो segment wise reporting करेंगे तो operating segment हम किसे मानेंगे अगर entity किसी business activities में involved है जो revenue earn करती है या करने की capacity रखती है जरूरी नहीं कर रही है कितने सारी ACB entity होती जिन्होंने अभी तक revenue earn करना स्टार्ट ही नहीं किया वो करेंगे बाद में revenue earn करने की capacity रखती है और खर्चे करते हैं और इसके operating results होए ना वो CODM regularly review करता है मैं यह कहाता ना मालो मेरी छुटी मुटी company का CODM महीं होंगा बड़ी बड़ी companies में अलग से chief operating decision maker होता है वो CEO भी हो सकता है CEO भी हो सकता है या भी नहीं किसी title की भी हो सकता है CODM top level management होता है उनका काम यह रहता है कि resource allocate करना अलग-अलग segment में और उस segment को review करेंगे और देखेंगे उसमें क्या resource allocate करना चाहिए मतलब उनको क्या और funding देना चाहिए उनमें manpower ओर देना चाहिए और उसके performance को access करते रहते है बराबर कि वहां से हमें क्या result मिल रहे है और दूसरी चीज एक और last important उसके discrete financial information available होना बहुत जरूरी है यह इसलिए होना जरूरी है क्योंकि अगर discrete discrete का मतलब separate अगर separate financial information होगा नहीं तो आप कैसे segment वाईस से एलग अलग से reporting को कितना कितना asset allocate किया गया कितना liability allocate किया गया कौन से segments हम कितना revenue generate कर रहे है कितना हमारा operating profit आ रहा कौन से gwाईस से यह सारे separate information होंगे तभी तो segment वाईस रिपोर्टिन मैं तो कैसे कर पाऊगे आप देखिए यहां पर यह segment वाइस reporting कैसे कर रहे है यह जरूर यह थोड़ा एक दो बात बता ना इसलिए बता रहो पटा पट से ने तो नहीं बता तो भी चलता पर फिर भी बता रहो देखो यह segment वाइस बता पा रहे कि अब मैं आपको लेकिए चलता हूं कहां पर क्रक्स नोट्स पे तो क्रक्स नोट्स पे आप देखो operating segments आपको यह याद रखना है आपको एक्जामी लिख किया आना है operating segments का माना जाएगा अगर वो entity का एक component है जैसे entity का component क्या क्या है हमने एक ट्राइटेंट में देखा यान तावल बैट सिट्स यह सब component है हमारे क्या component है FR, SFM, DT अलग-अलग components entity के जो capable of generating revenue and incurring expenses वो revenue generate करने की capacity रखता है तभी तो उसे separate operating segments मानेंगे है और दूसरा इसको CODM जो है रेगूलर्ली review करता है और decision लेता है कि कितना इसको resource allocate करना है और इसका regularly review करके इसका performance को भी assess करता है और जिसके separate financial information available है अगर यह condition meet करीगी तब हम मेरे साथ ज्याद करेबा, operating segment कौन है जो component of entity है जो कि generate करने की capacity रखता है revenue generate करने की और incur करता है expenses CODM उस segment को regularly review करता है और जितना resource यानि manpower पैसा funding जो भी allocate करना करता है और regularly उसका performance assessment करता है यानि उसको ध्यान दे रहा है CODM मतलब वो एक segment है तभी तो उसको ध्यान दे रहा ह और तीसरी final चीज कि separate financial information उस segment की available है तभी हम उसे operating segment मानेंगे और ऐसा करना बहुत जरूरी है ऐसे करने से क्या होगा हम users को clear picture देंगे users को हम मदद करेंगे decision लेने में कि company कौन सी दिसा में जा रही है company सही तो करी है या ऐसा तो नहीं कि कोई ऐसा segment है जिसमें company को segment को बंद कर आप users लो बोलोगी आप डिटी को बंद करो हटाओ इसे यह नुकसान दे रहे है इसको हटाओ इसके जगा कुछ और करेंगे तो इसलिए segment wise reporting करना बहुत जरूरी है अब यह तो मैंने आपको समझा दिया अच्छे से अब इसमें एक बात और बता रहा हूँ मैं यहाँ पर जब हम reporting करेंगे न एंड में operating segment हम उसी को मानेंगे जिसको पूरे साल भर management review करता है performance assessment करता है और उससे क्या करता है resource कितना allocate करना यह यह condition satisfied होगी तो यह आप एंड में उसको एक operating segment मानोगे और उसी हिसाफ से अब उसका segment wise reporting करोगे अब इसका core principle मुझे आपको समझाना है core principle क इस इंडेस का core principle बहुत सारे जगा में आपको लिख के आना पड़ेगा इंडेस 108 का मकसद ही यह है कि वो disclose करे financial information किसको users और financial statements को क्यों ताकि उनको मदद कर सके decision लेने में किस चिच का ताकि वो evaluate कर सके कि nature of business activities क्या है जैसी यहाँ पर Trident की company ने disclose क्या information अलग-अलग yarn, bed seat, towel वगिरा का और वो क्या कर अब users को मदद कर रहा है उसका nature जानने का कि कौन सा कौन सा business activities में Trident involved है और उसका financial effect भी उनको पता चल रहा है नहीं पता चल रहा है नहीं पता चल रहा है नेचर हमें ही पता चल रहा है नेचर क्या क्या है yarn, towel, bed seat, papers and chemicals यह nature of business activities हो गए और द feature भी पता चलता है और उसका financial effect भी पता चलता है किसका जिस business activities में आप engage हो और या फिर कभी-कभी क्या होता प्याता है जैसे मालने चे मेरा courses जो इन्डिया में भी सेल होता है नेपाल में भी सेल होता है मालनों, USA में भी सेल होता है तो मुझे कितने बाइर अलग-अलग economic environment मे relevant है तो मैं बताऊंगा कि इंडिया में में मेरा कितना सेल हुआ है, US में कितना सेल हुआ है मेरा, अगर मालने चे सियोडियम आपका region wise भी regularly review करता है और region wise आपका performance को assessment करता है तो वो भी possible है, तो core principle अब आपको याद हो जाएगा, मैं जैसे बता रहो, वैसे मेरे साथ करो, य याद करना बहुत ज़रूर है, एक तो operating segment याद कि अब ये भी याद करो, core principle क्या था, हम disclose करेंगे financial information, क्यों, ताकि users और financial statement को enable कर सके, क्या enable करेंगे वो, वो evaluate करेंगे, क्या चीज, nature of business activities और उसका financial effect, nature of business activities और उसका financial effect, या फिर nature of economic environment, जहां पर entity operate हो रही है, और उसका financial effect, य in which it engage, economic environment, in which it operates, तो बतर ये एकदम अच्छे से समझ में आ गया हमें, exam में nature and financial effect, इसका मतलब मैंने समझा दिया, business activities का nature and financial effect, economic environment का nature and financial effect, तो economic environment का nature क्या होगा, इंडिया एक nature हो गया, है न, US एक nature हो गया, नेपाल एक nature हो गया, financial effect, अलग-अलग country में कितना sales हो रहा है, कितना operating results हो सारे financial effect हो गया, तो ये core principle हमने समझ लिया, operating segment भी मैंने आपको समझा दे, मैं फिरस से आपको repeat कर रहा हूँ, operating segment, क्या था operating segment, components of an entity, याद है components of, components of an entity, ये highlight करो, components of an entity, जो capable of generate करने का revenue, incur करेगा expense, जिसके operating results को कौन review करता है, CODM regularly review करते है, उसको resource allocate करते है, और performance उसका assessment करते है, और जिसके discrete financial information available है, वो कहलाएगा operating segment, तो I think ये आपको एकदम अच्छे से clear होगे, अब हम बात करेंगे, important is aggregation criteria, ये भी मैं आपको याद करूँगा, ये भी कुछ-कुछ theory question में आपको डानला पड़ेगा, जहां पर भी aggregation से related question, aggregation criteria क्या कहते हैं, अब एक बात ब assessment में क्या हुआ था, उनका अलग-अलग sector था, chartered accountant CA का एक sector था, उनका मालनीजे, need की तयारी का sector था, engineering की तयारी का अलग sector है, MBA की तयारी का अलग sector है, तो ये जो अलग-अलग sector है, बताओ ये similar characteristics है, किसमें different characteristics है, different characteristics, क्योंकि CA पढ़ने वाले बच्चे, थोड़े ना usually MBA, same हो होगे, need keyline के बच्चे, same होगे, नहीं होगे, ये सारे अलग-अलगे, गधर मैं एक बात बताओं आपको, अगर N Academy बोलेगी, कि हम क्या करेंगे, FR का अलग segment मानेंगे SFM को अलग segment मानेंगे audit को अलग segment मानेंगे law को अलग segment मानेंगे DT को अलग segment मानेंगे MB के अंदर भी अलग-अलग subjects को अलग-अलग segment मानेंगे तो सोचो उनका तो कितना segment हो जाएगा उनके तो भी अगर इस तरीके से करने को जाए उनके तो हजारों segment हो जाएंगे और उनकी company में उनका कहना ये है कि हम subject wise तो हम regularly review करते भी नहीं है unacademy जैसी company वो कभी भी subject wise regularly review नहीं करेगी वो क्या करेगी sector wise वो CA का sector को ऐसे whole एक segment मानते वो इसको review करेगी वो क्या करेगी MBA को ऐसे whole मानते वो review करेगी और अगर मान लीजिए for example वो क्या करेगी CA के अंदर भी subject wise भी अगर वो review कर रही है तो वहाँ पर जो CA के student होंगे जो उनका FR का subject लेंगे वो उनका SFM का भी subject लेंगे तो ultimately वो similar characteristics के और वहाँ पर हम aggregation कर सकते इन कहने का मतलब यह aggregation criteria अब दो या दो से जादा operating segments को aggregate करके single operating segments मान सकते हो provided उसकी similar characteristics हो और वो नेचर और प्रोड़क्शन प्रोसेस नेचर और प्रोड़क्शन सर्वेसेस हो जो customers वगेर है वो सभी same हो similar हो मतलब तो वहाँ पर हम aggregation कर सकते हैं इसका हम एक example लेता हो जैसे आप देखना अब जैसे लिडिस लोग को अगर हम देखते हैं तो वो नाइका का क्या करते हैं लिप्स्टिक भी यूज करते हैं आई-लाइनर भी यूज करते हैं और भी अलग-अलग product यूज करते हैं त वो foundation भी ले लेते हैं तो उन्होंने बोला कि हमारे एक single segment है जिसके अंदर बहुत सारे segments हा रहे हम उसे aggregate करना चाते हैं तो इसलिए standard बोलता है कि बहुत सारी जगा में दो या दो से जादा operating segments हैं आप उसे single operating segments मान सकते हो provided वो segments के similar economic characteristics हो और वो segments similar हो in respect to natural production services जिसे कर हम biscuit वगे या mixture chips वगेरा ये सब ultimately similar category में आते हैं तो nature of products and services almost similar है production process भी similar है सब में मैदा दाल वगेरा लगता है production process भी similar है और जो खाने वाले है ताइप सो customer वो भी से में जो biscuit खरीते हो बुजया भी खरी लेते हो mixture भी खरी लेते हैं वो क्या करते है चिप्स वगेरा भी करी लेते हैं से का method वो भी से में आपका और regulatory environment भी से में मतलब उन सम्मे regulatory environment सीम लगते हैं जैसे में अगर इंसॉरेंस company बे आईर डिये लगते हैं है ना इंसॉरेंस और रेगुलेटरी development विंडिया यानि उन पे regulatory environment भी जो चिफ्स के sector उसमें आपका food corporation of India FCA के अंदर आते हैं तो उनका regulatory environment भी सीम लगते हैं तो यह characteristics सीम होगा तो हम क्या कर सकते हैं aggregate कर सकते हैं aggregate करके एक single operating segments दिखा सकते हैं तो जैसे मैं अपनी भी बात करूँ मैं FR को SFM को मान लीजे अलग-अलग operating segments मानता हूँ क्योंकि मैं उसको regularly review करता हूँ तो उनको अलग-अलग से बट जबकि मैंने देखा कि FR और SFM जो इसके similar economic characteristics है कि बच्चे जो FR खरीते वो SFM भी खरी लेते हैं और service देने का nature भी सेम है जिस तरीके से FR पढ़ा तो उससी तरीके से SFM भी पढ़ा देता हूँ production process types of customers भी सेम ही है आपको almost regulatory environment भी सेम है ICA लगता है तो मैं बोला कि मैं FR SFM को aggregate करके एक साथ दिखाना चाता हूँ क्योंकि मेरे बहुत सारे subjects हो रहे क्या पता कर सकता हूँ यानि आपको aggregation करना allowed है provided aggregation criteria satisfy हो क्या है यह याद करना भी है आपको segments के similar economic characteristics है और segments similar in respect to nature of production services, production process, types और class of customer, method use, nature of regulatory environment और aggregation job कर रहे हूँ वो इंडेस के साब से consistent हो यह भी आप लिखना तो यह आप लिख किया होगी तो आपको number मिलेंगे दो-तिन question भी है एक question में discuss भी कर दूँँगा केंसन की कोई बात नहीं aggregation criteria का तो आप बताई यह operating segments का theory part तो आपकी दिमाग में गया मेरे ख्याल से है ना theory part आपके दिमाग में गया core principle भी आपके दिमाग में गया operating segment का आपका definition भी आपके दिमाग में गया है अब मैं आपसे बात करूँगा सबसे important ही और इंडेस वन जिरो डिट इस quantitative threshold मैं इसके बारे में बात करूँगा आपसे quantitative threshold के बारे में यह क्या अब मान लो को example मैंने सब कुछ कर लिया मैंने aggregation criteria और अगेरा सब कुछ उसकी बात भी पता हैं मेरे 50 operating segments आ रहे अब अलग अलग 50 पचास operating segments को अगर मैं अपने financial statements में डालूँगा बताओ वो financial statements कचरा नहीं हो जाएगा क्या कचरा नहीं होगा बताओ पांगल हो जाएंगे लोग पेपर भढ़ जाएंगे इतने सारे पचास या सो operating segments हो गए तो हम सब को रिपोर्ट नहीं करते हैं तो standard कहता है कि अगर मालो आपने aggregation criteria वगेरा सब लगाने के बावजुद्ध आपके पचास अलग अलग operating segments आ रहें तो आप चाहो तो पचास operating segments को रिपोर्ट करो बट क्या पता वो true and fair picture नहीं देगा वो ultimately कचरा कर देगा यूजर्स को समझ ही नहीं आएगा इतने सारे देखे वो पागल हो जाएंगे तो कचरा कर देंगे मालो आप किसे का audit करने को गए उन्हों उन्हें इतनी साही भर भर के पूरा रूम भर के आपको फाइल दे रही है आप पागल हो जाओगे आप कैसे audit करोगे तो इसलिए कचरा हो जाएगा इसलिए वो लगाते हैं हम operating segments भले पचास है पर सारी operating segments को हम report नहीं करेंगे हम क्या करेंगे कुछ कुछ यहां पर threshold लगाएंगे क्या threshold है आप पहले देखो कि कितने 50 operating segments है तो 50 की 50 operating segments में सबकी intersegment सेल भी होंगे क्या पता segment to segment भी सेल हो रहे है जिसे अगर ट्राइडिन की company को देखो वे तो ट्राइडिन की company क्या करते है यांड जो है न उनका वो यांड को वो क्या करते हैं वो बाहर भी बेचते है और जो बेट सिट टावल बनाने के लिए internally भी बेचते हैं जो बेट segments का वो अगर 10% या उससे ज़्यादा है combined revenue of all operating segments का इन्हें पूरे operating segments का combined revenue का 10% या उससे ज़्यादा है तो उसे report करना हमें और या फिर मालीजे assets की बात करो अगर मालीजे किसे segment का assets जो है वो 10% या उससे ज़्यादा of all operating segments का assets तो भी हम उससे reportable segment मानेंगे और एक absolute profit या loss हम क्या करेंगे जितने आपके अलग-अलग segments है सबका profit total कर जितने अलग-अलग segments है सबका loss को total कर क्योंकि कितने सारे segments profit में होंगे सारे segments loss में होंगे तो अलग-अलग से total profit देख लो सारे segments का मिला के कितना हो रहा है total loss देख लो सारे segments का मिलाकि कितना हो रहा है और absolute terms में दोनों का higher अपकड़ो minus plus भूल जाओ दोनों का higher लेंगे तो जो higher वाला होगा उसको based मानेंगे अब जो भी operating segments है ना उसका profit हो या loss हो अगर वो 10% से जादा है of total combined profit या combined loss का greater अगर उसका तो चले मैं आपको भी 108 में दीके चलता हूँ और यह बहुत simple लगेगा 108 अभी मैं important important question करा दूँगा एक बहुत important question है जो पिछली बार आया था 16 नंबर का और IC का कोई भरोसा नहीं है वो वापस ही दे देगा 10 नंबर का क्या तो अपकी बार नहीं आएगा कोई सोच रहेगा ऐसा कोई अगरे सोच रहे ऐसा तो मुझे बता दो कोई यहाँ पर बेखुफ जो यह सोच रहे पिछली बार आ गया था तो अपकी बार नहीं आएगा आप जो सोचोगे IC उसका उल्टा ही करें इसने को पता चल जाता आप क्या सोच रहे हो और उसका वो उल्टा करेगा वो आपकी बैंड बजाएगा क्योंकि उनका काम यह बैंड बजाना तो अपनी बैंड बजाना है तो वंजिरो छोड़ देना अदर्वैस मत छोड़ना तो आप देखी यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूं क्या हो रहे है यहाँ पर मुझे आपको करना है कि नहीं करना ही बताओ सारे segments को क्या मैं रिपोर्ट करना है तो यहाँ पर हम क्या देखेंगे हम एक mermaid करके पकड़ेंगे इंटर्सेघ्मंट और external sales दुनों को मिलाके total कर लो तोनों को 50 total sales of all combined operating segments सारे 6 के 6 operating segments का inter और external दोनों मिला के इतना का sales से इसका 10% कितना होता है बताओ इसका 10% होता 4575 अब हम individually देखेंगे किसका किसका 4575 से ज़्यादा है यह 10% से ज़्यादा हुआ क्योंकि BSA 4575 4575 0 का 10% तो यह ज़्यादा है यह reportable होगा यह भी ज़्यादा है reportable होगा यह कम है तो यह reportable नहीं होगा 3rd वाला 4 वाला भी ज़्यादा reportable होगा 5 वाला भी ज़्यादा है 4575 से reportable होगा यह वाला नहीं होगा 345 यानि 10% से ज़्यादा जो है वो reportable होगा यानि 3rd वाला और 6 वाला 10% से ज़ादा नहीं कम है तो यह reportable नहीं होगा हमारा तो हमने sales के basis में revenue के basis में determine किया segment L, M, O और क्या हो गया L, M, O हो गया और P हो गया यह हमारा sales के basis में reportable है अब हम देखेंगे profit and loss के terms में तो सबका मिला कि total profit कर लो उसी profit 3,000, 1500, 4,500 और यह दोनों plus में 6,000 आपका 6,000 का profit है और loss है 2,250 होगा तो 6,000 का profit है loss है 2,250 होगा दोनों में से greater कौन से है absolute terms देखो आपको भले यह 2,250 नेगेटिव दिखेगा बट absolute terms में यह बढ़ा है कि यह बढ़ा है माइनस भूल जोए बढ़ा कौन सा 6,000 है तो 6,000 बेस मानेंगे अब 6,000 का 10% कितना होता 600 600 से जो ज़्यादा होगा वो report है तो 600 से ज़्यादा देखो सभी दिख रहा है मुझे बस यह नहीं है तो यह 600 से ज़्यादा नहीं है exactly 600 आ रहा आपका तो यह आपका reportable नहीं होगा 600 भी आना चाहिए था यह भी reportable ही होना चाहिए यह reportable में आए गए 600 यह उससे ज़्यादा reportable होगा तो ज़्यादा देख लेता हूं मेरे कहल से reportable होना चाहिए इनका answer में देखता हूं पर क्या कि यह इन्होंने सारे लिया यह सारे हो गई यह भी हो गई तो सारी होंगे हमारे अब total assets में भी मैंने क्या क्या है यह रहा यह तो दिया हुव यह total assets तो करने की आवा सकता नहीं बट profit में यह मत लेना आपको profit total और loss total अलग अलग से करके उसका greater वाला लेना तो यह वाला कभी भी मतले ना फस जाओगे ने तो लेकिन total assets में आप ले सकते हो तो total assets आपका क्या है कितने का क्योंकि asset कभी negative नहीं हो सकता ना तो इसका 10% कितना होता है 10275 10275 से तो सारे यह बड़ा है बस यह नहीं है तो यह 5 reportable segments हो तो combine तीनों को धियान में रखे तो आप देखो सारे के स आ रहे हमारे क्या होगे reportable segments हो गए यह हमने समझ लिया तो अब मैंने जो आपको concept समझाया था उस concept से मैंने आपको quantity threshold एकदम अच्छी से समझा दिया अब आकि एक और बात मुझे आपको बताने एक और बात मेरे सुननों यहाँ पर जैसे कि मान लिजे आपने यह condition लगा के आपने segments को reportable segments माल लिया अब आप दिखोगी कि external total revenue कितनी है company की माले internal revenue company point of view से देखोगे तो internal revenue आएगा भी नहीं company का total revenue कितना है और हम देखेंगे कि company का total revenue का 75% मालो company का total revenue आ रहा है 10,000 का इसका 75% कितना होता है 75 विनिड ओर तो जो segments आपने reportable में डाले है जो segments आपने reportable में डाले उन सब के सिर्फ external revenue क्या 75 विनिट से जादा हो रहे अगर 75 विनिट से जादा हो रहे टेंसन खतम अगर आप बोलोगे नहीं सर हमारी total external revenue 10,000 है और जो जो segments को ये तीन condition को देखते हुए revenue पीने लोड assets को ध्यान में रहते हुए जो जो हमने reportable operating segments माना उनकी external revenue हमारी 75 विनिट नहीं हो रही है मालो 7200 हो रही है तो ऐसे situation में हम randomly और भी operating segments को उठाएंगे और भी operating segments को उठाएंगे तब तक उठाएंगे जब तक आपका external revenue 75 विनिट ग्रॉस ना कर जाए उससे related भी कोशन है ये भी मैं आपको बता देता हूं ताकि आपको question number 4 तो अब राम से कर लोगे को tension वाली बात ने 3 मैं कर वाउंगा question number 2 मैं कर वाउंगा मुझे देखना है यापर कौन सा वाला था जिसमें 75% वाला मुद्दा आ रहा था ये वाले question में मिल जाएगा ये वाले question में मैं आपको बता रहा हूं क्या क्या हो रहा है segment A और segment D reportable segments हो रहा था और segment A segment D reportable segments है और total revenue कितना आ रहा देखो आप अब internal ली सकते जब 75% वाला criteria देखोगे तो internal revenue को मैं देखना है total external revenue कितना आ रहा है 50 lakh आ रहा है ये देखो total external revenue 50 lakh है 50 lakh का 75% कितना होता है 37 lakh 50 था होचिन होना अब हमने माना इसको और इन दोनों को reportable segments माना on the basis of revenue P&L assets उसके basis में हमने इन दोनों को माना अब इन दोनों की revenue कितनी आ 50,000 क्रॉस कर रही है नहीं कर रही है कि external revenue 75% of total revenue है of total external revenue नहीं है आपका तो ऐसे situation में मुझे और add करना पड़ेगा मैं चाहूं तो B को भी add कर सकता हूं मैं चाहूं तो C को भी कर सकता हूं मेरी मर्जियां पर लेकिन इन्होंने जबकि बोला कि segment C नया business unit है और management expect कर रहा है कि इसमें आगे जाके significant contribution करेगा तुम advise करेंगे कि segment C को include कर लेजे क्योंकि आगे जाके segment C का भविश्य है और आपको B और C दूनों में से एक select करना है कर सकतो कोई भी बट आप emphasis करो कि segment C को आप select कर तो इस तरीके से आपको बताईए आप समझ में आया आपको threshold वाला criteria पहले आ आप assets revenue revenue में क्या लोगे दोनों लेना revenue में गलती कहा हो सकती है देखो revenue में हमें external revenue नहीं लेना इंटर segment और external तूनों मिला के revenue है ना वो देखेंगे और total में सारे operating segment सिर्फ और सिर्फ जो operating segment से उनके external और internal revenue का total 10% से जो ज़्यादा है वो रिपोर्ट है income और profit and loss में income अलग से loss अलग से दोनों का greater वाला absolute terms में देखोगे 10% उससे ज़्यादा है लेलोगे asset में को tension नहीं तो revenue में गलती मत करना जब 75% वाला criteria देखोगे तो inter segment को ignore करना 75% वाले criteria में सिर्फ external revenue और सबका external revenue से comparison करके देखना और further हमें operating segments को report करना है क्या तो बतो एक बार समझ में आया की नहीं आया अगर समझ में आ गया तो अच्छी बाते मेरे ख्याल से अब मुझे आपको question number 2 कराना चाहिए और तो मेरे ख्याल से मुझे कुछ question कराने लग दिखने रहा एक और question है यह question आप बोलोगे तो करवा देता हूँ एक और question जो मुझे important लगते है illustration 8 आप खुद कर लेना self यह भी इस प्रकार का practical question आप खुद से कर लेना यह illustration 7 आप बोलोगे तो मैं आपको करवा दूँगा चलो मैं illustration 7 करवाता हूँ सबसे पहली बात illustration 7 में क्या पूछा है यह पूछे रहे whether it is appropriate to aggregate segments 1 and segment 2 with reference to index 108 तो पहले तुम लिखेंगे aggregation criteria की कहानी लिखेंगे two or more operating segments का हम aggregate कर सकते हैं जब similar economy characteristics हो similar in nature in relation to similar in relation to nature of production services nature of production process method हमने देखा था same होना चाहिए regulatory environment है similar होना चाहिए यह सारी चीजे types of customer similar होने चाहिए तब aggregation होगा अधरवाइस aggregation नहीं होगा पहले तो वह कहानी लिखना आप यहाँ पर है ना जो आपका meaning है वह लिखना उसके बाद आप अपना conclusion देना तो यहाँ पर देखो T limited का तीन segment है local route, intercity route, contract hiring segment 1, segment 2 को यह बुलना चाहते है कि aggregate करें की ना करें segment 1, segment 2 तो अब देखे segment 1 में क्या बूला the local transport authority awards the contract to apply the buses at different routes for passengers these contracts are awarded following a competitive tender process the ticket price paid by passenger are controlled by local transport authority T limited would charge the local transport authority होने per kilometer basis यहने segment 1 में price वगेरा सब authority decide करते हैं और वो ही सारा पैसा लेते हैं यह जो entity है यह क्या करती है जो authority उनको per kilometer basis में charge करती हैं अगर मैं segment 2 की बात करूँ तो segment 2 में T limited जो buses operate करती हैं वो एक city से दूसरे city में operate करती है price यहाँ पर set किया जाता है T limited के दूआर और deluxe luxury category की buses वो provide करते हैं आप खुद बताओ segment 1, segment 2 कहां similar है segment 1 में हम passenger से पैसा हम नहीं collect करते हैं हम उन था behalf of authority भले collect करते हैं जिसाब city buses देखते हो वो government के बहाफ में पैसा collect करते हैं और government उनको क्या करती है उनको per kilometer basis पैसा देती है तो यह segment 1 का characteristics जो है अलग है economic characteristics segment 2 का economic characteristics अलग है यहाँ पर यह सीधा पैसा charge करते हैं और यह अपने मन मुताबिक price set कर सकते हैं आपर कम या जादा तो यह दोनों अलग है segment 1 में अपने मन मुताबिकी price set नहीं कर सकते हैं तो यहाँ पर हम बोलेंगे कि जबकि दोनों का business करने का तरीका totally अलग है दोनों में revenue भी अलग है यहाँ पर हमारा revenue में second वाले में risk है क्या पता customer हमारी bus में बैठ नहीं नहीं चाहेगा बोलेगा तेरा पैसा जादा ले रहा तो लेकिन segment 1 में अगर आप देखोगे तो government controlled busses है तो यहाँ पर हर कोई बैठेंगे आपके तो दोनों का risk and reward भी अलग है और दोनों का economic characteristics भी similar नहीं है nature of delivering services भी अलग है same नहीं है types of customer भी अलग होंगे यहाँ पर तो कोई भी चड़ जाएंगे यहाँ पर जो अच्छे अच्छे तो पैसे वाले लोग है वो बोलेंगे हम deluxe bus में चड़ेंगे तो अलग अलग चीज़े हैं यहाँ पर सब में दोनों में अलग है यहाँ पर देख कि किस प्रकार यह question करेंगे और यह question आप LDR में रखो इंडेस 108 में पता चला है यह question पूछ लिया है अनों ने तो यह question आप LDR में रखोगे बागी कोई question ढंका नहीं है अब यह question और यह question number one just go through कर लेना अभी LDR में नीची है आप एकदम simple है एकदम अराम से कर लोगे आप यह वाला question तो मैंने बता दिया क्या-क्या question करना और एक साथ में यह illustration 10 भी आप important मार कर दो कि आपको करना है यह आप इना इपर रट्टा मार लेना solution देखें एक सिंपल question है वैसे मेरे साथ no down करते जाओं अब मैं आपको समझाओंगा क्या कि हम कैसे बनाएंगे segment reporting करेंगे वो कैसे करेंगे उसके लिए सबसे बढ़िया चीज क्या पता है मैं आपको सीधा एक पर ज्यादा time तो लेगेगा हमने कितना समय लिए हमने तो ज्यादा समय भी नहीं लिए है न प्लस लास्ट में अधर इंकम भी बता दिया इंट्रेस इंकम और अधर इंकम इन्होंने लास्ट में बता दिया तो पहले segment revenue का डेटी इस दिया है इन्होंने operating profit या नहीं PBIT है इसमें interest minus होगा दिखो finance cost minus होगा तब PBT आएगा फिर अपका tax minus होगा तब जाके पैट आएगा जबकि पैट का information इनके पास separately नहीं है क्यों क्यों क्योंकि finance cost इनका separately अलोकेबल नहीं हो रहे खर्चा बताया नहीं segment revenue सीधा operating results बता दिया फिर उसमें से finance cost tax minus करके पैट बताया तो profit का आपको समझ में आगया क्या करना है फिर इन्होंने balanced information दिया कहाँ पर segment assets बता रहे है segment liability बता और last में other disclosure दे रहे है तो हम भी क्या करेंगे इस question में ऐसे ही करेंगे देखो अब मैं solution यहां पर पूरा बना रखा हुए एक बार मैं आपको question read नहीं करा तो एक बार मैं आपको समझातों कि presentation कैसे हुआ और यह presentation का shortcut भी मैंने आपको बना के रखा हुआ ताकि आप exam में इसको देख के याद कर लो अराम से याद हो जाएगा आपका tension ना लो बिल्कुल तो देख और last में फिर क्या आजाएगा total revenue आजाएगा है ना दोनों का अलग-अलग segment का total revenue आजाएगा external प्लस internal लेकिन इधर जो total होगा उसमें internal नहीं आने वागा है ना पर segment wise external internal दोनों मिला कि हम total बता तो total revenue अब इंडस 115 में हमने पढ़ा था कि GST हमें से adjust कर देते हैं GST को sales नहीं म करके net revenue दिखाओ और फिर other income भी तो दिखाते हैं तो other income हमने दिखा दिया total income हमारा आगया यानि आप revenue में दो चीज़े दिहान रखो एक तो revenue का figure आएगा net of GST और दूसरा other income आएगा बस बात खतम ये दो चीज़ कर दिया बात खतम total income का कहानी खतम तो मैंने यहाँ पर भी sort बनाया external प्रस internal से जो total revenue आएगा GST minus करने के बाद एक तो revenue net वाला एक other income ये तो चीज़ दिखा के total बता दो बस बात खतम तो आपको exam के लिए दो धियान में रखना है क्या रहेगा point number one में हमारे क्या रहेगा revenue operating income other income other income बोदो पूरा other income दिखा दिखा दिया फिर operating results का data आपक profit आएगा जिसको हम segment results बोल रहे है ये operating profit है तो question में ये दिया हुआ रहेगा segment results हमारा क्या ये दिया हुआ अब segment results तो यह आगया अब कुछ-कुछ ऐसे भी profit होंगे ये तो segment wise profit बता दिया कुछ ऐसे profit होंगे जो segment wise allocate नहीं हो सकते तो जो un allocated profit है उसको हम total में दिखा देंगे त कुछ profit segment wise allocate नहीं हो पर है तो total में दिखा देंगे यहां दिखाना possible नहीं तो PBAT आगी हमारा उसमें interest minus करेंगे PBT आएगा tax minus करेंगे पैट आजाएगा बस बात खता तो ये दो तो आपको धियान में रहे गई तो आप दिखे operating result में segment result और साथ में कोई un allocated income है तो वो दिखा हो चुका अब मेरे साथ repeat करो एक बार ताकि अभी एक्टम exam के लिए clear हो जाए क्या बोला मैंने revenue net plus other income आपका point number one में जाएगा revenue आपको total total income आपको पता चल जाएगा point number two में segment results बताना है plus un allocated income कुछ है तो वो भी बता देंगे तो ये बनेगा EBIT इसमें interest minus करो tax minus करो पैट आज of P&L का information दिया था point number three point number four में हम balance it का information देंगे कैसे पहले segment asset बता देंगे कितना है तो segment asset हमने बता दिया अब बाकी other asset भी तो होगे जो allocable नहीं है तो देखो un allocable investment un allocable other asset ये asset तो है ही पर ये un allocable है तो हम यहाँ पर नहीं दिखा कि हम total में दिखा देंगे total assets हमने बता दिये तो जितना total asset होगा उतना ही तो equity plus liability होगा तो नीचे देखो segment liability segment wise बता दिया बट कुछ liability un allocable है इनमें allocate नहीं कर सकते है वो ऐसे whole company की liability तो वो total में बता दिया reserve and surplus equity share capital तो हमेसा ऐसे whole ही रहता है ये कभी भी segment wise नहीं रहता है कभी भी देखा share capital कैसे segment wise होगा तो entity का होता है entity के shareholder को होता है reserve and surplus भी entity के shareholder कर रहता है तो ये कभी भी segment wise नहीं मिलेगा तो आप देखिए liability and equity भी 1 लागए assets भी 1 लागए तो ये तीसरा number में जो हमने दिखाया other info में balanced information दिखा दिखा दिए last में आप इसे 3-4 भी कर सकते हो segment asset को 3 माल लिया segment liability को 4 माल लिया और 5 में others में हम क्य दिखाते दो चीज मसीनरी से related मसीनरी वगेरा में कितना capital expenditure आपने किया है और depreciation कितना चार्ज हुआ है क्योंकि यूजवली क्या होता है जो depreciation का पैसा होता है उसी से machinery खरीदा जाता है उसी से capital expenditure तो एक ratio पता चल जाते है तो आप क्या करोगे capital expenditure और depreciation आप बताओ तो मैंने solution पहले पढ़ाया आपको इसी वज़े से ताकि अब मैं आपको जब question समझाओंगा तो आप click कर पाओगे आपके दिमाग में जाएगा अब आपको समझ में आएगा देखो यहाँ पर इन्होंने external revenue दिया हुआ है 2,70,000 का internal revenue दिया हुआ है तो यह total revenue है इसमें GST minus करोगे तो net revenue आजाएगा फिर operating income प्लस करोगे तो क्या आजाएगा आपका total income आजाएगा तो यह तो हमने कर रही था तू लाग 5,000,000,000 में quoting का सी बता दे तो इसमें कुछ और भी तो profit होंगे un allocated वो नीची दिया हुआ देखो un allocated income आपका जो है 3,000,000 लाएगे तो टोटल में डाल दिंगे है तो हमने किया कि 10,000, 4,000 तो दिखाया यह दिखे 10,000, 4,000 दिखाया और un allocated income अलग से total में दिखा दिया 14,000, 17,000 हो गया तो इंट्रेस का खर्चा टेक्स का खर्चा दिया हुआ हुआ है मैनस कर दिया यह दिखो question में दिया हुआ interest का और tax का खर्चा, interest का खर्चा यह दिखे interest का खर्चा दिया हुआ minus कर दिया, tax का खर्चा भी इनों ने दिया हुआ वह भी हमने minus कर दिया, यह दिखे 10,000 क्योंकि लैक्स में है तो आपका 1,00,00,00 आपका ये खतम फिर liability की बात करेंगे segment liability ये दिखा देंगे 40,000 का और अलग से आपका share capital अलग से आपका unillocated liability दिखा दिया हमने reserve share capital हमने दिखा दिया तो question में सारा information दिया हूँ ये आप दिखोगे न आपको अराम से हो जाएगा बहुत simple एक बार प्रैक्टिस करने आपको एकदम simple है बतारो एक बार प्रैक्टिस कर लिजेगा unillocated liability reserve share capital डाला यहाँ तक आपका काम खतम फिर others में भी जो मैंने capital expenditure और depreciation की बात की तो यह भी दिया हुआ देखे capital expenditure भी दोनों का दिया हुआ है depreciation का भी दिया हुआ है बता दिया हम कहानिया तक अब यह नीचे geographical information भी दे रहे हैं कि इंडिया में कितना revenue हुआ और आपका outside इंडिया में कितना revenue है geographical information भी दिया है तो हम क्या करेंगे हम भी जोग्राफिकल information नीचे देंगे कैसे देंगे बता दरूंगा point number a में तो हम बोलेंगे primary segment reporting कर देंगे segment wise और नीचे geographical wise रिपोट कर देंगे secondary segment reporting में तो देखे within इंडिया outside इंडिया हमने बता दिया हमें जो asset था asset और आपका capital expenditure ये तीन चीज़ आपको बताने ये धियान में रखना है इंडिया और outside इंडिया में कितना हुआ ये question में आपको दिया हुआ रहेगा तो अभी के revenue बता दिया आपको outside इंडिया इतना है तो बचा हुआ inside इंडिया है total revenue जो हमने बोला गया revenue कितना है ये बरू जाओ हम यहाँ पर बोला कि revenue from outside इंडिया इतना है 620 ये देखो 620 62,000 तो बचा हुआ inside इंडिया होगा फिर asset के मामले में भी asset इन्होंने बता दिया outside इंडिया इतना है तो बचा हुआ क्या होगा outside इंडिया जो है तो बचा हुआ जो inside इंडिया होगा यह हमार गया और capital expenditure के लिए कुछ बोला नहीं capital expenditure पूरा का पूरा मालो inside इंडिया बस बात खता हूँ बस बात खता हुआ हुआ तो आप क्या मैंने मैं मानता हुँ मैंने आपको solve नहीं करा भा पर फटा फट मैंने review तो करा दिया और इससे मेरे क्याल से आप लोग का पूरा का पूरा clarity आ चुका एक बार मुझे पता दीजे पूरा का पूरा clarity आया की नहीं आया और हमने I think 45 minutes लेके पूरा portion भी सारा हमने discuss कर लिया हाँ यह अलग से disclosure करने है एक primary segment reporting का disclosure करोगे और एक secondary segment reporting का अलग से disclosure करोगे यह मैं आपको बता दू ट्राइट इंड कंपनी ने भी किये है अगर इनका भी दिखाऊ ना मैं आपको report कहां गया कहां गया कहां गया secondary segment reporting जोग्राफिकली भी इन्डिया USA rest of the world इन्होंने यहां पर इन्होंने भी किया तो पहले आप segment वाइस reporting कर दोगे फिर जोग्राफिकली reporting कर दोगे तो बताओ यह सब question करने के बाद अब क्या आप इंडेस 108 में थोड़ा सा confidence आया है इन्डेस 108 में याद करने लगे क्या चीज़े crux notes में मैंने बताया था एक core principle logical ही समझाया है याद हो जाएगा राम से operating segments भी अच्छी से समझाया दिया याद हो जाएगा और यह aggregation criteria भी याद हो जाएगा और यह तो आपके अपने आप फुन में अभी चला गया होगा तो इ मुझे बता दीजे अगर आप इंडेस 108 को विदाई दे सकते हो अभी तो मैं next इंडेस पे जाता हूं that is what इंडेस 24 ले या फिर इंडेस 20 ले सकते हैं इंडेस 20 पहले ले ले लेते हैं कि कि के बाद इंडेस 24 ले लेंगे करक्स नोट्स आपके बहुत काम आएगा बच्चा हुआ इंडेस का भी कोसिस करूंगा जल से जल क्रप्स नोट्स बना दूं मैं आपको कि अगर सिवी जी इंटरनल रेवेन्यू दिया वारे तो फ्लस में आ जाएगा मैंने आई से ने तो इंटरनल रेवेन्यू लिए मेरा फॉर्मेट में तो मैंने रखा है इस ले इंटरनल रेवेन्यू वह मज़ा आ गया चलो बहुत बढ़िया सबको मज़ा आ रहा है मेरे ख्याल से कमा लिए थेंक्यू सो मच हिमान सूजी तो इंडेस 108 पता नहीं क्यो लो टफ क्यो लगते हैं तफ है क्या बता हूं इपॉर्टन चीज़ें वह मैंने क्रक्स में डाल दिया में नोट में बाकी प्रफरी नहीं करना आपको कितना सिंपल है सब सबस्कोरिंग टॉपिक है सब कितना सिंपल में हो जाएगा और यह छोटे-छोटे इंडेस तो क्रक्स नोट से बिंदास हो जाएगा मैं जरूर को इंडेस का में आपको रिवीजनरी वीडियो दो क्रक्स नोट से सारा का सारा कि आपके बहुत काम आएगा बाद में कॉन्फिडेंस आ जाएगा आपको डर्क हदम हो जाएगा आपका यह format है सेग्मेट रिपोर्टिंग का मैंने इवन कंपनी का रिपोर्ट भी दिखा दिया ट्राइटिन का कि बाउजुद्धी अब इससे बात करते हो तो कैसे चलेगा बोलो है ना चली तो हम आगे बढ़ते हैं नेक्स हम आ जाते इंडेस 20 यह भी बहुत सिंपल स्टेंडर इंडेस 20 इंडेस 20 भी कर लिए अभी तग हमने 6 इंडेस खतम कर लिए अब नेक्स इंडेस 20 भी मैं फटा फटा आपको समझा तो इंडेस 20 क्या चीज है इंडेस 20 बात करते हैं गौवर्मेंट ग्रांड की क्रक से पढ़ाओं नहीं मीन नूट से पढ़ाता हूं ज्यादा से नहीं बढ़ाओं गगाुए तरश में क्रक से रिवाइस करा दूमा पर अभी मीन नूट से जाता हूं इंडेस 20 के कै intensely आज जरत पढ़ेगी फिर लाष में क्रक से घो ध्रू कर लेंगे तो इंडेस 20 गौवर्मेंट ग्रांट इंडेस्ट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्वेंट्व सकते हैं आपको दोनों का का समझा रहों को और में क्या होता है माल लीचे भूष्बशने मुझे सब्सक्राइब किया मुझे पैसे दिये या मुझे गउर्मेंट ने को भी non-monetary benefit दे लीप की दिया मुझे डिया मुझे ल passionate करें और मुझे वाइफ परसेंट में जितना मुझे लेकिन एगर में बचैनल की बात करूँ क armies कोई बिल्लू मिलता अगर में अ मनें गॉस्सेश फायदा यहां कोई पैसा नहीं दे रही है, कोई भी एसेट वगएरा नहीं दे रही है, कोई resources transfer नहीं करी, वो क्या करी यहां पर, यहां पर उसने कह दिया, कि मैं goods बीच रहा हूँ, मेरा goods market में इतना बिक नहीं रहा है, तो government ने कहा कि वो सारे मेरे से goods खरीद लेगे, market price में, तो government एक परकार से एहसान तो कर रही, assistance तो दे रही है कि मेरा माल वो खरीद ले रही है, लेकिन मुझे कोई resources थोड़े ना दिया, मेरा माल खरीद रही जो market में, जिस rate में, विक्ता है उस rate में, government मेरे से माल खरीद ले रही है, और या फिर माल लेजे, government ने मुझे loan दिया है, लेकिन market rate में, तो पते कोई benefit थोड़े ना दिया, market rate 10% चल रहा है, मुझे banks वगेरा loan दे नहीं रहे, तो government ने बोला, कोई ने हम आपको loan दे, लेकिन government ने कोई अहसान, अहसान तो किया है, बट financial value के इसाब से अहसान ने किया, जो market में rate of loan है, rate of interest है, उसी rate of interest में government मुझे क्या कर यह loan दे दिया, या government ने मुझे कोई free technical assistance दे दिया, या फिर माल लेजे, जैसे tender वगेरा मारते तो bidding होता है न, तो bidding में मुझे priority दे दिया, government ने, कि हम आपको पहला मुका देंगे, आपको first priority देंगे, bidding वगेरा तरने का, तो किसी भी प्रकार का आपको technical assistance या किसी भी प्रकार का आपको benefit दिया जा रहा है, बट उसमें आपका financial value return नहीं हो रहा है, resources transfer नहीं हो रहा है, तो उसकी financial value होगे ने, तो हम accounting treatment कैसे करेंगे, और इसी वज़े से यहाँ पर हम सिर्फ disclosure करते हैं, I think आपको यह एकदम अच्छे से समझ में आ गया, और government grant जो है, यहाँ पर asset पैसा कुछ मिलता है, यहाँ पर financial value है, यहाँ पर financial value नहीं है, चलिए, यह एकदम अच्छे से clear हुआ, अब government grant हम recognize करते हैं, government assistance तो बस disclosure होते है, government grant हम recognize कब करते हैं, जब entity reasonably assure हो, कि जो भी grant जब आता है, तो grant के सासत कुछ-कुछ responsibility भी आती है, कुछ-कुछ conditions भी आती है, तो अगर मुझे government ने approve कर दिया, कि वो मुझे grant देगा, यह उसने मुझे पैसी दे दिये, मैं उसको government grant मानते हुए, तभी recognize करूँगा, provided मेरे पास reasonable assurance है, कि जो भी उससे related condition है, government की, वो मैं comply करूँगा, और मुझे grants भी मिलेगा, reasonable assurance, मतलब कहने का मतलब यह है, कि अगर मालीज़ सरकार ने मुझे grant दे दिया, और कल को मैं condition fulfill ना कर पाऊं, तो सरकार तो मेरे से grant वापस से refund ले लेगी न, तो मैं दिखाऊं ही क्यों फिर, मैं तब ही दिखाऊंगा, government grant को recognize करूँगा, जब मैं reasonable assurance है मेरे पास, कि मैं conditions को comply करूँगा, otherwise मैं government grant को recognize नहीं करूँगा, non applicability मैं नहीं पढ़ाऊंगा, बस इतना समझे लो, government अगर ownership में participation कर रहा है, तो government फिर आपका shareholder हो गया, एक owner, co-owner हो गया, और उसे फिर government grant नहीं माना जाए, और एक बात बताते हूं, government grant में, जैसे पहले का AS का जमाना में, capital approach को भी प्राथमिक्ता दी जाती थी, promoters, contribution वगेरा कुछ-कुछ था, आज की rate में, इंडेस्ट 20 में सिर्फ income approach से accounting होते है, यहीं आप government grant का accounting income approach से करोगे, income approach ही कहता है कि government grant, या तो आज या future में, panel में जाएगा, या तो आज पीनल में दिखाओ, अगर कोई condition नहीं है, तो जो भी government grant मिलेगा, वो immediately पीनल में हम दिखा सकते, कोई condition ही नहीं है, लेकिन अगर मान लिजे उससे related condition है, और वो condition fulfill करने में 5 years लगेंगे, तो आज हम government grant को deferred income दिखाएंगे, उससे liability मानेंगे आज उसे हम, है ना, मान लिजे मुझे 50,000 रुपीस मिला, मैं 50,000 बैंक में दिखाओंगा, 50,000 का liability दिखाओंगा, फिर 5 सालों में, जैसे जैसे मैं condition fulfill करूँगा, वैसे वैसे 5 सालों में, over the period, मैं liability से penal में transfer करूँगा, deferred income को debit करके penal में credit करूँगा, over the period of 5 years में transfer करूँगा, तो यहाँ पर basically, अब मुझे आपको पढ़ाना है, क्या चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे आप देखना कितने बार सरकार लोग बड़ी बड़ी कंपनी को का लोन माफ कर देती है, जैसे आडानी वगेरा काम देखते लोन्स वगेरा माफ कर दिया जाती है, ऐसा कुछ-कुछ होता है, बड़ी-बड़ी पहले से होते हाँ, तो बड़ी-बड़ी कंपनी का लोन माफ हो जाता है, तो जब उन कंपनी का लोन माफ हो जाएगा, तो वो क्या करेंगे, अपनी लोन को वो कम कर देंगे, तो वो लोन जितना से कम करेंगे, उतना का वो गौर्वर्मेंट ग्रांट दिखाएंगे, तो loan account जो credit था वो loan account debit हो जाएगा तो government grant हो जाएगा और government grant को आप penal में दिखा सकतो अगर कोई condition नहीं है अगर को future condition है तो अभी आप liability दिखाओगे और future में जैसे condition satisfy होगी वैसे वैसे आप penal में transfer करोगे तो यहाँ पर basically क्या होता है forgiveable loan में loan account debit to deferred income और to government grant हम यह entry पास करते है अब जैसे मैं आपको बता था कितने बार सरकार हमें loan दे रही है सस्ते rate पे जैसे माल लिजए loan दिया है सरकार ने हमें 5% interest पे 15 lakh रुपीज का loan दिया उन्होंने में जबकि market rate 12% है तो हमें 3 years तक के लिए loan मिला है हमें 3 years तक 15 lakh का 5% कितना interest देना है 3 years तक और last में हम principal amount यह चुका देंगे तो यह जो हमारा future cash outflow होगा इसका present value market rate 12% से खीचा तो हमें पता चला इतना हार है तो हमारा real में loan amount तो इतना ही है हम पेनल में credit करेंगे अभी यह liability में रहेगा अभी माल लीजिए non current liability में रहेगा हाला कि non current में पूरा नहीं रहता है क्योंकि एक इसका एक हिस्ता तो हम क्या करेंगे पस्चेर में transfer करेंगे तो वह current liability होगा जो within 12 months transfer हो जाएगा वह current liability होगा बागी का बच्चा होगा नहीं करेंगे तो यह दो हिस्ता में बढ़ जाते है वाण थाड़ आप बोल दीचे current liability कहलाता है तू थाड़ आप बोल दीचे non current liability कहलाता है यह हमने समय दिया और मैंने कहा था ना government grant का accounting में सिर्फ income approach लगेगा capital approach नहीं लगेगा आपका तो अब मुझे mean चीज आपको समझाना है वो mean चीज मैं आपको समझा रहा हूँ कि अगर मुझे मालने चे non monetary government grant मिला या मुझे grant मिला related to assets या मुझे grant मिला related to income यह exam के लिए तीन चीज important है इसका मैं पूरा accounting आपको समझा दूँगा आपका काम खतम है फिर आपको टेंसल लेने की कोई जरुत नहीं है तो अब देखें non monetary government grant के हम पहले बात कर दो देखें सरकार ने मुझे पैसे नहीं द तो मैं क्या करूंगा land जो मुझे मिला है property plan requirement उसको 10 rupees में दिखा दूगा nominal जीरो में दिखाओ एक रूपया भी नहीं लगा है अब जीरो में दिखाओंगा तो फिर land दिखाने का कोई मकसद sense ही नहीं बनता आपके financial value कुछ तो होनी चाहिए तो हमने nominal एक रूपय भी चलो अ 100 rupees दिखा दो और वो 10 rupees 100 rupees अब retain ending में डाल दो तो एकदम simple से हो पई दिको non monetary government grant में एकदम simple से हो पई यह है कि हम क्या करेंगे जो हमें asset मिला है उस asset को nominal value 10 rupees 100 rupees में दिखा देंगे बात खतम और government grant कुछ दिखाने के आवस सकते ही नहीं future का जंजेटी नहीं आपर तो यहापर जो नहीं अब asset में depreciation होगा और नहीं को government grant का treatment होगा जंजटी नहीं आपर लेकिन एक और method क्या कहता है first method क्या कहता है आप एक काम करो दूरे में से कोई method भी चले एंटिटी का choice है first method यह कहता है कि आप एक काम करो जो आपको asset मिला है government से आप उसे fair value मिले मान लीजे हमें asset मि मिला है वो 50 lakh rupees तो हम PP दिखाएंगे कितने का 50 lakh rupees का दिखाएंगे फैर विलो वो 50 lakh rupees का हम PP 50 lakh rupees का दिखा देंगे पैसे तो लगे नहीं है फोकेट में मिला है तो बाकी 50 lakh rupees का government grant दिखा देंगे अब बोलोगे सर ऐसा भी तो हो सकता है कि asset की fair value 50 lakh rupees का हमें सिर्फ 10 lakh rupees देना है वो bank से कम हो जाएगा बाकी का 40 lakh rupees हम government grant दिखा देंगे तो यहां पर basically आप यह समझ लो PP आपने 50 lakh rupees का दिखाया और government grant भी आप क्या करोगे 50 lakh rupees का दिखाओगे अब इस land पे आप कुछ तो काम करोगे building वगेरा कुछ भी बनाओगे तो वो जैसे जैसे depreciate होगा वैसे वैसे आप क्या करोगे government grant को पेनल में credit तो यहां पर non monetary government grant ध्यान में आया एक method कहता nominal value में दिखा दो दूसरा method कहता आप fair value में asset को दिखा दो और उतना ही fair value में government grant रिकर्णाइस कर दो under the head non current liability और current liability आप 50 lakh rupees का गौर्मेंट का बात खतम यह simple सी बात थी अब मैं आपको बताऊंगा presentation of grant related to assets प्रेजंटिशन ग्रेलेटे टू एंकम जैसे मानली जा है सरकार ने मुझे जो grant दिया वह इसलीए दिया है ताकि मैं construct करूं asset को या फिर purchase करूं या फिर acquire करू asset को यैनफे इसेट को खरीदने से related अगर मुझे grant दिया गया तब मैं मालूँगा वो grant related to asset अगर सरकार ने asset खरीदने से related मुझे grant नहीं दिये कुछ और purpose के लिए तो वो grant related to income में आते है grant related to assets का accounting कैसे हो गए है कैसे मालूँ इसके लिए example किसा समझा तो मैंने 100 lakh रुपीज में solar panel खरीदा का question भी है मेरा net cost लगा 60 lakh रुपीज तो मैं क्या गरूँगा सीधा P.P.E. को 60 lakh रुपीज में दिखा दूँगा बात कतम government grant दिखाने की आवज सकता नहीं मैंने net basis में P.P.E. को दिखा दिया तूसरा मेरे पास उपाई किया है मैं P.P.E. पूरा 100 lakh gross में दिखाऊ कितना मेरा उसका cost लगा हुई समय लो fair value मत बोलें आपर ये आपको non monetary grant थोड़ ना मिला हमने खरीद है 100 lakh में तो 100 lakh cost में हम P.P.E. को दिखाएंगे और 40 lakh रुपीज हमें जो grant मिला है वो 40 lakh रुपीज हम non current liability और current liability का जो split होगा हम government grant 40 lakh रुपीज का दिखा देंगे अब ये 40 lakh रुपीज पता है क्या होगा हर साल मालो इसकी useful life फाईवर से तो हर सल हम क्या करेंगे 100 lakh का जो हमने P.P.E. दिखाया है वो हर सल कितना depreciation होगा 20 lakh होगा तो first year end में statement of penal में depreciation हमारा है 20 lakh का penal में चार्ज होगा तो जिस रेशो में हम depreciation कर रहे है जिस useful life में depreciation कर रहे है उतना useful life मानते वे हम ये जो liability हमने रख रख हुआ है हम इसको penal में transfer करें penal में credit करें तो यहाँ पर हम क्या करेंगे 100 lakh divided by 5 20 lakh depreciation चार्ज करेंगे और 40 lakh divided by 5 8 lakh हम other income में डालेंगे penal में डालेंगे इन liability से निकालके penal में डालेंगे तो आपको जब पता ही चला है कि एक साल बाद आपका 8 lakh रुपीस penal में जाने वाला है तो इससे मैं पता चला 0 tier में 32 lakh जो है वो non-current liability होगी और 8 lakh रुपीस current liability होगी तो क्योंकि एक साल की बाद 8 lakh P&L में transfer होगा फिर अगले साल 24 lakh आपकी non-current liability होगी 8 lakh आपकी current liability होगी तो कि जो आपके discharge हो जाएंगे settle हो जाएंगे within 12 months वो current liability में आते है तो I think ये आपको समझ में आगे है अब मेरी बात सुने मालो second year के beginning में हमारी ये PPE की carrying amount कितनी है 100 lakh का PPE 20 lakh हमने depreciate कर दिया तो ये अब 80 lakh का बचेगा government grant 40 lakh का है इसमें से 8 lakh हमने penal में डाल दिया है ये 32 lakh का बचेगा मतलब ये 80 lakh का बचेगा ये 32 lakh का बचेगा अब क्या हुआ second year की beginning में first year end के बाद अपने माली ये condition को violate कर दिया और अब सरकार बोल रहे है लाओ मेरे पैसे वापस लोटा मेरे पैसे वापस लोटा 40 lakh रुपी जो उन्होंने grant किया पूरा का पूरा मांग रहे तो हम क्या करें 40 lakh तो हमारा bank से जाएगा नहीं पैसी दिये तो payable दिखाएंगे मैं actual basis है क्योंकि मांग लिए अब refundable है तो इसका मुझे liability create करना पड़ेगा 40 lakh रुपीज का तो मैं 40 lakh को क्या करो हमें पैसे तो चलो ठीके मैंने liability खड़ा कर दिया मैं क्या करूँगा मैं बोलूँगा deferred income में government grant liability के अंदर 40 lakh पड़ा हुआ है अब ये भी मैं उसको reverse करो बचा हुआ पीनल को charge करो ये यहाँ पर करना आपको तो मैंने आपको refundable की भी कहानी सुना दी यहाँ पर एकदम अच्छे से मेरे ख्याल से पूरा एकदम अच्छे से आपको ये clear हो चुक है अब अगर मैं बात करूँ आप मालो net basis में दिखाओगे तो यहाँ पर तो government grant कुछ दिखाया ने PPA 60 lakh रुपीज का दिखाया अब उचे बताओ हर साल depreciation कितना होगा useful है 5 years है 60 lakh divided by 5 है नहीं हर साल आपका 12 lakh रुपीज depreciation हो पर सोचो अगर ये 100 lakh का पूरा दिखाते post में नेट पर नहीं दिखाते तो 20 lakh का depreciation होता बट अभी 8 lakh का ही depreciation होगा आप देख सकतो 12 lakh ऐसे तो 20 lakh का depreciation होता बट 60 lakh divided by 5 12 lakh का depreciation होगा अब second year के beginning में मालो entire grant repayable हमें क्या करना ले हम इस बार ही है ना क्या करेंगे हमें entire grant देना पड़े हम बोलेंगे deferred income में कितना पड़ा हुआ कुछ नहीं बढ़ा हुआ deferred income में तो कुछ पड़ा हुआ नहीं 40 lakh तो यहां पर हमारा payable खड़ा हो गई हम क्या करें हम क्या करेंगे जो पहले हमने PP कम दिखाया था बढ़ाएंगे पहले कितना कम दिखाया था 40 lakh हमने PP कम दिखाया था तो बोलोगे 40 lakh पूरा का पूरा PP बढ़ा तो नहीं नहीं बढ़ा सकते पता है क्यों क्यों कि आपका अगर 40 lakh बढ़ा हुआ रहता तो उस पर एक साल का depreciation भी होता क्योंकि अगर यह 100 lakh होता तो depreciation 20 lakh होता लेकिन 60 lakh होने के वज़े से depreciation 12 lakh हुए तो मोलेंगे 8 lakh का extra depreciation भी आएगा हम यहाँ पर 40 lakh से PP को नहीं बढ़ाएंगे हम यहाँ पर 40 lakh का 80% PP बढ़ाएंगे क्योंकि आज की डेट में 1st year end के बाद हमारी पास 80% value है तो 40 lakh का 80% PP बढ़ा दिया बाकी 8 lakh रुपी इस PNL में charge कर दिया additional depreciation का नाम का तो दिखो पहले से 12 lakh depreciation चार्ज था ही और 8 lakh और डप्रीशेशन चार्ज होगे तो इन दोनों में फरक है यहाँ पर आप deferred income create कर रहो तो deferred income को adjust करो बचा हुआ PNL में और यहाँ पर आप deferred income क्रेट ही नहीं करें पीपी को net दिखा रहो तो पीपी को gross में दिखा दो after adjusting depreciation और बचा हुआ depreciation का नाम का PNL में charge कर दो तो फरक दिखो दुनों में सेम ही है यहाँ पर deferred income 32 lakh का पड़ा हुआ था reverse किया तो पीपी भी आपका 32 lakh कई होगा आप देख लिजेगा क्योंकि net effect तो वह हो ना आपका तो यहाँ पर यह दूनों I think आपको एकदम अच्छे से clear हो गया मुझे बता दो फटा फट से यह आप exam में बना पाओगे की नी बना पाओगे statement of penal और journal entry वगेरा बना पाओगे की नी बना पाओगे एकदम मुझे बता दो तो presentation of grant related to assets अगर आपको clear हो गया तो हम आगे बढ़ते हैं मुझे please फटा फट से बता दो बता प्लीज मुझे फटा फट से बता दो यह समझ में आया की नहीं आया एकदम अच्छे से है ना यहाँ पर बसी ध्यानक ना पीपी जो पूरा 40 लाग नहीं होगा 40 लाग तो जीरो तीर में हमने कम दिखाया था तो अप अप्रिशेशन एड़्जस करने की बढ़ 32 लाग रुपीस ही हमारा क्या होगा पीपी बढ़ेगा बाकी का पेनल में चार्ज करो गया अब यहाँ पर अगर मैं related to income की बात करो तो presentation of grant related to income में क्या कहते हैं आपको यहा पर basically हम क्या करते हैं जब हमें grant मिला है और उसमें अगर कोई condition एटेच हैं तो जितना grant मिलेगा मैं initially deferred income दिखाऊँगा deferred income यानि government grant दिखाऊँगा non current liability और current liability का split में मैं दिखाऊँगा अपर और हर साल जैसे जैसे मैं expenditure करूँगा वैसे वैसे मैं government grant को recognize करूँगा इस से related भी दिखो मैं एक example बनाया हुआ मालेजे मुझे 3 लाक रुपेस government से grant मिले cost of training young apprentice मुझे young apprentice को training देना है उसके लिए मुझे 3 लाक रुपेस पैसे मिले training program 3 years तक चलेगा और 3 years में मेरा actual cost क्या क्या incur हुआ यह मैंने बता बतलब यह मालनो मेरा estimated है कि इतना cost मेरा incur होगा और मेरा estimated cost लिए यह मेरा estimated cost मेरा incur होगा तो अब मैं क्या करूँ यह 3 लाक रुपेस जो मुझे grant मिलेगा सुरुवात में सुरुवात में तुम्हें इस grant को क्या करूँगा bank में पैसा आया मैं deferred income यानि government grant non current liability और current liability के नाम से मैं खड़ा कर दूँगा है न क्योंकि खर्चा करने के पिहाफ में तो मुझे grant मिले तो to the À में क्या में दिखा दू 1 lakh 1 lakh was like मenini लिखा सकता ह। अगरары फे पर मेराव स्टेट लाइन में इंकम स्टेट लाइन में दिखा सकता हूं वगाहा पर फिर्ट यहां पर खक्रचा मेरे टाल यह सो उसी रेशिओ में कमाई में दिखांगा तो आप देखो टोटल खर्चा कितना हो रहा है 2,4,6,6,85,000 हो रहा है 2,20,000 divided by 6,85,000 यहनि 32.11,11 पर्षन में खर्चा कर रहा हूं तो इतना का 3 लग 9,6,350 मैं 9,6,350 क्या करूएं इनकम दिखाएं तो इसमें भी दो मैथड है फोस्ट मैथड थो क्या के तब एक्स्पेंस अलग से दिखाओ इनकम अलग से दिखाओ खर्चा जितना करो गिया अब उतना अपने एक्सपेंस दिखा दिया और आप proportionally उतना income भी दिखा दूआ second method क्या कहता है आप खर्चा तो इसलिए कर रहो क्योंकि आपको grant मिला है तो अगर आपको grant मिलता है नहीं आप खर्चे नहीं करते हैं तो net pay 1,2,3,6,5,0 का खर्चा दिखा तो आपका दो method है first method कहता है कि आप क्या करो first method कहता है आप अलग अलग से दिखाओ other income और expense को अलग अलग से दिखाओ second method कहता है कि आप net basis में खर्चा को सीधा net पे करके दिखा दो और balanced information की बात करोगे तो वे non current current liability का split होगा अब 0,3 में 3,00,000 रुपीज का आपका liability बन रहे है तो आप मुझे बताओ इसमें non current current कितना होगा हमें पता है कि first year में हमारा 96350 penal में जाने वाला है तो मालेंगे 96350 इसमें से current liability है और बच्चा हुआ कितना 3,00,000 minus 96350 203650 हमारा non current liability होगा मतलब हमें तो पता चली जाएगा कि first year के minimum कितना penal में transfer करेंगे उतना हमारा 12 months में transfer हो जाएगा मतलब वो आपका current liability है बच्चा होगा non current liability होगा और अगर माल लेजे यहाँ पर भी grant refund हो गया बात में जैसे माल लो एक साल के बाद grant refundable हो गया तो 3,00,000 रुपीस हमारा grant refundable हो गया तो हम देखेंगे deferred income में कितना balance पड़ा होगा तो सोचो 3,00,000 में से हमने first year में इतना transfer कर दिया तो बच्चा हुआ तो हमारे पास 2,00, 3,6,50 तो हमारे पास रहेगा deferred income में तो जितना deferred income में उतना उसकों debit कर देंगे बाखी का बचाओ पेनल में debit कर देंगे और पैसे देंगे यहां इतना आपने deferred income debit कर दिया और बचाओ आपने पेनल में credit किया था पेनल को debit करो और 3,00,000 रुपीस चुका देना जिस ratio में खरचा कर दो और second method क्या कहता है कि net basis में आप दिखा दो income और expense को net करके दिखा दो बस बात खतम बस बात खतम तो यहां तक अगर आपको समझ मैं तो यह repayment और government grant अब मुझे पढ़ाने की जरत ही नहीं है क्योंकि मैंने asset में भी repayment का बात करी दिये तो मुझे बताने की जरत नहीं है तो इसी के साथ मैंने यह पूरा का पूरा chapter आपको अच्छे से समझाए दिया आपर तो अब कुछ मेरे ख्याल से बचाने है मैं क्रक्स notes पे जाता हूँ प्रक्स notes में मैंने देखो वह लिखा हुए government grant, government assistance समझाया था फिर reasonable assurance की comply करेंगे condition को grant मिलेगा तभी grant recognize होगा grant related to asset का दो method मैंने दिखाया है आपर grant related to income का method non monetary grant forgiveable loan किस तब मैंने आपको पढ़ा दिया loan and below market rate सब कुछ पढ़ा दिया मैंने तो यह मैंने क्रक्स notes में लिख रखा हुए आप इसको आप जब revise करोगे तो सारा चीज आपका अराम से होगा तो बताए क्या अब हम question में जम कर सकते हैं बताओ क्या question में जम करें इंडेस 20 का अगर concept सारे clear हो गया तो question में जम करते बताओ तैयार हो गया बाकि लाइक करने में कोई कमी नी छोड़ना आप लोग लाइक होते रहना चाहिए अभी तक 1500 लाइक में भी थोड़ा सा बाकि है मुझे तो लगा तो इंडेस 113 में लगा तो हो जाएगा 1500 अभी तक तो हम इतना दूर पहुँच गया फिर भी 1500 नहीं हुआ इसमें किसकी गलती आप लोग क्या आप लाइक नहीं कर रहे हैं पीज नंबर 650 है चलिए उतना लाइक करो गयो उतना सिद्दत से बढ़ा हुआ पूछ लो बाकि आप बोलोगे सर हमें पता आप ऐसे भी वैसे ही बढ़ा होगी है है न लोग बाजी यह से एक ही नहीं चलिए यहाँ पर illustration 1 यह सब करोगे न एकदम simple लगेगा 2,3,4 यह सब कुछ जान ही नहीं है इसब कोशिन अब आपका आराम से होगा यह आपका लोग ने discounted वाले में एकदम आराम से होगा यह सब कोशिन कुछ नहीं है इसब कोशिन में यह solar वाला भी मैंने करवा दिये जा दिखा यह सब कर लेना आपर आम से हो जाएगा आपका कोशिन नमर 10 सेल्फ कर लेना illustration 10 सेल्फ कर लेना और यह कोशिन नमर 1 करवा दो क्या चलो करवा देता हूं कोशिन नमर 1 20 लाग received हुआ है for immediate startup business without any condition आपको 20 लाग का grant मिले और कोई condition नहीं तो 20 लाग बैंग में आया सीध and development of drug के लिए required for the treatment of cardiovascular disease with the following condition the drug should be available to the public at 20% cheaper from current marketplace and the drug should be in accordance with quality prescribed with the WHO यहाँ पर आपको condition है तो 50 लाग रुपी जो आपको grant मिले गा उसे अब deferred income दिखाओगे और जैसे जैसे आपकी condition satisfy होगी वैसे वैसे आप उसे penal में credit करो आपको 2 acres of land मिले है plant setup करने के लिए तो जो land आपको मिले है या तो आप land को nominal value में दिखा तो या fair value में दिखा कि correspondingly उदने का आप है government grant non current liability खड़ा अगर तो आप बात करता है फिर next 2 lakh rupees अगर आपको मिले है machinery खरीदने के लिए life of machinery 5 years है depreciation straight line है यहाँ पर हम क्या करेंगे या तो हम 8 lakh net में दिखा देंगे 10 lakh पैसा लगा 2 lakh मिली है 8 lakh net पे दिखा देंगे और 8 lakh को 5 years में depreciate करेंगे government grant का कोई काम ही नहीं और या फिर हम 10 lakh का पूरा पीपी दिखाएंगे और 2 lakh का government grant अलग से दिखाएंगे हर सल 2 lakh depreciation होगा और हर सल इसमें से 40,000 आपका other income में credit होगा तो ऐसे भी 1 lakh 60,000 का effect आएगा और ऐसे भी आपका 8 divided by 5 1 lakh 60,000 का ये effect आएगा आपका तुनों तरीके कोशिन था ही नहीं कुछ simple question number 2 तो मैंने example में करवाई दिया था ये grant related to assets, grant related to income आप ये कहानी पढ़ ले न मैंने आपको पूरा समझा दिया accounting वगे रहा कराने के लिए कुछ बचा नहीं यहाँ पर ये question number 5 आप self करना, क्यों रिये समझाएगा अराम से करते हैं, मैं नहीं कराओंगा question number 6 पता मुझे कराने की क्यों आवसकता है नहीं क्योंकि मैंने इसका example frame कराके करवा दिया इसका ही मैंने example frame करवाके करा दिया, आप एक बार आप एक बार इसे practice कर लीजएगा ये मैं ऐसा नहीं करवाया है नहीं, मैंने करवा दिया, जो मैंने example समझाया था नहीं, याद है, मैंने बोला थे आपका, 7 भी मैंने grant related to income वाला जो था, वो मैंने ये भी करवा दिया, ये भी मैंने करवा दिया, आप practice कीजए, जो मैंने दो example लिया था नहीं, उसे मैंने ये करवा दिया, इसलिए करवाने के जड़त नहीं पड़ रहे है, देखो, यहाँ पर इन्हों ने एक बार तो किया किया, net basis में दिखाया, और एक बार इन्हों ने क्या किया, इन्कम अलग दिखाया, खर्चा अलग दिखाया, method 2 में इन्होंने सिधा net दिखा दिया, इन दोनों का net 30,000 हो रहा है, इन दोनों का net 15,000 हो रहा है, तो मैंने कहा न, दो method है, एक method में आप अलग से income, अलग से खर्चा दिखाओ, एक method में सिधा net में दिखा दो, अब ये वा करवाने के बाद हमारा index 20 भी खतम हो जाएगा कियासे इसमें आएगा कोशन और हम कर भी ले रहे है फटा फटा भी अब देखो यहाँ पर entity A को एवार्ड किया गया government grant 60 त्री येर्स में दिया जाएगा इसको पैसा ठीके अब कैसे तोड़ तोड़ के दें यह मतलब नहीं है हम एक्रूल बेसिस फोलो करते हो और हमें 60,000 का अगर grant मिलेगा confirmation है तो मानें किया है कि मैं 10 new jobs create करना पड़ेगा और उसे 3 years तक maintain करना पड़ेगा यह दस लोग को job देना पड़ेगा और तीन साल तक maintain करना पड़ेगा वो job जो है employees को recruit करने का हमारा खर्चा लग गया 30,000 और wage bill आपका first year का आया one luck in each of the subsequent years अच्छे इसमें कुछ problem है कुछ question में न कुछ line चूटा है मुझे याद आ रहे है ठीक बर रुकों मुझे क्या करना पड़ेगा कुछ तो चूटा है इसमें question को copy किया था गया ठीक बर रुका अभी हो जाएगा इंडेस 20 इंडेस 20 कि बर रुका स्क्रीन नहीं देखेगा आपको एक सेकंड रुक जो कुछ question में कुछ problem है एक line इसमें गलती से omit हुआ था मुझे याद अला रहे आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा इसमें लिखिया एक line छूड़ा है rising by rupees 10,000 यह line यह word छूड़ी है आपर गलती से मतलब कहने का मतलब यह है कि employees को हम जो recruit करेंगे हमारा 30,000 zero tier में खर्चा होगा मतलब first year में खर्चा होगा तो first year में तो हमारा 30,000 खर्चा होगा और आगे जाके wage जो हम employee को रखेंगे तो salary भी तो देना पड़ेगा wages तो बोला first year में तो 1 lakh का खर्चा होगा और आगे जाके खर्चा होगा statement of penal में तो first year में दिखाएंगे statement of penal तो year end में बनते है तो आपका first year का खर्चा दिखा जाए तो 3 lakh 60,000 हो रहा आपका तो जो 60,000 का grant हमें मिलेगा हमारा ratio क्या आ रहे है आपर 13 by 36 आ रहा है 13 by 36 weight आ रहा है तो 60,000 into 13 divided 36 पहले साल होगा 21667 का government grant recognize कर सकते weight के साब से दूसरे साल 11 by 36 का weight हो रहा है तो 60,000 into 11 divided by 36 18333 हम grant recognize कर सकते हैं तीसरे साल हम क्या करेंगे 12 by 36 इने 60,000 into 12 divided by 36 20,000 हम grant recognize कर सकते हैं आप देख लिए तीनों मिला के 60,000 होगा आपका तो मुझे ये पता चले है कि जो मैं grant दिखाऊंगा वो कितना कितना दिखाऊंगा मतलब जिस relation में आप खर्चा करोगे जिस ratio में आप खर्चा करोगे उसी ratio में आप क्या करोगे जो deferred income आपका starting में बनाया उसे penal में credit करोगे तो सुरुआत में तो हम क्या करेंगे अब मालो हमारे पास पैसे bank में 40,000 आया तो हम क्या करेंगे 40,000 का bank में पैसा आया 40,000 का deferred income खड़ा कर देंगे यहाँ पर ऐसे में ने बनाया हुआ तो है पर मैं एक balance rate बनाना चाहता हूँ यह वाला मिटारों में निचे बनाया है मैं आपको यह समझाना चाहता हूँ देखो मेरे पास balance rate में पैसा कितना आया bank में पैसा आया 40,000 रुपीस first year में तो first year में bank में पैसा आयेगा मैं government grant भी 40,000 दिखा दूँगा 0-13 की बात करो first year नहीं 0-13 और ऐसे भी 40,000 तो मेरा first year के end में आयेगा तो first year के end में 40,000 अगर मेरा आया भी तो इसमें से तो मैं government grant P&L में कितना credit कर दूँगा 21667 में P&L में credit कर दूँगा मेरे पास बच्चे का कितना balance गॉर्मेंट grant का balance कितना बच्चे का मुझे बताओ तो 40,000 मेरा government grant first year के end में आया उसमें से मैंने इतना पैसा तो दी दिया मैंने P&L में credit कर दिया ये दिखो 21667 में P&L में credit करूँगा मैं तो आप ये समझो यहाँ पर मेरा first year में जितना grant आया उसमें से 21667 में P&L में other income में दिखा भी दूँगा मेरा बच्चे का 18333 ये मेरा बच्चे का first year के अब second year के end में मुझे और 10,000 मिला पैसा तो 10,000 मेरा यहाँ पर बढ़ गया ये second year के end में 28333 हुआ लेकि 28333 में से भी मैंने 18333 तो मैं क्या करूँगा P&L में डाल दूँगा मेरा बच्चे का कितना 10,000 बच्चे का फिर आपका last year में 10,000 मुझे पैसा मिलेगा ये 10,000 में यहाँ पर add करूँगा 20,000 मेरा होगा और 20,000 में पूरा का पूरा P&L में डाल दूँगा ये नहीं हो जाए यह नहीं मैं आपको balance sheet form से यह समझाना चाता हूँ कि first year में मेरा इतना ही balance बच्चे का first year में 40,000 में से जो पैसा मिला इतना मैं P&L में transfer कर दूँगा इतना मेरा balance बच्चे का second year में मुझे और 10,000 मिला 28,333 था उसमें से 18,333 transfer कर दिया मेरा इतना बच्चे गा third year में 0 बच्चे गा तो first year में मेरा deferred income इतने का होगा second year में इतने का होगा third year में 0,3 year में तो deferred income हो गए नहीं कुछ जिरो तिर में पैसे नहीं आए कुछ first year के end में तो आप दिखिए हाँ पर आप दिखिए deferred income का balance इन्होंने कैसे present कि इन्होंने सबसे पहले तो दिखा दिया कि deferred income का balance जो वो कैसे पता चलेगा आपको 40,000 पैसा मिला first year के end में और first year के end में अपने इतना transfer भी कर दिया penal में तो आपका balance इतना बचा second year में और 10,000 आया है न तो total 50,000 हो गया तो इसमें अब इनके हिसाब से करोगे तो पुरा accumulated ले ले रहे 50,000 total है first year इतना transfer किया second year इतना transfer किया तो बचा ओवा 10,000 बचा ओवा deferred income है अगले साल तो सभी transfer हो जाएगा कुछ भी नहीं पर तो आपका main part किया है एक तो यह grant income सो करना exam में mean part और एके deferred income सो करना mean part तो मैंने फटा फट से तो आपको करवा दिया है बताओ ये वाला part आपको समझ में आया एक्ताम अच्छे से ये वाला अगर पार समझ में आया तो मैं चाहूँ तो यहाँ पर भी continue कर सकता था कैसे मैं बोलता कि देखो यहाँ पर मैं क्या बोल 3 बच्चा में अगले साल 10,000 पैसा मिला 18333 पहले से था 10,000 पैसा मिला 28333 उसमें से 18333 मैंने क्या क्या दी दिया तो 10,000 बच्चा अगले साल 10,000 और 10,000 बैंग में आया 10,000 पहले का deferred income 10,000 और बैंग में 20,000 मैंने ट्रांसफर कर दिया तो अगले साल कुछ भी नहीं बचा तो यह वाला हुई हो गया एकदम अच्छे से हमारा और इसलिके साथ मैंने इंडस 20 भी आपको एकदम अच्छे से करा दिया आटी बीम्टी पी का कुशन सिमेलर कुशन है आपको नहीं देखने से भी चलेगा तो फिर अभी हमने इंडस 20 भी कवर कर लिए एकदम अच्छी तरीके से देर घंटा लगाया मैंने देर घंटा से भी कम समय में दो चैप्टर हमने खतम किया तो तही हमारे इस पर तो क्वालिटी टेचिंग होनी चाहिए ना क्वालि एस तो 54 और 8 के लिए अब तैयार हूं क्या मुझे बता दू अगर पाunders 24 बहुत सिंपर इंटरेस्ट 24 बहुत सिंपल है क्यों हो गया इंटरनेट में कोई दिक्कत तो नहीं हुई है इंटरनेट में कोई दिक्कत तो नहीं हुए मुझे बता दे ना बफरिंग वागिरा तो नहीं हो रहा किसूर जी करें what a quality मेरा तो thank you so much किसूर तर एक गाना लगा दो मेरे इस पर लगता नहीं आइपड में कुछ एक वो केबल का problem है मेरे तो में लगा देता मेरे इसमें लगता नहीं यह problem है छोटी अजरोस अच्छा सा यह गाना लगा तो बफरिंग नहीं है तो अभी नहीं लेंगे दो चप्टरे खतम कर लेते हैं 24 और 108 यह सोरी 24 और इंडेस 8 खतम कर लेते हैं फिर हम ब्रेक लेंगे और उसके बाद 16, 38, 40 करेंगे अभी ब्रेक नहीं लेते जाओ मैं काम करता हूँ आई वास करके आता हूँ हम दो मिनिट में फिर हम पांच मुन में स्टार्ट भी करनेंगे करता हूँ मैं भी तब तक काफी पी लेता हूँ कुझा जी हम तो आज ही करेंगे इंडस 16, 38, 40 आप बात में कर लीजेगा हम तो आज ही करेंगे और मेरे क्याल से बहुत सारे बच्चे करेंगी आज करेंगे ना बहुत सारे बच्चे करेंगी की नहीं बता दो 16, 38, 40 भी कर लेते हैं म και jsum appearing मैं गाना करौंगा अब लोग भाग जाओंगे फिर तब भाग जाओंगे फिर मैं किस को पड़ाओंगा बताओ खुद को पड़ाओंगा किया यह तर को बुला लेते हैं वो अच्छा गाते हैं आगे सुना देंगे में पूलोगे तो उनको फोन कर लूँगा वो वर फोन सुना देंगे अलग जगा यहां अभी नहीं होगा अलग वापस बाद में करेंगे ऐसे मैंने का ना रात की तीन बज़े तक पढ़ेंगे किसी ने पूछा था ना स्टार्टिंग में और अच्छा तो रात की तीन बजयेंगे खतम करके जाएंगे तीन बजो तो क्या बज़ेगा जल्दी खतम हो जाएक अभी तो लग रहा है इस पट सुरू सुरू में पूछता है ना कोई अच्छा नहीं लगता है तब जो ना कि कितना सम्मिलागेगा सर कितना तेरे में होग समझ नहीं आते हैं सवाल क्यों आते हैं कि आपने जो रोध्रे रूप धारेंड कर लिया था उसकी वज़े से मैं इसा क्या धारेंड किया था कि जागराता करेंगे अज सही काईदम जाँ आप बोर्यों कर राद चार बचे सोय था मैं अपनी कहानी बदा कर दमें एक बचे सोया था राको तुवे पांच बचे नीम तूड़ गए इसलिए मैं बारवर कॉफी पी थोड़ी रही और नींद नहीं आए मुझे होता है अपका मेरा सबका बूरा हाल रहता हमारा भी बूरा हाल रहता है इक्जाम टाइम में घर में तो सब परिशान है बोलते रहते कि एक्जाम टाइम से पहले मतलब जो अक्टूबर का महना हो उन्हें घर में ही पता चलिया कि मेरी हाले टाइट रहती है आपकी वहां वोलिया में कोई प्रॉब्लम में मुझे लगते हैं तो हमारी यह पर्फेक्ट है अच्छा रोद्र रूप मतलब रात भर रिविजन करवाया था सर आपने स्मॉल इंडेस भी करवाया था तब बेद भी ठीक नहीं थी फिर भी करवा रहते हैं तैंक्यू सूमच वह हमी सब रहता ही है मत्मत आपका एक्जाम मतलब मेरा एक्जाम आपकी डेडिकेशन लेवल नेक्स्ट है जब तो कॉफी खतम नहीं होगी तब तक हम बात करेंगे उसके बाद हम पढ़ेंगे सर आज बेस्ट पढ़ाई हुई चलो थैंक्यू सूमच निकिता जी मैं भी लख्यू मुझे इतने अच्छे अच्छे बच्चे मेले जो मुझे बहुत रेस्पेक्ट करते हैं बहुत सारा प्यार देते हैं मैं भी कहीं नहीं लख्यी फिल करता हूँ अच्छे जी मुझे सर इंडेस 20 में थोड़ा कॉंफिदेंस है तो 20 मिनिट्स के लिए सो गया अच्छा अच्छे जी गलत क्या विर भी ओर रिवाइस हो जाता अच्छे से सर कौन सा आपड आपका मेरा आपड 12.9 12.9 वाला आपड है यह मैंने एक साल पहले लिया था सबते हैं पुझे भगवान किसी BEN बनाओ मैं तोयए आपको बोलूँ मुझे या किसी को मभवान… वाले भाबा उपर एक हमारा बहुले ना हम यहां परको इभगवान नहीं है हम उनको इभ भॉले ना तो आंज हम उनको इभुले ना थिर घगवान का धर तर में audit पर सिल्चर गया था टी गार्डेन audit पर टू मेटियोबर डिस्टेंस जादा था हाँ वहां से गवाटी डिस्टेंस बढ़ा यह बनने के बाद आऊंगा से लो बहुत बढ़िया आईगा जरूर से मिलूँगा मैं जो भी आएगा मैं जरूर मिलूँगई चलो तो मुझे समझ नहीं आता है अरे अब सब समझ में आएगा टेंसे मतलो इस इस अपर है आज इंडेस 24 अभी हम डिसकस करते है डिस रिलेटेड पार्टी ट्रांजिक्षिन इसमें हम क्या पढ़ते हैं इसमें को एकाउंटिंग का काम नहीं है यह इन डेस 24 में सिर्फ अमें डि majority transaction मेरी wife की company में कर रहा हूँ तो related party transaction हुआ है यहाँ पर कुछ घपला अपला नहीं हो सकते हैं मैं जान मुझके अपनी wife को ज्यादा से ज्यादा product बीच रहा हूँ मैं market में नहीं बीच रहा हूँ अगर मैं ऐसी कोई भी हरकती कर रहा हूँ यहाँ पर मैं related party के साथ transactions कर रहा पार्टिकों मैंने को loh वगिरह दे दिया यह फिर कोई commitment वगिरह दे दिया यह related party के लिए मेंने कोई commitment में वगिरह दी दिया क्या यह सही है गलत है बात यहांपर सही गलत की करेंगे क्या सही है क्या गलत है standard कहना चाहते हैं बात सही गलित की हुई नहीं रही है अगर मैं एक reporting entity मैं हूं मतलब मेरी financial statements मेरा प्रिपार हो रहे तो मतलब मैं reporting entity मेरा entity को report किया जा रहा है मेरे entity का financial statements बन रहा है तो अगर मेरी entity का रिस्ता है अलग अलग जगा में related party relationship है और उनके सा transition हो रहा है तो क्या हमें disclosure करके users को बताना नहीं चाहिए यस हमें बताना चाहिए users को कि देखो ऐसे ऐसे related party के साथ हम transition कर रहे ताकि user को पता चले कि क्या-क्या घपलावाजी हो रहे और इसलिए standard यह standard बस हमें यह समझाता है कि आप जो भी related party transactions कर रहे हो वो related party transactions का आपको disclosure करना चाहिए notes to accounts में ताकि users को clear information जाए पूरी picture clear हो जाए कि हम क्या-क्या कार्ण कर रहे पीछे से उनके पीछे से और इसलिए यह इंडेस 24 बना related party transaction तो सबसे पहले तो अभी हम related party transaction ही पढ़ेंगे सबसे पहले हम related party relationship ही पढ़ेंगे मतलब हम यह देखना चाहेंगे कि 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 किसके साथ हमारा रिस्ता है है ना हमारी कौन बीवी है कौन हमारी girlfriend है हमारे थो क्या पता अलग अलग जगा बच्ची होंगे नंको इंडिया में घूम रहें रहें कोई आपकि अमेरिका में गूम रहें अलग अलग बच्ची हमारी इदर उदर होंगे इन सब को पता करो इस रिपोर्टिंग एंटिटी के कौन-कौन रिस्तेदार है उन सब को पता करो आप तो यहां पर आप देखें आपको मैं बता रहो है अपर सबसे पहले मैं close person आपको समझाना जा रहो close person की मेरी बात समझो मैं मालो for example जगाती digital education का मैं related party हूँ समझे मैं मैं कौन हूँ जगाती digital education company का मालो मैं individual related party हूँ तो मेरे साथ अगर जगाती digital education कुछ भी transaction करेगा वो related party transaction में आएगा वो तो आए गई उसकी अलावा जो मेरे बीवी बच्चे हैं है ना मेरी girlfriend है और मेरे girlfriend के बच्चे इननों मेरे माबाप मेरे भाईवें उननों क्या पता ऐसा भी तो हो सकता मैं सीधा कुछ transaction ही करके मैं अपने बीवी बच्चे girlfriend के बच्चे मेरे मम्य पापा भाईवें से transaction करवा रहा हूँ ऐसा हो सकता है न मैं मैं खुद नहीं करके उन्से करवा दे रहा हूं तो स्टेंडर बोला तू बचेगा नहीं तेरे साथ साथ तेरे close person भी related party माएंगे मतलब अगर मैं प्रतीक जगाती किसी entity का related party हूं तो साथ सथ मेरा खांदान भी उसका related party माना जाए तो अब देखिए आपर जैसे मैं एक example ले मारा तो अमिता बचन को माना जाएगा कि वो जगाती digital education का related party है तो अमिता बचन के साथ साथ उसके बीवी बच्चे उसके girlfriend के बच्चे कि सब कोई cover हो जाएंगे कि अगर मान लो उसकी बीवी या उसकी girlfriend के बच्चे के साथ भी जगाती digital education का transaction हुआ तो माना जाएगा कि अम मेरे माबाप, मेरे भाई बहन, मेरा बीवी और उसके बच्चे, मेरे गल्फरेंड और उसके बच्चे और साथ साथ मेरे मेरी बीवी मेरे गल्फरेंड के डिपेंडेंट तो आप समझे हैं यहां पर क्या बोला माबाब भाई भेन बीवी बच्चे गल्फरेंड बच्चे और मेरी मेरी बीवी की मेरी गल्फरेंड के जो भी dependence है dependence of person spouse domestic partner ये सभी भी क्या कहलाएंगे close person कहलाएंगे तो कहने का मतलब ये अगर मैं किसी entity का related party हूँ तो मेरी बीवी के बच्चे भी उसके related party माने जाएंगे मेरी गल्फरेंड या उसके बच्चे भी related party माने जाएंगे मेरे माबाब भी related party माने जाएंगे मेरे brother sister भी related party माने जाएंगे और इन में से कोई भी अगर उनके सा transaction करेंगे तो वो related party transaction कहलाएगा क्योंकि कितने बार हम खुद है ट्रांजिक्शन नहीं करते हैं हम अपने बीवी बच्चे हमारे खांदान से ट्रांजिक्शन करवा लेते हैं तो I think अब आपको close person में कौन कोन आएगा आपको समझ में आगे मैं आपको क 40 मतलब समझा दे तो ने क्रक से आपको पढ़ा रह divergence घादा बहतर है तो मैं को केमप क मतलब समझा रह रहा हुए उर जैसे जैसे इंडेस 24 समझ मैं मुझे बताते रहना ठीक है मुझे बताते रहना क्या मजाखकर आप यण कunting वह इटिंग दिस इतल वगेरा माईने नहीं रखता कि management personal वो कहलाता है जिसके पास authority है और responsibility है जो business के activities है उसको plan करना, direct करना, control करना इनी top level management होते है usually top level management का काम होता है business activities की planning करना, direction देना, director का मतलब यह direction देना, तभी तो director कहलाते है direction देना, control करना, है ना control करना, मतलब मेरे पास अगर authority है, responsibility है, planning, directing, control करने का तो मैं कहलाओंगा KMP और एक KMP जो होगा वो उस entity का obvious सी बात है, KMP अच्छा खासा उसमें उसका role रहता है business activities में तो KMP तो entity का related party होगा, KMP के close person भी entity के related party होगे, तो यहाँ पर आपका KMP executive director या non-executive director भी हो सकते, KMP आपका अगर मालो non-executive director का भी authority और responsibility, planning, directing, control करने का, तो वो KMP है, तो exam में आपको पता किसे चलेगा KMP, नाम पे मत जाना, आप देखना क्या उसके पास authority है, और responsibility है, क्योंकि authority के साथ साथ हमें पता responsibility आ जाती है, planning, directing, control करने का, तो वो क्या कहलाएगा, वो कहलाएगा KMP, अब मैं relationship की बात करदे, मालो ये reporting entity है, reporting entity का financial statements prepare कर कर, तो में जानने कि reporting entity का कौन-कौन रिस्तीदार होगा, तो पहले इंडिविजिल की बात करते है, person की बात करते है, तो कौन सा, कौन सा person reporting entity का रिस्तीदार होगा, सबसे पहले उसका जो KMP है, जैसे reporting entity, मालो मैं लेता हूँ, जगा का अगर वो KMP है तो अमीता बचन क्या कहलाएगा पता है रिलेटट पार्टी कहलाएगा पूर एक बात आपको मैं बता रहा हूँ मालो मैं जगाते मैं इनसान निहीं हूँ मैं जगाते Digital Education में मेरी Parent Company मेरा बाप है मेरी Parent Company क्या कहलाएगा मेरा बाप کیहलाएगा अब एक बात बताओ अगर अमीता बचन मेरे बाप का KMP है तो जब वो Parent को नचा रहा है मेरे बाप का केमपी कौन है, अमिता बचन है, मेरे बाप को वो नचा रहा है, तो बाप के थूँ तो बेटे को भी तो नचा सकता है, इसलिए कहा गया है, कि अगर अमिता बचन, पैरेंट का, मेरे पैरेंट का केमपी हुआ, तो मेरे पैरेंट का रिस्तिदार तो यह मेरा भी रिस्तिदार के लाएगा हो, समझ मैं है, मतलब अगर अमिता बचन मेरी सबसेडरी कमपनी का KMP है, तो वो मेरा related party नहीं, लेकिन अगर अमिता बचन मेरी parent कमपनी का, मेरे बाप का related party है, तो बाप का दोस्तो बाप के बराबर ही होता है ना, चाचा के बराबर, तो जैसे बाप थपर मार सकता है, वैसे बाप का दोस्त भी हमें थपर मार सकता है, तो अब यह समझ लो, कि आपको कैसे याद रखना है, कि अमिता बचन, अगर मेरा KMP हुआ, तो मेरा related party है, मेरे बाप का, यानि मेरे parent का KMP हुआ, तो भी मेरा related party है, याद रहेगा एक दम अच्छे से, अम related party कहलाएगा, और या फिर मानलो, person जो है, वो हमारी कंपनी में control रखता हो, joint control रखता हो, या significant influence रखता हो, control का बात है, more than 50% voting rate में, usually, और joint control का बात है, जहाँ पर unanimous consent रहता है, सबका 2, 3, 4, जो भी है, 50, 50% है, 30, 30% है, जो भी है मतलब, आपका unanimous consent है, तो joint control है, और या फिर significant influence का बात है, 20% से ज़्यादा voting rate, significant influence जिसका रहता है, हम मानते हूँ, हमारी associates है, अगर मानलो, मेरा आपकी company में 20% का significant influence है, तो आप बोल सकते हूँ, मैं आपका associate, an associates company है, तो यहाँ पर आप देखे, control, joint control, significant influence, यह होने पर भी related party माना जाए, यह एक इनसान, जगाती digital education का कब related party माना जाए, जब वो उसका came भी हो, यह फिर उसके बाप का came भी हो, जब वो उसको control करता हो, यह joint control करता हो, यह फिर उसमें significant influence रखता हो, तब वो माना जाएगा, क्या related party माना जाएगा, तो यह तो person और reporting entity के बीच का रिस्ता मैंने बता है, control, joint control, significant influence, तीनों धिहान में बात करूंगा, understanding relationship between reporting entity and other entities, person की बात नहीं करें, यहाँ पर मैंने person and reporting entity की बात की, यहाँ पर मैं reporting entity and other entities की बात करूं, तो समझ यह for example, A limited, B limited को control कर रहा है, तो B limited आपका, B limited मानो reporting entity, A अगर B को control कर रहा है, तो A क्या होगा, इसका related party होगा, अगर A, B में significant influence रखता है, तो भी A A limited, B limited का related party होगा, A limited अगर B limited में joint control रखता है, तो भी उसका related party होगा, यहनि अगर एक company, दूसरे company में control करती है, significant influence रखती है, फिर आपका joint control रखती है, तो दोनों एक दूसरे की related party है, इसके लावा अगर A limited मान लीचे, KMP service की तने बार company भी KMP services provide करती है, अगर A limited, B limited को KMP services provide कर रही है, तो भी वो उसके related party आनी जाएगी आपके, अब यहाँ पर तो कोई problem है नहीं, यह तो आपको अराम से समझ में आ गया, यहाँ पर ध्यान देना पर देखो, अगर A limited, B limited को control कर रहा है, तो क्या B limited, A limited का related party होगा, हाँ जी हुआ, बर B और C की तो बात हो नहीं रहे हैं पर, तो A अगर B को control कर रहा है, तो B A का related party होगा, C limited अगर A limited जो हो C limited को joint control कर रहा है, तो आपका A और C भी related party होगा, यहाँ पर अब देखो, अगर एक company, दुसरे company को control करती है ना, तो यह group members हो गए, इन दोनों कम अलग अलग नहीं देखते हैं, इन दोनों कम A की मानते ह की है, तो अगर A C limited को control कर रहा है, तो indirectly B भी control कर लेगा, क्योंकि B जो है वो A का एक uns है, क्योंकि control कर रहा है, और वैसे joint control में भी कहीं है, कहीं uns माना जाता है, अगर मानलो A limited, B limited में joint control कर रहा है, और A limited, C limited में joint control कर रहा है, तो control, joint control भी बहुत अच्छा strong माना जाता है, तो यहाँ पर भी B और C को पता है related party माना जाएगा। इवन अगर A limited, B limited में joint control करता हूँ तो हम इन दोनों को same जैसा मानते हैं कि और B कुम अलग नहीं मानते हैं और A limited एक जगा में significant influence रखता हूँ तो हम बोलेंगे कि A और B तो एक बराबर ही है अगर C को एक dominate करता है significant influence रखता है तो मानेंगे B भी कहीं ना कहीं A के थुरू C को dominate कर सकता है हम मानेंगे B और C भी related party है लेकिन सबसे important यह है सबसे important यह है यह आप exam के लिए ध्यान रखेगा अगर मान लिजए A limited, B limited में significant influence रखता हूँ A limited, C limited में significant influence रखता हूँ तो यहाँ पर मैं बोलूँगा A और B तो related party हुए आपस में, A और C भी आपस में related party हुए लेकिन हम बोलेंगे B और C related party नहीं है, क्योंकि यहाँ पर A limited का just B में influence है यहाँ पर भी A का just C में influence है, कोई control या joint control नहीं कि यह A को बोल देगा कि तो उसके साथ transaction का, उतना power नहीं है पर यहाँ पर आप देखोगे कि यहाँ पर A limited जो है न, वो B limited में joint control करते है तो A अपना significant influence C को तो करी सकता है, वो B के थुरू भी करवा सकता है क्योंकि A का यहाँ पर B में joint control है, यह न, आपको बस अब में ज्यादा logic तो भी देने का समय है न, मुझे फटा-फट revise कराना है, तो मैं आपको बस इतना बता देता हूँ, कि अगर directly control, joint control या significant influence हो, तब तो आपका related party हुई, या फिर directly KMP services provide करे, तो भी related party हुई, यह तो हमने पहले देख लिया थे, परसन वाले में, देखो, अगर एक individual person भी control करे, joint control करे, significant influence रखे या KMP रखे, तो वो related party माना जाएगा, तो वैसे A, B related party, A, C related party है, control, joint control होने पर तो हम बोलेंगे B, C, B related party है, joint control, joint control से भी हम बोलेंगे B, C related party है, even joint control और significant influence से भी हम बोलेंगे, कि A और B कही ना कहीं, एक जैसे हुए, और हम बोलेंगे कि B, A जो है, वो C limited को मजबूर तो नहीं कर पाएगा, लेकिन B limited को मजबूर करके C limited से transaction करवा देगा, तो यहाँ पर भी मानेंगे B और C related party है, लेकिन A की situation में, अगर A limited दोनों company में significant influence रखता हो, तब आपका यह related party नहीं है, यह आपको ध्यान में रखना है, दोनों company में, तो A भी तो related party हैं, बर A और C भी related party है, बट B and C are not related party, अगर दोनों जगा में significant influence रखता हो, एक और बात में आपको बता देता हो, मान A limited में KMP है, और B limited में भी KMP है, तो यहाँ पर हम बोलेंगे Mr. A और A limited related party है, Mr. A और B limited भी related party है, लेकिन हम बोलेंगे A और भी related party नहीं है, कि जो KMP को जितना दर्जा दिया जाता है ना, उतना ही significant influence को दर्जा दिया, अब यह समझालो significant influence और KMP का दर्जा एक बराबर है, वैसे अगर एक individual, मालो दोनों जगा में significant influence रखता हो, 20% से वो जादा voting rates है, और या फिर दोनों में KMP हो, तो यहाँ पर एक दूसरे का तो related party हुआ, बट A और B यहाँ पर not related party, यहाँ पर हम लिखेंगे, A and B are not related party, अब आगे आपको समझ में आएगा, अगर इतना आपकी ध यह वाला में ध्यान देना एकदम अच्छे से, देखो मैंने यहाँ पर एक circle बनाया है, यह circle बहुत जरूरी है, A limited जो है न, वो B को control करता है, C मतलब control करते है, A limited जो है न, वो C को भी control करते है, तो यहाँ पर क्या यह group entities नहीं हो गए, अगर control करे तो मानेंगे क्या वो group entities है और group entities हमेशा circle में रहेगी, मतलब group entities को अलग-अलग निगाहों से नहीं दिखा जाता है, उसे एक ही माना जाता है, यह समलो माबाब, भाई, भेने, तो अगर कोई बहार का इंसान मुझसे दोस्ती करेगा, तो कहीन है कि मेरे family से भी उसकी दोस्ती होगी, तो वैसे आप control रखता है, HB में significant influence रखता है, KB में significant influence रखता है, पता ही इसमें से B किसी को भी control कर रहा है, नहीं कर रहा है, अगर B, JB, HB या KB में से किसी को भी control करता है, तो वो भी अंदर में होता, circle के अंदर होता, लेकिन यह किसी को भी control नहीं कर रहा है, यहाँ पर भी C limited जो है, व अगर जे बी जो है क्या वो बी का related party है हाँ है क्यों क्योंकि बी limited जो है वो joint control रगता है जे बी में तो मेरी बात ध्यान से सुन लो अगर जे बी बी का related party हुआ न तो उसके बाकी group members का भी वो related party कहलाएगा तो जे बी यहाँ पर बी, A, C सब का related party होगा मैंना जे बी देखो अं है A और C का भी रिस्तेदार हुआ वैसे JC जो है वो C का रिस्तेदार है तो उसके साथ साथ A, B का भी रिस्तेदार हुआ यानि HC, KC इन लोग भी C के related party है तो उसके साथ साथ उसके group members के भी related party होगे मलना एक जन सरकल के अंदर एक member से अगर वो दोस्ती करेगा तो सब से उसक significant infl Romans रखता है तो किया JB, ХB related party होगे यस मैंने तो पहा ही था एक तरफ join control, एक तरफ significant influence मतलब related party होगा पर आप देखिये B यहाँ पर AHB को significant influence करते है और की85 को significantly influence करते है तो यहाँ पर B, HB रिस्तेदार है, B और KB भी रिस्तेदार है पर क्या HB और KB रिस्तेदार हुए नही हुए क्योंकि दोनों जगा significant influence है तो आप समझ लो JB और HB रिस्तेदार है क्योंकि एक तरफ joint control एक तरफ significant influence है JB और KB भी रिस्तेदार है क्योंकि एक तरफ joint control है एक तरफ significant influence है लेकिन HB और KB रिस्तेदार नहीं होंगे क्योंकि दोनों तरफ significant influence तो अगर एक company यहां नहीं दोनों company में significant influence रखेगी तो इन दोनों के बीच में रिस्ता नहीं माना जाए वैसे C का आप देखें आपर C में देखो C JC को joint control करता है KC को significant influence रखता है तो क्या JC और KC रिस्तेदार होंगे अब देखों होंगे गलत बोला होंगे क्यों नहीं होंगे क्योंकि C JC को joint control करता है एक तरफ joint control है एक तरफ significant influence होगा इधर भी joint control significant होगा बस यहां नहीं होगा क्योंकि दोनों तरफ significant influence हो तो यहां पर मुझे यह पता चला only HB and KB not related अब मुझे एक बात बताओ क्या JB और JC related party होंगे नहीं हो पता है क्योंकि JB जो है वो B, A, C का रिस्तेदार हुआ लेकिन वो JC का नहीं होगा क्यासे होगा क्योंकि यह जो joint control लगता है यह B के अंडर है और यह C के अंडर है ऐसे हुआ तब तो फिर हर कोई रिस्तेदार बन जाएगा आपका तो आप समझे अगर आप बोलोगे सर एक तरफ लिए clarity मिल गई होगी आपको कि कौन किसका रिस्तेदार है तो अब मैं आपको बता देता हूँ कौन को रिस्तेदार नहीं है significant influence significant investment बना है HB और KB रिस्तेदार नहीं है इधर तो joint control और significant influence सब देख दूसरे के रिस्तेदार है पस अब यह देख लो अगर B JB को joint control करते है और CJC को joint control करते है तो इन दोनों का कोई वास्ता नहीं है क्योंकि यह दोनों अलग-अलग entity इसमें समझने के लिए एक बात हो गई मालो एक माबाप है उसके दो बच्चे है तो इस बच्चे क जो दोस्त है वो जरूरी नहीं कि इसका भी दोस्त का दोस्त होगा हां यह जो जे भी है वो इस दो भाई है मालो दो भाई है तो यह अगर इसका दोस्त होगा तो इसके भाई का भी दोस्त हो जाएगा घर में आना जाना करेगा अब यह इसका दोस्त है तो थोड़े ना इस इसका प्रेंड है तो इसका भी फ्रेंड हो जाएगा पर इसका फ्रेंड का फ्रेंड थोड़ना होगा ऐसे थोड़ना होगा आपका ऐना तो यह चीज़ पॉसिबल नहीं है आपका आप यह समुझा लेटेड़ टो जैए सी एसी एड कीश एंड के क्ई hai क्योंकि दोनों अलग तो आपको पूरा clarity आगे अभी यह reporting मलब related party का रिष्टा में आपको पूरा समझा दिया अगर यह समझ मैं है तो आप यह देख लो control, joint control, significant influence, KMP या फिर भाप का KMP रिस्तिदार है, यहाँ पर मैंने वही बोला है, बस मैंने यहाँ पर यह बोला कि अगर एक company, दो company में significant influence रखती है, या KMP रखती है, तो यह रिस्तिदार नहीं कहलेंगे यह रिस्तिदार नहीं कहलेंगे यहाँ पर भी मैंने यह बोला, HB, KB रिस्तिदार नहीं होगा, और मैंने यह बोला B के under यह लोग है, यह लोग C के under है तो JC, HC, KC A limited, अगर B और C में, दोनों में significant influence रखता है, तो मैंने कहा ही था, B और C related party नहीं होगे, या फिर Mr. A या फिर A limited, दोनों में KMP होगा, तो भी मैंने कहा B और C related नहीं होगे, पहले से बताया होगा है, तो यह तो वापस से बताने, नहीं बताने से भी चलता, पर फिर भी मैंने बता है, अब यह वाला important है, यह वाला important है, exam के लिए, इस पर question बन सकता आपका, देखो, यहाँ पर A limited जो है, C limited को join control करता है, P limited जो है, वो C limited को join control करता है, तो B और C बता हो क्या A और B भी रिस्तेदार होंगे, अब उल्टा मत पढ़ना, देखो, यहाँ पर मैंने क्या कहाता, यहाँ पर मैंने कहाता, A B को control करता है, जो हैंट control, A C को भी joint control करता है, तो A जबकि दोनों में join control लगता है, तो इसलिए हम बोल सकते कि A दोनों को नचा सकता है इसलिए ये दोनों पे related party relation है पट यहाँ पर आप देखो यहाँ पर C limited तो बेचारा दोनों तरब से घुसे घार है C limited को A limited भी दबा रहे C limited को B limited भी दबा रहे ये A और B कभी दोस नहीं हो सकते समझ मैं A और B भाई दोस होता है नो होता है पर एक बेटे का अगर दोबाप है तो वो दोबाप तो anti होंगे दुस्मन होंगे खोचो अगर कोई बेटा है उसके दोबाप है एक biological father, एक non biological father है वो दुस्मन होंगे ना तो दोस कभी नहीं होंचिए तो वैसे ही हाँ पर समझ लीज़े, C limited के दो बाप है, तो ये दो बाप कभी दोस नहीं हो सकती, ये कभी related party नहीं हो, बट एक बाप का दो बच्चा, इधर जो है, इधर क्या है न, मालों एक बाप का दो बच्चा है, A limited का दो बच्चा है, दोनों बच्चे भाई-भाई की त बाद करता हूँ, बट अभी तो समय का थोड़ा पाबंदी है, इसलिए ये वाला बस आप ध्यान में रखेगा, दो बाप कभी भी related party नहीं हो सकता, clear है की न, बोलो, clear है की न, बताओ, समझ में आय की न, समझ में आया न, magical explanation, बस और एक ध्यान अगना, जो भी group members होंगे न, उसको circle में डाल देना, अगर एक से रिस्ता करेगा, तो circle के अंदर सबसे रिस्ता हो जाएगा, ये circle एक magic circle है, बहुत काम की चीज़े, और यहाँ प होगा, चलो, बहुत बढ़िया, perfect, science, moment, बेटा, logic तो पूरा घुज़ गया दिमाग में, चलो, सबका clear हो न, आये, गजब रिस्ता रटवा दिया आपने, रिस्ता समझ में आया की न, एक दम अच्छे से, चलो, मज़ा आ गया, आगर आपको रिस्ता समझ में आया, तुरन में लेता हूँ, जान मुझ के, बट मैं otherwise मैं बहुत सरीव बन दा हूँ, सरीव हो लेकिन ऐसा ने कि मैं बेवकुफ हो या फिर, पता है कुछ-कुछ लोग सरीव को सीधा समझ लेते हैं, यह बहुत बड़ी गलती है दुनिया की, आप कभी, आप में से आपके साथ भी ऐसा हुआ होगा रिखना, कि आप सरीव बनते हों, आप अच्छे बनते हों, बट लोग उसका नाजायस फायदा उठा लेते हैं, वो सोचते ही कि तो सरीव है सीधा हो गई है, बट उनको नहीं पता जो सरीव होते हैं, उनका दिमाग बहुत चलते हैं, बट वो इंसानियत के ना तो भी हिट होगा, यह इंडेस है, मजा आ रहे हैं नहीं, बहुत जल्दी लोग का थोड़ा सा भी इमोशनल फिलिंग में एटीच हो जाता हूं, और उस चकर में बहुत सारे गलट डीशिशन भी अपने लाइफ में, बहुत जगा नुकसान भी खाया हो मैं, बहुत पर नुकसान खयों में बस एक ही चीज कि मैं मतलब वह जल्दी भावोक हो जाता हूं लोगों की बातों में और वो उसका फाइदा उठा लेते हैं इतने बार फिर उस चक्कर में वो सोचते कि सीधा भी है कि प्रॉब्लम है अब धीरे धीरे मैं बदल रहूँ अब मैंने समझ लिया कि दुनिया खतरनाक चीज है आपको भी खतरनाक बनके रहना पड़े अब एक बात बताओ तो गल्फरेंड होने वाले बच्चे क्या सरीफ नहीं होते क्या हदे ये तो ऐसा थोड़े नहीं अब देखो यहाँ पर एक बात बता रहो अब एक बात बताओ जो मुझे लोन प्रोवाइड कर गी क्या वो भी मेरा रिस्तिदार है कैसे वो तो उनका तो काम ही लोन प्रोवाइड करना एक बैंक है वो बैंक तो सबको लोन देती है तो सबका तो न रिस्तिदार होगी वो तो जो providers of finance हो गए या फिर जो आपके supplier हो गए, customer हो गए, अब मेरे customer मालो कितने सारे all over India, तो सब क्या मेरे रिस्तेदार हो गए नहीं, तो इसलिए आप समझेए, जो हमारे franchisers हो गए, franchises हो गए, agent हो गए, supplier हो गए, customer हो गए, government, department, trade unions, providers of finance, ये लोग कभी भी related party नहीं होगे, अब related party तो हमने समझ लिया, कौन कोन होगा, person के point of view से भी समझ लिया, जो control, joint control, significant influence रखी है, या KMP है, फिर बाप का KMP है, और entity के बीच में भी समझ लिया, control, joint control, significant influence, या KMP services देता हो, और ये भी देख लिया, कि अगर माल लिजे, एक company में joint control, एक में significant influence है, तब भी related है, बी एक बच्चे का दो बापे, तो भी आपका related party नहीं, अदरवाइस आपका बहुत सरज है, हमने related party हमने देखा, तो क्या अब related party हमने समझ लिया, रिस्ता समझ लिया, यानि related party relationship मैंने समझा दिया, अब मैं आपको बताऊंगा related party transaction क्या होगा, उन दोनों के वीच में कोई भी transaction asset का खरीदना बेचना, goods का खरीदना बेचना, loan का commitment दे देना, loan का लेना देना, कोई प्रकार का transaction या event हो, है न, वो सभी related party transaction माने जाएंगे, मैंने कुछ-कुछ रखा limited purchase और sale of goods, property का खरीदना बेचना, other assets का खरीदना बेचना, goods and services देना या लेना, lease पे देना, guarantee देना, collateral व पता चल गया, कि related party relationship के है, यह मैं समझ में आ गया, और हमें यह भी समझ में आ गया, कि related party transaction के है, अब लोग बहुत हसार हो है, तो यंका भाभी, come attend this relationship lecture, मुला लो क्या, उनको भी पढ़ा दूँगा, मैं, अब यहाँ पर, I think, आपको एकदम अच्छी से समझ में आ गया, related party relation से पूरा clear करवा दिया, related party transaction भी clear करवा दिया, अब मैं बताओंगा, डिस्लोज क्या करना है, कि यह तो recognition का accounting करनी रहे, यहाँ पर दो disclosure करे, disclosure क्या करेंगे, category 1 disclosure, category 2 disclosure, दो प्रकार के disclosure करने, category 1 disclosure, आपको करना है, भले ही आपका transaction हो या ना हो, यानि related party transaction हो या ना हो, आपको category 1 disclosure करना है, और category 1 एकदम simple है, यहाँ पर सिर्फ उनको ही disclosure करना होता है, जिसके बाप है, जिसके बाप है, उनको ही disclosure करना है, बाकियों को नहीं करना है, मतलब, अगर मैं entity हो, मेरी कोई parent entity है, तो मुझे disclosure करना है, उसका नाम, अपने बाप का नाम तो बताओ, अगर आपका ब नाम बताना है और इसके अलावा दादाजी की भी दादाजी जो एकदम टॉप वाल है अल्टीमेट कंट्रोलिंग पार्टी उसका भी नाम बताओ यह भले आपने बाप की ऐसा ट्रांजिक्शन किया या ना किया एक तो बाप का नाम बताना पड़ेगा और दूसरा बाप का अल्टीमेट बाप जो एल्टीमेट डादा है एक उसका नाम बताना पड़ेगा आप बोलोगे सर हमें तो हमारे अल्टीमेट डादा का नाम ही नहीं बता इतनी फीडी आगी होगी मत बट कंपनी में पॉसिबल रहता है आपको कैटेग्री वन में पीना किसी इसमें भी KMP का और दूसरा ट्रांजिक्शन दो अलग अलग टाइप से हैं पहला टाइप से कहता है कि जो भी KMP आपका रिफ्सेदार है अब KMP को जो भी कंपेंसीशन दोगे वो डिस्लोज करो क्योंकि KMP को कोई देने वाले नहीं खुद ही निकाल देंगे KMP प्लैनिंग डेरिक्टिंग कंट्रोल करते हैं उनका कंपनी में अच्छा खासा पावर है वो खुद ही अपने कहीं ने कोई डिसाइड करके उठा लेंगे पैसे तो इसलिए बोला गया कि KMP को जो भी कंपेंसेशन दिया जा रहा है उसको डिस्लोज करो यूजर्स को पता चलना चाहिए कि उन वो साले कितने पैसे उठा रहें, कितने पैसे खा रहें, पता तो चले, तो full compensation, total compensation, कितना KMP को दिया जा रहा है, ये बताना पड़ेगा, और category wise भी बताओ, compensation, इंडेस 19 में पड़ते हैं, short term employee benefit, long term employee benefit, post employment benefit, termination benefit, service payment plan, तो इसमें आप category wise बताओ, कि कितना compensation दे रहो, तो category 2 में, ये भी तो आपक compensation दिया तो आएगा, तो compensation एक तो total और उसका breakup भी देना आपके, ये type 1 हो गया, type 2 में, जो रिस्ता कायम कहता है ना, बहुत सारा related party, relationship, तो जो जो आपके रिस्तेदार है, उनके साथ अगर आपने transaction किया है, तो disclosure करना, otherwise नहीं कर दो, यनि कहने का मतलब, बाप का नाम तो ऐसे भी आएगा, वैसे भी आएगा, उसके अलावा बाकी जो भी आपका रिस्ता है, कोई आपकी subsidiary है, किसी में significant influence है, कहीं पर आपकी MP service दे रहे हो, कहीं पर joint control है, उनका नाम कब आएगा, अगर माननीचे आप उनके साथ transaction, transaction ही करोगे, नाम नहीं आए, तो transaction अगर आप करोगे related party transaction, तब भी आपको details देना है, क्या क्या details देना है, nature of related party transaction, क्या transaction क्या आपने, seal किया, purchase क्या, क्या किया, उसके regarding पूरा information दो, कि कितना amount का transaction है, outstanding balance क्या, commitment क्या, पूरा information दो आप, आप amount of transaction भी बताओ, कि कितना रुपया का seal किया, कितना रुपया का seal किया, और आपने seal किया, तो आपको पैसे कितने मिलने है आउटसेंडिंग बैलेंस देने या मिलने कितने है commitment कुछ है क्या आपका और आपने माली जो trade receibles है उसमें कुछ डूबत खाते का आपने provision भी बनाया क्या और during the year भी अगर आपने कोई provision बनाया तो वो भी बताओ यहने कहने का मतलब माल लो for example मैं आप मेरे रिस्तिधार हो मैंने आपको good sell किया 10,000 रुपिस का credit में तो मैं nature बताओंगा और पूरा information दूँगा आपके matter में यह बताओंगा कितना 10,000 रुपिस का transaction क्या यह बताओंगा और यह बताओंगा कि मेरा अभी आपको balance मुझे कितना मिलना तो मैंने बोला कि balance 8,000 मिलना आज के date में तो balance 8,000 मैंने बताओंगा अब provision जो है पहले कितना provision पहले का कितना provision बुक किया हुए आपका पिछले सालों तक का accumulated provision और current year में कितना provision आपने create किया उसका information दूँगा तो यह आप याद कर लेना ऐसे याद हो जाएगा आपका इसमें कोई problem नहीं है पांची point रखा हुआ है यह आपका अराम से याद हो जाएगा nature of related party transaction information दूँ amount of transaction बताओ outstanding balance कितना है receible कितना मिलना है कुछ provision भी तो भी बताओ provision for doubtful debt और current year में कितना provision create किया तो भी बताओ यह provision अलग यह total provision बताने को बुल रख पिछले साल current year मिला कि और नीचे बोल रहा कि current year में कितना provision बना है यह भी आप बताई है तो इससे आपने समझ लिए एकदम अच्छे तो category 1 disclosure सिर्भ बाप का disclosure देना है बाप दादा का category 2 में compensation to KMP था और जब आप related party transaction करोगे तो यह सारी information आप provide करोगे बस बात खताब अब मुझे बस एक छुटा सा topic आपको पढ़ाना है फिर इंडेस 24 खताब तो कोई-कोई बोला था tough है कहां tough है मुझे तो कुछ tough न जज़िन यार अरिस्ता हमने कितने अच्छे से कायम किया transaction हमने बता दिया disclosure हमने बता दिया अब बस बचया government related entities तो government related entities कब कहला दिया मा लीजिए कि ABC limited एक normal entity अगर ABC limited में government का control है joint control है या significant influence है तो ABC limited को कहा जाएगा government related entity क्योंकि इसके उपर government का साया है भले वो बुरा साया हो या अच्छा साया हो है ना इसके उपर government का साया है government का हाथ है कैसे control करता है joint control करता है significant influence रखता है तो हम ABC limited को क्या मानेंगे government related entity में और government related entity को प्यादा छूट भी आ होगा है है ना बोले कि क्योंकि government लोग को काला काम करना है तो government related entity को बुला कि हम तो आपके साथ आप पे हमारा साया है हमारी आपके उपर पूरी नजर है क्योंकि हम आपको control joint control या significant influence रखते है government हर चेका फायदा निकाल लेता है तो यहाँ पर इनको exemption मिल जाता है disclosure वगेरा करते है वही चीज़ आप है significant influence रखते है तो ABC government related entity वैसे XYZ को भी government जो है वो control joint control या significant influence रखते है तो XYZ भी government related entity है तो बताओ government related entity और government related entity भाई-भाई नहीं हुए क्योंकि इस पे भी government का साया है इस पे भी government का साया है तो यहाँ पर standard कहता है कि जब दो अलग-अलग entity है और दोनों में government का साया है तो दोनों लोग भी अगर आपस में transaction करेंगे तो exemption मिल जाएग तो आप देखिए ABC limited जो है is exempted from disclosure related to transactions कोई भी transaction होगे या कोई भी outstanding balance है या कोई भी commitment है XYZ limited के साथ उसको exempt मिल जाएगा सोचो कितना पाप हो रहा है कितना पाप हो रहा है government कितना ज़्यादा पाप कर सही मेरे नजर में सही नहीं आपके नजर में सही तो बता देना पर पाप तो हो रहा देखो मैं लोग government का साय है तो भाई जो मन करे करो murder करो जो मन करे करो है ना वो वाली बात हो रही है यहां पर यहां पर ABC Limited और XYZ Limited जो है यह आपस में जो भी Transition करेंगे Outstanding Balance होगा Commitments होगा इनको Exemption मिल जाएगा क्योंकि दोनों के दोनों Government related entity है भाई भाई यह लेकिन Standard बोला कि कुछ तो गलत होड़ है तो इन्होंने बोला कुछ-कुछ नेसेसरी information तो देनी पड़ेगे पुला कि अगर आप Government related entity हो महले जैसे ABC Limited Government related entity तो आपको Disclosure से Exemption मिलेगा लेकिन आपको कुछ-कुछ तो Information देने मेंटरी क्या एक तो जिस Government के साथ आपका रिस्ता है जिस Government ने आपके उपर साया रखा है हाथ रखा है उसका नाम बता दो वह आपको कंट्रोल करता है कि जोएंट कंट्रोल करता है कि significant influence रखता हो भी बता दो रिस्ता बता दो जाए जया ना जाए जो भी रिस्ता है वो रिस्ता बता दो और तीसरा जो जो significant transaction है तारे transaction का disclosure नहीं करना जो significant transaction है उसका nature और amount मतलब बाकी जगा में हमने क्या देखा था transaction हुआ है तो disclosure होगा भले significant हो या insignificant हो माइन ही नहीं रखते है ना बाकी मैटर में लेकिन government related entities को सिर्फ और से significant transaction का ही nature और amount बताने और या फिर मान लीजिए और example छोटे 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 insignificant transaction हुए पर वो accumulate करें तो वो significant हो रहे तो वो भी हमें disclosure करना है वो भी हमें disclosure मैंने वो लिखा नहीं notes में कितना लिखो अब सारा लिखने से कैसे चलेगा तो अब यह बताओ आपको भी transaction करेगी या एक दूसरे से पैसे उधार लिए विए outstanding balance है कोई commitment है आपको exemption मिलेगा लेकिन at least आपको क्या करना पड़ेगा government का नाम बताना पड़ेगा रिस्ता बताना पड़ेगा और एकर को significant transaction है तो उसका nature क्या transaction हुआ है सेल हुआ है commitment हुआ क्या हुआ है और कितने amount है यह दूनों चीजा बता दीजे बस बात खतम तो अब यह अगर आपका हो गया है तो मैं एक दो कोशिन आपको जरूर करवाना चाओंगा इंडेस 24 का मैं जरूर करवाना चाओंगा significant के definition क्या है significant मतलब वो तो determine करेगा management management check करेगा significant क्या देखो अब कुछ बच्चे लोगे जिसके लिए 10 रुपीज भी significant होगा मुझे पता है बच्पन में मेरे लिए तो एक रुपय भी significant था पर आज की date में चलो ठीके मेरे लिए 1000 रुपय भी significant नहीं है तो वो depend करता है मतलब तो एक वक्त ऐसा था पड़ेगा 8 km ये मुझे छोटा सा बच्चा क्लास 5-6 में पढ़ता है वो ये टेंसन लिता था रोज की next day अगर उसको दो रुपय जुगाड नहीं हुए तो उसे पेदल चलना पड़ेगा 8 km वो टेंसन के मारे में इधर उदर जुगाड लगाता था एक मेरे भाईया उसक चलना पड़ता था एक वो टाइम था और आज का ऐसा टाइम है कि मैं 500,000, 24,000, 5000 तो मैं ऐसे कोई गरीब दिखता है तो मैं provide कर दे तो मेरे लिए अब वो 500,000 भी मेरे लिए significant नहीं है बट एक टाइम ऐसा था तब एक दो रुपय भी मेरे लिए significant था तो वो ही significant की परीभास तो अभी मैं quotient पे जाता हूँ 24,807 और मैं पता हमें अपने struggle से खुस हूँ क्यूंकि साइद अगर मैं struggle नहीं करता तो साइद मैं अपने पैरों पे खराबी नहीं होबाता हूँ और मेरा मानना है कि हमें जादा अगर माननीजे मिलता है ना benefits वगेरा तो हम फिर है ना अगर हम जिन्दगी में कभी struggle नहीं करते तो हम आगे भी नहीं बढ़ते तो मैं खुस हूँ अच्छा हूँ मैं तो बोलता हूँ अच्छा हूँ जो हूँ मतलब इन्हें तो साइद क्या बता मैं कभी भी है ना सिंसेर नहीं होता और मैं साइद मेरे परिवार में जिससे बाकी लोग को ज़्यादा खास नहीं करें जिनको हमेशा एक हुत है न कम जाके रखा गया उनलों को तो मैं भी साइद वैसा बन जाता हूँ तो कहीं ना कहीं अच्छे ही होता हमारे साथ बुरा वक्त कितना ज़्यादा होगा उतना आप समझ लो आपको बात में अच्छा वक्त भी मिलेगा आप फिर हाथ पाउ माने लग जाते हो आपने सब कुछ देख लिया होता है आपका दिमाग खुल जाता है फिर तो वो सा फाइदा मिलता है आपको तो यहाँ पर आप द गयाख सि ब्रेएबिस को कंच्छ अविग लिया आप तो यहाँ पर आपिसी सिव्यार आप जीक जो है उसने क्या क्या एबीसी को चंट्रोल कर लिया आक्कॉर कर लिया तो यहाँ पर Mrs. P और ABC क्या है एक ही Mrs. P ने ABC को कंट्रोल किया आपर और इधर Mrs. P का जो husband है वो XYZ में director है तो इस ते मुझे क्या समझ में आता है पता Mrs. P जो है और husband तो दुनों एक ही हो गए close person एक तरफ तो यह ABC को कंट्रोल कर रहे है और दूसरी तरफ इसका husband जो है वो XYZ में KMP है तो बताओ यहाँ पर बताओ Mrs. P जो है एक तरफ वो कंट्रोल कर रही है ABC को और दूसरी तरफ अपने husband के जरिये वो XYZ में KMP भी है तो क्या यह related party नहीं हुए हुए एक तरफ control और एक तरफ significant influence एक तरफ KMP तो यहाँ पर हम बोलेंगे ABC और XYZ जो वो related party है ना related party क्योंकि एक तरफ control और दूसरी तरफ husband के जरिये KMP तो यहाँ पर Mrs. P और husband तो close person में आगे ना तो मैं यह पता चलिए अब ABC और XYZ तो related party है आगे देखते हैं और कब लिया गए 1st June को तो 1st June से related party हुऊ 1st June से पहले तो controlling interest था नहीं ABC में तो अपरेल और मै का महना में ABC और XYZ related party नहीं था लेकिन June के महने से ABC और XYZ related party sales बोला 1st April से 31st में 8 लाग रुपीज का यह नहीं disclose करेंगे क्योंकि अपरेल और मै का महना में related party रिस्ता नहीं था Following the sale purchase by Mississippi XYZ limited begin to supply the products at a discount of 20% to their normal selling price and allowed ABC limited 3 months का credit भी देने लग यह देखो कितना धानली बाजी करने लग अब यह लोग sales of products from XYZ limited to ABC limited in the 10 month period यहनी control लेने के बाद 60 लाग रुपीज का sales हुए और trade disciples आपका last में कितना 80 लाग रुपीज का है तो आप देखो total sales तो पहले पहला दो मेना 8 लाग हुआ next 10 months 60 लाग हुआ total sales भले 68 लाग का हुआ है पर हम related party transaction में 8 लाग का नहीं करेंगे क्योंकि उस वक रिस्ता नहीं था रिस्ता बना जून से और यानि 60 लाग का ही हम disclose करेंगे तो हमने बोला था ना nature of relationship बताओ वो जो related party transaction में हमने पढ़ा था पांच point तो nature बता देंगे कि क्या है फिर हम बता देंगे amount of transaction बता देंगे outstanding balance 18 लाग का यह सब बता देंगे तो यह सारी चीज़ आपको यहाँ पर बताना है nature of rista, revenue, outstanding balance यह सब आपको disclose करना है बस बात खतम तो देखिए यहाँ पर 60 लाग की आया 68 लाग नहीं आया simple question था इसलिए मैंने बता दें question वो आप अराम से कर लोगे करवाने लाइक question नहीं मुझे अब आपको कराना है government related entity यह भी question आराम से हो जाएगा मैंने इतने अच्छे से आपको concept दिया है तो यह भी आराम से हो जाएगा आपका मुझे आपको एक अच्छा सा question कराना है that is government related entity का को question में देखता हूँ बागी question आपकी आराम से हो जाएग यह क्या इस question number six illustration में भी एक question होगा यह यह वाला question देखता हूँ government GA directly control करता है entity 1, entity 2 government GA entity 1, entity 2 को control करता है तो क्या entity 1 government related entity जी हाँ entity 2 भी government related entity है फिर क्या बोला it directly controls entity A and entity B through entity 1 and entity C and entity 2 यह entity 1 और 2 के जरिये यह इनको भी control करता है तो यह भी government related entity हुआ तो आप मुझे बताईए अगर entity A और entity C आपस में कोई transaction करें तो exemption मिलेगा है हाँ मिलेगा तो क्योंकि दोनो government related entity अब यहाँ पर आप यह मत बूला यह तो इसके अंदर है यह इसके अंदर है वो हम government related entity के बात करें यहाँ पर दोनो government related entity है तो दो government related entity वो दो अलग-अलग government related entity अगर आपस में transaction करेंगे तो वो related party माना तो यह सारे आपस में transaction करेंगे वो अलग बोल दो आपस में transaction करेंगे ने लोग वो exempt होगा क्योंकि government related entity तो अलग-अलग आपस में अगर कोई transaction करेंगी वो exempt यह हमने समझाए आगे दिखते हम परसन एक्स इसे member of key management personal entity one यहनि entity one में यह केमपी है अब बताओ Mr. X अगर entity one का केमपी है तो मैं यह तो मालनेता हूँ कि Mr. X जो है entity one का रिस्तिदार है चलो ठीक है Mr. X entity one का अगर रिस्तिदार हुआ तो इसके साथ साथ इसकी जो family के तो इतने मुझे ही तो समझ मैं कि यह circle के अंदर आएगा यह सब circle के अंदर आएगे group members से Mr. X अगर एक का रिस्तिदार है तो सभी का circle के अंदर सभी का रिस्तिदार होगा मैं agree करता हूँ आगे क्या बोलना चाहे examine the entity to whom the exemption for disclosure to be given and for the transition with whom तो यह exemption की बात कर रहा है हमने exemption एक ही जगा में पढ़ा था government related entity में तो मैं यह बोलूँगा यह सब को एक दूसरी के साथ transaction करेंगे exempt है तो कि सब के सब government related entity बट Mr. X जो है न यह थोड़े न government related entity यह तो entity नहीं है पहले बात पहली बात तो यह entity नहीं है government not a government related entity not a GRE तो एक बात बताओ अगर entity X जो है वो entity A के साथ में transaction करेगा तो क्या exemption मिलेगा नहीं मिलेगा हाँ यह बोलेंगे यह रिस्तिदार तो है कि close भी करो exemption नहीं मिलेगा इसलिए नहीं मिलेगा और entity A is financial statements the exemption of index 24 applies to transaction with government G तो entity A का government G के साथ exempt है transaction with entities 1 and 2 B, C, D इन सब के साथ exemption मिलेगा है लेकिन person X को exemption नहीं मिलेगा क्योंकि person X जो है वो government related की नहीं है तो आपको यह समझ में है अभी Mr. X इन सब का रिस्तिदार है और इन सब के साथ यह transaction करेगा तो वो related party transaction में आएगा disclose करना पड़ेगा और Mr. X को यहाँ पर exemption नहीं मिलेगा क्योंकि यह government related entity नहीं है तो अगर यह समझ में आया तो मेरे ख्याल से अब मुझे आपको कुछ कराने की आवस सकता नहीं है अब आपको पूरा अच्छे से समझ में आ गया illustration 5 भी bonus में question करा देता हूँ मन हो गया तो करा देता हूँ power limited producer electricity का transmission limited regularly purchase करता है electricity power से power limited का financial यह 31st March को end होता हूँ उसने 100% ले लिया transmission का तो transmission और power limited यहाँ पर related party है क्यों क्योंकि यहाँ पर power ने transmission limited का 100% sets ले अगब July 15, 2001 से तो कि July से पहले related party था नहीं April, May और 1 से लेके 15 July तक related party नहीं था आगे however the entire share holding is disposed on 21 March तो related party relationship कब तक था 15 July से लेके 21 March तक 15 July से लेके 21 March तक जो भी transition होंगे वो related party transition में आएंगे और उसका आपको disclosure करना पड़ेगा उसके पहले का भी नहीं है relation उसके बाद का भी relation नहीं है यानि कहने का मतलब आप किसी को girlfriend बनाओगे girlfriend बनाने से पहले तो आपकी girlfriend नहीं थी उसके पहले के transaction related party नहीं होंगे फिर ब्रेक अप करने के बाद भी वो आपकी रिस्तिदार तो नहीं है तो उसके बाद की भी transaction related party नहीं माने जाएंगे यहीं जो आपका girlfriend का period था ना दो चार मेने छे मेने जितने भी आपने चलाया वो पीरेडी related party उसी पीरेड का related party transaction आपको याद रखना और आप हिसाब ले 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 ना उससे फिर है ना अगर खर्चा किया तो बोल देना देखो इतना time period मेरी girlfriend थी कितने time period में मैंने इतना खर्चा किया मुझे उसका पैसा दे दो एना पैसा मांग ले ना ठीक है चलो तो I think यह सब girlfriend वगेरे डाल देता हूं न तो थोड़ा सा clarity आ जाती है तो इसली के साथ मैं इंडेस 24 को भी अलविदा करता हूं मैंने पूरा समझा दी आपको अब बचे कुछे कुशन अब अराम से समाल लोगे तो अब हमारा बचता है क्या Indus 8 मुझे आपको करवाना है और Indus 8 करवाने के बाद मैं आपको break दूँगा चोटा सा और उसके बाद हम Indus 16, 38, 40 कर लेंगे मतलब क्या अभी तक हमने 8 Indus खतम कर दिये हैं हाची है हमने 8 Indus क्या बात मैं अब सुबे से लिख्या अभी तक साड़े दस बेजे से जो बैठा है बहुत बढ़िया चीजा और quality ऐसा भी नहीं कि हमने बेकार पढ़ा है मैंने अराम से पढ़ाया क्योंकि मुझे लगा समय है और हम अराम से cover up कर लेंगे और हमने बहुत अच्छा पढ़ा है मानना पढ़ेगा तो अभी हम इंडस 8 में आ सकते हैं इंडस 8 का भी Cracks Notes भी मैं खोल लेता हूं मैं बार बार बीच में Cracks Notes में इसलिए खोलूँगा मैं क्योंकि मैं Cracks Notes हमें Sum Up करने में Help करेगा अधर वैस जो Mean Notes से आपको थोड़ा Sum Up करने में दिक्कत आ सकती क्या पता तो Cr क्या चीज़ा आपको एक्जाम के लिए दिहान में रखना है तो एक बात है मैंने देखा कॉफी पीने के बाद ना एनर्जी आ जाती है यह तो फैट है मतलब मैंने मतलब पहले भी मैं पढ़ाता था पर मैं यूज्वली कॉफी नहीं पिता हूं तो मैंने घुता है नहीं जाता था पहले आज तो सुचो इदम मतलब खतरना चीज़े क्या सुभमजी सरम करो मैं सुभे से बोल रहा हूं तो मैं पढ़ा रहा हूं आप लोग ब्रेक ब्रेक कर रहे हूं मुझे ब्रेक मांगना चाहिए पूजा जी मैं नोट सेर कर दूँगा 16, 38, 40 के नोट जो है वो मैं देख के सेर कर दूँगा पहले ये खतम कर लेते हैं लेकिन जस्परीच चे रोज कॉफी मत पेज़े कॉफी रोज पेना सही नहीं है कभी कभार पी वो जादा सही है तो यहां पर चैट बॉक्स में जो जो बैठे वो सुबह से बैठे है न ऐसा नहीं कि वह सेकेंड हाप में वापस जोइन कर रहा हुए एसा है कि सुबह से बैठे हो इंडेस 8 में आजो कोई जाओ मत इंडेस 8 में आओ हम खतम करते हैं मैं बैठा हूँ तो आप भी तो बैठोगे न और अबी तक सब कुछ मज़ा आ रहा है एकदम अच्छे से अगर समझ में आ रहा तो लाइक करो समझ में आ रहा तो लाइक भी करना प्रेक मत मांगो यार प्रेक मांगने से पहले सरम करो एक्जाम देखो कितने दिन के बाद हैं बहुत सारे बच्चे सुबह से बैठे हुए सब बहुत सारे बच्चे सुबह से बैठे हुए बहुत अच्छी बात है आप लोग ऐसे मोटिवेटेट रहते हो ना पढ़ने के लिए तो मुझे भी पढ़ाने का मन कर रहा है तो मेरा तो मेरा टार्गेट था वो तो एच्छी हो जाएगा पर आप अगर पढ़ोगे तो म मैं और पढ़ाऊंगा आपको है ना देरे देरे तो कम होंगे वो तो फैक्ट है ही सारे बच्चे में उतनी वो एनरजी नहीं रहती कि वो सुबह जितने थे वो लास्ट में भी रहेंगे बच्चे बाग जाते हैं और बाकी लाइक जरूर से कीजएगा आजो अभी हम इंड स्ट इस अिस टूर्ट करें पार मेरी गल्ट्रिण मगा मच्च्या है मतलब कहा होते है मगर मच भोल रहों मगर मच बोर्यों पम सबрийन तर आपके साथ तो चान्म चैन में पियार करते हूं 1556 likes हुए अभी है मैं सुछाद था तूथाउचन होंगे पर नहीं होगा लगता अभी लाइव में तो नहीं होगा लगता है कि 2000 पहुंचा आओगे मेरे क्याल से समने लाइक करी दिया होगा बहुत सारे बच्चे में होँगे तो थाउजन लाइक्स नहीं होगा मुझे नहीं लगता है अब उमीद छोड़ दिया हमें चलो तो अभी तक आठ इंडर्स हमने खतम किया है अच्छी तरीके से कोश्चंस के साथ बताओ वर्थ वर्थिट था ना आज का दिन बेकार तो नहीं किया ना मैंने आप लोग का वर मज़ा तो आया ना अच्छे से एक्साइटमेंट थी आप लोगों में भी मेरे में भी क्या पढ़ेंगे करेंगे सारा तो वह एक्साइटमेंट जो था मला फूल वर्थिट तो था ना अच्छे से सच में था ना धूट तो नहीं बोल रहे हैं मागा मच्छा क्या मतलब कि हमें तो ग ही नी समझा चलो बहुत बढ़िया मज़ा है कल SFM का test लेंगे आज ने लिया था आज तो अभी live में बैटे तो कैसे लेंगे कल लेंगे और आप कैसे लेते हैं आप यहां live देखते हैं कि test देते हैं चलो तो यहां पर आप देखिए आगे हम बढ़ते इंडेस 8 अब हम start करते हैं इंडेस 8 में मैं आपको क्या पढ़ाओंगा मैं आपको तीन चीजे पढ़ाओंगा accounting policies changes in accounting estimates and errors यह तीन चीज अलग अलग से पढ़ाओंगा मैं और मैं आपको बता दू accounting policies और errors का accounting जो होता है वो retrospectively होता लेकिन estimates हमने पहले भी पढ़ा है changes in accounting estimates estimates में जो भी changes होते हैं उसको retrospectively नहीं करते हैं उसको prospectively करते हैं लास में में पूरे accounting आपको prospectively में तो कोई problem ही नहीं जिस period में change हुआ उस period में चितना change हुआ उसका corresponding effect दिखा तो penal के साथ बात खतम लेकिन जब हम retrospectively करते हैं तब थोड़ा समाँ पर मेहनत होते हैं हमें back date में जाके retrospectively adjustment करना पड़ते हैं जरत पड़ती तो हम third balance sheet भी बनाते हैं तो वो कैसे क्या बनेगा वो सारी चीज़े मैं आपको समझा दूँगा tension की बात नहीं है अभी फिलाल हम index 8 में क्या कहता है वो सारी चीज़े पड़ते हैं तो आप देखिए यहाँ पर index 8 में सबसे पहले मैं आ accounting policies समझांगा अब एक बास समझ दो accounting policies accounts में लगता है cricket में क्या लगता है cricket की policies होती है cricket में है और अलग-अलग जगा मेंierungs policies होती देखे गौवर्मेंट की अपनी policy होते हैं वो government policies कहते हैं हमारे घर पे भी मम्मी पापा की policies रहती है तो आपको हर जगा policies तो मिलेगी हर जगा policies रहती है policies के अंदर क्या रहती है rules रहते हैं policies के अंदर rules के अलावब और भी बहुत सारी चीज़े रहती है मतलब कहने का मतलब अगर हम घर पे रहते हैं तो हमसे रूल्स को ऐसा नहीं कि सिर्व हम रूल्स को फोलो करते हैं रूल्स के अलावा कुछ-कुछ principles होते हैं कुछ-कुछ practices होते हैं उन सब का combined policy खेलाता है इसलिए accounting policies में आप दिखे constructive obligations वगेरा भी आते हैं इसके अलब अब प्रतिष्ठा होगी अनुसासन मनलब rules होगी आपका है न और प्रतिष्ठा ये सारी चीज़े आती हैं इसके अंदर principles भी आ जाते हैं, basis भी आ जाता है, convention भी आ जाता है, rules भी आ जाता है, practice भी आ जाता है ऐसा नहीं कि index जो बना गया वो जहां पर rules है नहीं, कहां rules से बहुत सारी जगह में rules नहीं, बहुत सारी जगह में management के ओपर छोड़ा गया है कि आप अपने ही हिसाब से, provision वगेरा में कहां rules है, बहुत सारी जगह में आपको accounting policy खुद से frame करने भी दिया जाएगा, अगर मानली जो for example, index कुछ भी नहीं कहता, silent है तब management खुद से accounting policy बनाते हैं, और कितने सारी जगह में तो choices भी दिया है, कहीं पर आप cost model लगा सकतो, कहीं पर revolution model लगा सकतो, inventory cost formula में आप क्या कर सकतो, आप FIFO method या weighted average लगा सकतो, और भी बहुत सारी जगह में जहां पर management अपना judgment के साब से, वो decision लेगा, उसके लिए significant transaction है या नहीं है, तो इसलिए आप समझ जाइए, कि जो हम अभी इंडे सारे पढ़ रही है, रूल्स नहीं है, यह accounting policies है, तो जितनी सारे इंडे से न, यह क्या है, यह accounting policies, तो हमें जब financial statements prepare करना है, तो हमें क्या करना होता है, accounting policies के हिसाब सी financial statements prepare करना हो, इसका फाइदा क्या, इस से comparison करने में मदद मिल, जैसे अभी आप दो companies को compare कर पाओगे, क्योंकि दोनों companies का accounting policy सेम है, that is index, तो आप compare कर पाओगे, अब तो across the globe भी comparison होने लग गया, इसी वर्यस से तो AS से index बना, ताकि जो बाहर की investors है, उनको problem ना हो, उनको हमारे financial statement समझ में है, इसलिए हमने align कर दिया IFRS है, ताकि same accounting policies हो, same practices हो, same rules हो, same principles हो, इसलिए 95% से भी ज्यादा चीज़े हमने IFRS से adopt किये, converge तो नाम का converge बोले, कुछ छोटे छोटे जगा में तो convergence किये है, बागी तो पूरा का पूरे adopt कि हमने IFRS को, तो I think आपको समझ में आगे है कि accounting policies सबसे पहले क्या चीज़े, अब मै आपको लेके चलता हूँ, crux notes पे, देखो, accounting policies के principles, basis, convention, rules and practices है, जिसको apply करके, हम financial statements को prepare करते हैं, अब accounting policies कैसे select करें और apply करें, यहापर कुछ कुछ चीज़े आपको याद भी रखना होगा, firstly, आप क्या करो, specific index को लगा रहे हो, मतलब आप accounting policies apply कर, यह index जो है, वो और कुछ यह accounting policies थी है, index के थीए, इन्डेस के अंदर आप दिखना rules भी है, बहुत सारी जगा में, बहुत सारी जगा में आपको past practices की बेबात करता है, बहुत सारी जगा में principles की भी बात करता है, बहुत सारे जगा में basis की भी बात करते है, चो इसलिए जो index है, वो सभी चीज़ों को से ऐसे करना पड़ेगा income tax बताओ कहीं पर भी आपको छूट देते हैं कि management का judgment management अपने इसाब से कर लेगा आपने अगर income tax पड़ा है कहीं पर भी आपने देखा कि management के ऊपर छोड़ दिया जाते हैं कि आप अपने इसाब से depreciation निकाल लो आप अपने इसाब से यह कर लो वो कर लो नहीं हर जगा में कानून होंगा तो मैं income tax एट को फिर भी मैं rules बोल सकते हूं बट मैं इंडेस को rules नहीं बोलूँगा accounting policy बोलूँगा क्योंकि इसके अंदर rules के इलावा principle, basis, convention, practices वगेरा सब कुछ रहते हैं इसके अंदर सब कुछ रहते हैं तो अब आपको समझ में है कि हम पहले तो question में आपको क्या बोलना है how to select and apply accounting policies firstly हम बोलेंगे कि इंडेस को apply करो अब मानलो कुछ-कुछ ऐसे matter होंगे कुछ-कुछ ऐसी जगा होगी जहाँ पर इंडेस silent है जिसने मालो for example मैं यूट्यूबर हूँ मैंने बहुत बड़ी company खोली है अब उससे related मेरा बहुत सारी मामले ऐसे आ रहे है जहाँ पर यूट्यूबर के लिए कुछ-कुछ जगा में मान लीजी इंडेस silent है तो वहाँ पर वो क्या करेगा वो खुछ से accounting policy को frame करेगा जी हाँ मतलब अगर इंडेस में कुछ नहीं कहा गया यानि in the absence of specific इंडेस management अपना judgment लगा कि develop करेगा कुछ से accounting policy को और फिर उससे apply करेगा develop करेगा और apply करेगा accounting policies को और वो इस प्रकार से develop करे accounting policies को ताकि वो users के लिए relevant हो कि वो users economic decision ले सके users के लिए relevant हो और वो reliable हो यानि उससे जो financial statements आपका बनेगा वो आपका reliable हो मतलब faithfully represent करे balance it को, P&L को, cash flow को और वो neutral हो, unbiased हो, prudent हो, complete हो all material aspects में तो यह आप कहीं न कहीं याद करनी की तरना अगर आपके लिए possible है तो मैं बता रहो अब मैंने आपको क्या समझाया, how to select and apply accounting policies मैंने आपको क्या बताया, firstly हम apply करेंगे specific index, secondly अगर index absent है, तो management क्या करेगा, अपना judgment लगाके, develop करेगा accounting policies, फिर उस accounting policies को apply करेगा, पर develop करने का यह मतलब नहीं, अपने मनमुताबिक develop कर लेगा, वो इस प्रकार accounting policy को develop करे, कि वो relevant हो users के लिए, क्योंकि users के लिए तो funds statement बना रहे, तो उनके लिए relevant हो, थाकि वो economic decision properly ले सके, आगे जाकि उनको sales रखना है, बीचना है, क्या करना है, और साथी साथ वो reliable funds statement भी present करे, यह बैलेंसीट, penal, cash flow वगेरा reliable हो, prudent हो, complete हो in all material aspects है ना, neutral हो, unbiased हो, यह सारी चीज़ आपको समझना है, और अब यहाँ पर standard क्या बोल रहा है, कि जब आप judgment बनाओगे ना, तो अपने घर में बैठे बैठे ना, घर से खुद से accounting policy मत बनाओ, आप एक काम करो, हमें पता आप इतने जादा होनहार नहीं ह आपको इतना दिमाग नहीं होगा, आप एक काम करो, जब आप accounting policy को develop करोगे, है ना, तो develop करते से में, आप इन चीजों को refer कर लो, किसको refer कर लो, माल लीजिए, आपके कोई matter में, index silent है, तो अब देखो कि similar issues में, index ने कुछ बोला है, कि अगर similar issues में, index ने कुछ बोला है, तो उसकी बात सुन लो, आप आप, उस हिसाब से अपने, अपना accounting policy develop करो, अगर आप बोलो है नहीं सर, similar resource में भी, index ने कहीं पर कोई deal नहीं किये, तो अब देख लो, जो conceptual framework के न, conceptual framework को follow करके, आप accounting policy develop करो, वहाँ पर भी कुछ नहीं मिल रहे है, तो जो आपका international accounting standard board है, उसका ज अलग-अलग countries के और भी तो standard setting bodies है, जो कि similar conceptual framework के हिसाब से standard को set कर दी है, जैसे हमारा इंडिया में, जैसे अलग-अलग country में अपने उनका भी कुछ-कुछ accounting policy बनाया हुआ होगा, तो जो बाकि दूसरे standard setting body से, उनका reference ले लो, और अगर वहाँ से भी मदद नहीं मिल रही है, तो similar industry जो practice हो रही है, आप जिस sector में हो, उस sector की industries क्या practices follow करती है, आप उनको follow कर लो, मैं बता रहो, यह आपको रट्टा मानना पड़ेगा, और यह आपका इस order में ही चलेगा, यह आपको जब आप मलब कहने का मतलब यह related में बता रहो, इंडेस लगाना है, इंडेस अपसे इंडेस तो develop करोगे, develop करो ऐसा कि वो relevant हो, reliable हो, और यहाँ पर मैंने आपको ही समझा है, judgment करते समयगे, इंडेवलोप करते समयगे, आपको इस sequence में जाना है, पहला, इंडेस देखो कि कहीं कोई दूसरा इंडेस डील तो नहीं कर रहा, similar resource में, second conceptual framework, third most recent pronouncement of international accounting standard board, तो था other standard setting bodies and part 5 हुआ, similar industry practices, यह आपको याद करना हो, यानि इस प्रकार ही आपका क्या होगा, accounting policy develop होगा, तो देखा जो तो कहीं न करे standard आपको कम ही मोका दे रहा, खुद से develop करने का, वो बोल रहा, आपको इसको refer करके ही develop करना चाहिए, अब क्या हम accounting policy एक बार हमने apply कर दिया कुछ, क् उसे change कर सकते, standard इसके सक्त खिलाव है, वो बलता आप change नहीं कर सकते, हाँ, एक दो matter में आप change कर सकते, आप या फिर जो भी accounting policy follow करो, आप उसे consistently follow करोगे, आप change नहीं कर सकते, चेंज आप दो ही condition में कर सकते हो, या तो change is required by index, जैसे पहले अगर मैं बोलो, पहले index 17 हुआ करत लिए, इंडेस के requirement के वज़े से change हुआ तो हम change कर रहे हैं, हम change कर सकते था, और दूसरा हमारा, माल लीजे हमी लग रहा है कि पहले, follow for example, हम पहले cost model follow करते थे, और property, plan and equipment का valuation करने के लिए, measurement करने के लिए cost model हम follow करते, तो हमें हमेसा cost model ही follow कर रहे हैं, लेकिन अब क्या हुआ अब हम हमारी company को listing करा रहे हैं, और हमारे sector, हमारी industry की जो similar companies हैं, वो सभी similar companies जो public listed हैं, वो सभी माल लो revolution model follow करते हैं, तो हमें लगा कि अगर हम भी revolution model follow करें, तो ज़्यादा सही रहेगा क्योंकि हमारे sector की जितनी भी companies हैं, वो सभी revolution model follow कर रहे हैं, और users के लिए ज़्यादा relevant होगा जादा reliable होगा तब आप accounting policy को change कर सकते हो क्योंकि जब हम accounting policy develop भी करते हैं तो हम यही बात को ध्यान रखते हैं कि वो user के लिए relevant हो और reliable हो वैसे ठीक वैसे ही जब हम change करेंगे तब भी हम यह देखेंगे कि क्या वो user के लिए relevant या reliable हो मतलब कहने का मतलब accounting policy के जो दो point है वही change के देखो accounting policy में पहला point कहा था इंडेस लगाओ change भी कप करोगे जब इंडेस का requirement है change करो दूसरा आप अगर develop करोगे accounting policy को develop करोगे तो इस बात को धिहान में रखोगे कि वो users के लिए relevant हो और reliable हो तो change भी अब तभी करो जब आपको लगता है कि change करना ज़्यादा सही होगा user के लिए ज़्यादा reliable और relevant होगा तभी आप change करोगे तो जब आपने accounting policy याद कर लिया तो आपका change in accounting policy अपने आप याद हो जाएगा दोनों link ठेक दूसरे से आपको यह linkage समझ में आया आपको अब एक बात और बताना चाहता हूं कि कुछ-कुछ मामले में हम उसे change in accounting policy नहीं बोलेंगे अब मालिजे कोई नई accounting policy आईए पहली पहली बार कोई नई accounting policy है जिसे हम लगाड़े तो वो हमारी थोड़े ना change in accounting policy है वो हमारी change in accounting policy में जैसे इसका example में अगर लू तो यहां पर आप देख लीजें मालो एकदम कोई नहीं पहले agriculture का को accounting policy था यह नहीं तो हम नहीं लगा रहे थे अब agriculture का accounting policy आ गया तो नया accounting policy आया तो हम उसको अब लगा रहे पहले हम agriculture का normal accounting करते थे अब इंडर्स 41 आने क्या था हम इसको 41 के सबसे accounting करते हैं तो नया accounting policy को apply करना doesn't mean change क्योंकि change कहां से हुआ पहले तो था ही नहीं अब नया से मैं accounting policy apply कर रहे तो यह change in accounting policy नहीं है और डूसरा आपका business करने का manner बदल गया जैसे मालो for example पहले मैं land and building को business purpose के लिए यूज कर रहा था तो मैंने उसे property planned and equipment classify अब मैं क्या कर रहा हूँ अब मैंने उसको rental पर दे दिया operating lease पर दे दिया तो इंडर्स 40 लगेगा क्योंकि अगर मैं land and building को क्या करूँ मैं leases पर दे दूँ तो अब वो मेरे लिए investment property है ना कि property planned and equipment अब उस पर इंडर्स 16 नहीं लगेगा उस पर लगेगा इंडर्स 40 तो क्या यह चींज इन accounting policy नहीं कि मेरा business करने का तरीका बदल गया है उस वज़े से मेरा दूसरा इंडर्स लग रहा है तो यह चींज इन accounting policy नहीं समझ में आ रहा है एक दम अच्छे से समझ में इसके अलावा एक और बात करते हो एक्जांपल फंक्शनल करनसी हम फंक्शनल करनसी इंडर्स 21 में जब determine करते हैं तो कैसे करते हम देखते हमारा primary economic environment कौन सा जह हम operate करते हैं तो ऐसा नहीं कि हम अपनी करनसी इंफ्रेंस करते हैं उस इस दाफते हम फंक्शनल करनसी डेटर्माइन करते हैं यहां पर को accounting policy चोईस तो है नहीं अब कल को बाद में मान लिजे हमारा फंक्शनल करनसी बदल गया due to change in business बिजनस में चेंज हो गया मतलब अब हमारा primary economic environment इंडिया नहीं रहा अब हमारा primary economic environment मान लो यूस है तो हमारा फंक्शनल करनसी अपने आप चेंज हो का हम चेंज नहीं कर रहे हैं यहां पर चेंज इन फंक्शनल करनसी भी आपका चेंज इन accounting policy नहीं है क्योंकि अगर आपका business करने का manner बदल जाएगा तो आपके फंक्शनल करनसी भी बदल सकती है तो आप यह समय लो जब आपका business करने का manner बदलते हैं तो आपका इन पर चेंज हो ऑप हम चेंज नहीं कर रहे होते हैं तो वह कोई अपका पॉलीसी लगाओगे वह भी चेंज इन accounting पॉलीसी जो भी होगी आप ध्यान रखना अगर चेंज इन accounting पॉलीसी तो रेट्रोस्पेक्टिव यह अब अपकान्टिं करोगे अनलेस आप देखोगे कि कुछ-कुछ मामले में जब accounting policy change होता है तो transitional provision हमें मिलता है जैसे index 17 से जब index 116 में हम आए तो index 116 में already transitional provision है जहाँ पर retrospective approach या modified retrospective approach से आप accounting कर सकतो तो वहाँ पर अगर guidance दिया तो उस हिसाब से करो अगर कुछ भी guidance नहीं है तो आपको retrospectively करना प्योर retrospectively आपको accounting करना है तो इसे के साथ change in accounting policy खतम है तो आपको exam oriented मैंने समझा है अगर मैं आपको detail में समझाने को जाओ तो बहुत समय लगेगा तो exam oriented आपको यह समझना है accounting policy एक बार recap दे दे रहाँ फटा-फट accounting policy क्या है specific principle, basis, convention, rules and practices यह आपको exam में लिखना है पहले कोई भी question accounting policy का यह लिखिएगा applied in preparing and presently financial statements फिर हम बोलेंगे अगर हमें बोले कि कैसे हम accounting policies को select यह apply करेंगे यहाद करना है क्योंकि कुछ-कुछ case study में यह आपको डालना पड़ेगा question आप करोगी illustration वगेरा अराम से होगा आपका सारा तो जब आप करोगी आपको खुदी पता चल जाएगा कि यह सब आपको याद करना पड़े firstly अब apply करोगे specific index अगर absent है तब management अपना judgment लगा कि develop करेगा और apply करेगा accounting policies को जो कि relevant हो user के लिए और reliable हो ताकि financial statement fitfully represent करें balance it, PL, cash flow वगेरा prudent हो, neutral हो, complete हो in all material aspects क्या दि हो जाएगा दू-चार बर read करोगे तो और क्या हम judgment जो लगाए अपनी हिसाब से नहीं judgment लगाते हैं समय आपको यह refer करना पड़ेगा यह तो आपको याद करना ही है फिर change in accounting policy कब हो सकता है जादा relevant और reliable होगा तब आप change करोगे तो इन दोनों से यह change वाला आपको याद हो जाएगा कब-कब change नहीं मानेंगे नया accounting policy अपलाई करना या फिर manner of business को change करना है ना जैसे change in functional currency, pp to investment property यह तब ही होता है जब business करने का manner बदलता है तो ऐससे situation में हम नहीं बोलेंगे कि change in accounting policy है और ध्यान रे last में finally आप accounting policy अगर change हुआ है तो आपको change को retrospectively effect देना है तो इसने related retrospectively कैसे effect देना है वो मैं last में आपको बताऊंगा एक दो question करागी एक cherry limited वाला question है दो question है वो दो question में अच्छे से करा दूँगा तो retrospectively आपका क्या है वो clear हो जाएगा अभी मैं आपको next पढ़ाऊंगा change in accounting estimates change in accounting estimates क्या होते है देखिए हम कितने जगा में estimation basis में काम करते हैं कहां estimation basis में काम करते हैं इंडे 67 में पढ़ाया था है यहां पर uncertainty uncertainty रहती है amount में uncertainty या फिर timing में uncertainty वहां पर हम estimation करते हैं estimation हम कैसे करते हैं अपने past experience है और जितना हमारे पास information available है उस date में उसकी जबसे हम estimation करते हैं तो माल लिए आज 61 मार्च मेरे पास जितना past experience है मेरे दिमाग में और जितना मेरे पास information है उस हिसाफ से मैंने estimation कर दिया अब later on next year next year मेरे estimation बदलेगा yes मेरे पास और experience आगिए तूसरा मुझे क्या बता है और नया information मिल गए मेरे estimation बदल जाएगा है ना तो estimation आपका बदलता कब है changes in accounting estimate कब होता है जब आपको ज़्यादा experience हो जाए और या फिर आपको नया information मिल जाए तब आपका estimation चेंज होता है तो आप देखिए due to uncertainties involved many items in financial statement can only be estimated क्योंकि बहुत सारे items को हम estimate करते है estimation क्या-क्या चिछका हो सकता है अब provision बनाते हैं न case वगेरा filing हो गया provision बनाया warranty obligation का provision बनाते हैं bad debts का provision बनाते financial asset, financial liability का भी हम fair value estimate ही तो करते है fair value क्या करते हैं estimate करते हैं level 1, level 2, level 3 के आप से estimation ही तो है fair value भी accurate कहीं नहीं मिलेगा estimation ही होता है quoted price को छोड़ तो otherwise estimation ही चलता हमारा useful life हो गया expected residual value यह सब भी estimate करते हैं यह बाद में बदल सकता है estimate may need revision estimate आपका revise कब होता है जब आपको नई information मिल जाती है या फिर आपका ज़्यादा experience हा जाता है तो दूई मामले में आप estimation चींज करते हैं usually निया information जब आपको मिलेगा और ज़्यादा experience हो जाएगा आपका जैसे आप मैं आज से 4-5 साल पहले estimated बता था कि paper pattern कैसा होगा अब मेरे पास और निया information आगया और 4-5 साल का data आगया और दूसरा अब मैं और ज़्यादा experience हो गया तो मैं 4-5 साल पहले जो estimated paper pattern बता पाता आज तो मैं ज़्यादा बता पाऊंगा आपको तो वही वाली चीज है निया information and more experience यह दोनों वर्ड एक्जाम में आना चीए estimation तभी revise होता है जब नया information मिल जाता है यह ज़्यादा experience हो जाता है और estimation हम हमेशा change करते है prospectively retrospectively कभी भी नहीं करते है accounting policy का change retrospectively होता है but estimation prospectively होता है prospectively का मतलब जिस period में आप change कर रहे हो उस period में देख लो कितना net effect आरा change का उस period में उतना net effect दिखा तो P&L के साथ बात खतम अब हम errors की भी बात करते है errors का भी हम क्या करते हैं retrospectively ही treatment करते है यानि अगर मैं आपको बोलू accounting policy change और error के मामले में हम same treatment करते है same तरीके से आपका treatment होता है retrospectively errors कब माना जाता है आपका देखो हमने पुराने पाप की वो errors मान लीजे हमने कोई machinery खरीदा उसको खर्चा दिखा दिया था पहले उथा machinery asset दिखाना था हमने खर्चा दिखा दिया या मान लीजे हमने कोई sale किया उसे recording नहीं किया था तो उस period में revenue किसी भी प्रकार का कोई transaction है जिसको हमने omit कर दिया और या फिर मान लीजे मैंने 10 lakh रुपीज का machinery खरीदा गलती से 1 lakh का दिखा दिया मैं misstatement कर दिया यानि omission कर दिया कितने वार तो पूरा का पूरे omit कर दिया और या फिर मान लीजे misstatement कर दिया गलत amount हो सकता है या फिर मान लीजे machinery खरीदा दिखाया खर्चा ऐसा भी हो सकता है classification में भी गलती हो सकती है मान लीजे current asset होना था मैंने non current asset दिखा दिया बहुत सारी गलती यह सब हो सकती है न तो बहुत सारी अलग-अलग आप गलती यहाँ पर क्या कर सकते हो कर सकते हुँ हूं- है लिजए finance cost का खरचा था हमने mistakenly other expense में दिखा दिया स्टेट्मेंट ाफ inhale में दिखाता हैं ना finance cost हम अलग से लिखाते अर्थर expense का अलग item दिखाते तो finance cost का खरचा finance cost के exits में जाना था हमने गलती से in sorts में दिखा दिया, non current डिखाना था हमने current classify कर दिया, यह सारे क्या error ही तो यह गलती है, तो यह error अब आगे में बता दाओं किस-किस प्रकार के किस-किस type के error हो सकते, mathematical mistakes आपका error हो सकता है, omission हो सकता है, mathematical mistakes मतलब 10 लाग को 1 लाग दिखा दिया, omission कर दिया, fraud भी error है, fraud भी कहीं कहीं error, intentionally करो या unintentionally करो, error ही हुआ, fraud भी error में आएगा, तो ध्यान रहे, error includes fraud, misinterpretation of facts, accounting policy apply करने में mistake कर दिया, accounting policy apply करने में कुछ mistake कर दिया, तो यह सारे error है, माल यह पिछले साल आपने post model follow करना था, क्योंकि consistently आप post model follow कर रहे हो, पर अपने revolution model follow, तो error ही तो है, गलती करी न अपने, तो उसको ठीक कैसे करेंगे, वो मैं आपको समझाओंगा, कैसे ठीक करेंगे, अब आपको यह समझाना मुझे ठीक कैसे करेंगे, error का, देखू, मेरी बात ध्यान सा सुनना, कैसे हम error को ठीक करेंगे, जैसे मान लीज़े, for example, 2012 में हमने गलती किया था, आज हम 2023 में है, और 2023 में before approval of financial statement हम बैठ है, अभी तक financial statement approved नहीं हुए, यानि 2023 का मान लो हम एक जुलाई को है, फरस्ट जुलाई 2002 में हम, और अभी तक पिछले साल का, 2012 का financial statement approved नहीं हुए, तो as per indus 10, हम बोलेंगे, ये error हमें पता तो चली गया, fraud और जो भी हो, ये error हमें पता चली गया, और condition तो 2012 को exist करता था, तो हमें क्या करना चाहिए, financial statement approved नहीं हुआ, हमें indus 10 की मदद लेते वे, adjusting event मानते वे, इसको हम क्या करेंगे, 2012 का financial statement को alter कर देंगे, ठीक कर देंगे, फिर approve कर वा लेंगे, तो यहाँ पर तो कोई problem ही नहीं, लेकिन सोचो, अगर आपका 2012 का error है, लेकिन आपको 2023 में पता चला, after approval, तो क्या करोगे, अब तो हम 2012 को ठीक नहीं कर सकते, मैं अगर ही करता हूँ, तो 2023 के end में, 2023 के end में आप क्या करोगे, जब 2024 में आओगे, तो अब 2023 का current year का financial statements बनाओगे न, यह current year का बनाओगे, तो साथ में 2012 का भी तो बनाओगे, previous year का, क्योंकि एक comparatives दिखाओगे, और यह गलती कब की है, 2012 का error है, 2012 की गलती है, तो अब एक काम करो, जब आप current year का financial statement बनाते हो, तो एक previous year का भी बनाते हो, तो यहाँ पर previous year में ठीक कर दो, आप comparatives में ठीक कर दो, बात खतम, और comparatives में जब आप ठीक करोगे, पीनल को ठीक किया, तो उसके आगे re-stated word लिख देना, बस बात करते हैं, re-stated word लिख किया, अब ठीक कर दोगे, पर अब आपका सवाल आएगा, कि सर, अब क्या, मान लो, for example, 2012 की गलती है, हम यह गलती पता चलिए, 2004 में, 2004 में तो current year आएगा, 2003 इसका previous year होगा, अब हम एक ही साल का reporting करें, comparative, यह गलती, तो उससे भी पहले कि 2012 की है, 2012 का तो हम रिपोर्टी नहीं करें, तो हम क्या करें, तो अगर मान लिजे कोई ऐसा error है, जो आपका previous year से भी पूरान है, यहनि comparative से भी पूरान है, तो ऐससे situation में previous year का first day क्या है, 1st April 2002, previous year का first day, जो 1st April 2002 है, इस दिन हम क्या करेंगे, third balance sheet बनाएंगे, और वो third balance sheet में हम उसका adjustment, तो third balance sheet में हम क्या करेंगे, जो भी आपका error की बज़े से गलती हुई है, वो error को उसमें ठीक करो, और उसका corresponding effect, माल लिजए, for example, आपका वो ठीक करने की वज़े से आपका, आपने कोई asset record किया, पहले खर्चा दिखाया वा था, अब ठीक करने की वज़े से 5 लाग का asset record करो, तो उतने का आप retain earning भी दिखा दूगे, 5 लाग रुपे, तो ऐसे situation में आपको क्या करना होता है, third balance sheet बनाना होता है, तो quotient यहाँ पर बहुत सार ऐसे theoretical quotient, ness 8 के अंदर, जहाँ पर वो आपको यह दो सवाल पूछता है, वो पूछता है कि गलती जो है, वो पिछले साल की है, पताओ third balance sheet बनाना है, हम बोलेंगे नी बनाना है, क्योंकि पिछले साल का तुम ऐसे भी, previous year का मैं से भी, comparatives बनाएंगे, अगर गलती previous year से भी पूरानी है, तब हम बोलेंगे हमें third balance sheet बनाना है, otherwise हमें third balance sheet नी बनाना है, तो इंडेस 101 में आप सीख लीज़ेगा मैंने ओल्रेडी वीडियो डाला हुए ओपनिंग इंडेस बालेंसे थर्ड बालेंसे एक की चीज़े वैसे सेम मैं आपको बता रहा हूँ अब मैं आपको एक और बात बता देना चाहता हूँ जो आपका एकाउंटिंग पॉलिसी चीज़ होता है वहाँ पर भी सीम ऐसा ही होता है मालीजी एकाउंटिंग पॉलिसी चीज़ का एफेक्ट आज से हम अभी करिंट एर में बैठें मालीजी एकाउंटिंग पॉलिसी चीज़ का एफेक्ट प्रीवियस एर में जाना है तो retrospectively हमने बोला accounting policy हम change कर रहे हैं अभी current year में तो current year में accounting policy change करेंगे नहीं एकदम starting date में जाएंगे जैसे माली जब for example एक machinery मैंने खरीदा था 5 साल पहले और मैं उस पे cost model लगाते आ रहा हूँ 5 सालों से अब मैं policy change करके revolution model में जाना जाते हूँ तो पता है मैं क्या करूँगा मैं 5 साल back date में जाऊँगा और वहां से revolution model लगाते हूँ आज तक पहुचूँगा और वैसे situation में मैं क्या करूँगा previous year का जो first day है न मालो ये 2003 है ये 2012 है यनि 1st April 2001 previous year का जो first day उसीन में third balance sheet बनाऊँगा और उस third balance sheet में पूराने सारे पाफ धूँगा मैं और वहां पर सारा adjustment करके return earning में उसका adjustment करूँगा और बागी adjustment previous year और current year में मैं इतना ही समझाँगा अब यहां पर बागी काम करता हूँ कोशिन करवा देता हूँ एक दो उससे ज़्यादा deep तो मैं समझाने नहीं चाहता आपको मैं मैंने एक example यहां पर जरूर बनाया था मैं देख लेता हूँ accounting policy change का बनाया था का yes मैंने accounting policy change का एक example बनाया था यह मैं आपको समझा देता हूँ देखी current year ही यह यह previous year है पहले हम फीफो method लगाते थे अब हम weighted average method लगाना चाहते हैं कब से current year से अगर हम weighted average method लगाना चाहते हैं इसका मतलब भी नहीं कि हम लगा देंगे accounting policy यह यह फीफो यह weighted average दोनों में से चूस करना होता है पहले से फीफो लगाते आ रहे हैं अब 2004 में हम बोल रहे हैं कि weighted average लगाना ज्यादा reliable and relevant है यूजर्स के लिए तो हम ही क्या करना पड़े कि तम starting में जब वो inventory खरीदा था वहां से backdate में जाना होगा पता चला 2000-2001 में 6000 का negative difference आ रहे है 2012 में 9000 का positive difference आ रहे है 2003 में 8500 का difference आ रहे है 2004 में 6300 का difference पहले तो हम यह देखेंगे current year का तो finances statement बने गई previous year का भी बनेगा तो इसके पहले के जो पाप है न यह अब क्या करोगे previous year का first day कौन से है प्रिवेशर का first day कौन से है 2002-03 आ प्रिवेशर का बना रहो तो 1st April 2002 आपका first day प्रिवेशर का इस दिन आप third balance इड़ और वो third balance इड़ में पूराने सारे पाप देखोगे accumulate करोगे कितना है 15,000 प्लस 9,000 24,000 माइनस 6,000 18,000 तो 18,000 हम क्या करेंगे third balance इड़ बनाएंगे first April 2002 को उस दिन 18,000 से inventory बढ़ रहा है positive में due to आपका accounting policy change आपका inventory का value 18,000 से बढ़ रहा है 2002-03 का जो statement of penal बनेगा उसमें आप क्या करना inventory बढ़ा देना COGS कम कर देना आपका inventory अपने बढ़ जाएगा 2004 में आप उस particular year में कर देना बात खतम तो previous year और current year तो उस particular year में होई जाएंगे उसके पुराने पाप जो है वो third balance sheet बना के हम धोते हैं तो वही चीज मैंने यहाँ पर लिखा हुए इतना से आपको समझ में आ गया होगा मेरे ख्याल से बाकी इस ते जादा लंबा हम नहीं खीचते क्योंकि हमें आगे फर्दर और करना है इंडे 16, 38, 40 भी करना है तो यह आपको अगर समझ में आ गया है तो अभी हम क्या करेंगी अब मैं आपको एक दू कोशें कराता हूँ सब कुछ तो करवा ही दिया मैंने error भी करवा दिया था ना पूरा error भी एकदा मच्छे से समझा ही दिया था I think अच्छा क्रक से देखता हूँ तो यह आपका accounting policy से related नहीं है यह को कैसे पता चलेगा एक carpet retail outlet है वो क्या करती है carpet को sell भी करती है और fitting करके भी देती है और वो revenue तब recognize करता है जब वो carpet fit हो जाए तो यानि sale करने के point में revenue recognize नहीं होता है जब carpet को fit कर दिया जाता है तब revenue recognize अब आगे इसने क्या decide क्या पता है कि वो sub contract में देदेगा carpet का fitting जो है वो sub contract में देदेगा और अब जबकि carpet fitting करने के उसके जिमेदारी है नहीं तो अब वो क्या करता है जैसे carpet को base देता है वो revenue दिखा देता है point of sale में तो क्या गलत करता है इसका manner of business बदल गया पहले इसका manner of business क्या था carpet fitting करके देता था इसलिए fitting करते समय revenue दिखाता था अब ये carpet fitting करके देता है निसने सब contract में दे दिया है तो ये जैसे seal करता है वैसे ये revenue दिखा देता है तो वो लगए क्या ये accounting policy change नहीं है ये तो उसका business करने का manner बदल गया है न इसलिए ये revenue आप sell करते दिखा देते हैं तो ये आपका business policy change नहीं है ये manner of business change करने के वज़े से आपका change हो रहा है तो ये accounting policy change नहीं है तो ये एक question था उसका additional points मैंने आपको करवा दिया अब मैं आपको ले चलता हूँ इंडस 8 में आजो इंडस 8 में एक दो अच्छा question है एक तो cherry limited वाला question है वो मुझे करवाने है आपको तो अच्छे question है सबसे बेले ये cherry limited वाला question आपको कराता हूँ बहुत important है question number 10 mark कर लो और question number 9 mark कर लो इन दोनों में से एक question आने का chances पूरा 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 रहेगा देखो एक तो पहले error वाला question कराता हूँ 2004-05 में cherry limited ने discover किया कि कुछ product इन्होंने 2003-04 में दिखाया था कुछ product इन्होंने 2004 में sale किया था लेकिन वो inventory में अभी तक पड़ा हुआ यानि COGS में उन्होंने minus नहीं किया था यानि पिछले साल की गलती है पिछले साल इन्होंने 2005-200 का goods बेचने के बावजूद भी COGS में transfer नहीं किया जिसके वज़े से वो inventory में पड़ा हुआ क्योंकि जैसे हम sale करते हैं entry pass करते है COGS to inventory inventory कम होता sale करने पर वो COGS में चला जाता है पर पिछले साल इन्होंने ये पाप किया तो आप बते क्या third balance sheet बनाना नहीं क्योंकि comparatives तो ऐसे भी हम दिखाएंगे current year अभी हमारा 2004-2004 प्रिवियस year ही है तो comparatives हो गई हमारा तो आपको third balance sheet बनाने की कोई आवज सकता नहीं है तो comparatives में हम क्या करेंगे देखो 6,005 minute का problem है इन्होंने क्या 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 2004-05 में cost of goods sold इन्होंने 86,005 minute दिखाया जिसमें 6,005 minute पूराना वाला error included है तो prospectively accounting कर दिया उन्होंने जो की गलत है error में prospectively accounting नहीं होता है इन्होंने सुझा 2004-05 में गलती पता चलिये तो हम 2004-05 में क्या करते है COGS को बढ़ा देते हैं पर यह गलत है आपका जिस period में गलती है उसी period में ठीक करना होगा previous period की गलती है तो previous period में देखो यहाँ पर दिया हुआ यह previous year 2003-04 का data दिया हुआ है previous year में इन्होंने बोला sales 73,005 minute का है और इन्होंने बोला COGS 53,005 minute का है inventory जादा दिख रहा है और COGS कम दिख रहा है तो हमने यहाँ पर COGS को बढ़ा दिया 60,000 से और inventory कम कर देगे तो जितना भी inventory होगा हमारा पिछले साल का वो कम हो जाएगा और पिछले साल का COGS बढ़ जाएगा तो हमारा profit जो है profit before income tax कितना आएगा 73,000 5 minute sales COGS अब 60,000 हो गया तो profit 13,000 5 minute हो गया अब 30% tax इन्होंने जोड़ा पता ही चल रहे 20,000 का 30% अब हम बोलेंगे 13,000 5 minute हमारी नजर में profit है उसका 30% हमने tax अटा दिया तो हमारा 9,45,0 का हमारा क्या है profit आया जोकि return ending में transfer होगा तो आप देखलो इन दोनों में फरक कितने का है 14,000 और 9,45,0 में फरक कितने का है आपका 4,500 50 है ये तो net of tax है ना तो आप देखलो 4,500 50 divide by 0.7 कर दो 6,500 5 minute तो 6,500 5 minute जो आपका difference था उसे क्या हुआ tax का adjustment हो गया 30% और बाकि 70% आपका profit कम हो गया तो क्या यह आप अराम से बनाओगे आप नहीं बना पाओगे तो मैं एक बार यहाँ पर वापस से बना देता हूँ आपके लिए देखो sales 73,000 5 minute था हम COGS 53,000 5 minute ने 60,000 पकड़ेंगे 6,500 5 minute हमने previous year में जोड दिया 13,500 आया 30% tax 4050 माइनस होगा आपका बचा कितना 9,450 और लास्ट में इन्होंने basic and diluted EPS भी बताया number of sales है 5000 तो 9,450 को 5000 से divide करोगे तो 1.89 basic तो यह तो हमारा previous year हो गया अब मैं अगर current year की भी बात करो तो current year में हम क्या करेंगे current year का data इन्होंने दिया हुआ है yes दिया हुआ हुआ देखो 1,4,000 का seal है COGS 86,500 हुई नहीं सकता 6,500 इंक्लूड किया वह इन्होंने तो मैं बोलूँगा COGS 80,000 का इस साल का 24,000 आपका PBT है इसका 30% tax 7,200 आपका tax हो गया यहनि net profit आपका 16,800 का होगा आपका और इसका divide by 5000 सेर्स कर दोगे तो आपका 3.36 आएगा चार्ज ही खतम होगी है इतना बढ़ लिया हमने इतना बढ़ लिया कि सोचो चार्ज ही खतम होगी कोई बात नहीं एक मिट लगेगा चार्ज होने में और EPS क्या होगा 16,800 डिवाइड पर अगर आप 5000 करोगे तो 3.36 का EPS आ जाएगा है ना यह दो 3.36 का EPS आ जाएगा मारा तो यहाँ पर इनका अंसर आप देखो प्रेजिटेंट इन्होंने वैसे ही किया पहरे तो एक्स्ट्राग्ट बनाया औफ दा स्टेट्मेट आफ पीनल प्रीवियस एर में देखो को रियस्टेटेट वर्ड लिखना आप भी क्योंकि आप रियस्टेट कर रहे हो आप 53,500 5 मिनिट की जहा 60,000 ले रहे हो क्योंकि पिछले साल करेंट इयर में यह रिपोर्ट नहीं था तो आपको यह वर्ड लिखना पड़ेगा रियस्टेटेट और यह current यह रहे यह previous यह रहे तो यह देखूं यहां पर इन्हों ने बना दिया बात खत्म अब statement of changes in equity में भी तो फरक आएगा कैसे फरक आएगा देखूं यहां पर क्या लिखा हुआ 2,000, 3, 4 हमारा previous यह रहे उस्से पहले यानि 1st April 2003 को इन्हों ने अमें बताया कि इनके पास 20,000 2,34 की opening में इनके पास 20,000 का Retain End तो आप बताओ previous year का opening balance इतना है previous year का profit ये तो Retain Ending में जाएगा 9,450 तो जो 20,000 है previous year का 9,450 आपका Retain Ending एड हो जाएगा 29,450 हो जाएगा फिर current year का भी 16,800 एड हो जाएगा 46,250 हो जाएगा तो statement of changes in equity में ये बनाएगा share capital 50,000 का पूरा 50,000 बता दिया share capital में कोई change नहीं है लेकिन retain ending में बोला 20,000 opening था previous year का opening previous year आपने profit जो कमाया after tax वोई तो return ending में जाएगा current year का आपका return ending में चला गया आपका closing इतना आ गया और share capital return earning मिला के total इतना हो गया तो ये format एक बड़ा practice कर दो simple है कुछ नहीं है आपर तो हमने किया कि correction किया है ना और ये 945,016,000 internet हमने 20,000 में जोड दिया और share capital के साथ मिला के बता दिया अतना वाद ख़ता अब यहाँ पर एक और चीज चीज चो इन्होंने पूछा है क्या पूछा है मैं आपको बता देता हूँ देखो यहाँ पर पूछा है कि notes बताओ wherever required for current period and earlier period आपको profit and loss का extract बताओ बता दिया statement of changes in equity बताओ बता दिया और एक notes भी पूछ रहा है तो notes में इन्होंने जो बना है इसको बना के दे देगे इसमें कुछ नहीं है आप देखें आपका हो क्या रहा है पिछले साल की बात हो रही है कि 2003-04 कम बता रहे है previous year वाला जिसमें problem थी तो मोलेंगे देखो previous year हम COGS को जो है न 6005 minute से बढ़ा रहे तो COGS अगर आप 6005 minute से बढ़ाओगे आपका tax saving हो रहा है 1950 का और net पे आपको नुकसान हो रहा है खर्चा बढ़ेगा पिछले साल तो पिछले साल का profit जो है loss दिखरेगा देखो loss है profit मैंने लिखा पर bracket में रखा है तो आपका decrease in profit होगा तो आप देखें इन्होंने ये लिखा होगा आपका cost of goods sold बढ़ा है खर्चा इतने से ये बढ़ने से आपको income tax में decrease होए saving मिला आपको खर्चा decrease होए saving मिला आपको और net profit आपका जो है वो भी कम होए 4550 ये हमने देखा तो ये trading से मैंने आपको बता दिए खर्चा कम करोगे tax saving मिलेगा और आपका loss होगा खर्चा बढ़ने से tax saving होगा और आपका loss आएगा और balance sheet information में बात करेंगे पिछले साल हमारा inventory कम हुआ ये loss हमारा routine earning में जाएगा और हमारा tax जो कम हुआ वो tax liability को भी तो कम करेगा तो balance sheet के अंदर आप दिखो COGS जो है वो inventory को कम करेगा tax जो है वो tax liability को कम करेगा loss जो है वो routine earning को कम करेगा तो ये तीनों का भी तो balance sheet effect होगा COGS खर्चा बढ़ाओगे inventory कम होगा tax saving liability को कम करेगा नुकसान होगा वो routine earning को कम करेगा तो वो यहाँ पर लिखा हुआ आपका ये तीन चीच decrease in inventory decrease in income tax decrease in retain earning जिसको ये equity बोल रहे है तो मैंने इस प्रकार आपको बता दिया पूरा भी आपको साथ समझ में नहीं आया होगा बढ़ अब अब ये देख लोगी एक बार आप इसका screenshot ले लो अभी एक बार इसका screenshot ले लो आपको पूरा समझ में आ जाए गई इसनी के साथ मैंने ये वाला question भी आपको करवा दी एकदम अच्छे से अब यहाँ पर एक और question है ये भी मैं आपको बता देता हूँ question number 9 भी important है तो ये भी फटा-फट से करा देता हूँ question number 9 में क्या हो रहे है ABC limited जो है वो inventory valuation का method adopt उसने किया है जो वो change कर रहा है यहनि जो method उसने adopt किया वो change कर रहा है पहले फीफो लगता था अब ये weighted average लगाना चाह रहा है तो इसकी वज़े से इसने बताया कि 2000 2000 यानि 31st March 2001 तक 10 million आपका inventory बढ़ रहे है 31st March 2002 तक 15 million बढ़ रहे है 31st March 2003 तक 20 million बढ़ रहे है यह किसी particular year का नहीं बता रहे है as on बता रहे है तो मुझे पता चल गया 2000 2001 में 10 million का increase है 2002 में 5 million का increase है क्योंकि 2002 तक 15 million का increase है मतलब और 2000 2001 में तो 10 million का increase हुई तो 2012 में कितना difference 5 million का increase हुई है और 2023 में भी कितना 5 million का increase होगा तो हमें ये पता चल गया इतना increase हो आपका तो आप देखिए यहाँ पर क्या बोला इन्होंने आपका question ही है देखो ये previous year है 2012 ये आपका current year है previous year और current year तो आप बताइए 2023 तो हमारा previous year हो गया जिसमें 5 million का change है 2012 भी हमारा कलत बोला रुको 2023 हमारा current year है जिसमें 5 million का change होगा 2012 हमारा previous year है जिसमें भी 5 million का change होगा बट 31st month 2001 से पहले का जो 10 million का increase है ये तो आपका previous year से भी पूरान है मतलब आपको क्या है बट third balance sheet बनाना पड़ेगा जी आपको 2021 को अब third balance sheet बनाओगे और ये जो 10 million inventory बढ़ रहे inventory को 10 million से बढ़ाओगे रिटीन अंडिंग को 10 million से बढ़ाओगे और ऐसा करने पर जो आपका 31st month 2001 का रिटीन अंडिंग 423 है वो 433 हो जाएगा क्यों क्यों क्योंकि आपका previous year से भी पूराना 10 million से inventory बढ़ रहे तो inventory 10 million से बढ़ा है रिटीन अंडिंग को 10 million से बढ़ा है तो रिटीन अंडिंग तो आपका 433 million हो जाएगा तो आपका 1st April 2001 3rd balance sheet वाले rate में रिटीन अंडिंग 433 million का होगा अब हम क्या करेंगे अब कैसे ठीक करेंगे यह मैं आपको करके दिखाता हूँ देखो अब हमें क्या करना है हमें inventory को previous year में 5 million से बढ़ाना है 2012 में 5 million से बढ़ाना है inventory बढ़ेगा कब जब cogs को कम करोगे inventory अपने बढ़ जाएगा क्योंकि cogs बढ़ने से inventory कम होता है cogs को कम करोगे inventory बढ़ जाएगा cogs को 164 से कम करके 159 कर देते हैं 5 million कम कर दिया तो मेरा profit यहाँ पर कितना आएगा 296-159-137 आएगा और 137-74 तो expense तो वही कब ही रहेगा मेरा तो कितना आएगा यह 63 आजाएगा और इधर भी में क्या करूँगा 173 को 5 million से कम करूँगा 168 कर दूँगा मैं तो यह मेरा 156 आएगा minus 83 यह मेरा 73 आजाएगा तो मेरा profit जो है देखा 5 million 5 million से दोनों period में बढ़ रहा है तो मेरा ultimately इस प्रकार से हमारा extract होगा penal का आप देख सकते हो नीचे वही हुआ 296 में मैंने 159 लिया है COGS को दोनों जगा पे 5 million 5 million से मैंने कम कर दिया तो 63-73 आगया अब 423 मेरा थाई उसमें 10 million पहले से plus हुआ 433 हुआ अब 63 profit और 73 profit मैं जोड दूँगा मेरा 569 आ जाएगा बस बात कतम इतना ही तो मुझे कर रहा है तो बताओ ये समझ में आया की नहीं है बताओ थोड़ा मैंने speed में कर रहा है मैं agree करता हूँ पर मेरे ख्याल से समझ में आ गया आप बस इतना समझे यहाँ पर inventory आपक inventory हमारा 10 million बढ़ जाएगा return earning 10 million से बढ़ा के 433 होगा बाकी 5 million previous year में बढ़ेगा 5 million current year में बढ़ेगा इसको COGS को 55 से कम करोगी inventory अपने आप बढ़ जाएगा और उसके वज़े से profit भी 55 million से बढ़ रहा है क्योंकि inventory बढ़ता है तो profit भी बढ़ता है तो 55 million से जो बढ़ रहा ह आपका 58 के जगा 63 हो गया 68 के जगा 73 हो गया और वही हमने यहाँ पर जोड दिये तो retain earnings हम पुराना वाला बता दे रहे और एक निया वाला बता दे रहे और original केसाब से आपका कोई adjustment था नहीं 58 और 68 था पर अभी हम 10 का adjustment पहले से कर रहे है और 58 के जगा 63 ले रहे 68 के जगा 73 ले रहे आपको बस अब यह practice करना होगा बताओ इन दोनों question में मैंने समय भी थोड़ा सा दे दिया I think आपको यह clear हो चुका है और इसी के साथ मैंने इंडेस 8 भी आपको खतम करा दिया तो पूरा का पूरा 9 इंडेस हमने अभी खतम किया जो अमारा plan में था वो 9 इंडेस हम है अभी तो और बचा है अभी तो में इंडेस 16 करना है 38 करना है 40 करना है तो अभी हम ब्रेक लेंगे थोड़ा सब कि इस फोन करूंगा मैं करूंगा कहां से आज के लिए बस यार नहीं बस नहीं करेंगे हम ब्रेक लेके फिर हाजिर होंगे तो फाइनली मैं खुस हूं कि मैंने आप लोग को 9 इंडेस कराया और यकीन ही हो रहा इतना सारे इंडेस कर लिया हमने और वो भी अच्छे से कराया है है ना थोड़ा फास्ट गया क्योंकि उपाई नहीं है कर रहा है मैं मानता हूं अधरवाइस एक एक इंडेस अच्छे से कराने जाओ तो दो ढ़ाई गंडा तीन गंडा लग जाता हूं फिर होता नहीं पर उपाई नहीं जितना मुझे लगा मैंने समझाया और जितना मुझे लगा मैनेज़े बले मैंने थोड़ा फास्ट ही कर है असल जी सही बोल रहा है हमने तो कर दिया लाइक अब घर वालों के फोन से लाइक कर लो बढ़िया महीं से करो कोई बात ने इन करना अच्छी करना पड़ेगा हूं जैसे केरिंग में नटी बोलता है न मैं नहीं जानता लाइक हो जाना अब उससे तोड़ो खोड़ो जो कोई विडियो हटा है जो आज ही हटाऊंगा मैं बिल्कु नहीं हटाऊंगा अब मुझे एक बात बता दो ब्रेक हम लेंगे कम से कम 40 मिनिट्स का उसके बाद थोड़ा सा जला को रिलाक्स देना पड़ेगा यह तो दिक्कत हो जाएगी कि हम कंटीनूस अभी भी पढ़ रह होने असा तो नहीं पड़ा नहीं है अब और पड़ेंगे एक देर घंटा लेकिन थोड़ा सा ब्रेक लेके पड़ेंगे तो मैं सोचे रहूं कितने बजले साथ बजले कि साड़े साथ बजले यह बता दो मुझे 7 पीम कि 7.30 पीम यह बता दो यह 16.38.40 कराऊंगा नेक्स ने 16.38.40 कराऊंगा 7.00 पीम कि 7.30 पीम करो साथ पंदरा बूल रहें बीच में रख लो चलो ठीक है साथ पंदरा कर लेते मुझे जी कंटीनियू मैं कर नहीं पाऊंगा थोड़ा ब्रेक चाहिए गला हल बैंड बची हुई साथ पंदरा कर लो ना साथ ना साढ़े साथ साथ पंदरा कर लें कि हम सब और है साथ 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 बजए कि हम कि चलो चलो 7.15 भी नहीं 7.10 कर लेते 7.10 पीम और 10 मिनिट एक्स्ट्रा मुझे दे दो आप 7 बचके 10 7.10 तो नेक्स टम से और मैं अभी क्या करूंगा बता है स्ट्रीम को बार बंद कर दूँगा ताकि अन्नेसेसरीली वो ना अब साथ बच के दस मिट में आ जाएगा मैं भी आ जाओंगा ताथ बच के दस मिट में मिलते हैं टॉपिक क्या रहेगा इंडे 163840 यह हमारा टॉपिक रहेगा साथ बच के दस मिनिट पूलो सही लग रहे है न होगी अच्छे चलिए हम सर एस एफम का भी करवा दीजे प्लीस टेस करवाँगा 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 आज का पहले पूरा सक्सेस्फुल हो जाए हमारा और फट लेते थोड़ा सा इंडेसेट में बाकी बार गो थू कर लीजेगा में कोश्चिन तो मैंने करवाई दिया नोट्स मैं देखता हूं कौन सा सेर करूं नोट्स उसके वैसे ऐस सच है पर वह में नोट से सिंपल है तो उससे भी हो जाएगा तो आई ना सब और साथ बचके मेरे ख्याल से अभी हम वापस से कनेक्ट हो गए ना कि बहुत मुझे बता दीजिए और उसके बाद हम स्टार्ट करें कनेक्टेड है चलो मेरे ख्याल से कनेक्ट है ना अभी हम तो अभी हम इंडस 16, 38, 40 शार्ट करेंगे मैंने पता है मैं सोचा रहा कि जो ब्रेक दिया है ना आपको मैं सोचा रहा कि थोड़ा वूद इधर उदर देख लूँगा क्या पढ़ाना आप लोगों पेडियाफ अगेरा देखे कि यह हमारी फाइल इससे हमारा काम बनना चाहिए इंडस 16 कि जो इसमें बेरे प्लांट वगे तो इससे हमारा काम बनेगा बहुत अध्यक्त के अलावा मैं देख लूँगा तो भी चीज़े इससे नहीं होगी तो मैं क्या करूँगा और पीडियाफ खोले आप लोगो मैं नोर्ट अभी नहीं दूंगा ठीक है अप लोग स्क्रीन से पढ़ सकोगे अभी बता दो स्क्रीन से पढ़ पाओगी क्या ऑप लोगे श्क्रीन से बात में टेलिग्राम में सेर कर कुछ कुछ ठीक करना होगा मुझे नोट्स में आप लोग के साब से ऐसे मैं आपको एक बात बताता हूं इंडे 16 3840 का ओडियो क्लिप है यह देखने के बाद अभी रिविजन करने के बाद है ना आप वह ओडियो क्लिप भी सुन सकते हो मैंने टेलिग्राम में सैर किया हुए बस टेलिग्राम में जोइन हो जाएगो मैंने वहापर सैर किया हुए इस मेरे ख्याल से इससे मैं अच्छे से ज़्यादा पढ़ा पाऊंगा तो में नोट से आजी चलो अच्छे लिए अभी हम स्टार्ट करते हैं इंडेस सिस्टीन सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इदम जोस में हो ना भी भी ना थक गए अब बोले उसर थक तो आप भी गए होंगे हैं यह ना लेकिन कोई ना हमें पढ़ना तो पढ़ेगा पूलो स्टार्ट करें अभी हम बता तो फटा फट से स्टार्ट करते हैं एक प्रॉब्लम इसमें पस यह नहीं हो रही है मुझे अभी स्क्रीन में दिखीगा नहीं कि मतलब सब कुछ पर्फेक्ट चल रहा है कि नहीं चल रहा है वीडियो तो बीची में मुझे बताते रहेगा सब कुछ पर्फेक्ट है कि नहीं है तो चलिए अभी हम स्टार्ट करते हैं इंडस 16 प्रॉपर्टी प्लांड किजेगा मैं फटाफट यह रिवाइस कराऊंगा फिर 3840 में बहुत सारी चीजे सिमिलर तो बेस्टिकलिए हम इंडस 16 प्रॉपर्टी प्लांड एक्विपमेंट में क्या कहेंगे इसमें प्रॉपर्टी भी आ जाती है लैंड बिल्डिंग प्लांट भी आ जाता है मसीनरी वगेरा और एक्विपमेंट भी आ जाती है एक्विपमेंट जैसे कैमरा फर्नीचर वगेरा यह सब सारी चीजे इसमें आ जाती है तो प्रॉपर्टी प्लांड एक्विपमेंट का डफिनेशन क्या कहता है टेंजिबल आइटम होना पड़ेगा क्योंकि इंडस 38 में कवर है तेंजिबल आइटम होना पड़ेगा जिसाब help for use करो अगर help for sale करोगे तब तो inventory कहलेगा help for sale कहोगे तो inventory कहलेगा help for use कहा पर आप factory में use करो है ना या फिर आप office में use करो यहीनि production और supply of goods and services या फिर administration purpose के लिए यूज करो माल लीजिए मतलब मैं property, plant या equipment या तो मैं manufacturing करने के use कर ओ या फिर मैं अपने दुकान में trading करने के लिए बलब goods and services deliver करने के लिए यूज़ करो जैसे अभी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ तो camera का use हो रहे services deliver करने के लिए तो यह भी मेरे लिए प्रॉपटी planning equipment है या फिर मालनीचे मैं rental पे दे रहो हूँ या फिर मैं administration purpose के लिए दे रहो तो यहाँ पर आप सुनो मेरी बात मैंने क्या का tangible item होना चाहिए held for use तहाँ पर production factory में production करने के लिए use कर रहे हैं या फिर goods and services supply करने के लिए use कर रहे हैं या फिर हम rental purpose के लिए यूज़ कर रहे है या फिर हम administration purpose के लिए यूज़ कर रहे है more than one period more than one period का मतलए 12 months नहीं होते है जैसे मान लिज़ा अगर वो दो period में use होगा दो financial year में use होंगे मान लिज़ा मैंने first of February को खरीद है उसकी life भले four months है पर वो दो financial year में आगे एक expenses में खर्च है बस बात करता है तो इसलिए more than one period होना पड़ेगा आपके हैं पर अब rental से बच्चे confused होते हैं ध्यान से सुनना अगर machinery equipment वगिदा यह सब हम rental पर देंगे इंडे 16 लेकिन अगर मैं land या building रेंटल पर दे रहा हूं वो भी operating लेस पे तो उस पे इंडेस 40 लगता है इंडेस 40 investment property क्या कहता है कि अगर मैं land और building rental पर देता हूं यह capital appreciation के लिए तो वो investment property कहलाएगा तो सिर्फ land और building के investment property हो सकता है बाकी machinery equipment वगिए यह सब अगर मैं rental पर दूँ तो वो इंडेस 116 भी मैंने marathon revision लेकि पूर आपको revise कराया था अब इसके अलावा property planning equipment को हम कब recognize करते हैं दो बात यहां पर एक तो आपको future economic benefit मिलना चाहिए कोई भी asset कोई भी asset को हम तभी recognize करते हैं जब वो में future economic benefit दे और उसका cost हम reliably measure कर पाएं क्योंकि आप यह समझों initially हम property planning equipment को cost में ही measure करते हैं सबसे को only हम property planning equipment को cost या फिर revolution model दोनों में से किसी में measure कर सकते हैं बट initially हम cost में ही measure करते हैं और अगर उसका cost reliably measure नहीं होगा तो हम नहीं recognize करते हैं initially cost में ही measure करना होगा आपको तो हम cost कैसे निकालेंगे यहां पर बता हम कैसे निकालेंगे पीपी का हम देखेंगे purchase price कितना लगा हमारा non refundable import duty non refundable purchase taxes refundable नहीं आएगा refundable तो refund मिल जाएगा ना तो non refundable import duty purchase taxes वगिर आ जाएगा trade discount और rebate हम minus कर देंगे लेकिन ध्यान रे cash discount minus नहीं करेंगे वो part of finance है है ना वो cash discount जो भी आपको मिलेगा वो finance income होगा तो cash discount कभी भी minus नहीं हुआ यह धियान रखनेगा इसके अलावा जो भी directly attributable cost होंगे asset को location और condition में लाने का मतलब जब तक asset ready for use नहीं होगा तब तक आप जो भी directly attributable cost का खड़चा करोगे वो capitalize होगा जैसे कि आपका employee benefit cost भी आपक अब उनको हम salary दे रहे हैं तो जितना time construction का period है उतना period का salary वगेरा उसमें capitalist हो जाएगा site preparation वगेरा का खड़चा जैसे मालीचे for example हम किसी site में plant install करेंगे तो site को prepare करके तो install करेंगे तभी तो asset ready for use होगा तो site preparation का खड़चा मालीचे मैं चाइना से या USA से asset मंगवा रहा हूँ तो initial delivery और handling cost का जो खड़चा लग जाता हमारा installation अगर हम करा रहे हैं तो installation का खड़चा ध्यान रहे exam के लिए professional fee भी capitalize होगा professional fee भूलना मत इसके लब आप cost of testing इसमें भी ध्यान रखना question बन सकता है testing cost से जादा ही क्यों नहीं हो मालने जो 20,000 मेरा testing का खड़चा लगा है तो वो मैं capitalize कर दूँगा और जो उससे units produce हुए testing से उससे मुझे जो भी पैसे मिले अगर 30,000 मिले तो 30,000 मेरा PPA से माइनस होगा ज्यादा हुआ तो ज्यादा माइनस होगा मेरा और यह एक प्रकार का आप समझ सकते हो कारवा हुट है क्योंकि यह वाली चीज आप IFRS में ऐसा नहीं होते है तो यहाँ पर आप देखे जितना आप खर्च करोगे testing का उतना capitalize होगा जितना आपका recovery होगा उससे जो units produce हुए उतना हम क्या करेंगे माइनस कर देंगे आपर तो I think यह आपको एकदम अच्छे से समझ में आगे है इसके अलावा हमारा present value जो भी आपका future में dismantling का खर्चा लगेगा future में estimated cost आपका decommissioning side restoration या dismantling का जो भी खर्चा future में लगेगा उसका present value हम क्या करेंगे पीपी में capitalize करेंगे और उसका present value हम प्रोवीजन बना देंगे और वो प्रोवीजन में क्या करेंगे present value में प्रोवीजन बनाए तो हर सल उसका interest का unwinding होगा यानि हर सल उसके interest चाड़ेगा discount unwinding होगा और उसका corresponding effect penal में जाएगा finance cost के नाम पे तो यह आपको एकदम अच्छे से समझ में और ध्यान रहे इनिशली हम recognize करेंगे पीपी को cost में subsequently हम cost या फिर revolution model दोनों में से किसी method में हम recognize कर सकते हैं यह entity के accounting policy choice होगे इसके लबाव spare parts, stand by equipment, servicing equipment अगर यह definition of P.P.E. को meet करेंगे तब तो इसे हम P.P.E. माल लेंगे बतलब tangible item है, held for use, factory में, दुकान में या फिर office में या rental पे दे रहो, office purpose के लिए use कर रहो, more than one period तो वो आपका यहनि definition हो P.P.E. meet करेंगे तो हम उसे P.P.E. मालेंगे otherwise अगर वो definition को meet नहीं करेंगे तो हम उसे inventory मालनेंगे इसके लावर repairs and maintenance ध्यान रहे हमेसा हमेसा repairs and maintenance कहा जाएगा profit and loss में जाएगा और replacement part आपको exam के लिए ध्यान में रखना यह आपका आ सकता question, replacement part में हम क्या करेंगे तो अगर मालेंगे किसी भी asset का कोई पार्ट हम replace कर रहे है तो जितना replacement करने का हमारा पैसा लगा वो amount थो हम capitalize कर देंगे अब उसका जो पूराना old carrying amount है अगर वो पूरा depreciate नहीं हुआ है obviously बात अगर हम पूरा component वाइस नहीं कर रहे है depreciate full asset का हम depreciation कर रहे है तो जो भी उसका कुछ carrying amount तो होगा old carrying amount तो वो old carrying amount अगर हम पता नहीं कर पारे तो हम क्या करेंगे पता है जो आपका नया replacement part का जो cost लगा है ना उसी को हम old carrying amount का cost मानेंगे लेकिन present value में discounting करके क्योंकि आपका old carrying amount होगा उसको आपको पहले original cost पे लेके जाना है फिर वहाँ से depreciation करके आप पता करोगे यानि आप drecognize करने के लिए क्या करोगे जो नया replaced value का जो cost है उसको पहले discounting करके present value में लेके जाए जिस date में आपने main asset को खरीदा था present value में लेके गए अब वहाँ से जितना period आपका बेद चुका है उतने का depreciation करोगे फिर जो amount बचेगा वो amount हम क्या करेंगे उतना carrying amount हम drecognize करेंगे उस asset से हम drecognize करेंगे और जितना हम asset गिराएंगे उतना हम PNL में charge करेंगे यह replacement part और same inspection और overall में भी यह same काम होता है सेम कहानी होती है इसके लबा self constructed asset की अगर मैं बात करो तो self constructed asset का cost हम कैसे निकालेंगे अब obvious सी बात है simple सी बात है जो हमारा हमने जिससे पढ़ा था cost of PPA कितना हमारा raw material labor वगेरा सारा खर्चा लगे यह जब तक asset ready for use नहीं होगा तब तक का हमारा खर्चम क्या करेंगे capitalize करेंगे लेकिन एक बात धिहान रखना जो department to department यहनि entity के अंदर ही segment wise या department wise अगर आप कुछ internal profit ले रूफ वो नहीं ले सकते department के अंदर यहनि एक entity के अंदर internal profit कैसे add कर सकतो तो internal profit eliminate होगा वो add नहीं होगा इसके लावा किसी भी प्रकार का abnormal wastages की आपने labor अपका material या other resources का वो सारे wastages आपके P&L में जाएंगे capitalize नहीं होगे abnormal wastages जो भी है और interest and other boring cost क्योंकि हम self construct कर रहे है तो वो asset अगर qualifying asset हुआ तो इंडेस 23 के हिसाब से जो भी interest and other boring cost है अगर इंडेस 23 का criteria satisfy हुआ तो interest and other boring cost उसमें capitalize हो जाएगा जितना period तक आपका construction period रहेगा उतना period का हम capitalize कर सकते हैं provided इंडेस 23 का criteria satisfy होना चीए इसके लाब अब bearer plant का एक topic है वो bearer plant में आपको समझा देता हूँ फटा फट से क्या होते है जैसे मालीजे mango tree है तो जो mango tree है और हमारा purpose है कि उसे हम आम उगा के ऐसे agriculture produce आम को बेचेंगे mango tree को काट के हमें mango tree को बेचने का नियत नहीं मतलब mango tree को अगर हम use करेंगे ऐसे machinery जिसे हम produce करेंगे mangoes तो ऐसे situation में mango का जो tree है उसे machinery की निजड़ से दिखा जाएगा और mango tree को मानेंगे bearer plant और उस पे लगेगा लेकिन उसे जो mango निकल के आएंगे वो agriculture produce कहलाएंगे वो इंड़स 41 में जाएंगे यहां रखना लेकिन कुछ-कुछ जैसे सुगर के इनका जो tree होता वो जड़ से उखरता आपका है ना और भी कुछ-कुछ मामले में जैसे आपका और भी कुछ-कुछ है जो आपका bamboo tree होता है वो भी जड़ से उखरता आपका वेज मेज वीट वगेरा यह भी हर साल खेती होती जड़ से उखरते हैं तो यहां पर कोई machinery नहीं है है ना तो हम उसे agriculture produce ही मानेंगे हम उसे biological assetty मानेंगे living plants and animals हम bearer plant नहीं मान सकते हैं बेर प्लांट कौन से कौन से हैंगे जैसे आपका mango tree हो गया है ना अपका अंगूर का ट्री हो गया grabs का tree वगेर हो गया और उसको भी अगर हम provided हम उसे use कर रहे है ऐसे machinery हमारा नियत mango tree को काटके बीचने का नहीं है हमारा नियत mango tree को machinery की तरह use करेंगे उसे आम हुगाएंगे और वो आम को ऐसे agriculture produce हम बीचेंगे और आम mango tree bearer plant इंडे 16 में आएगा और उसमें जो आम आ रहे हो आ आम कहलाएगा agriculture produce और फिर मालनी जा आम को process करके आप आम पापड़ा कुछ कुछ बनाते ना आम का पेपड कुछ कुछ हम बना देते अलग तो जब उसका further processing हो जाते है तो agriculture वाली चीज हट जाती हो उसमें तो further processing होने के बाद वो agriculture produce भी नहीं रहे तो वो inventory कहला तो वो इंड remote likelihood है कि आप उस tree को बीचोगे ऐसा कुछ नहीं आप उससे आम हुआ के बीचने का आपका नियत है तब वो bearer plant कहलाएगा तो यह सारा ची मैं आपको समझाया इसके अलावा अब यह आप एक चीज़ धियान में रखना हम वही सारे खर्चे capitalize करते हैं जो खर्चे हमारे asset को location condition में लाएगा मलब उस asset को वो ready for use करेगा जिस manner में management को operate करना है उस manner में जब तक वो ready for use नहीं हो जाता तब तक कई खर्चा capitalize होते हैं once asset ready for use हो गया उसके बाद कि कोई भी खर्चे capitalize नहीं होगे जैसे मालनी जब staff को training दे रो उसका machinery के ready for use होने से कोई लेना देना नहीं है अब नया product या services introduce करो नया facility को open करो उसका machinery से अगर कोई लेना देना नहीं है तो capitalize नहीं होगा ध्यानरे specific overhead जो direct overhead है यह पीपी से related construction और प ready for use हो जाएगा आपका capitalization seize हो जाएगा और उसी दिन से आपका depreciation का सुरुवात हो जाएगा भले आप उसे put to use करो या ना करो या ना करो या वन्स asset ready for use हो जाएगा उसके बाद भले आप उसे put to use करो या ना करो आपकी depreciation उस दिन से start हो जाएगे हमारे तो मालनी जे 30th November को हम depreciation start कर देंगे भले हम उसे use करना हमने start किया ही नहीं है तो आपका March के end में हम 4 मेरे का depreciation करेंगे भले हमने asset को use करना start किया या नहीं किया doesn't matter once asset ready for use हो गया उसके बाद उसमें depreciation लगना start हो जाएगा फिर इसके बाद जैसे मैं आपको कहा था कि मान लीजे asset ready for use हो गया पर हमने उसे use करना start नहीं किया और हम कुछ-कुछ cost incur कर रहे penal में जाएगा asset ready for use होने के बाद कोई भी initial operating losses relocation करने का खर्चा कोई भी cost आप incur कर रहे हो लेकिन asset ready for use हो गया वो सारी खर्चे penal में जाएंगे capitalize नहीं होगा मैं दिमाग में एक बाद डालो जैसे आपका asset ready for use हो गया कोई भी आपका further खर्चा capitalize नहीं होगा अब एक बाद और payment अगर हम defer करते थे beyond normal credit terms तुम्हाँ पर finance component होगा तो interest component को हटा कि हम क्या करते cash price equivalent में ही PP दिखाते और बाकी finance cost है वो आपका over the period interest expense हम दिखाएंगे ठीक है तो cash price equivalent में हम हमेसा PP को measure करते और अब exchange of asset भी ये भी आपका बहुत important topic इसने question आपके frame हो सकते exchange of assets में basically हम करते क्या है मतलब माल लीजे for example मैंने समय अपको आप कॉए asset खरीद है माल लीजे मैंने आपसे land खरीद आप बदले में मैंने आपको ख्या किया एक aircraft दे दिया तो मैंने आप से land खरीद हें आपको पैसे नहीं दिया आपको मैंने किया के aircraft दे दिया तो मैं क्या कर תי आँए ए- of git जितना मेरे balance sheet में उसका carrying amount है उतना का aircraft तो मैं डी-recognize कर दूँँगा लेकिन जो मैंने land आपसे लिया उसको मैं क्या value में दिखाऊ तो standard आपको कहता है कि अगर transaction में commercial substance है मतलब उसका configuration, risk timing वगेरा यह सब जो है different है aircraft or land का ऐसे भी different होगा और वो entity के operation में भी फरक आएगा आपका, क्योंकि land अलग चीज़ है aircraft अलग चीज़ है आपका, तो अगर transaction में commercial substance है तो हम क्या करेंगे जो मैंने आपसे land लिया है और बतले में aircraft दिया है तो मैंने जो land लिया है उससे मैं measure करूँगा, land को measure करूँगा at fair value of asset given up given up क्या क्या है, जो aircraft यहनि aircraft की जो value होगी aircraft की जो fair value होगी उतना amount में मैं land को measure करूँगा और aircraft को तो मैं carrying amount में डी रिकर्गनेस करूँगा, जो मेरे balance sheet में होगा जो difference होगा, वो penal में टाएगा यहनि first priority दिया जाएगा यहनि asset जो मैं acquire करूँगा उसे measure करूँगा fair value of asset given up में अगर fair value of asset given up determinable नहीं है, तो second priority दूँगा fair value of asset acquire अगर वो भी determinable नहीं तो third priority दी जाएगी carrying amount of asset given तो पहला priority fair value of asset given up दूसरा priority आपका fair value of asset acquire, तीसरा carrying amount of asset given up लेकिन एक बात सुनो मेरे अगर मान लीजे आपका fair value of asset acquire more clearly evident है, मतलब most genuine उसकी fair value, जैसे हमने level 1 input की बात की थी ने, इंडेस 113 तो इंडेस 113 के आप से मान लो for example, अगर most genuine fair value आ रही है आपकी, किसकी fair value of asset acquire की, तो ऐससे situation में fair value of asset given up को प्राथमिकता नहीं दिया जाएगा, first priority दिया जाएगा fair value of asset acquire को, और इसलिए लिखा हुआ है कि fair value of asset given up को priority दो first, unless fair value of asset acquire more clearly evident यनि ज़्यादा clear evidence है कि fair value of asset acquire जो उसकी value ज़्यादा जैन्वी ना को, तो उससे priority देते, other question silent रहे तो आप क्या करोगे, fair value of asset given up को ही first priority दोगे, अब अब बलो इससार अगर मालीजिए, transaction में commercial substance है ही नहीं, transaction lack करता है commercial substance, जैसे मैंने आपसे iPhone 12 लिया और आपको बदले में iPhone 13 दे दिया, उसके configuration risk वागेरा तो उससे हमारे entity को operation में भी कोई फरक नहीं आएगा, steam tap की machinery exchange कर लिया, steam tap का asset exchange कर लिया, तो वहाँ पर transaction में जब commercial substance नहीं होता है तो हम क्या करेंगे, मेरा जो asset गया, उसको तो मैं carrying amount में de-recognise कर दूँगा, और जो मैंने आपसे asset लिया है, उसको उसी same carrying amount में दिखा दूँगा, यनि carrying amount of asset given up में मैं measure करूँगा, और मेरा related exchange of asset में मैं आपको बता देना चाहतो, इंडे 68 में के illustration है, वो आप अच्छे सा practice कर लीजेगा, मैं इंडे 68 के टाम मैं बता दूँगा, exchange of asset का, वो कर लोगे तो इक्दम बिंदा, कुछ tension वाली बात ही नहीं, बहुत, अच्छे सा आपका exchange of assets clear हो जाएगा, बाकी मैंने अभी तो आपको clear करवाई दिये, अब जैसे मैंने आपको कहा कि initially तो हम cost में ही measure करेंगे, initially हम क्या कर सकती है, तो cost model लगाएंगे या revolution model लगाएंगे, तो अगर हम subsequently cost model लगाएंगे, तो at the end of each reporting period हमारा accounting कैसे होगा, at the end of each reporting period हम क्या करेंगे, वो जो cost है हमारा opening, उसमें हम depreciation charge करेंगे, systematic pattern, जिस pattern में हम economic benefit मिलेगा, systematic pattern में depreciation charge करेंगे, और अगर हमें indication मिलेगा impairment का, as per index statistics, indication मिला, तो हम impairment testing भी करेंगे, और carrying amount को recoverable amount से compare करेंगे, fair value नहीं, carrying amount को recoverable amount से compare किया जाएगा, और recoverable amount, अगर carrying amount से कम है, तो आपका impairment loss भी हम book करेंगे, तो revolution बाद में, अगर cost model भी लगा रहो, तो carrying, जो cost है, उसमें पहले depreciation लगेगा, फिर आपका क्या लगेगा, impairment loss लगेगा, और recoverable amount क्यासे निकलते हैं, higher of value news, या फिर fair value minus cost लो, यह अपने देखा हैं आपर, अब अगर मैं revolution model follow करो, तो मैं उहाँ पर क्या करूँगा, उहाँ पर भी सबसे पहले हम depreciation करें, revolution model follow करने पर भी आप सबसे पहले क्या करोगे, depreciation लगाओगे, depreciation के बाद अगर कोई indication of impairment है, तो indication of impairment में impairment testing करोगे, carrying amount को recoverable amount से compare करोगे, recoverable amount अगर कम है, तो आप impairment loss भी book करोगे, यह नहीं revolution model में भी पहले हम depreciation करेंगे, फिर impairment करेंगे, उसके बाद हम क्या करेंगे, revolution करेंगे, क्योंकि revolution model लगा रहे, तो उसमें frequency, अगर हम every year revolution कर रहे, तो every year revolution करेंगे, हमारी frequency 3 years की तो, 3 years में revolution होगा, तो revolution करते समय हम carrying amount को recoverable amount से compare नहीं करते हैं, revolution करते समय हम carrying amount को compare करते है, fair value से, यह फरक है, यहनि revolution loss कैसे आता है, carrying amount और fair value, को compare करेंगे, तब revolution loss आता है, अगर fair value carrying amount से कम है तो, तब revolution loss आता है, बट impairment loss आलगे, impairment loss का बात है जब recoverable amount आपका carrying amount से कम होता है, तो impairment loss आएगा carrying amount जब ज़ादा हो recoverable amount से, revolution loss का बात है, जब carrying amount ज़ादा हो fair value से, तो उनों में फरक है, revolution loss में fair value से compare होता है, revolution करते हैं समय, और impairment loss index 66 में हम recoverable amount से compare करते हैं तो यहाँ पर हमने क्या करेंगे अगर माल नीचे revolution decrease हुआ है तो revolution loss हम दिखाएंगे penal में charge करेंगे अगर revolution increase हुआ है तो ऐसा situation में revolution surplus को penal में credit नहीं करेंगे हम उसे OCI में डालेंगे यानि statement of penal के जस्ट नीचे OCI other comprehensive income जो है उसके नीचे दिखाएंगे items not reclassified to penal के अंदर हम revolution surplus दिखाएंगे जितना revolution surplus हुआ अब इसमें एक बात बस आप धिहान रख लीजेगा जैसे माल लीजे for example पहली पहली बार आपका revolution गीन हुआ है तो जो भी revolution गीन होगा वो OCI में revolution surplus में दिखाऊगे फिर later on आपका manager revolution loss हुआ है तो to the extent जितना आपका surplus balance available है revolution surplus में पहले तो increase हुआ तो revolution surplus को बढ़ा है अब बात में decrease हो रहा है तो आपका decrease होगा तो decrease आप बोलोगे सर decrease तो penal में जाना चाहिए क्योंकि हमारा fundamental तो यह यह increase होगा तो revolution surplus OCI में दिखाएंगे decrease होगा तो penal में charge करेंगे लेकिन आप सुनो मेरी बात अगर पहले आपका revolution increase हुआ है तो अपने revolution surplus में दिखा दिया अब later on अगर आपका revolution decrease होगा तो to the extent जितना revolution surplus में balance है उतना पहले उसको right off करो उससे जादा अगर आपका revolution loss हुआ है तो आप क्या करोगे penal को charge करो सेम wise versa अगर मालनीचे पहली पहली बार हमारा revolution loss हुआ तो हम क्या करेंगे penal में charge करेंगे बट later on अगर हमारा revolution gain हुआ तो to the extent जितना आपने पहले penal में charge किया था revolution loss उतना extent तक आप revolution profit penal में credit कर सकते हूँ उससे ज़्यादा revolution profit हुआ तो हम क्या करेंगे हम revolution surplus में डालेंगे OCA में डालेंगे यहने make up करने का मुका देता है यहना set off करने का मुका देता है पहले अपने revolution surplus को credit किया तो बाद में गिरने पर उतना हद तक आप revolution surplus को debit कर सकते हूँ प्रोवाइड़ उतना balance होना चाहिए यह balance में क्यों बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर entity के पास दो अलग-अलग choice है जो revolution surplus में balance रहता है न एंटिटी चाहे तो उससे वैसा का वैसा पढ़ा रहने देगी और एकदम end में जब dispose किया जाएगा उस asset को तब जो भी revolution surplus का balance है वो सीधा रिटीन अंडिंग में चला जएगा एक तो यह choice है entity के बास दूसरी choice entity के बास यह कि वो क्या कर सकता है कितना revolution surplus है वो क्यों आया वो additional value जो बढ़ी है उसके वज़े से revolution surplus आया तो आगे जाके additional value बढ़ने से additional depreciation भी होगा तो जितना आपका additional depreciation होगा आप हर साल आप क्या कर सकतो revolution surplus से रिटीन अंडिंग में proportionately भी transfer कर सकतो पर ऐसा आपको class में अगर अपने detail में पढ़ा है तो आपको पता होगा ऐसा करने से entity का कहीं ने की loss होता है क्योंकि आप proportionately revolution surplus से अगर आप routine अंडिंग में डालोगे तो revolution surplus की balance हर साल कम होती जाए कल को बाद में मानलो अचानक revolution decrease हुआ तो revolution surplus में आपकी पास ज़्यादा balance रहेगा नि क्योंकि आपने routine अंडिंग में transfer कर दिया हर साल तो कल को बाद में अगर नुकसान हुआ तो आपको penal को charge करना पड़ेगा तो इसलिए आप दो चीज़ देख लीजे एक तो आपकी बास क्या choice है पढ़ा रहें दो और दूसरा आप क्या करोगे आप pro rata हर साल revolution surplus से अप क्या कर सकते हो आप transfer कर सकते हो routine earning में ये दोनों में से कोई भी choice आप ले सकते हैं यहापर अब यहाँ पर accumulated depreciation at the date of revolution इसमें भी दो टेकनिक है वो टेकनिक में आपको समझाओंगा एक बाँ रुख जाओं इसके पहले मैं आपको बता देतो हूँ अगर आप revolution model लगाओगे माली जी एक factory building में revolution model लगाया तो मुझे सारी factory building में revolution model लगाना पड़ेगा यहाँ ऐसा हो सकता फेक्टरी building में मैंने revolution model लगाया तो अब office building में मैं cost model लगा सकता हूँ क्योंकि दोनों का nature use similar नहीं है different है आपका वैसलिया पर अलग-अलग class का example दिया land को अलग class माना जाता है land and building को अलग class माना जाता है यानि खाली जमीन और जमीन जिसमें building है वो दोनों अलग class में आती है तो land में आप मान लीजिए cost model लगाना चाहते हो लगाओ land and building में revolution model लगाना चाहते हो लगाओ motor vehicle अलग class में आएंगे तो जितने भी motor vehicle है उसमें आप एक को अगर revolution लगाओगे तो सब को revolution लगाना पड़ेगा जितने भी equipment है उसमें एक equipment को revolution लगाओगे तो सभी equipment को revolution लगाओगे हाँ ऐसा कर सकतो फैक्टरी equipment में revolution model लगाया office equipment में कौस model लगाया वो चलेगा aircraft हवा में उरने वाले इनमें एक aircraft में लगाओगे तो सभी में वही model लगाना पड़ेगा तो वही ची बोला गया furniture, fixture, machinery, bearer plant एक bearer plant में अपने revolution model लगाया तो सभी bearer plant में आपको revolution model ही लगाना पड़ेगा और ये वाला topic तो मैंने एकदम अच्छे से clear कराई दिया अब मुझे बस एक चोटा सा topic आपको बताना है accumulated appreciation ये मैं आपको notes पे ले जाके समझाऊंगा notes के तरू मैं आपको समझाऊंगा तक कि मैं आपको example से clear करा सको ये सब मैंने आपको एकदम अच्छे से समझा दिया इसमें कोद दिक्कत नहीं बस cash discount यहां रहे reduce नहीं होगा आपका और ये सभी चीज exchange of assets वगेरा समझा दिया replacement पार्ट भी मैंने आपको एकदम अच्छे से समझा दिया तब second measurement भी मैंने आपको एकदम अच्छे से समझा दिया आपर है ना ये सारे entries भी समझाए दिया आपको ये notes आपको मिल जाएगा आप चाहओ तो गोत्रू करोगे मैंने सारा चीज आपको बता दिया इससे related भी बता दिया मैंने सारा अब accumulated depreciation की अगर हम बात करें तो इसमें दो technique होता है जैसे मान लीजिए for example कि लिए मैंने एक example बनाया था चलो कोई ना वो मिल नहीं रहे कि देख लेता हूँ बनाया था तो उससे मिल जाएगा मैंने बनाया तो था मैंने नीची है मुझे जहां तरह याद यह बरूँ जाओ exchange of assets मैंने समझा दिया ऐसे पटापट यह दो illustration 6 इंडस 68 का यह कर लोगे तो पूरा clarity आ जाएगा अब मैं आपको accumulated depreciation की बात करता हूँ आप अगर notes to accounts देखोगे न तो notes to accounts में आप क्या करता हूँ जो cost है उसको cost original में पढ़ा रहें देतो one luck का one luck और पिछले साल का depreciation जो है वो opening depreciation में आ जाता है current year का depreciation दिखा देतो total accumulated depreciation में पढ़ा रहें देतो मतलब notes to accounts में cost वैसा का वैसा रहें देतो और accumulated depreciation माइनस करके net amount बता देतो और ये net amount ये आपका balance sheet में P.P.E. में जाता है आपका तो अब देकिए one luck का हमारा cost था हम हर साल 10,000 का depreciation कर रहें तो 90,000, 80,000, 70,000, 60,000 हो जा रहा है चार साल में हमने 10,000, 10,000 करके depreciation का 60,000 हो जा रहा है पर हम cost पूरा का पूरा one luck की रहने दे रहा है और depreciation हम बता दे रहें 40,000 का 30 प्लस 10 40,000 का depreciation हो रहा हमारा तो आप सोचो यहाँ पर मानलो क्या हुआ हमारा मानलो cost of asset one luck है accumulated depreciation हमारा 40,000 का हो चुका है 40,000 का accumulated depreciation हो चुका तो net amount कितने का 60,000 का अब मानलो ये 60,000 का जो net amount ही इसकी हम कितना percent बढ़ा रहे net amount हम 25,000 बढ़ा रहे कहां से बढ़ा रहे 60,000 से बढ़ा रहे into 100 यनि हम 41.67 percent बढ़ा रहे net amount को तो हम एक काम करते हैं जितना net amount आपका increase हो रहे fair value increase हो रहे है आप उतना cost को भी increase कर तो यनि हम यहाँ पर gross model पोलो कर रहे हैं gross model में हम क्या करते हैं जितना net amount जितना proportion बढ़ रहे है उतने हम gross को भी बढ़ा देते हैं तो यह 1 lakh जो है 1 lakh को भी आप क्या करोगे 41.66 percent से बढ़ा दोगे तो 1 lakh 41,000 डबल 6,000 आ जाएगा आपका और आप यह accumulated depreciation को भी इतना percentage से बढ़ा दोगे और इससे आपको पता चलिएगा कि मेरा cost जो है वो 41.667 से बढ़ेगा depreciation मेरा 1.667 से बढ़ेगा और net मेरा 25,000 से बढ़ रहे हैं एक और तरीका मैंने simple class में बताया था अभी भी बता रहा हूँ 60,000 आपका net amount पर 1 lakh cost यह 100% है और यह net amount 60% है मारा तो 60,000 60% है अब कल को 60,000 की fair value 85,000 होगी तो यह भी तो 60% ही रहेगा यह थोड़े न इसकी life थोड़े न बढ़ जाएगी यह तो 60% ही रहेगा तो 85,000 है अगर 60% है तो 100% क्या होगा 141.667 होगा तो उस हिसाब से हम क्या कर रहे हैं हम net amount ही हम पूरा cost को ही इतने से बढ़ा दे रहे तो हम क्या करेंगे PPE 41667 से बढ़ा देंगे और accumulated depreciation को भी corresponding लिए इतने से बढ़ा देंगे तो अब देखो gross में अगर मैं PPE 41667 से बढ़ाऊ और accumulated depreciation भी मैं 1667 से बढ़ाऊ तो net पे मेरा effect 25,000 कहीं आ रहे है तो हम इसकी entry कैसे करते हैं हम asset cost को इतना से बढ़ाते थे gross और accumulated depreciation को भी gross इतना से बढ़ा देते हैं दोनों का net effect 25,000 कहीं है और उतना हम revolution surplus भी बढ़ाते हैं यह technique है revolution करने का दूसरा एको technique है कि आप क्या करो तो जितना accumulated depreciation है उसको PPA से right off कर दो accumulated depreciation to PPA कर दो तो 1 lakh का जो cost है वो 60,000 बन जाएगा अपका फिर 60,000 से 85,000 fair value में पहुचना है तो 25,000 से PPA को बढ़ा दो तो यहाँ पर दो तरीका यह आप ध्यान में रखेगा technique 2 यहाँ पर हम gross value बढ़ा देते और उससे क्या होता आपका asset का cost बढ़ जाता है accumulated appreciation बढ़ जाता है और इन दोनों का net 25,000 ही जो revolution surplus में दिखा दिया दूसरा तरीका यह accumulated appreciation जो आपका 40,000 का रफ़ा दफ़ा करो accumulated appreciation to PPA कर दो तो आपका अब asset का cost दिखीगा 60,000 का और 60,000 को 85,000 में पहुचाना है तो 25,000 से asset बढ़ा दिया revolution surplus भी 25,000 से बढ़ा दिया बस बात खत्र तो यह मैंने आपको techniques of revolution मैंने आपको समझा दि एकदम अच्छी तरीके से अब मुझे एक सबसे important शीज़ आपको बताना है तो अलग-अलग से separately component वाइस depreciation करो वो जादा बहतर रहता है अगर possible है तो और depreciation systematic basis में होगा over its useful life लेकिन आगे जाके हम हर साल useful life depreciation method residual value को review करेंगे अगर वो change होगा तो उसे change in accounting estimate मानेंगे as per index 8 और उसे prospectively उसका हम accounting करेंगे यहाँ रे land के मामले में कभी भी आपका depreciation होता नहीं है लेकिन कुछ-कुछ land जैसे कि मानलेजे जो landfill side के लिए use हो रही है यहनि कचरा वगिरा फेकने के लिए use हो रहा है तो वो सब land में हम depreciation करेंगे क्योंकि उसकी end में value खतम हो जाएगे जब वो कचरा भर जाएगा वो land की value खतम हो जाएगे तो हम land को depreciate करते कुछ-कुछ मामले में और साथ-साथ मान लीजे हमने land में क्या किया कुछ decommissioning का खर्चा हमने land में capitalized किया है तो decommissioning का खर्चा capitalized इसली किया था कि उसको over the useful life depreciate कर सके अब इसके लाबा residual value useful life वगेरा को जैसे मैंने का हर सल आप review करोगे change होगा तो change in accounting estimate मानते वे उसे prospect लिए उसका accounting करेंगे अब मेरे एक सवाल है मान लीजे आपका carrying amount of asset 10,000 है और उसकी fair value जो है वो 10,000 से ज़ादा है क्या depreciation होगा यस होगा depreciation भी होगा impairment भी होगा बाद में अगर revolution model लगा रहे हो तब आप उसको revolution increase कर सकते हो लेकिन अगर मालनीजे carrying amount 10,000 होची नहीं salvage value भी 10,000 होची नहीं तब depreciation नहीं होगा क्योंकि depreciation straight line में हम करते हैं समयम carrying amount को salvage value से minus करने पर net amount है वोगी depreciate करते हैं तो अगर carrying amount greater than, carrying amount less than salvage value, carrying amount equivalent to salvage value यह salvage value जादा है, तब depreciation नहीं होगा लेकिन fair value carrying amount से जादा matter नहीं करते हैं, cost model में तो fair value को ignore करते हैं, revolution model में depreciation impairment करने के बाद fair value की बात आती है उससे पहले fair value की बात ही नहीं आती है commencement of depreciation में ने बता दिये जैसे आपका asset ready for use हो जाएगा उसके बात में हम commencement करने लग जाएगा depreciation को और depreciation कब तक होगा जब तक वो asset de-recognize नहीं हो जाता या फिर जब आप उस asset को held for seal कर देतो तो वो index 105 में चला जाएगा depreciation stop हो जाएगा और या फिर मानलीचे आपने permanently abandon कर दिया उस asset को और पूरा का पूरा अपने write off कर दिये तब आपका depreciation seize हो जाएगा लेकिन ध्यान रे आपने मानलीचे temporarily asset को use करना बंद कर दिये लेकिन held for seal classified नहीं किये तब वो asset तो पढ़ा उसकी value तो गिरती रहेगी तो उसको आप depreciate करते रहोगे इन्हें just आपने retire कर दिया from active use उससे आपका depreciation stop नहीं होगा depreciation आपका चलता रहेगा depreciation method क्या straight line diminishing units of production method यह depreciation के method है लेकिन depreciation method revenue के basis में allowed नहीं depreciation method based on revenue हमारा allowed नहीं है लेकिन इन्डेश 68 में एक दो मामलों में amortization based on revenue allowed है पर इन्डेश 16 में यह allowed नहीं है और derecognition हम करेंगे तो उसमें derecognition genial loss आएगा माली जे carrying amount of asset 10,000 है हमने उससे 5,000 में बेच है तो 5,000 का नुकसान PNL में दिखाएंगे कभी कभी कुछ मिलता ही नहीं है तो पूरा का पूरा 10,000 PNL में जाएगा बस बात कतम तो यहाँ पर कोई दिख्कत है नहीं अब एक और main सबसे important चीज एक बचता है जो मैं आपको note से पढ़ा देता हूँ ज़्यादा बहतर रहेगा that is provision for decommissioning तो provision for decommissioning यहाँ पर आपको बढ़ा देता हूँ कैसे करना होता आपको हम जैसे कि manager for example कोई हमारा asset है जो हमने install कर दिया पर वो future में उसे हमें dismantling करना पड़ेगा तो अगर future में हमें उसे dismantling करना पड़ेगा तो उसका जो भी estimated खचा future में लगएगा उसका present value का हम provision बनाएंगे और उसका उतना ही present value हम क्या करेंगे asset में हम capitalize कर देंगे आगे जाके क्या होगा जो provision for decommissioning है उसपे हर सल हम क्या करेंगे interest expense चड़ाएंगे हर सल तकि वो present value जो है न उसपे interest चड़ चड़के वो original value में पहुंच जाए और वो interest expense penal में जाएगा और asset की जो total value हो वो क्या होगी over the useful है वो depreciate होगा बट एक बात है ऐसा भी तो हो सकते कि कल को हमारे जो estimate provision तो estimate है provision for dismantling अगर वो provision for dismantling जो estimate है वो change हो गया तो मालिजे आगे जाके change in provision हुआ और provision increase हो रहा आपका प्रोविजन का provision increase हो रहा है हम क्या करेंगे अगर हम cost model लगा रहे cost model revolution model में अलग-अलग treatment होता है अगर हम cost model लगा रहे तो provision जितना बढ़ेगा उतना हम PP को बढ़ाएंगे provision जितना गिरेगा उतना हम PP को गिराएंगे यह आपको ध्यान में रखना है लेकिन सोचो ऐसा भी हो सकता है कि provision 20,000 से गिरा बट हमारी carrying amount of PP जास 15,000 ही है तो PP तो 15,000 से गिर सकता हुससे ज़्यादा तो गिरेगा ने लेकिन provision हमारे 20,000 से गिर ऐसा possible होता है कितने बार तो जो 5,000 extra वो penal में दिखा देंगे हम 20,000 से liability कम करेंगे पर asset तो 15,000 से कम कर सकता है maximum तो बचा हुआ 5,000 हम penal में दिखा देंगे लेकिन अगर provision बढ़ेगा तो asset को बढ़ाओगे अब asset बढ़ाया है तो यह indication of impairment आपको impairment testing करना चाहिए क्योंकि आप asset को बढ़ा रहो provision के वज़े से तो आपको यह धियान में रखना provision जब बढ़ेगा तो asset भी बढ़ेगा लेकिन वह impairment testing होगा लेकिन provision गिरेगा तो asset भी गिरेगा but asset sufficient नहीं गिराने के लिए तो जितना sufficient नहीं उतना penal को charge करोगी यह तो cost model की बात हमने बताया लेकिन मान लीजिए for example revolution model follow कर रहो तो वहाँ पर अगर provision गिरेगा तो पीपी को छेटशार नहीं करोगे क्यों क्यों क्योंकि पीपी ओलरी फैर विल्यू में मैंजर हो रहा है एस पर revolution model provision बढ़ेगा या गिरेगा पीपी को छेटशार नहीं कर सकते इन case of revolution model revolution model में आप क्या करोगे बताए अगर provision आपका काम हुआ है तो फाइदा होगा फाइदा आप revolution surplus में दिखाओगे OCI के अगर आपका मालिज़े provision बढ़ा है तो नुकसान होगा आपका liability बढ़ने से नुकसान होगा आप घाटा हुआ नुकसान हुआ पेनल में चार्ट करोगे यानि जो surplus deficit कम treatment करते थे ना revolution model में revolution gain या loss का जो हम treatment करते थे सेम वही treatment होगा decommissioning liability का change होने पर in case of revolution model में तो आपका अगर revolution आपका अगर मालिज़े decommissioning से loss हुआ है decommissioning liability बढ़ा है आपका तो नुकसान आप क्या करोगे पेनल में चार्ट करोगे लेटर और मालिज़े आपका decommissioning से फाइदा हो गया तो जितना पेनल में चार्ट किया उतना पेनल को credit कर सकतो same treatment और surplus and deficit वाला same concept आपको यहाँ पर लगाना है same to same concept बताई यह समझ में आया की नहीं आया यह चीज में जो बोलना चाहता हूँ इन्ही revolution model follow करते समय जो हम revolution profit या loss in case of asset revolution जो हम treatment करते हैं वही same treatment करेंगे जब liability में change होगा जब provision for decommissioning liability में change होगा तो फाइदा घाटा का same way treatment होगा फाइदा होगा तो revolution surplus घाटा हुआ तो आपका penal और later on आपका पहले फाइदा होगा लेटर घाटा तो to the extent जितना revolution surplus है उतना आप पहले debit करोगे बाकी penal को charge करोगे same वही concept है वापस से बताने की जड़त नहीं same treatment आपका होगा तो इसरी के साथ मैंने ये वाला topic भी आपको एकदम अच्छे से करवा दिया अब मैं आपको एक दो question कराना चाता हूँ अगर आप चाहते हो तो मैं आपको करवा देता हूँ बोलो चाहते हो तो मैं question आपको वैसे तो नहीं करूँगा मैं बस आपको क्या करूँगा यहाँ पर just solution के साथ go through करूँगा जैसे question number 11 आप तो पहले ये mark कर लो कौन सा question important है तो देख लो यहाँ पर एक बात बता देता हूँ tyk का question number 11 और tyk का question number 6 यह दोनों important है और एक illustration 12 या illustration 13 है देखना पड़ेगा कौन सा मैं बता देता हूँ यह 3 question आप जरूर से अच्छे सा practice करोगे illustration 12 है मेरे कहाल से yes illustration 12 illustration 12 tyk का question number 6 और tyk का question number 11 यह 3 question आपको अच्छे से practice करना for index 16 और हो सकी तो illustration 1 भी कर लिजेगा अब देखे question number 11 इसमें ऐसे तो laser account बनाना है बट laser account तो आप solution देखे खुद बना लोगे और आमसे को tension वाली बात नहीं है मैं बस इसका treatment आपको बता देता हूँ जैसे दिखे 30 लाग रुपीज में 1st April 2001 को आपने खरीदा था और 5 years की बाद उसकी written down value 17,50,000 होगी मतलब आपने 5 सालों में 12,50,000 अप्रेशेट किया मैं हर सल 2,50,000 अप्रेशेट करो अब 30 लाग की asset को 2,50,000 हर सल अप्रेशेट करो यह आपको बता रहा है कि इसकी useful है 12 years है तो हमने किया गिए 5 सालों में 12,50,000 अप्रेशेट किया इसका carrying amount आगया 17,50,000 उसकी बाद उसके next day 10% से revolution गीन होगा तो हम 10% से बढ़ा देंगे और यह revolution surplus आपका OCI में जाएगा revolution surplus आपका 75,000 दिखेगा अब यहाँ पर इन्होंने क्या बोला कि heaven limited जो है न उसने option लिया है कि वो some of the surplus जैसे जैसे asset को use करेगा वो routine earning में transfer करेगा यह जो revolution surplus है न जैसे जैसे asset use होगा इसमें से routine earning में थोड़ा थोड़ा हर साल डालते रहोगा तो आप एकदम simple सी बात समझ लो यहाँ पर आपका यहाँ पर 5 साल के बाद आप revolution करो total आपकी life 12 years है तो remaining 7 years बचता है तो यह 1,75,000 remaining 7 years में routine earning में थोड़ा थोड़ा transfer होगा तो आप देख लिए जब 1,75,000 divide by 7 years यहनि हर साल 25,000 आपका transfer होगा अब आगे जाके देख लो अब आपका 1st April 2006 को revolution amount जोने पर 19,25,000 आ रहा है तो आगे जाके 19,25,000 7 years में depreciate होगा कितना होगा 2,75,000 depreciate होगा तो देखो वही हो रहा है 2,50,000 जो पहले depreciate हो रहा तब 2,75,000 depreciate हो रहा है यहनि जितना 25,000 additional depreciation हो रहा है उतना हद तक हम revolution surplus से retain earning में transfer कर सकते हैं तो 2 साल हमने depreciation किया 2,75,000 और 25,000, 25,000 हम क्या करेंगे revolution surplus से भी retain earning में डालेंगे तो आपका 2 साल के बाद यहनि 1st April 2008 को आपका carrying amount बच्चे का revolution surplus का 25,000 क्योंकि 2 बार आपने retain earning में transfer कर दिया अब क्या होँ 1st April 2008 को फिर इन्होंने question ने बोला कि आप 15% से revalue करो downward side में तो आपकी जो carrying amount है 13,75,000 कैसे आया 19,25,000 में से 2 बार depreciate किया 13,75,000 है इसका 15% इतना आप write-off करोगे तो यह write-off करेंगे क्या PNL में दिखाएंगे नहीं जितना balance available है OCI जितना balance available revolution surplus में पहले उतना debit करो बचा हुआ PNL में debit करोगे तो balance हमारे पास 1,25,000 है तो इसमें से 1,25,000 revolution surplus में debit होगा बचा हुआ PNL में charge होगा यह हमने समझ लिया आपर तो revise caring amount of machinery हमारे इतना आया फिर हम क्या करेंगे और दो साल तक अब यहां पर हमें question ने बोला कि आपका अब 1st April 2008 को remaining life 8 years है तो useful है चींज होगा आपका review किया थो हमने तो यह आपका 8 सालों में depreciate होगा आपका तो आपका 2009-2010 divided by 8 करके मैंने दूबर depreciate कर दिया अब इस बर अब हमारा revolution surplus में कुछ पैसा बचा ही नहीं है क्योंकि हमने जो revolution downward करने पर पूरा का पूरा खतम हो गया यह तो हमारे पास अब carrying amount इतने का है तो इतने का जो carrying amount of machinery हमने उसको 9,35,000 में बेज दिया तो बच्चा हूँ आपका selling profit है यह आपका penal में चला जाएगा अब आपको exam में laser बनाना है वो laser आप खुद से question bank को refer करके बना लीजेगा मैंने आपको यहाँ पर पूरा समझा दे कि treatment क्या होगा laser आप बच्चे नहीं हो आप अराम से बना लोगे अभी मैं laser आपको revise नहीं करवा सकता मैं नहीं करवाँगा तो मैंने जितना हो सके फटा फट मैंने आपको करवा दिया अब question number 6 भी एक जो है ये भी मैं चाहता हूँ कि मैं फटा फट आपको एक बार revise करा दूँ अच्छा question है question number 6 जो है exam में PP का calculation अलग से कीजेगा provision का अलग से कीजेगा revolution surprise का calculation अलग से कीजेगा exam में और exam का presentation भी मैंने आपर दिया हूँ कि जिस प्रकार ICA ने present किया है हमें उसी प्रकार presentation करना है तो मैंने आपर कहा भी था कि आप ये तीन आप account बनाओगे और आप IC के साब से presentation करोगे asset वगेरा का provision वगेरा का तो ये सब चीजे तो अभी मैं आपको बताऊंगा नहीं बस मैं आपको question एक बार जरूर से understanding दे दूँगा तो आप देखें PP हमारा initially 1,20,000 का है जिसके अंदर 10,000 का present value decommissioning भी included है तो 1,20,000 का PPA और 10,000 का हमारा provision for decommissioning अब PPA आपका 40 years में depreciate होगा और इसमें आपका 5% के present value में हमने provision को pull किया है तो हर सलम 5% interest में चड़ाएंगे तो क्या हुआ तीन साल तक हमने depreciate किया 3,000, 3,000, 3,000 करके 31st March 2,004 तक हमारा carrying amount इतनी का गया और ये depreciation कहा जाएगा PNL में जाएगा और 3 साल तक हम क्या करेंगे ये जो decommissioning का आपका obligation है उसमें 3 साल हम interest भी चड़ाएंगे 10,000 plus 5% फिर उस पे 5%, उस पे 5% ऐसे करके 3 years का 1600 हमारा interest cost आ रहा है ये PNL में जाएगा आपका तो 3 years के बाद हमारा provision इतने का दिख रहे है और हमारा carrying amount 1,11,000 का दिख रहे है अब portion है में क्या बूला कि 3 years के बाद आपका asset का revolution ही कर रहे है और asset की value 1,15,000 है after deducting 11,600 तो क्यों deduct किया हम तो पूरा fair value gross में दिखाएंगे इन्होंने क्या 1,15,000 में से 11,600 decommissioning का नाम का deduct करके बता है ऐसा नहीं होगा आप पूरा gross value बताओ fair value कितने तो gross value अगर आप देखोगे तो 1,26,600 है क्योंकि इन्होंने साफ लिखा हुए यह deduct क्यों क्यों नहीं करना था तो 1,26,600 इसकी fair value है क्योंकि PP के अंदर आपका decommissioning में हमने add किया था तो gross value रहेगा आप deduct नहीं कर सकते तो यहाँ पर 1,26,600 इसकी fair value है हमने 1,11,000 में दिखा के रखा हुए तो 15,600 revolution gain हुआ है यह PNL में नहीं जाएगा revolution gain आपका कहा जाएगा OCI में जाएगा revolution surplus के अंदर 15,600 इधर बढ़ा दिया इधर में ने बढ़ा दिया अब इसके बाद हमारी carrying amount इतनी की remaining year 37 years है और हमारा provision for decommissioning भी इतनी का है अब next year क्या होगा 31st March 2005 के end में हम इसको depreciate करेंगे 37 years में क्योंकि remaining year 37 है और आपकी अब value तो change होगी तो ये value 37 years में depreciate होगी इतना amount depreciate कि आप penal में charge हो जाएगा और यहाँ पर भी हम एक साल का interest 5% चढ़ा देंगे आपर ये भी penal में जाएगा तो आपका provision for liability इतनी कार है और आपका carrying amount of pp 123 180 कार है अब question है में क्या बोला कि 31st March 2005 को इन्होंने सबसे हमें पहले बोला कि decommissioning liability present value में 5000 से गिरेगा तो 5000 से अगर आप liability को गिराओगे तो आपका फाइदा होगा liability गिरना मतला फाइदा ये जबकि revolution model follow कर रहे है तो ये asset को मत गिराना cost model में asset को गिराते 5000 से यहाँ पर हम asset को नहीं गिराएंगे revolution model follow कर रहे तो तो 5000 से आपका liability गिरेगा तो उतना ही 5000 से आप क्या करोगे revolution gain दिखाओगे क्यों दिखाओगे क्योंकि फाइदा होने पर revolution surplus में जाते नुकसान होता तो भी हम क्या करते हैं revolution gain से minus करते क्योंकि revolution gain same asset का revolution surplus पड़ा हुआ है तो नुकसान भी होता तो हम इसी revolution surplus से minus करते हैं जबकि फाइदा हुआ तो 5000 तो add हो गया liability कम होना मतलब फाइदा होना और फाइदा आपका revolution surplus में इदे को फाइदा हो जिन चला गया इसकी बात question है क्या बूला कि अब इसकी fair value भी कर रहे है बोला कि 1,07,000 इसकी fair value है after reducing आपका decommissioning का obligation net वाला net वाला मतलब यह जो 7,180 को reduce करने के बाद तो 7,180 net वाले को reduce करने के बाद आपका 1,07,000 आ रहे है तो क्यों reduce किया है हमें तो gross चाहिए तो gross आपकी fair value क्या है 114,180 तो आपका यह जो carrying amount है 1,2,3,180 इसे मुझे 114,180 में लेके जाना है मैं नाइन थाउजिन का revolution loss है तो revolution loss पीनल में जाते है बट already surplus पड़ा हुआ है तो उतना पीनल को क्यों surplus को कम करेंगे तो 9,000 से मैंने surplus को कम कर दिया तो end में में मेरा revolution surplus में balance 11,600 रहेगा decommissioning तो मेरा 7,180 का रहे गई ये भी मैंने कर दिया तो अब आप इसको refer करोगे मेरे notes को तो आपको पूरा समझ में आ जाए question बिल्कुल tough नहीं एक बार practice करोगे अराम से question बन जाएगा और 6 के बाद 5 भी आपका अराम से हो जाए 5 में cost model है इसमें revolution model है चली ये हमने समझ लिया अब मुझे एक और question जो है न वो question में question में के थुर आपको बताई देता हूँ एक और question जो important है इसमें मुझे एक चीज़ आपको बताना है कहाँ गलती कर सकते हो वो में बता देता हूँ बस कहाँ गलती कर सकते हो न वो बताना बहुत जरूरी है illustration 12 या illustration 13 है मेरे ख्याल से बोलो समझ में तो आ रहा है न ऐसा तो नहीं कि आप ठक गए बताओ फटावर्ट से जितना समझा है समझ में तो आ रहा है न एक आप मुझे chat box में बता दो जितना समझा है समझ में तो आ रहा है न yes illustration 12 illustration 13 बहुत simple illustration 13 बे self कर लिजेगा ये भी important में मान सकतो अब यहाँ पर तो यहाँ पर आप देखिए इस question में आप यही बात का ध्यान रखेगा जब construction वर comments होगा न तब से ही आप boring cost capitalize कर सकतो एक question है मेरी question में में जो पूराना IC का solution महाँ पर उन्होंने गलत कर रखा हूँ है जिस दिन से land purchase के उस दिन से आपका boring cost capitalize नहीं होगा जब construction work सुरू होगा 1st May को उस दिन से capitalize होगा अपकर अब कितने बच्चों का सवाल रहता है कि जर्फ 1st May में आपका commencement हुआ है 30 number को complete हुआ है तो सिर्फ 7 months ही यहां पर May, June, July, September, October, November तो 7 months को कैसा substantial period माल लिया नहीं मान रहे बट question चला के जब बोल रहे है कि यह substantial period है इंडस 23 के साफ से तो question को थोरू नहीं over rate कर देंगे question चला के बोल रहे है तो इसे हम substantial period मान रहे है और 7 months का जो भी interest का खर्चा होगा वो हम क्या करेंगे capitalize करेंगे तो यहां पर अब देखिए आपका land का जो 10 million आपका capitalist तो ही 3 lakh भी capitalize होगा material का खर्चा capitalist होगा employment cost 2 lakh रुपीस पर मनत है 7 months लगा आपका construction का period तो 2 lakh into 7, 14 lakh हो जाएगा over rate का खर्चा भी directly है तो यहां पर कितने बच्चे गलती करते है temporary use of the factory premise ऐसे car park यह कोई testing का खर्चा नहीं है यह आप normal car parking पे आप अपने land को provide करो तो यह asset को ready for use करने से related इसका कोई लिना दे नहीं नहीं है तो जो car parking से अपने पैसा कमाया है वो आपका other income में जाएगा इसका asset के capitalization से कोई लिना देना नहीं क्योंकि यह construction और PPA से कोई relation ही नहीं है तो जो भी car parking के कमायी यह temporary कमायी यह penal में जाता है हाँ ऐसा होता कि मालीचे मैंने borrowing किया है तो उससे related जो temporary investment income में वो minus होता है मैंने बता है लेकिन यहाँ पर यह car parking जो इसका asset के construction से कोई लिना देना नहीं है यह आपका क्या होगा ध्यान रहे यह आपका हमेशा जाएगा other income में PNL में credit होगा asset का capitalization से कोई लिना देना नहीं relocation of employee, opening ceremony यह सब PNL में जाएगा आपका अब इन्होंने क्या बोला कि useful life over all 40 years की है लेकिन roof की life 20 years ही रहेगे और roof जो है total cost का 30% total cost of the building का 30% roof है बाकि 70% other building है हमारा यह हमने समझा अब question ने बता है कि आपका future में demolition करने का 20 million का खच्चा लगेगा जिसकी present value factor है 0.046 तो हमने present value नहीं का लिए 9,20,000 यह 9,20,000 भी आपका capitalize हो जाएगा फिर आपका 17.5 million जो आपने बोरो किया है 6% के rate पे तो 17.5 million into 6% into 7 by 12 7 months का ही capitalize करोगे क्योंकि 7 months ही construction piece था तो आप 17.5 million into 6% into 7 by 12 जितना amount आएगा वो आप capitalize करोगे और यह जबकि specific loan है तो इसके related जो investment income भी है वो आपका minus होगा इंडस 23 का मैंने separately करवाया था revision उसमें आपको ही पता चल जाएगा कि specific loan में जितना आपका amount है capitalize होगा तो कोई-कोई बच्चे बोलते सर specific loan में capitalize कर देते हैं पर यहाँ पर तो construction period ही 7 months से तो उससे ज़्यादा हमारा कभी capitalize नहीं हो सकता है यह specific loan ही क्यों नहीं हो construction period से ज़्यादा हम कैसे capitalize करेंगा ऐसे तो लोग loan लेके छोड़ देंगे specific loan और construction complete होगे उसके बाद साल दर साल हर साल ही वो capitalist करते नहींगे ऐसा थोड़ना होगा यहाँ पर बच्चे क्या गलती करेंगे land कभी depreciate नहीं होगा तो अब देखे land और other things building का मिला कि आपका इतना total बन रहा है तो यह कभी depreciate नहीं होगा आपका इसमें से 10,000 हटा दो यह आपका इसमें से 10,000 जो है आपका यह land की value हटा तो remaining जो value है उसका आपका 70% non other building है 30% roof component तो आपका जो 30% roof component है वो 20 years में depreciate होगा जो 70% आपका other building component है वो 40 years में depreciate होगा लेकिन यह कितने मेने का होगा 30 नॉर्बर को complete हुआ है December, January, February, March 31st March काम reporting कर रहा है तो 4 मेने का ही depreciation होगा तो आपको यहाँ पर 2 बात ध्यान रखने है एक तो 10,000 minus करके जो depreciable amount आपका पूरा यह नहीं होगा 10,000 minus करके रहेगा मैंने इसको मैंने पते है मैंने इसको क्या क्या थे इसमें अच्छे से IC का presentation से ज़्यादा मैंने अच्छे से present किया इसको यह देखे पूरा मैंने यह निकाला cost of PPA मैंने बोला land component जो 10,000 है यह depreciate हो गए नहीं roof component आपका बाकी बच्चा हुआ का 30% roof है और other 70% है यह 20 years में होगा यह 40 years में होगा into 4 by 12 करना मत बूलना तो यह depreciate करोगे तो इतनी का depreciation होने पर PPA का carrying amount हमारा आ जाएगा तो I think आपको अभी एकदम अच्छे से clear हो चुका है इसकी PDF में आपको दे दूँगा या पर मैंने solution मैंने simple way में solution रखा लेकिन इसे काम नहीं बनेगा exam में आपको क्या करना है एक और बात बता देता हूँ आपको मैं exam में आपको क्या करना है कोशे ने बोला है कोशे ने में बोला है कि आपको explain भी करना होगा अपना treatment तो यह जो last में लिखा हुआ है यह simple है आपको बताना है यह land से related है यह आपका construction का direct cost है लिख दिया आपने और जो direct cost नहीं उसको not है direct cost लिख किया आप just normal explain कर दे आपको तब marks मिलेंगे यह explanation करना जरूरी है क्योंकि question है मांगा है illustration 13 आप खुद से कर लोगे मुझे पता कोई दिक्कत वाली बात आपको यहाँ पर आएगी नहीं आपर I think index 16 मैंने आपको पूरा करा दिया कोई doubt है कोई गिला सिख वा है तो पूछ सकतो general overhead ध्यान रहे penal में जाएगा कभी भी capitalize नहीं होगा और कुछ बचा हुआ है क्या और कुछ बागी सब अपका आराम से हो जाएगा और कुछ नहीं है बस question number illustration 1 में एक ध्यान रखना अब 3 installment देरो पर एक installment 0-3 में दिया जा रहा है तो आपका पूरा का पूरा 10 million जो है जो आपका 95 लग का आपका loan है है ना cash price equivalent वो loan नहीं होगा क्योंकि एक installment तो 0-3 में देरो तो आपका loan amount होगा 6166667 बाकी इस प्रकार आप solve कर लोगे तो आपका हो जाएगा तो आप मुझे एक बार बता दो मैंने थोड़ा सब तो speed कर रहा है मैं मानतो हूँ उसके बावजूद भी आप देख लो हमें कितना समय लग गया कितना समय लग गया आप खुद देख लो हमने 7 बच के 10 मेरे न 7 बच के 15 मिट में हमने स्टार्ट किया था 7.15 में हमने स्टार्ट किया था पकड़ लो उसके बाद भी एक घंटा लग गया कितना कराने के बाद भी एक घंटा लगया अगर और डिटेल में जाता तो कितना टाइम लगता मुझे पता था index 16 बड़ा है क्योंकि index 16 regular class में करा तो तो 5 class लग जाती है कितना बड़ा आप सोचों आपर तो यहाँ पर बस मुझे एक बार बता दो कि आपको ये फिर भी जितना मैंने जिसने पढ़ा हुआ उसको समझ में आ गया होगा जिसने एक बार भी पढ़ा हुआ उसको समझ में आ गया होगा जिसने एक बार भी नहीं पढ़ा हुआ उसको दिक्कत हुए तो एक बार मुझे बता दीचे मैंने question भी आपको जो majority बड़े-बड़े question है वो भी मैंने touch किया cover किया मैंने वो भी तो अगर आपको यह समझ में है तो क्या हम इंडेस 68 में आ सकते हैं अब हम इंडेस 68 में जम करेंगे इंडेस 68 में सीधा मेरे handwritten notes बना वह उसे में पढ़ा दूँगा और इंडेस 68 पढ़ाने में अब दिक्कत कम होगे क्योंकि बहुत सारे point इंडेस 16 से related ही है बुलो पता दो इपर कितना समझ में आया और जो बच्चों ने अभी तक लाइक नहीं क्या लाइक करके जाना मेरा मन था कि सेशन खतम होने तक टूथ हाउचल लाइक हो जाए पर अभी तक 17 30 में अटका हुग अब तो लगता आठारो सो भी नहीं होंगे तायद फोलो समझ में आ रहा है ने एक दम अच्छे से थोड़ा सा मैं मानता हूँ आप लोग भी थक गए होंगे बड़ फिर भी थोड़ा सा फोकस करो फॉर्स टाम है अटेंड़ेट सची लॉंग डूरेशन महरा थो लाइव एंड कंप्लिटेट इन वन गो स्क्रीन वाइट हो गया मतलब ठीकि तो यह स्क्रीन मेरे खाल से स्क्रीन तो पर एक इस वाला कोशिन है वो बस आप खुछ से करिएगा और आपको मैं बता दूँगा बाकी कोशिन जादा मैं मार करवा दूँगा कौन से कोशिन करने और मुझे लगेगा कुछ करवाने तो करौँगा पर इंडस 68 में मुझे नहीं लगता कोई कोशिन कराने लाइक है आप खुदी कर लोगे तो यह इंडस 68 अभी हम स्टार्ड करते है ठीक है चलिए इंडस 68 हम स्टार्ड करते है कोली वर्सिस नवीन होने लग या नवीन लग किस चीज का सोचा था वो भी गया चलो बहुत बढ़ी है क्या मैच का क्या पोजीशन है भी अच्छा कोली बेटिंग पर आगी है मतलब एक बंदा आउट हुए है मतलब और को एक जिन बस बता देना तर आप से ज़्यादा नहीं थके चलो बहुत बढ़ी आदा पर तो चलिए अब यह हम इंडस 68 स्टार्ड करते है इंडस 68 बेसिकली बात करेगा इंटेंजिबल एसेट का डफिनीशन क्या कहता है पता है कि इंटेंजिबल एसेट को इडेंटिफाइबल होना पड़ेगा non-monetary होना पड़ेगा without physical substance बतलब यहाँ पर physical substance तो नहीं होगा हमने समझ लिया क्योंकि इंटेंजिबल है तो उसका physical substance इंटेंजिबल और non-monetary का मतलब क्या है तो देखें non-monetary का मतलब यह होता है जो monetary नहीं होता है और monetary क्या कहा जाता है monetary मतलब जहां पर आपको fixed amount of money मिलेगा जैसे मानले जी मेरे आपको goods बेचा है अब future में मुझे आप fixed amount होगे लेकिन सोचो मेरे पास कोई inventory है कोई PPE तो क्या मुझे उसमे fixed amount मिलेगा नहीं मिलेगा जैसे receivable, payable यहाँ पर fixed amount रहते है लेकिन अगर मानले जी मेरे पास कोई inventory है मेरे पास कोई camera है मेरे पास कोई mobile है तो क्या उसका fixed amount होगा नहीं होगा वैसे intangible asset में अगर आप देख लो software अगर मैंने कोई खरीद है तो कि बाद में मैं उसे बेचूँगा तो मुझे fixed amount यह determined amount मिलेगा नहीं मिलेगा बाद में कम भी मिल सकता, जादा भी मिल सकता है मेरे पास को license मैंने खरीद है तो बाद में मैं बेचने को जाओंगा तो क्या आप मुझे same amount मिलेगा नहीं मिलेगा आप खुद देख लो आपके ग़र में कितने सारे asset है आपका bad है, almira है, गाड़ी है क्या awesome में fixed amount मिलेगा आपको नहीं मिलेगा future में ज़्यादा भी मिल सकता तो 10 थाउची नहीं मिलेगा आपको, ना कम ना जादा किसी दा आपने उधार ली तो 10 थाउची नहीं आपको दिना है ना कम ना जादा तो इसलिए आप समझ लीजे, monetary item वो होते हैं जहाँ पर fixed or determinable amount of money होते हैं और basically जिसका physical substance नहीं है और जो monetary item है, वो financial instrument में जाते हैं वो financial asset या financial liability कहलाते हैं तो intangible assets वो कहलाएंगे जो non-monetary है जहाँ पर fixed or determinable amount of money नहीं मिलने वाला और इसी वज़े से receival वगेरा अपनी आप ही बहार हो जाते हैं इंडेस सटीरेट से तो क्योंकि receival वगेरा में और साथ-साथ वो identifiable भी होना पड़ेगा identifiable इसलिए ज़रूर यह है कि जब तक identifiable criteria आप satisfy नहीं करोगे आप उसे intangible asset नहीं कह सकते हैं कहीं नगे तो identifiable के अंदर दो चीज़े identifiable का माना जाए अगर मुझे वो intangible asset मेरा arise वा from contractual या फिर legal rates है जैसे कि मान लीजे मुझे government से license मिला है या मैंने मान लीजे किसी आपके domino's वगेरा से मैंने franchise rate ले लिया है मुझे franchise ही rate मिला है है ना और या फिर मान लीजे मैंने trademark करवा लिया copyright करवा लिया तो वहाँ पर भी मुझे क्या मिलता है contractual right arise होता है contractual या legal right arise होता है तो जब कभी भी आपका कोई भी आपका asset वो arise हुआ contractual या legal rate से तो हम उसे identifiable मानेगे अगर मान लोग इतने बार ऐसा होता है कि मान लो वो asset आपका contractual या legal rate से arise नहीं हुआ बट वो separate किया जा सकता है entities और separately sold किया जा सकता है transfer किया जा सकता है exchange किया जा सकता है तब भी वो क्या माना जाएगा intangible asset इसका भी मैं एक example है तो जैसे मान लो for example आप इतने सारे बच्ची मेरे से बढ़ रहो तो मेरे पास बदे customer की list बन गई है हाला कि मैं इसका कभी muses करता भी नहीं करूंगा भी नहीं बट आप सोचो मैं चाहूं तो मेरे पास मेरे mobile app में 50,000 से जाधा app download से तो सोचो मेरे पास 50,000 का student का customer list है अब ये मैं किसी भी बड़ी company को जो CA field में उतरना चाहती है उनको में बेच दूँगा ये तो वो मुझे कुछ ना कुछ पैसे तो दी देंगे तो आप यहाँ पर समझो ये जो customer list है ये contractual या legal right से तो arise नहीं हुआ किसी के साथ contract थोड़े नहीं हुआ है contractual या legal right से arise नहीं हुआ पट ये मैं चाहूं तो customer list मैं separately किसी को पेच सकता हूँ transfer कर सकता हूँ मैं अपने entity से हटा के मेरा entity में कोई effect नहीं पड़ेगा मैं entity से बाहर रटके सकता तो ये माना जाएगा identity ability criteria satisfy कर रहा है तो identity ability criteria दो मामलों में satisfy करेगा कब एक माली जाएगर वो arise from contractual या legal right से और दूसरा अगर वो entity से separate करके entity से separate करके उसको separately अगर बीचा जा सकता तो वो identifyable माना जाएगा अब इसकी अलावा चैसे हमने index 16 में भी देखा था यहाँ पर भी एक चीज़ से में जब तक cost reliably measure नहीं होगा तब तक हम उसे recognize नहीं कर सकता है नब क्योंकि intangible asset हो या tangible asset हो initially आपका asset recognize होगा cost model में आप revolution model नहीं लगा सकते initially वो cost में measure होगा अब एक बात बताओ यह जो मेरा customer list है यह customer list मैंने कहा दिया यह intangible asset तो है कैसे क्योंकि यह identifiability criteria satisfy हो रहा है यह separate किया जा सकता अपने business से separate करके बीचा जा सकता और इसका कोई physical substance है नहीं customer list का है ना और यह non-mollet थे क्योंकि इसका पैसा भी determining की fix मिले का कम भी मिल सकता जादा भी मिल सकता है यह definition of intangible asset को तो meet कर रहा है बट बताओ मेरे पास जो customer list है इसका मेरा पैसा थोड़ी नहीं लगाए तो self-generate हुआ है इसकी cost तो में measure कर ही नहीं सकता तो अगर मैं इसकी cost measure नहीं कर सकता है मैं उसको रिकर्गनाइश इसलिए self-generated brand self-generated customer list है ना और mustards publishing titles वगेर यह सब जो self-generated होते जिसकी cost अब determine नहीं कर सकते है उसको आप रिकर्गनाइश नहीं कर था हाँ अगर यह सब आपने acquire किया मालो मैंने customer list किसे से खरीदा है तब तो मैं कहूंगा उसकी cost measure हो जाएगी क्योंकि जितना amount मैंने दिया खरीदने के लिए उतना amount मैं में मेरे कटनाइश कर दूँगा तो आप समझे acquired customer list acquired brand value है ना acquired आपका publishing titles है ना या फिर acquired mustheads वगेरा जो newspaper वगेरा में जिसका नाम रहते है आसाम times वगेरा वगेरा है ना times of India वगेरा वगेरा तो यह सब acquire करोगी तो आपने पैसे दिये तो उतना में मैं मैजर कर सकते लेकिन self generated हम recognize नहीं कर सकते हैं क्योंकि उसका self generated में problem क्या है उसके cost हम मैजर नहीं कर तो cost जब मैजर नहीं होगा तो recognize कैसा होगा आपका इसके लावर एक और फरक है tangible asset में control नहीं देखते हैं यह intangible assets में control देखना बहुत जरूरी है क्योंकि intangible assets मेंगर आपका control नहीं हुआ तो कोई भी use कर लेगा जैसे मालो for example मैंने गाना गाया मैंने गाने का copyright वगेरा कुछ नहीं कर रहा कोई दूसरा बंदा गाना गागे बोल देगा उसका गाना वो copyright कर वा लेगा मेरा गया मेरा लंका लग गया क्योंकि मैंने control अस्टाब्लिस नहीं किया उसके लिए मुझे कुछ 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 करवा लेना था मैंने नहीं करवा है तो मेरा लग गया आप हैना तो कंट्रोल होना बहुत ज़रूरी है तो इंटेंजिबल एसेट के लिए चार्ट चीज़े द्यान में रखोगे इडेंटिफाइबल नॉन मोनेटरी विदाउथ फिजिकल सब्सेंस और कंट्रोल होना चाहिए और फ्यूचर एकॉनमिक बेनिफिट तो हो गई आपका इसके अ रिड करते हैं इंटेंजीबल इसर चा आरहे हों एक्साप से दो फिस होता है एक्सर्ज को खिरूं करते हैं हम ज्यान ले रहे होते हैं कि हम नॉलिज ले अरते ले एक्टनीन्कल सेंटिफिक नॉलेज हैँ यहां पर हम नॉलिज के application नहीं पीनिल में जाएगा उसके बाद ही हमारा डेवलोप्मेंट पीस चालू होते हैं तो एक्जाम में आपको हमेशा कोश्चिन में यूजली बोलेगा कि टेक्निकल कब एस्टाबलीस होए यह टेक्नोलोजिकल फीसेबिलिटी कब एस्टाबलीस होए जब टेक्नोलोजिकल फीसेबिलिटी एस्टाबलीस होगा तब तक का खर्चा तो पीनिल में जाएगा वो रिसर्च फीस का खर्चा है टेक्नोलोजिकल फीसेबिलिटी एस्टाबलीस होने के बाद का खर्चा capitalize होगा, वो development phase में आएगा, इन्हे development phase में हम क्या करते हैं बता है, जो हमने knowledge लिया है अब उसको apply करके, अब prototype या जो भी हम अपना बनाते हैं, intangible asset को हम develop करते हैं, तो आप exam में क्या धहन कोगे, research phase आपका पीनल में जाएगा, development phase का खर्चा आप क्या करोगे, capitalist करोगे, और यह पता कैसे चलेगा exam में, आप चेक करोगे कि आपका technological feasibility का बेस्टाबलेस होगे, पाकि research phase का खर्चा पीनल में जाएगे, और आपका कब तक capitalize होगा, जब तक वो intangible asset ready for use न हो जाए, once intangible asset ready for use हो गया, उसके बाद के खर्चे सारे कहा जाएंगे, पीनल में जाएगे, बागी यह सब काम की जो चीज नहीं, वो मैं अभी आपको नहीं पढ़ाऊँगा, आप इतना समय लो, research का खर्चा, staff training का, intangible asset को ready for use करने से कोई लिना देना नहीं है, advertisement का खर्चा और staff training दिमाग में डालो, कुछ भी बोले question, कुछ भी बोले, advertisement का खर्चा और staff training का खर्चा penal में जाएगा, या फिर आपने staff को salary में भी रखा हुआ है, तो human power, human skills, human power हमेशा आपका penal में जाएगा, कोई भी condition में staff से related आप intangible asset create नहीं कर सकत advertisement का भी अप intangible asset create नहीं कर सकते हैं, advertisement के मामले में अपने advance में payment कर रखा हुआ है, पर अभी तक advertisement public को so नहीं हुई है, तो उतना prepaid expense आप asset खरा कर सकते हो, पर वो intangible asset खरा नहीं होगा, जिसे मान लिजए मैंने 2 lakh रुपीज दे दिया, पर अभी तक 50,000 की advertisement so हुई है, तो 50, 50,000 का मैं advertisement expense दिखाऊंगा, बाकी 1 lakh 50,000 में prepaid expense asset खरा कर दूँगा, prepaid expense का other current assets में asset खरा कर दूँगा, तो ये आपका मैंने internally generated intangible assets मैं आपको अच्छे से समझा दिया, अब इसकी अलावा, आप मेरी बात ध्यान से सुलनो, intangible assets में separate acquisition, same index 16, purchase price plus directly attributable cost, employee benefit, testing का खर्चा, वो स internally generated goodwill हमीशा prohibited है, ये कभी वे आप recognize नहीं कर सकते, goodwill एक ही recognize होता है कौन सा, जो business combination में आप acquire करते हो, बाकी internally generated goodwill हमीशा prohibited है, आप recognize नहीं कर सकते, internally generated intangible assets, अगर मालनी जे उसका cost लगा है तो जितना cost लगा उतने में measure होगा, research phase तो penal में जाएगा, development phase आपका capitalize होगा, इसके अ free में, जैसे airport, lending, right, import license वगेरा, अगर आपको कुछ भी government दिया है, तो वो सारे license आप intangible assets हो कर सकते हो, तो अब कितना amount में so करोगा, आप बोलोगे सर उसकी तो, उसकी तो मतलब कोई cost लगी नहीं है, मालनी जे government है मैं free में license दिया, ऐसे grant, तो हम क्या करे, मैंने आपको industry में पढ़ाया था न, दो पाई आपके बास, intangible assets को 10 रुपीस या 100 रुपीस nominal amount में दिखा दो बात खतम, या फिर आप intangible assets को भी fair value में दिखाओ, और जितना आपका, उतना ही same fair value का आप government grant भी खरा करो, जो मैंने आपको non monetary asset, मैंने आपको जो concept समझाया था, इंडेस 20 में, व बहुत important चीज related to business combination, तो मेरे बाद ध्यान से सुननी जाब, business combination की वक्त, हम अगर कोई भी customer list acquire करें, या कोई भी intangible assets हम acquire कर रहे, भले वो customer list या कोई भी other intangible assets, acquire ने अपने books में record किया नहीं किया, मुझे मतलब नहीं है, मैं उसे fair value में record करूँग, जैसे बाकी सारे tangible assets हम record कर वैसे intangible assets भी हम record करेंगे, fair value में acquisition date पे, भले वो acquire ने अपने books में record किया नहीं किया, मुझे मतलब नहीं है, और जितना मैं PC दूँगा, difference हम goodwill या capitalism दिखाते हैं, और एक बात है, अब मान लीजे, आप acquire हो, आपका research face चलो, research face में आपने 50 लाग रुपीस खर्चा कर दिया, तो research face का 50 लाग आपने तो penal में डाला है, पर जो आपने अभी तक research की है न, वो research अभी तक development fee चालू नहीं हुआ, पर जो आपने research की है, उसकी fair value market में 10 लाग रुपीस, मैं दूसरे entities, दूसरी बड़ी बड़ी entities आपको 10 लाग रुपीस उसका देने को ready है, तो आपका जो research face का है, आपने तो पूरा का पूरा खर्चा पीनल में दिखाया, पर अगर उसकी fair value 10 लाग रुपीस है, भले वो research face में क्यों ना हो, मैं अगर आपको PC दे रहो हो, तो मैं मानूँगा मैं उस intangible asset जो research face है, उसका भी 10 लाग कहीं ना कहीं आपने रसे लोग है, तो मैं क्या कर कर रहो, भले वो अभी तक development face चालू नहीं हुआ, आप उसे fair value में record कर सकते हो, क्योंकि index 103 में हम initially fair value में measure कर सकते हैं, उतना काम fair value दिखा सकते हैं, लेकिन बाद में fair value तो acquisition date का मैंने research face का 10 लाग रुपीस दिखा दिया, अब later on further research का खर्चा होगा, तो वो capitalize होगा नहीं होग सब तक जब तक आपका development face चालू नहीं होते हैं, इस तरी फोर सिर्फ acquisition date पर जो उसकी fair value की research face की उतना ही हम capitalize कर सकते हैं, उसे जादा आप नहीं कर, जबाद में development face स्टार्ट होने के बाद का जो होगा वो खर्चा आपका capitalize होगा, तो यह सारा मैंने आपको समझा दी हैं आप पर important important चीज, अब मुझे आपको बताना है useful life, useful life में ज़्यादा कुछ बताने लाइक हैं अगर finite useful life होगी, तो हम amortize करेंगे, indefinite useful life होने पर हम amortize नहीं करते, इंडे 66 में भी आप पढ़ोगे कि कुछ-कुछ मामलों में amortize नहीं करते, जैसे goodwill कभी भी amortize नहीं होता, ब लेकिन impairment testing mandatory हर सल हम करते, यह आपको धिहान में रखना है आपकर, और धिहान रहे useful life हम कौन सा लेंगे, तो normal आपका day to day खर्चा आपका होगा, उसको consider करते वे जितना साल तक चलेगे, नहीं standard of performance को maintain करने तक आपका जितना साल चलेगा, उतना है उसका intangible asset मानते, यह कुछ- और आपने 100 years उसकी useful life मानने वो valid नहीं है, यह जो उसका standard of performance को maintain करने के लिए जितना आपका life चल जाएगा, उतना ही अब useful life consider करोगे, यह प्लान future expenditure को धिहान में रखते हुए useful life determine नहीं किया जाएगा, और एक बात बताओ, मान लीजे मैंने license 5 years के लिए है, कि उससे ज़्या जादा नहीं हो सकता, 5 years से, कम हो सकता, renewal period भी include होगा, provided renewal कराने का कोई आपका major significant खर्चा ना हो तो, pocket में मिल रहे है, या हलका full का nominal amount में मिल रहे है, तब renewal period भी आपका useful life में consider होगा, अगर अच्छा कासा amount अगर आप देर हो, renew कराने का, तब तो आप extra से माल लो, तब तो यह assume किया जाएगा future में वापस से intangible asset को खरीद रहो, तो यह माना जाएगा, इसलिए significant cost नहीं लगेगा, तभी renewal आप consider करोगे, अगर sufficient evidence की renewal भी अराम से हो जाएगा, और को significant cost भी नहीं लगेगा, फिर amortization period, मैंने कहा amortization होई, SLM, diminishing balance method, units of production method से आप क्या करोगे, amortization करोगे, लेकिन revenue basis amortization appropriate नहीं, बट कभी कभी क्या होता पते है, माल लिजे, आपको सरकार ने एक license दिया है, जिससे आप toll collection करोगे, जब तक 100 million revenue रीच नहीं होगे, तो यहाँ पर आपका इसकी life जो है, वो revenue से related है, तो आप सुझो, अगर पहले साल ही आपने 100 million collection कर लिया, तो उसकी life 30 crore दिखा दिया, अब मुझे license मिला कि जब तक 5 minute crore मेरा revenue collect नहीं हो जाता, तब तक मैं license को use कर सकता हूँ, पहले साल मैंने 50 crore का revenue collect कर लिया, मतलब मैंने 10% use कर लिया, 5 minute crore तक की limit है, तो 50 crore तक का revenue collect हो गया, मतलब 10% use हो गया, intangible asset, तो 30 crore का 10% 3 crore में amortize कर दूँगा, अगले साल मैंने 150 crore मैंने revenue collect किया, तो 5 minute का 150 crore यहनी 30% asset use हो गया, तो 30 crore का 30% 9 crore में amortize कर दूँगा, तो यहाँ पर कुछ कुछ situation में हम revenue basis में amortization कर सकते हैं, अदर्वास हम नहीं करेंगे, एक last बात बताना चाहता हूँ, residual value, unlike index 16, वहाँ पर residual value फिर भी हम लेते हैं, प useful life आपकी intangible asset को खरीद लेगा, इसी fixed price में, तब अलग बात है, otherwise आफ रेस्टेटल value नील मानोगे, इसके लावा या फिर, माल लिजे जो आपकी बास intangible asset उसकी active market exist करती है, और आपने उस market के reference में residual value determine कर लिया है, और आपको भरोसा probability higher है, कि वह market at the end of useful life भी रहेगा, तब आप उसका residual value ले सकते है, otherwise नहीं ले सकते है, तो यह फटावट एक बार go through कर लिजेगा, मैं बार बार अभी से repeat नी करूँगा, ने तो बहुत लंबा चला जाएगा, मारा class और वो हमारे बरदास के बाहरी होगा, तो I think मैंने ये सारा करा दी, अब मैं आपको बस एक छोट second element वो class है कि pen drive, वो class उसकी significant element है, तो भले वो pen drive tangible component है, पर आप pen drive नहीं खरीदे रहे, आप class खरीदे रहे, और class जो वो intangible asset है, वो तो वीडियो से और के है, तो हम उस pen drive lectures को, हम intangible asset मालेंगे, उससे tangible asset नहीं, कि आपको ध्यान में रखे, मालनीजे मैं एक laptop खरीदे, laptop, laptop मे मैंने physical चीज खरीदे, वो laptop के अंदर क्या screen है, keyboard है, mouse है, hardware है, motherboard है, तो मैंने hardware खरीदे रिखा जातो, तो laptop अगर मैं खरीदूँगा, तो मैं उससे बूलूँगा, उसमें भली operating system है, पर वो operating system जो है, वो उसका integral part है, वो one of the part, जैसे मालों मैं प्रतिक जगाते पूरा का software है, operating system जो है, windows वगेर, वो बस उसका एक नाक या कान के बराबर है, उसका main कौन है, main है वो laptop, और वो laptop के hardware है, तो हम उसे क्या मालेंगे laptop को, tangible asset माल, सेम वैसे एक और example ले रहा हूं है, माली जे टेसला की गारी है, वो तो automatic चलती है, तो आप बुलो के सर, ये तो intangible होना च software, तो software तो उसका एक integral part है, मालो उस गाड़ी का नाक है, आक है, कान है, कुछ भी है, उसका एक अंस है वो, तो जो भी आपका, अगर मालेंगे, intangible asset, जैसे उसका integral part है, जैसे कितने सारी machine वो computer control से चलते हैं, पर है तो वो machine, computer control तो जैस उसका हिस्सा है, एक अंस है, तो integral part है तो इसलिए significant element जो है, हम वही मानेंगे tangible या intangible asset, लेकिन आप एक बात बताओ, मान लेजिए मैंने 20 लाग रुपेस का एक software खरीदा, बट company ने क्या कि वो software को मुझे laptop में डालके देगे, क्योंकि उनको किसी में डालके देना है, अब बताइए वो, अब जब भी मैं उससे देखूंगा, मैं उसे laptop की नेजर से देखूंगा, कि software की नेजर से देखूंगा, significant element क्या है, laptop नी वो software, software को laptop में डालके मुझे दिया गया, मैंने laptop नहीं खरीद है, मैंने hardware नहीं खरीद है, मैंने software खरीद है, software को laptop में डालके दिया गया, तो significant element जो है, हम उसको घ्यान रखे जी मैंने फटाफट आपको example के साथ समझा दिया तो मैंने इंडे 68 भी मैंने आपको समझा दिया अब इंडे 68 में मैं कुछ question जो है आपको मार करवा देतों आ जो पुरा मैंने करवा दिया फटाफट से बतो इंडे 68 टाफ नहीं लगा इंडे 68 में क्या-क्या चीज़ धियान रखना, एक identifiable वाला दो point वो धियान रखना, business combination का research phase धियान रखना, internally generated intangible asset में धियान रखना, research phase के खर्चे penal में जाते हैं, जब तक technological feasibility established नहीं होगा, तब तक का खर्चा आपका penal में जाएगा, यह से दो-चार बात आप याद रखोगे, बस बात कहते हैं, और कुछ खास दम नहीं, और वो revenue वाला, revenue based amortization धियान में रखेगा, तो बताओ क्या intangible asset समझ में आया की नहीं है, सच्ची सच्ची बताना, मैंने थोड़ा speed पढ़ाया, पर सच्ची सच्ची बताना, है न, समझ में आया की नहीं है, तो आप एक काम करो, mark कर लो, यहाँ अब मार कर लो, कर पाओगे आराम से, मुझे लगता है, नहीं कर पाओगे, तो मैं करा देता हूँ, illustration 8 भी mark कर लो, illustration 10 भी, अगर LDR नहीं कर रहा, आप भी practice कर लेना, एक बार देख जरूर लेना, यह सब, illustration 11 भी देख लेना, LDR नहीं बोल रहा है, इस सब बस देख लेना, अब भी देख लोगे तो हो जाएगा, बात में देखने की जरत नहीं पड़ेगी, business combination की question हो जाएगा, एक बार अभी देख लेना, फिर भी, यह भी आप एक बार, question 2 के question 7 एक बार देख लीजेगा, question 8 भी एक बार देख लीजेगा, सब हो जाएगा बाराम से आपका, फिर भी बता दे रहों क्या-क्या, question 11 भी देख लीजेगा, दरवस नहीं देखना, ऐसा same question है, मत देखी गई, देखना हो तो देख लीजेगा, दरवस आपकी मर्ल, question 12 देख लीजेगा, देख यहाँ पर technical feasibility establish होने तक PNL में जाएगा, तो यह देख, point number C तक PNL में जाएगा, यह तो आपका PNL में जाएगा, इसके बाद यह question number 15 यह आप must do, आला कि थोड़ा गंदा question है, पर यह आप जरूर से कर लीजेगा, question number 15 आप जरूर से कर लीजेगा, फिर एक और question मैंने test series में भी दिया था, super sound वाला, यह वाला जरूर से कीजेगा, यह आप LDR में भी रख सक यह अब LDR में रख लीजेगा, हो जाएगा, इस सब question आप से अराम से हो जाएगे, मुझे पक का यकीन है, तो अब हम क्या आपको सब कुछ समझ में आया, तो क्या अभी हम index 40 में जा सकते हैं, index 40 में क्या हम जा सकते हैं, index 40 बहुत जादा समय नहीं लेगा, बहुत simple है, जल् करते हैं, जल्व इंडेस 40 भी खतम ही करते हैं, क्या ही मतलब रखने का हैं, जल्व मतलब तो हैंनी रखने का, index 40 में कोशिन है, सौरिय लिमिटेड, वो आपको करवाना पड़ेगा, मुझे, वो करवा दूँगा, सोच रहा हूँ, index 40, उसमें कोशिन है, अच्छा कोशिन है, सौरिय लिमिटेड हूँ, मुझे रूर से करवाँगा, ठके तो नहीं अभी तक, ठक गया क्या क्या कोई इंसन, दस घंटा से जादा हो चुका मारा लाइब, साड़ी दस से लेक्या कर, मेरा आज तक का सबसे बढ़ाई है, मिन्हें आज तक कभी इतना लंबा नहीं बैठा में, लास्टाम भी ग्यारा बजे बैठा था और साथ बजे तक छोड़ दिया था, यह आज तक का सबसे लंबा है, मेरी भी हालत घ्राब हो दिया, लेकिन यह इंडस 40 छोड़े बगर नहीं छोड़ूंगा, इंडस 40 करवा देता हूं, फिर जा कि आराम करूंगा, आप लोग पढ़ना मैं आराम करूंगा, एक मिट ढूग जाए, एक मिट छोटा सा एक मिनिट करूंगा, मुदिजी के रहे एकदम मखन बना दियो, आप इंके सो मज मुदिजी, आई दो, पूलने का यह मैं, एक मिनिट रुको है, आक्सी जी के रहसे हमारे भी फरस्ट, पांच मिनिट रुको है, बात करते, इंडस 40, तो चलो, अच्छा लगा मुझे एक चीज कि मैंने, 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 पहले पते, इंडस 16, 38, 40 मैंने डालाई नहीं था, यह लगा, बात खराब होगी, कमिटमेंट नहीं कराना करते, मैंने, टेलिग्रा में भी लिखा था, अगर टाइम मिला तो कराऊंगे, बढ़ा खुसी ही कि चलो, इंडस 16, 38, 40 मैं यहां पर कवर कर, कमिटमेंट था, वो कमिटमेंट था, अटलिस्ट पूरा हो रहे, खुसी होती है, कमिटमेंट पूरा होता है, तो खुसी होती है, वह ज़्यादा खुसी होता, पुन बहुत बज़स, कि लास के बाद भी नहीं उटाऊंगे, ना ठकाऊ, पर भाई लोग लाइक करो, जिसने लाइक नहीं किया, वो लाइक तो कर, बनता है, कितने एफर्ट का इसने लाइक किया वो मत करना ठीक है तो वो लाइक अट जाएगा कुटी-कुटी धन्यवाद थेंक्यू सो मच परविंद्र जी वेभब जी थेंक्यू सो मच आप सभी को सुक्रियां चलो तो अभी हम स्टार्ट करते हैं कि की जी कर भी कुट आव नेवर कवर्ड ट्वल इंडेस इंटेन आवर्स विद्रिल कंसेप्ट इंपोर्ट तर आज मजा आ गया मुझे भी मजा तो आया लेकिन अभी लगी पड़िये था हालत खराब है सब्सक्राइब कर दिल से लाइक से आपके लिए सब्सक्राइब कि इतने सारे मैसेजजेस आरे पढ़ी नहीं पारा हूं कितने सारे स्कीप हो जा रहे हैं माफ करना को सारे मैसेजजेस पढ़नी पारा हूं तो माफ करना लेस्टो एवर टीचर लाइक यूर्स ये दिल में आप मच तू सार जी चलो तो अभी हम इंडेस 40 अब सुरू करते हैं सुनो मेरे बात मैं इंडेस 40 जैसे की मेरा आदद भी है मैं रीड नहीं करता है मैं सीधा समझाता हूं वन-टु-एन इंटरेक्शन करके हम बात करते हैं investment property basically क्या कहता है यह कहता है कि अगर land या फिर building या फिर लेंड और building की बात करता है लेंड और building के लावा कोई भी item इसमें नहीं आएगा अगर land building को अगर आप business purpose के लिए यूज करो तब तो यहां पर कोई जगा नहीं है इंडर 16 डील करेगा अगर land building या लेंड इंड बिल्डिंग बोथ को आप क्या करोगे रेंड पर दोगे वह भी operating लिस पर अगर मैंने अपरेटिंग लिस पर दिया है या फिर मैंने capital appreciation purpose के लिए ऐसी खरीद के छोड़ दिया वह investment property होगा मतलब मालो for example मैंने एक land खरीदा है और मैंने उसे एसी पढ़ा रहें दिया currently undetermined है उसका future उस मुझे नहीं पता मैं किस purpose के लिए यूज कर तो ऐसा situation में वह मेरा क्या कहलाएगा investment property कहलाएगा तो उसमें तो capital appreciation अपनी आप ही होगा उस बलू अपनी आप बढ़ेगी तो दो बाते धियान रखना rental purpose के लिए लिए land and building या फिर capital appreciation purpose और अगर मान लिजे मैंने खरीद के छोड़ दिया तो भी माना जाएगा capital appreciation purpose है और हम उसे क्या मानेंगे investment property में investment property में सिर्फ और सिर्फ cost model लगता है initially तो cost में measure होगा subsequently सिर्फ cost model लगता है यहाँ पर revolution model को कोई जगा नहीं है disclosure purpose के लिए fair value calculate एक बार रोपो एक बार रोपो एक मेंटा चलो तो मैं यह कह रहा था disclosure purpose के लिए हम लोग क्या करते है fair value को इस्तेमाल करते हैं यह हमने समझा अब यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कुछ-कुछ ऐसे मामले हैं जहाँ पर उसे हम investment property नहीं मानेंगे जैसे माल नीचे हमने land and building खरीद है जिसे हम production में supply में या फिर administration purpose के लिए यूज करेंगे तब तो वो और रॉपर्टी होगे वो business purpose के लिए हम यूज कर रहे है उस पर इंडेस्टी अगर हमने land and building लिया है held for sale के लिए उसे inventory माना जाएगा उस पर इंडेस्टी लगेगा लेकिन अगर हमने land and building खरीदा है rental purpose में देने के लिए वो भी operating list और long term capital appreciation purpose है तो वो investment property होगा लेकिन short term sale का purpose है तो वो inventory कहलाएगा अगर मानने land held किया है लेकिन currently उसका undetermined है future use पता नहीं किस use के लिए हम करेंगे तो मतलब उसे capital appreciation मान लिया जाएगा आपको simple से बात है और अगर मान लो for example मैंने क्या किया मैंने एक asset lease पे लिया है तो इंडेस 116 में हमने पढ़ा अगर मैंने asset lease पे लिया तो वो मेरे लिए ROU asset है मैं lazy यह चेक नहीं करता operating या finance तो मेरे लिए ROU asset अब उसके बाद अगर मैं उसे operating lease पे दे दू तो वो ROU asset जो है अगर मैं operating lease पे दे दू और मैंने lease पे क्या लिए land यह building है ना और उसको मैं अगर sub lease कर दू तो वहाँ पर वो investment property हो जाएगा अगर operating lease में मैंने sub lease कर दिया तब भी वो investment property हो जाएगा मेरा बात कतम है ना यहाँ पर यह सब लिखा हुआ इसमें एक बार दीख ले रहूं क्या क्या point है जो मेरे दिमाग में आ जाए और इसके अलावा मान लीजे for example मेरे पास ए future में वो investment property है लेकिन सोचो for example मैंने एक land खरीदा है और मेरा intention है कि उसको develop करके मैं क्या करूँगा बेच दूँगा ordinary course में तो अगर मैंने land खरीदा और मेरा purpose है मैं उसे develop करके ordinary course में बेच दूँगा यह मैंने land खरीदा ही है उसे बेचने के लिए ordinary course में तब तो वह inventory माना ज मैंने land खरीदा है इसे बेचने के लिए ordinary course में यह मैंने land खरीदा उसे develop करके ordinary course में बेचुगा तो मेरा इंवं जाए इनवंटरी माना जाए गगा मान लीजिया मैंने land खरीदा है मैंने इस सोचा इसे develop करके business purpose के लिए में मेरा future purpose है क्या business परपस ना तो उसे हम PP मानेंगे और अपको देखना है कि आपकी क्या intention है उस intention के basis में decide होगा कि वो investment property है inventory है कि property planned and equipment है तो यहाँ पर मैंने एक notes बनाया है आप देखें मैंने class में जैसे go through करवाया थे notes वो मैं आपको बता रहा हूँ आपको जैसे एक बार clarity मिले land and building मेरा है currently undetermined है पता नहीं किसले use करेंगे मतलब capital appreciation है investment property मानो हमारे पास land and building है हमने सोचा है कि उसे हम future में business purpose के लिए use करेंगे या future में develop करके फिर business purpose के लिए use करेंगे तो वो हमारा PPA माना जाएगा future use as business purpose या future में develop करके business परपस के लिए उस करेंगे पिपिए माना जाएगा intention आपका business परपस है आपने सोचा आपकी पास land and building आप उसे future में develop करके बेचोगे या सीधा land and building खरीदा है यह बेचने के लिए तो वो inventory माना जाएगा और अगर आपने सोचा land and building को अभी से सोच लिए ऐसे investment property यूज़ करोगे या आपका undetermined future यूज़ है या फिर आपने सोचा है कि develop करके मैं rent पे चड़ाओंगा तब हम मानेंगे उसे क्या है investment property अब कितने बार ऐसा भी तो हो सकता है कि आपकी पास जो land and building है आप उसे more than one purpose के लिए यूज़ करो मान लीज़े मेरे पास एक building है उसमें दो floor है first floor second floor मैंने सोचा है कि मैं first floor को क्या करूँगा business purpose के लिए यूज़ करूँगा और second floor को मैंने क्या सोचा है मैं rental purpose के लिए यूज़ करूँगा तो अगर first floor और second floor को separately बीचा जा सकते हैं या फिर separately finance लीज़ पर दिया जा सकते हैं तो ऐसे situation में first floor को मान लेंगे क्या हम उसे अगर business purpose के लिए उस करें तो first floor को property प्लान लेंगे यह और second floor हमने rental purpose के लिए तो उसे investment property मान लेंगे यानि split करके अलग-अलग हम मान सकते हैं एक को separately sold होने चाहिए आपने बेचा नहीं पर उसमें capability है कि वह separately sold हो सकते हैं separately finance लीज़ पर देने का मतलब क्या बेचने के बराबर ही माना जाता है पर सोचो for example मेरी पास एक building है उस building का first floor और second floor दो है first floor और second floor है मैं उन दोनों को separately नहीं बेच सकता कोई खरीदने वाला ही नी possible ही नहीं उसको separately बेचना possible ही नहीं उन दोनों को मैं separately बेच नहीं सकते हैं तो ऐसे situation में मैं क्या करूँ मैं ऐसे situation में first floor को property and equipment second floor को investment property नहीं दिखा सकता क्योंकि दोनों separately भिखेंगे भी नहीं दोनों separately finance list पर भी नहीं जा सकते हैं तो ऐसे situation में हम क्या करेंगे पूरी की पूरे entire building को या तो हम हम दिखाएंगे investment property क्या फिर हम दिखाएंगे property plant तो क्या दिखाएं तो वहां पर standard हमें कहते हैं कि अगर significant portion business purpose के लिए यूज हो रहा है तो पूरा का पूरा प्रोपर्टी टांडेन equipment की दिखाया जाएगो जैसकि यहां पर एक floor जो है वो business purpose के यूज हो रहा है मतलब significant portion business purpose के लिए यूज हो रहा है तो पूरा का पूरा बिल्डिंग को प्रोपर्टी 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 कहना चाहिए लेकिन नहीं क्योंकि 30% यह 25% जो भी है वो significant है अगर significant portion business purpose के लिए यूज हो रहा है तो पूरा का पूरा बिल्डिंग को प्रोपर्टी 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 के लिए यूज हो रहा है 95 पर्सेंट आपका investment प्रपर्टी यूज हो रहा है और separately बेचा नहीं जा सकते है तो हम बोलेंगे कि जबकि insignificant portion business purpose के लिए यूज हो रहा है हम पूरा का पूरा 100% को क्या करेंगे investment प्रोपर्टी पान लेंगे हाँ पर तूप जी पता है spam कर रहे बहुत गलत कर रहे अब सभी बात नहीं है अब 77 लिख रहे हो मुझे disrupt कर रहे हो time करना बहुत गलत बात है खासकर इस stage में तो मत करो भी last position है तो हम इस पूरा entire को property plan and equipment मानेंगे अगर यह दोनो separately sold नहीं हो से लेकिन अगर separately sold किया जा सकता है separately finance list पर दिया जा सकता है तब तो अलग-अलग दिखाओ को प्रोब्लम वाली बात है नहीं आपके हैं पर फिर ancillary service भी बहुत important है जैसे मालीजिए for example मैंने मेरी पास बड़ा service provide कर रहा हूं यह मैं वहां के guest वगेरा को नहीं दे रहा हूं यह वहां के जो tenants उनको नहीं दे रहा हूं यह building की देखभाली करने के लिए और यह ancillary service significantly insignificant है तो यहां पर हम इसे business नहीं बोलेंगे मालीजिए मैंने buildings के सारे flat को rent पे चड़ा दिया है और मैं हलके full के ancillary service दे बिल्डिंग को क्या करते हैं जैसे मैं भी चैनने गया था तो वहां पर बड़ी सारी building है तो apartment पर उस building को business की तरह use किया जाते है वहां पर room तो rent पे दिये जाते है साथ साथ में significant ancillary service भी दी जाती है room में accommodation provide करना cleaning वगेरा services देना laundry services देना यह नहीं बहुत सारी significant service दी जाती है और लोग क्या rental business कर रहे है कि hotel चला रहे हो लोग तो rental business कर नहीं रहे होटल चला रहे है तो ऐसे situation में जिसे ओए ओव वगे रहा है फिर जो भी hotel business है वो तो business है तो उसे हम क्या मानेंगे पीपी मानेंगे यहीं कहने का मतलब अगर मानीचे मैंने building वगेरा को rent पे दी और services भी provide कर रहा हूं जो significant नहीं है तब तो मैं investment property मानूँ है लेकिन अगर services significant है तब उसे investment property नहीं माना जाएगा उसे माना जाएगा business कर रहे हो आप significant service देरो मतलब business करो hotel की तरह चतारो building पर आप उसे फिर क्या मानूँगे property plant and equipment मानूँगे हम पर तो जो जो important चीज़े वो मैं फटा-फट से आपको revise करा रहा हूं इसके अलावा आप बताओ आपको एक और बात बता रहा हूं मानलीचे मैं पैरेंट हूँ आप सबसेटर रह बट कॉन सोätze statement बनाते है मैं parent हूँ आप subsidiary हों group member है और आप मेरे बच्ची हुँ मैं आपका बाप हूँ आपका पिता हूँ कॉन सो बनाते ह kole has a statement बनाते हैं मैंने अगर आपको rate टीया है है, मैंने अगर आपको rate लिए। तो मैं इससे क्या मानूँगा मैं उससे मानूँगा investment property क्योंकि rental purpose के लिए use कर रहू और आप तो अलग है आप business purpose के लिए use करो आपका lookout है मैं separate फांसर statement में मैंने rent पे दिया है मैं उससे मानूँगा investment property लेकिन जब group फांसर statement बनेगा console iterated फांसर statement बनेगा तो मैं और आप अलग अलग नहीं है मैंने आपको rent पे दिया है और आप उससे business purpose के लिए use करो तो यह माना जाएगा कि group जो वो business purpose के लिए use करो तो आप में अलग नहीं जब console बनाएंगे तो आप अगर business purpose के लिए use कर रहे है इसलिए आप समझो कि अगर parent ने subsidiary को कोई land building rent पे दिया है या फिर subsidiary ने parent को कोई land या building rent पे दिया है तो separate फांसर statement बनाते समय तो वो आपका फिर भी investment property classify हो सकता है पर कौनसो फांसर statement बनाते समय वो property planned and equipment ही माना जाएगा यह आपको मैंने समझा दे एकदम अच्छे से अब इसके बाद देखिए general principle वही है जैसे हर जगा था cost आपका initially measure होना ची reliably future economic benefit होना ची तभी investment property अब recognize करोगे day to day service का खर्चा पीनल में जाएगा replacement cost seam index 16 में जो मैंने आपको पढ़ाया था आपका जो भी निया पार्ट है वो capitalist हो जाएगा पूराना de-recognize हो जाएगा start-up cost initial operating losses abnormal wastiges वगेरा penal में जाते हमें पता है इन्वेस्म ट्रॉपर्ट्य को हैल is more such classify कर कर दो अब बुलो कि सळी तो inventory भो नहीं आहीं सोनो मेरे बात अगर investment property को मैंने खरीदा ही यह बेचने के लिए अगर मैने खरीदा ही यह बेचने के लिए तो वह inventory कहलाएगा यह investment property मैं बाद में उसे develop करूँगा मालों खरीदा तीन जार साल पहले मैं बाद में कह रहा हूँ develop करके बेचूँगा तब वो inventory होगा लेकिन जैसे कि कोई भी normal tangible asset जिसे machinery वगिरा भी चारपास साल यूज करने के बाद अगर हम health for sale classify करते है तो वो पीपी ही रहते है वो बस index 105 के अपसे उसका measurement होता है पर वो तो पीपी रहते है उसका identity नहीं बदलता है तीम वैसे investment property अगर मालेचे मैं सीधा उसे health for sale classify करूँ बीना किसे development के सीधा investment property को health for sale classify करूँगा तो उसका identity नहीं बदलेगा वो investment property ही रहेगा पस वो index 40 की जगा अब उसमें measurement index 105 के एसाफ से होगा और index 105 के तक carrying amount या फिर आपका fair value minus cost to sell whichever is lower मैं measure कर तो यह समझ लेना investment property को मैं आपको बता रहा हूँ अगर मैंने खरीदा यह ordinary course में बीचने के लिए इंडस 2 मालीचे मैंने खरीदा था health for sale हो रहा है अब यह starting में health for sale ही था starting में तो use कर रहे था हम rental अब health for sale करें तो सीधा index 105 में जाएगा फिर वो ordinary course नहीं है यह आपको समझना है फिर आपका मालीचे कोई भी right of use asset अगर हम लेते हैं तो right of use asset के मामले में आपका देखना बहुत सारे provision index 116 के लगते हमने देखा था कि अगर lease liability बढ़ती है तो right of use asset की भी value बढ़ जाती है lease liability घटती है re-measurement या modification तो RU asset की भी value गिरती है तो वो आपको adjustment ध्यान में रखना important नहीं एक्जाम के लिए और बाकी मामले में हम cost model लगाएंगे subsequently revolution model तो ऐसे भी allowed नहीं है और fair value के मामले में एक छोटी सी बात में आप उसे valuation करें पर reality में possible नहीं है इसलिए standard बोलता हम आपको encourage करें हम mandatory नहीं है आप के लिए possible है तो आप एक काम करो ASA independent valuer को appoint करो जो उस field में जो category आपकी investment property उसमें उसका recent experience भी है उस location में और उसके बास professional qualification भी है आप ASA को की appoint करो अगर possible है तो otherwise कोई बात नहीं है अब fair value measurement जो है यह हमें कैसे करना इंडस 113 के हिसाब से हमें fair value measurement करना है और fair value measurement हो का कैसे land and building का वही इसका level 1 तो मिलेगा नहीं imported price तो मिलेगा नहीं आप क्या कर सकतो comparable properties similar properties का आप ले लो fair value और इसमें कुछ-कुछ adjustment कर दो so similar properties का fair value वगेरा लोगे तो level 2 में आएगा लेकिन अगर आपको similar properties का fair value वगेरा कुछ नहीं मिल रहा है तो value news का concept लगा लो future में देख लो कितना rental वगेरा से cash flow generate होगा उसका present value में fair value निकालो तो discounted cash flow approach ते अगर fair value निकालोगे तो ऐसे situation में वो level 3 में चला जाएगा level 2 या level 3 में चला जाएगा बट कितनी बार क्या होता है पता है नहीं हमें comparable properties का fair value मिल रहा है नहीं हम cash flow approach लगा अगर हमारा fair value determinable नहीं है तो ऐसे situation में हम क्या करेंगे कभी-कभी ऐसा होता है जहां पर great variability है है ना और highly difficult हो रहा हमारे लिए fair value determine करना मतलब हम एक amount में नहीं पहुच पार है range में आ रहा है कोई एक particular amount में नहीं पहुच पार है fair value में तो ऐसा situation में अगर मालीजे आपसे fair value नहीं निकाला जा रहा है तो ऐसा situation में आपको क्या करना पड़ते है आप fair value मत disclose क लेकिन आपको फिर क्या करना पड़ेगा आपको उस investment property का description notes to accounts में देना पड़ेगा reason बताना पड़ेगा कि क्यों fair value determine ही हो पा रहा है और range of estimate बता दो ठीक आप नहीं बता पा रहे हो एक amount आप एक काम को range बता दो 10 से 50 लाग के बीच में 10 से 20 लाग के बीच में एक range बता दो लेकिन अगर आपको अमेसा measurement करना है लेकिन अगर आपके लिए possible नहीं है highly difficult हो रहा है तो ऐसा situation में ठीक है fair value disclose मत करो लेकिन आपको description देना उस investment property का nature क्या है कहा है कैसा है और explanation दे रहा है क्यों fair value determine नहीं हो पा रहा है explanation reason दो आप और तीसरा range of estimates बता दो अगर possible है तो कि कितना range के बीच में उसकी fair value रहेगी वो आप estimate दे दो लेकिन अगर construction fees में आपका investment property है तो उस दोरान ऐसा possible है कि उस दोरान आपका fair value नहीं निकले ही कि मत बताओ लेकिन जैसे construction complete होगा और या फिर उससे पहली अगर आपका fair value determinable हो रहा है तो आप fair value disclose करने को पता है क्यों इतना ज इसनी वज़े से यह standard ज्यादा focus करता है कि भले उसको fair value में measure नहीं कर रहे पर उसका fair value आप disclose करो यह चीज़ यह standard कहना चाता आपको I think समझ मैं और आपको एक बात यह standard और कहना चाता है कि initially अगर आपका fair value determine हुआ है first time तो हम मानेंगे आगी भी determine होगा यह reputable presence है हाँ अगर मैंने समझ लिए एक दम अच्छे से अब यह transfer वाली चीज में आपको समझा रहा हूँ ऐसा भी तो हो सकता है कि मान लिजे पहले में asset को investment purpose के लिए use कर रहा था अब मैंने उसे business purpose के लिए use करना चालू कर दिये तो कि अभी भी मैं उसे investment property मानूँगा नहीं यह transfer हो सकता है य आपको evidence देना होगा change in use का और वो evidence कैसे मिलेगा मान लो पहले मैंने पढ़ा रहने दिया या फिर मैंने उसको capital appreciation के लिए छोड़ा होगा था land को और या फिर माली चे मैंने rental पे दिया होगा था बट अब मैंने क्या किया use करना start कर दिया development करना start कर दिया business purpose के एक्सन ले लिय है तो मतलब evidence हो गया evidence आगया change in use का तो नियत से काम नहीं चलेगा यहाँ पर लिखा वह भी दिखिए change in management intention से मतलब नहीं है आपको evidence देना पड़ेगा change in use का तो आप देखो पहले वाले में पहले हमारा investment property था अब हमने उससे action लेके use करना चालू कर दिया business purpose के तो हम transfer कर दे जितना आपका investment property carrying amount so कर रहा था उतना में आप PPS हो करोगे सवाल ही नहीं आपका फिर दूसरा मान लेजे आपने उससे क्या किया था पहले investment property के लिए पढ़ा हुआ था अब आपने उसका development चालू कर दिया और development करके आप health course seal करोगे development करके आप seal करोगे ordinary course में इंडस 2 होगा तो इंडस 40 से आप इंडस 2 में transfer करोगे कोई carrying amount में आप transfer करोगे तीसरा मान लीजे आपका पहले business purpose के लिए use हो रहा था अब आपने business purpose के लिए use करना बंद कर दिया end of owner occupation तो ये भी तो action है business purpose के लिए use करना बंद कर दिया पढ़ा रहन दिया तो मतलब आपने action ले लिए business purpose क इंडस 16 से इंडस 40 में transfer हो जाए या फिर मान लीजिए आपका inventory था ठीक है लेकिन आपने उसे rent पे चड़ा दिया तो था inventory land and building inventory classify हुआ था लेकिन आपने अगर rent पे चड़ा दिया तब तो वो investment property माना जाएगा ना rent पे चड़ा दिया action ले लिया तो वो इंडस 2 से इंडस 40 म तो मैंने काते नों वो investment property रहेगा लेकिन investment property को आपने बुला है कि develop करके मैं resale करूँगा ordinary course में तब वो inventory में transfer हो जाएगा इंडस 2 में transfer हो जाएगा तो बताए यह समझ में आया की नहीं है और disposal तो वो same कहानी जो इंडस 16 में हमने बढ़ा था कितना carrying amount है कितने मैं dispose reference final में जाएगा इसमें बताने लेकि कुछ है नहीं वैसे replace part भी वोई same concept है तो बदी यह transfer अगर आपको समझ आया अच्छे से तो क्या मैं आगे बढ़ू आपको मैं फिर repeat कर दे रहूं transfer important है पहले वाले में क्या बोला हमारा investment property था हमने उसको business purpose के लिए use करना चालू कर दिय है यह हमने development start कर दिया ताकि develop करने के आद business purpose के लिए use करेंगे आप transfer मान लोगे पिर दूसरा हमने क्या किया हमारा investment property था हमने उसको development करना चालू कर दिया ताकि development complete होने के बाद हम उसे बेज देंगे ओडिनेटी कोर्स में तो development करना चालू कर दिया हमने action ले लिए transfer हो जाए तीसरा हम business purpose के लिए use कर रहे ते बंद कर दिया business purpose के लिए use कर तो यह action ले लिया हमने यह आपका investment property ए transfer हो जाए तो था मेरा inventory था वो मैंने किया कि उसे rent पे चढ़ा दिया operating lease पे दिया conception of operating lease मतलब मैंने action ले लिया तो यह आपका transfer हो जाएगा action लेना जरूर यह evidence of changing news होना एस वोटी में transfer आप दियान में रखोगे important है fair value जितना आपको दिमाग में रहता है चलेगा बाकी इतना जरूरी नहीं है बता दिया जितना बताना था और इसकी अलावा आप यह ancillary service दियान में रखना और more than one purpose important property held for more than one purpose का concept दियान में रखोगे एंcillary service का concept दियान में रखोगे सुनना है तो audio भी मिल जाएगा टेलीग्राम में मैंने audio बे डाला हुए है और transfer दियान में रखोगे बला एकदम बैठ गया अब तो है कल तो मैं बोली नहीं पाऊंगा लगते तो अब हम क्या करेंगे कोशिन बेंग में आते हैं एक दो कोशिन अच्छे अच्छे वो करवा देता हूं फटावर्ट्स है उसके बाद विदाय ले लूँगा मैं आप लोगों बताओ नो बजा दिया मैं तो सुचा नहीं तरह इतना पढ़ा हूँगा आप लोगो को कोशिन में आ जाते हैं आप मूवी सेंटर जी कहरे है लव फो नेपाल लोट्स अव फो फो नेपाल मैक्सीमल स्टूंट्स अफ आइचें फो लोगों वीडियो फोर एफ रफ इस ना आई सी जैसे आइसे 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 न होगा न वहांका नेपाल का थेंक्यू सू मज मूज मूवी यस use of evidence evidence of changing use important है intention माहिनी नहीं रखेगा लेकिन जब आप खरीदोगे land को उस वक्त intention माहिनी रखेगा कि किस purpose के लिए use करने वाद है लेकिन transfer करते समय intention माहिनी नहीं रखेगे starting में खरीदा तब intention चेक करेंगे transfer के time में action चेक करेंगे उदर match start होके खतम भी हो गया और इदर जगाती सर इस टिल टीचिंग है यह बात तो है आज match start होके खतम हो गया पर हमारा अभी तक खतम नहीं हो match खतम गया बताओ match match खतम हो गया बढ़ हमारे class खतम नहीं हो जबकि match से तीन घंटे पहले हमने class start कर दी यह लाइन तो मुझे पसंद आई विसाल जी बहुत जाद मज़ा आगया आज great motivation to us record 12 hours का 12 hours का record तो अभी नहीं हो अभी एक घंटा बाकी है एक देर घंटा smart लग रहे हो sir thank you so much अजीम जी चलो love from हैदरावाद साय क्रिसना जी thank you so much तो please like जरूर से कीजेगा जिसने भी like नहीं किए न वो like कीजेगा ठीक है मैं बस live video में कहता हूं like करने पाकी नहीं कहता हूं like वीडियो में अच्छा लगता है like होने से जब भी marathon वगएरा लेता हूं न टाइक करने से अच्छा लगता है आज हो इंडस 40 पे जाते हैं अब यह इंडस टू भी करा देता पर हिम्मत नहीं है नहीं तो करा देता है ज्यादा टाइम नहीं लिता पर नहीं सकूंगा अब करूंगा न तो पीट दरत करने लगेगा चलो जी तो अभी investment property में पहला question तो एकड़म simple है आपका old carrying amount डी रिकरगनाइस होगा नया वाला capital हो जाएगा यह replacement वाला question है आपका यह भी एकड़म simple question ही है यह भी simple है 40,000 refundable वाला part नहीं आएगा ध्यान रखिएगा यह भी transfer वाला simple question है 10 million का 10 million का asset था 4 years के बाद उसकी value 6 million हो गई और हम उसे transfer करें तो 6 million carrying amount में transfer करेंगे fair value जादा उससे हमें क्या मतलब हैना fair value जादा उससे हमें मतलब भी नहीं है और ऐसे भी investment property में fair value का कोई काम नहीं है disclosure purpose के लिए लेंगे वह अलग बात है यह question भी question number one simple है कुछ काम का नहीं है मुझे आपको mainly क्या question कराना है देखो day to day maintenance का खर्चा पीनिल में जाएगा advertisement opening ceremony का खर्चा पीनिल में जाएगा purchase cost capitalized होगा अच्छा यह question तो अच्छा था क्या ना यह अच्छा नहीं है इतना कुछ खास नहीं है तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ फिर भी देखो हो क्या रहे one eighty twenty two crore five lakh rupees आपका capitalized होगा अब इसमें क्या बोल रहे है कि total छे घर बने है छे houses बने है उसमें से five houses जो है कुछी ने मोला था one of the six houses office के लिए यूज हो रहे है और बाकी rent पे दिया जा रहा five houses को और यह separate legal title है मतलब separately BK गई है तो हमारा जो two crore five lakh का total capitalized होगा बाकी तो penal में जाएंगे उसका five by six जो है वो investment property होगा one by six पीपी होगा क्योंकि one out of six हम business के लिए यूज कर रहे है five out of six हम investment purpose के लिए यूज कर रहे है तो आप देखिए यह हुआ five by six investment property और two crore five lakh का one by six आपका फीपी हो जाएगा तो ऐसी हो गया हमारा question number four अच्छा question था यह वाला था कि जो मुझे कराना था आपको four और five यह दोनों कराना है six भी आप अराम से कर लोगे मुझे पक का यकीन है आप एक बार self जरूर से कर लिजेगा है question six आप कर लिजेगा लिए एक बार देखो कि समझ में पूरा आ जाएगा मैं four और five आपको कराना चाता हूँ तो देखे four और five में आप four में conscious होने का बहुत चांस है तो conscious मत हो जाएगा मैं फटा फटा आपको समझा रहा हूँ हो क्या रहा है देखे हमने construction industry में अंगेज है हमने एक land खरीदा टू करोड रुपीस और उसे operating lease में चढ़ा दिया अच्छी बात है रेंटल हमें 20 लाक रुपीस हर साल मिलेगा तो जो रेंटल मिलेगा यह हमारा income में जाएगा पेनल में जाएगा जो रेंटल में मिलेगा 20 लाक रुपीस परस्ट अप्रेल 2001 को हमने खरीदा था टू करोड में अब 31st March 2005 आगया आप बोलोगे से depreciation भी तो होगा मैं बोलूगा नहीं होगा क्योंकि land में depreciation नहीं होते है और इन्हों ने इसलिए depreciation का information की नहीं दिया land लिया है वो 6 months notice देके land को lease period को cancel कर सकता है और उसने 31st March 2005 को notice भी दे दिया cancel करने का tenant ने इसने lease पे लिया था और उसने 30 September को खाली भी कर दिया अब 30 September को उसकी farewell उसे में क्या मतलब हमारा तो investment प्रॉपर्टी ये खाली कर दिया तो भी क्या हो है ना अब क्या होगा फर्स October को हमने क्या सोचा कि हम प्रॉपर्टी को convert करेंगे फ्लैट में और फिर उसे ordinary course में बीज देंगे फ्लैट में convert करने का मतलब redevelop करेंगे हम हो जा उसे develop करके flat बनाएंगे और बेज देंगे तो मतलब अब वो अपके लिए inventory होगा और inventory में हम transfer किसमें करेंगे carrying amount में ही हम transfer करेंगे यानि जो टू करोड है उस टू करोड में ही हमारा transfer होगा तो उसकी fair value कुछ भी हो उस time में 2 लग 2 करोड में ही inventory दिखाएंगे transfer carrying amount में होगा 2 करोड में होगा अब आगे हमने क्या क्या बता conversion करने में यानि land को building तो बनाना पड़ेगा न फ्लेट बनाना पड़ेगा land को फ्लेट बनाने में हमारा 60 लाग रुपीस का खर्चा लेगा तो तो conversion cost है इंडेस्टू केस आपसे आप जैसे raw material में जो भी खर्चा करते हो finished goods बनाने के लिए capitalize होता है न वैसे 2 करोड एक प्रकार का raw material लेट आपका उसको finished goods बना रहे हो फ्लेट में convert करो तो conversion cost 60 लाग रुपीस capitalize होगा हमार जो बैंक से खर्चा हुआ है तो यह 60 लाग रुपीस तो जरूर हमारा capitalize होगा तो 2 करोड था 60 लाग capitalize होगे 2 करोड 60 लाग रुपीस हमारा cost अब year end में यह नि 31st March 2006 को हम inventory यह हमारा 2 करोड 60 लाग का क्या देखे या inventory देखेगा हम year end में inventory को कैसे measure कर को cost या NRV whichever is lower तो cost हमारा आगया 2 करोड 60 लाग NRV इसकी कितनी है हम एक flat को 50 लाग में बीच सकते है total हमारा कितना 10 flat है तो 50 लाग into 10 flat 5 करोड रुपीस हमें मिलेगा लेकिन 5 करोड तब मिलेगा जब हम 40 लाग और फर्दर खर्चा करके इसको complete करेंगे तो estimated selling price है 5 करोड माइनस estimated cost to complete है 40 लाग रुपीस किनी 4 करोड 60 लाग रुपीस इसका क्या होगा NRV होगा बताओ समझ में आया जिसने भी inventory थोड़ा भी पढ़ा वो समझ गया होगा कि हम NRV कैसे निकालते estimated selling price माइनस selling cost माइनस estimated cost of completion क्योंकि अगर वो finished goods नहीं है तो estimated cost of completion भी माइनस होगा क्योंकि यहां पर finished goods नहीं है यह अभी आपका और काम बाकी इसमें यह ready for use नहीं हो अभी तक तो आपका क्या होगा 40 लाग कम करने के बाद आपका 4 करोड 60 लाग रुपीस आपका आ रहा है तो इक question मैं आपको पूरा पढ़ा दिया और एक बात जबकि इसने क्या क्या गया 30 सब्टेंबर 2005 को इसने खाली कर दिया तो 2000 अगर मैं 5-6 की बात करो तो 2005 6 में टीने ने 6 मेहने के लिए यूज किया तो 20 लाग का 6 मेहने के वो दिया होगा तो 2005 6 में statement of penal में हम 10 लाग रुपीस ही rental income दिखाएंगे 20 लाग नहीं दिखाएंगे क्योंकि 6 मेहने के बाद तो उसने खाली कर दिया तो I think question number 4 हमारा एक दम अच्छे से हो गया question number 5 भी काफी simple पस इसमें एक problem है मैं बता रहूं क्या problem है हमारे पास यह मैंने test paper में भी दिया था जो मैंने test series लिया था और यह question मुझे लगता एक्जाम के लिए important मेरे पास एक building A है सौरिय लिमिटेड है जिसके पास एक building है building यह है वो उसने rental purpose के लिए क्या हो गया है company is building A को use नहीं कर रही है और its own use यूज नहीं कर रही है और rental purpose के लिए दिया हो मतलब यह investment property है information आपको दिया हुआ building A का 31st month 2002 पर मेरे नजर में 31st month 2001 है क्योंकि इन्होंने जो solution किया है उस इस आपसी 31st month 2001 पर तो अब देखलो exam में अगर question आएगा same question तो 31st month 2002 लिखा हुआ रहेगा तो 31st month 2001 पकड़ोगे क्या करें वो पाई नहीं है कोशे ने क्या लिखा हुए पांच साल पहले आपने building ये को खरीदा था 10 क्रूड रुपीस इसकी useful लाइफ है 20 years को salvage value बताया वहने straight line method of depreciation तो 20 years useful ही पहे 10 क्रूड asset की value है तो हर साल आपका कितना होगा 50 लाइक रुपीस आपका हर साल रुपीस पांच साल पहले खरीदा था तो पांच सालों में 2.5 क्रूड रुपीस हो जाना चाहिए आपका तो हम मानेंगे accumulated depreciation हमारा 2.5 क्रूड का है कहन का मतलब कॉस्ट आपका 10 क्रूड है और तिल डेट हमारा accumulated depreciation कितने का 5 सालों का 2.5 क्रूड है और net हमारा 7.5 क्रूड यह हमने देखा है यह ना क्योंकि notes to accounts में हम कॉस्ट और accumulated depreciation वैसे अलग से दिखा है अब यह 31st month 2001 का मान रहे है अब बताओ next year जैसे कि 31st month 2001 2002 यह बोल रह रहे है उसका ही हमें statement of penal का बताय है details हम मानें 2012 का हिसाफ कर रहे है तो 2012 में depreciation आपका होगा यह जैसे हर साल 0.5 क्रूड depreciation हुआ वैसे 2012 में भी 0.5 क्रूड depreciation होगा हमारा है और 0.5 क्रूड का depreciation होगा फिर एक और हमने building भी भी हमने खरीदा पता है कब 1st April 2001 को यानि 2012 के beginning में हमने खरीदा 1st April 2001 को 2 क्रूड में और इसकी life 40 years है तो 2 क्रूड divide by 40 years अगर आप करोगे तो depreciation कितना आएगा आपका 1,2 का 2 क्रूड divide by 40 years यानि आपका 10 years का कितना होगा 20 लाग और आपका 5 लाग रुपीस होगा यानि 0.05 क्रूड होगा तो आप मुझे बताइए पहली बात तो ये कि आपका 31st March 2001 ये में जान मुझके मान रहा हूं क्योंकि question में problem है मैं बोरहा हूं कि ये आपका 7.5 क्रूड 31st March 2001 का है और 31st March 2001 के दो या 1 April 2001 के दो और ये 2 क्रूड भी आपका 1st April 2001 के दो 7.5 क्रूड हमारा उधर है इधर तू है 9.5 क्रूड हमारा टोटल है है अब हम 2012 में depreciate कर रहे है building A को 0.5 क्रूड building B को 0.05 क्रूड यनि 0.55 क्रूड आपका depreciate होगा 2012 में तो आपका 2002 के year end में carrying amount कितना रहेगा 9.5 माइनस 0.55 8.95 क्रूड का आपका carrying amount बट इसको present कैसे करना है वो मैं आपको दिखाता हूँ उसके लिए मैं आपको लेके चलता हूँ 40 में आप exam में ऐसे ही present करोगे तब से पहले आप यह बोलोगे कि अभी हम 2012 का हिसाब कर रहे हैं और हम हमेशा asset को gross amount में दिखाते हैं तो बोलेंगे पहले का हमारा asset खरीदा हुआ था 10 करोड का जिसमें 2.5 करोड का accumulated depreciation पहले 5 साल का किया हुआ था तो 10 करोड माइनस 2.5 करोड यह खाते ना 5 साल पहले खरीदा था तो 5 years का 2.5 करोड opening balance of accumulated depreciation है और आपका opening cost है 10 करोड रुपे अब current year में हमने 2 करोड का एक asset खरीए था तो यह addition में आ जाएगा आपका और current year में हमारा दोनों asset का मिला के depreciation है building A का 10 करोड का 0.5 करोड depreciation होगा building B का 2 करोड का 0.05 का depreciation होगा यह आपका क्या है 0.5 प्लस 0.05 यह आपका during the period depreciation होगा तो आपका यहाँ पर आप 12 करोड कोस्ट मानोगे 10 करोड बिल्ड depreciation में आप क्या बोलोगे पिछले 5 सालों का आपका building A का depreciation यह है current year का depreciation यह जिससे आपका closing इतना depreciation आया और net balance आपका 12 करोड माइनस 3.05 8.95 आपका यह आप इस प्रकार present करोगे तब आपको marks मिलेंगे exam इस प्रकार आपको present करना है यह आपसे अराम से हो जाएगा मेरे ख् मैं आपको ऐसा समझाया था 7.5 आपका 31st March 2002 को carrying amount था building A का building B का तो 2 crore का ही था तो 9.5 का carrying amount था अब 0.55 हमने दोनों का मिला के depreciation किया तो ऐसी भी 8.95 आ रहे है बस इसको हम present इस प्रकार नहीं कर रहे है हम present इधर gross में कर रहे है पॉस्ट में और depreciation हम इधर दिखा रहे है हम इस प्रकार से हम table बनाएंगे ठीक है इस प्रकार हम करेंगे अब आपको मैं हिसाब से समझ में आ गया अब हमें एक और चीज़ बताना है आपर एक और चीज़ हमें क्या बताना है इन्होंने क्या क्या पूछा हम से पूछा जो भी हो इन्होंने पूछने में अगर clarity नह accounting standard, treat it as if you are preparing a separate note or schedule of the given assets in the balance sheet, यहाँ पर आप देखिए इन्हों ने क्या किया, हमें during the year का income और खर्चा भी बता गया, इन्हों ने बता दिरिंग the year हमने building A, building B से 100 लाग का rental income किया, तो यह income from rental हमारा 100 लाग का आ जाएगा, हमने खर्चा कितना किया, promotion, fees and taxes, ground rent, repairs, maintenance वगेरा वगेरा, यह सारा मिला कि आप देखो खर्चा कितना वा 5, 6, 8.5, 10, 13 क्रोड का आपने खर्चा किया, तो 87 क्रोड का net profit before depreciation आ रहे है, depreciation भी तो penal में कम होते हैं, तो 0.55 क्रोड यानि 55 लाग का depreciation है, तो net profit आपका 32 लाग का आएगा, इसको अभी अब exam में कैसे president करोगे, देखो मैंने आपर दिखा दिये, amount recognizing in penal में क्या होगा with respect to investment properties, 100 क्रोड rental income हुआ है, operating expense आपका 13 लाग का है, 87 लाग का है, उसमें से depreciation आप दिखा दोगी, आपका net income माचा है, इसमें कोई problem ले, अब हमें जो fair value का disclosure करना होता है, उसके बारे में कोशे ने कुछ information दिया हुआ, की inputs दे दिया, क्या की inputs दिया है, की estimated, जो fair value इन्होंने determine किया, वो कैसे किया, वो बता दिया, इन्होंने बोला कि independent report, एक specialist को appoint किया, और उसके साफ से fair value किया, और value करते समय हमने international valuation standard का committee का recommendation लिया, तो यह वगेरा वगेरा लिखा हुआ, और फिर बोला कि discounted cash flow method हमने use कि, तो यही जो question है, आप disclosure में डाल दोगे, यही कोशें सही उठा कि copy करके disclosure में डाल देना, solution के अंदर, क्योंकि आपको disclosure का requirement भी बताना है, disclosure का note देना है, तो यह note और कुछ नहीं, question का ही copy paste है, इसके लावा इन्होंने inputs बताया, कि इन्होंने क्या किया, जो, जिस input से valuation किया, इन्होंने बोला, इन्होंने क्या किया, square fit में रेंड 50 to 60 रुपीज इन्होंने पकड़ा, growth इन्होंने पकड़ा 10% का, discount rate इन्होंने पकड़ा 12 to 13% का, ये input को पकड़ के इन्होंने valuation किया, और इसकी fair value इन्होंने determine के 10.5, तो हम भी बता देंगे, fair value determine हुआ 10.5 किरोड on the basis of following कि इन्पोर्ट और ये लेवल 3 इन्पोर्ट से साफ दिख रहे है, क्योंकि आप सब forecast कर रहे हैं, further growth, future का rent forecast कर रहे हो, discount rate ले रहे हो, इसमें कोई भी market data नहीं है, observable input नहीं है, तो ये सारे के सारे क्या है, level 3 input वाले, तो आप level 3 input भी लिख सकते हो, और otherwise आप ऐसे present करोगे, देखो, आप भुलोगे, evaluation technique क्या है, discount rate cash flow method, कोशी ने बताया था, discount rate cash flow method, क्या input लिया है, इन्होंने, देखो, साफ लिखावा, अनॉब्जर्वेबल input, मैंने कहा था न, level 3, अनॉब्जर्वेबल मतलब market data, अनॉब्जर्वेबल मतलब internal data, अनॉब्जर्वेबल का input का इस्तमाल किया, मतलब लेवल 3 input का इस्तमाल किया, इसमें rental value 5260, growth 10%, discount rate 12-13%, जो कोशें ने उसी कूठा के डाल गी, तो यहाँ पर tension की कोई बात नहीं, disclosure note जो है, आपको कुछ भी याद नहीं करना पड़ेगा, यह question से ही आपको मिल जाएगा, तो एक बार इसको go through कर लिजेगा, just read कर लिजेगा, आज ही करके खतम कीजेगा, इसको just read, और इसी के साथ मुझे, मैंने आपको करवा दिया, आपको इस प्रकार यह present नहीं करना table, table, amount recognizing, pnl, और disclosure, तो मैंने कहा न, question से ही मिल जाएगा, तो इसी के साथ हमारा यह question भी पूरा ख़तम होता है, और इसी के साथ मैं भी अब रहात की सास लेता हूँ, अब मैं और कुछ पढ़ाने वाला नहीं हूँ, आप सभी को भी बहुत अच्छा लगा होगा, आप सभी के लिए वर्थफुल रहा होगा, और इसको अच्छे से capitalize कीचे, जल्दी मैरातुन लेने का एक ही कारण था, मैं चाहता तो यह मैरातुन थोरा डेली करकी भी लेता, बड़ इसके पीछी एक ही कारण है कि मुस्ते लगा अभी ले लूँगा, तो आप लोग की पढ़ाई हो जाएगा, कि बड़े-बड़े index तो already मैंने detailed revision video डाला हुआ है, जाए वो आपके financial instruments हो, अभी इन दिनों डाला था मैंने, उसमें भी 75K views होगे, तीन सब्ते में, एक मैंने हुआ है साथ, उसके भी कम, तो बागी सारे डाले हुए है, अब उसके भी मैराथून हम क्या करेंगे, ले लेंगे, कब ले लेंगे, हम मैराथून ले लेंगे, 26 को मैंने plan किया, कि 26 को में major index जो है, financial instruments, 115, 116, 103, 110, इसका में मैराथून ले लूँगा, 26 को, और अगर possible हो तो उसमें, index 102 भी कर लेंगे, index 102 भी करवा दूँगा, तो I think सब को चीज़ें समझ में आगे हैं, आप सभी को भी thank you so much, इतना last moment तक साथ देने के लिए, और last moment तक मुझे बर्दास करने के लिए, बहुत बहुत सुक्रिया, और मदू जी के रहे मज़ा आगया चलो, बहुत अच्छा लगा कि आप लोग को मज़ा आया, और आप सभी को भी बहुत सारा प्यार गुहाटिस है, जिसा आप गहरो लव फ्रम पूने वगएरा वगएरा, आपको भी बहुत सारा प्यार गुहाटिस है, सर 15 को बाकी छोटे देखता हूँ, कोसिस पूरी करूँगा मैं, बट आज तो बैंड बजी वे, कल तो मुझे पूरा रिलाक्स करना होगा, कल तो मैं कुछ भी काम नहीं करूँगा, करूँगा तो मैं बिमार हो जाऊँ, कंटीनुवस मैंने बोला है न, 10 गंटे से जादा, एक दिन गले को भी रिलाक्स देना पड़े, यह सुवंजी आगे प्लाइन करते हैं, मैं कुछ सोचूँगा, बट चलो, एक चीज की खुसी है, हमने आज 12 इंडेस की है, 12 इंडेस हमने सक्सेस्फूली कम्प्लीट किये, और यह मेरे लिए बहुत, बहुत बड़ी चीजे में, आज तक कभी मैंने, मैंने पांच-छी इंडेस भी एक दिन में, 12 इंडेस मैंने अगर एक दिन में करवाया है, तो मेरे लिए बहुत, मेरे लिए बहुत बड़ा अचीवमेंट है, एंड अच्छे से करवा दी, अच्छे से कवर किया, तो एक खुसी आती है, और एक सुकून मिलता है, सुकून मिलेगा आज मुझे, तो सुकून की खुसी से मैं, तोंगा अच्छे से और कल रश्ट कर, जैस 1857 लाइक हुआ है, खाव जिन तो क्रोस नहीं हुआ, कोई बात नहीं, पर 1857 लाइक भी कम नहीं, मुझे पता बाकी आप से भी थोड़ी बो तभी लाइक करते करते, 1900 तो क्रोस करीद होगे अभी, लाइव में ही इतना लाइक्स क्रोस करीद होगे, पॉलकत आओंगा, जरूर से मुही जी, समय मिलेगा मेरा, गुवन जी के रहा प्लेयर ओव दा मेच प्रतिक जगाते, थैंक्यू सुमज गुवन जी, अभी तक सर ऐसा लग रहा है कि और कुछ पढ़ा लेंगे, आप तो भी बैठा रहूँगा, अरे क्या बात रही सब जी, इतना डेडिकेशन, बहुत अच्छी बात ही है तो, बट अपने नहीं सकूँगा, बहुत थक्यों, ये एस्पिरेंट जी आपको, और विराड कोली का मैं बहुत बड़ा फैन हो, मुझे खुसी मिलती है, उनसे थोड़ा सा भी रिलेट हो, छोटा मूटा भी तो बहुत खुसी मिलती है, और किसी का फैन नहीं हो, सच बतार हो मैं, विराड कोली का एक एक्छा है उनसे मिलने की, और किसे का नहीं हो, दोनी पसंद है, बट विराड कोली से मिलने के एक्छा जाद है, दोनी भी बहुत पसंद है, खोटू जी आपको भी धेंक्यू सो मच, मुंबई में भी आओ, कभी एक बार, आओंगा न सुमिच जी, मुंबई तो आने का मेरा मनने नॉम्बर के बाद प्लैन करूंगा, मुंबई आने का, आज तक कभी में मुंबई गया नहीं हूँ, आओंगा कभी, मुंबई जी आपको बहुत बहुत सुक्रिया, दिल से सुक्रिया, आसी जी के रहे, आप विराट को ली के फैन एंड हम आपके, तैंक्यू सुमच आसी जी, तर आई होब आप मिल पाएं, यस, दुआ करो कभी मिल पाऊं, अच्छा लगी हूँ, प्लिस टीच नेपाल स्कोर्ड़ोज, वो भी जिस समी नहीं मिलता, इसी में समी नहीं मिलता, इसके कुछ और पढ़ाने का सोच ही नहीं सकता, आपने तो अधरवाईस क्यों न पढ़ाऊं, तैसे नेंड करते हैं गाना के साथ, मैं तो गाना अकिला ही गाता हूँ क्योंकि बहुत बेसुरा गाता हूँ अगर इसमें होता हूँ तो मैं जरूर से गाना प्लेगा पर मेरे इसमें डिवाइस में प्रॉब्लम में आपको सुना ही नहीं देगा सौन longest six code by प्रतिक से thank you so much उज्वल जी हाँ जरूर मिलेंगे कमर तोड़ दी आयफार की भईजी मेरी कमर तोड़ गई सच बतारों बैठे बैठे 10-11 गंटे से बैठे बैठे मेरी कमर तो सच में वहींगे South Indian glad I know Hindi अरे बहुत अच्छी बाती सुच बहुत सारी बच्ची कहते English bachelor बट वही बात है time constant होते हैं और इसलिए में कोई नहीं responsibility लेना नहीं चाहता है इसलिए मैं English batch launch एक नहीं responsibility आ जाएगी और चितना feel करके मैं Hindi में पढ़ा सकता हूं उतना मुझे लगता नहीं कि क्योंकि English तो भी very honest है मतलब English मेरा उतना फ्रेंक नहीं उसमें मुझे थोड़ा सूचना पड़ता है है इंग्लिज ने बात नहीं करते हैं तो बीच में बैंगलोर में बीच में च्हेमिना रहा था तो बहुत फ्लुएंश आ यहां पर वापस आगए तो जैसे मैं इंग्लिज बैच नहीं लिए नम्रता जी कि आप तो हमेशा से भी ज़्यादा है फॉर्ड लिए तेंक्यू सू मच से आप आराम करों आप अभी जाऊंगा पस अभी जाने वालो है अच्छा लगा आप सभी का इतना प्यार भरा मैसेजेस अच्छा लगता है अप्लोड यह यह डिलेट थोड़े नहोंगा यह लाइव के बाद भी रहेगा आपका कहीं नहीं जाएगा डिलेट नहीं होगा यह फोरेवर रहेगा जो मेरा यूटूब म दिखाया आपने मज़ा आगी आपको देखकर हमको मोटिविशन आता है थैंक पिटे जी आपको भे थैंक यू सू आपको भे थैंक यू सु आपको बहुत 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 सुख रिया तर आज के एक्जामपल से एक दम प्रिंट हो गए के माइंड में खासकर इंडेस 24 की होए यह सबसे लॉंगेस्ट विडियो होई नहीं है तो कैसे बद्ला लेगे एंक से लॉट सर यूर बैटमेन थैंक यू सू मच गनेज दे यस आप सभी को गुटनाइट और जैस सर्माची कह रहा है यूर सुपरमेन थैंक यू सू मच दोमेस्टिक पार्टनर हाँ गल्फ्रें जो थी ना डॉमेस्टिक पार्टनर यू मेट आस तो कंप्लेट इस मनी इंडेस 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 ते थैंक से टन उपेंदर जी बहुत बहुत सुक्रिया थैंक यू सो मच सर थैंक यू थैंक यू वर्ड सर यूसलेस तो प्रेजियो यू और गॉड सर कोई face to face section लोग पुने में देखता हूँ अगर आगे possible हो तो जरूर लूँगा बाकी छोटे इंडेस आम में प्लाइन करूँगा 15 के जरूर से प्लाइन करूँगा रूविका जी किया रहे यू रियल हीरो ऑफ सीए फ्रेटेनिटी थैंक यू सो मच रूविका जी बस आप लोग प्यार करते हो तो मेहनत करने का बंद करते हैं और थोड़ा सा अच्छा वैल्यू एड कर देते हैं सर टाइम स्टाम लगा तो कोई टाइम स्टाम बना देना मैं उसको कॉपी करके और मुझे भीज देना है तो टेलीग्राम बगेरा में मैं डिस्रिप्शन में डाल दूगा टाइम स्टाम का अगर कोई भीज दोगे तो मेरे पास एनरजी नहीं इस पर वर्क करने आप लोग में स्टाम कर ले न मैं लगा दूँगा सर इट फिल्स लाइक यूर ऑल्सो गेवें अग्जाम मेरा यह टाइम ऑक्टूबर का मैना ऐसा ही रहता घर में सबको पता है मेरा एक्जाम टाइम में मुझे कोई बोलता भी ने दर उदर जाना मैं सीधा मना करता हूँ खुलूँगा अक्टूबर का मैना भूजा उन लोग को भी अब समझ में आने लग गया कि अप्रील और अक्टूबर का मैना तो यह कहीं नहीं जाए अजीम जी कह रहा है जान दे देंगे आपके लिए डायलोग ताना क्या बात कर देंगे तैंक्यू सर एफ और एंस फम को मैं आप लोगों से लास्ट में बात करके अच्छा लगा लेंगे का जरूर कभी मिलेंगे कभी भी मिलेंगे कौण सा कोड अप्लाई नहीं हो रहा है मैंजी अजनी पर आँए अठ फ्विंटी सिक्स को बड़े इंडेस की मैराथन करें वह बड़े-बड़े इंडेस का मैराथन करें कि अधर दो में टूख जाओ 11 आउर हो जाएगा हाँ यह बात तो है 21-28 में 11 आउर हो जाए तर की तपस्या है जो हमें अब ठकने नहीं पता नहीं आज एनरजी अपनी आप आ गए इतना पढ़ाना मतलब मुझे भी बिलीब नहीं हो रहा मैंने इतना पढ़ा दिया आज सच में आज भगवान नहीं आज मैं शूरू भोले बाबा ने एनरजी अधर इस में तीन घंटे पढ़ाता हूं ग्लास में मैं तरफाता हूं आज सोचू में इतना पढ़ा दिया यह मलब भगवान की कोई सकती चाहिए भगवान नहीं को सकती दिया पॉसिबल ही नही ठीक है वैसा कुछ मेजर प्रॉब्लम नहीं था कुछ छोटा मोटा रीजन था इसलिए हमने कल नहीं लिया तर आपसे ऐसे फास्टर ली थी अभी लेकिन आपसे बात नहीं हो अच्छा सूर्च कोई बात नहीं नहीं मिलता सूर्च यह तोड़ा ज्यादा बीज़ी रहता ह इतना वहत्रीन फ्लो हैट्स ऑफ सर्थ तेंक्यू सू मच आप कभी रिप्लाई नहीं करते हैं करूंगा ना रिप्ला तो था प्रैन करता हूं भी ऐसे मेराथों के लिए तो आपकी वज़े से एक वर समझाय सर्थ पहले बहुत दर लगता तो समझ आ रहा है तो बहुत कुसी के पादें लाटा आप पर क्रिपा रखें और लोग वोब भी खरेपाद रखें अपकी जितना मेहनत कर लेंगे तो हो गया हमारा सी यस अराम से मेहनत करो नहीं अभी टाइम है मेहनत करनेगा अभी मेहनत करो आप मेहनत का फल मिठा ही मिलते हैं ये फिल्ड का प्रुस्पा कौन है सारे सी ये स्ट्रेंट्स प्रतिक जाएगा अरे बहुत बहुत सुक्रिया सच में इतना प्यार दे दिया आज आप लोगोंने क्या चाहिए फिर मुझे आप इसी क्रक्स बड़े इंडेस का भी बना देंगे कोसिस करता हूं मैं और भी जादा इंडेस का क्रक्स बना बजा तो है ने यह सारे जो क्रक्स अच्छा तो लगा होगा मेरे ख्याल से पाकी कभी मैं कोसिस करूंगा क्रक्स बनाने का अब समझ आता है थैंक्यू सूमच प्रिदी ची चलो जी तो फिर अब मैं विदाई लेत क्या बोलते हैं सर मुझे आप ठीचिंग दिखा दिया अरे थैंक्यू सो मच सर आप भी रेस्ट करो सर क्रेक्स यह कोड अपलाई नहीं हो रहा है सर अब कहां से अपलाई होगा वह तो एक्सपायर हो चुक है ठीक है मुझे टेलिग्राम कर दिजिगा 9864047095 पे अच खुस में लाइव सेक्शन में और अब हम विदाय लेते हैं चलो थैंक्यू सू मच एवरिवन फिर वापस बहुत जल्द मिलेंगे ठीक है चलो बाय बाय एवरिवन ठीक है